Hello students, welcome to the Magnet Brains. मेरा नाम आशीष कपलेश। कैसे हैं आप सब लोग? बढ़िया हो, जोश में हो? सो, आज हम शुरू करेंगे हमारा एक्सरसाइज वाला पार्ट। इससे पहले short answers, objective one, objective two complete कर चुके हम लोग। सो मेक श्योर अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो देख लीजिए, बहुत ज्यादा यूजफुल रहेगी आपके लिए, ठीक है। एंड एक्सरसाइज में न्यूमेरिकल अप्रोचेस ज्यादा रहती है, सो मेक श्योर कि हर एक क्वेश्चन को जब आप सॉल्व करेंगे तो कैलकुलेशन का थोड़ा सा ध्यान रखना, ओके। तैयार होना, पेन और पेपर है ना तुम्हारे पास? नहीं है तो जल्दी से लेके आओ, क्योंकि हर क्वेश्चन को पॉज करके खुद से ट्राई करना जरूरी है, तभी तो वो फील आएगा फिजिक्स का, नहीं तो फिर तुम्हें ऐसा लगेगा पिक्चर चल रही है बढ़िया वाली, पॉपकॉर्न खाओ बैठ के, ना। तो वो नहीं करना है हमें, हर क्वेश्चन को खुद से भी ट्राई जरूर करना है। तो मेक श्योर हर क्वेश्चन पे वीडियो को पॉज करोगे, खुद से जरूर ट्राई करोगे, करोगे ना? चलिए जी, बहुत बढ़िया, शुरू करते हैं पहले सवाल के साथ में। And the first question says, A block of mass 2 kg placed on a long frictionless horizontal table is pulled horizontally by a constant force F. It is found to move 10 meter in the first 2 seconds. Find the magnitude of F. आपको फोर्स का F का वैल्यू बताना है। चलो जी, ट्राई करो खुद से। कर लिया ट्राई? समझे कुछ बात को, क्या हो रहा है यहाँ पे? आओ देखते हैं। सो, हमें बोला गया है कि यार जो ब्लॉक है हमारे पास में, उसका मास 2 केजी का है। तो let us draw block of mass 2 kg. It's placed on a long frictionless horizontal table. इसको हमने एक फ्रिक्शनलेस टेबल पे रखा है। And it's pulled horizontally by a constant force F. इसको हम पुल कर रहे हैं कांस्टेंट फोर्स से, जो कि हॉरिजॉन्टली अप्लाइड है। और पता किया गया तो यार ये 10 मीटर मूव करते हैं इन फर्स्ट 2 सेकंड्स में, तो यहां पे ये 10 मीटर मूव करेगा in 2 seconds. Find this value of F. इस F का वैल्यू बताइए कितना होगा। सो यार मैंने बोला कि फोर्स लगाया, ठीक है, तो यहां पे डिस्प्लेसमेंट पता है, टाइम पता है, एंड इनिशियली तो रेस्ट पे ही होगा वैसे भी है, चलो कोई बात नहीं, इससे भी हमें मतलब नहीं है। हाँ, हम इक्वेशन लगा सकते हैं, कौन सी वाली, इक्वेशन ऑफ मोशन सेकंड वाली लगा लें क्या? S equals to U T plus half A T square. Body initially rest पे थी, उसको आपने पुल किया, उसके बाद ये मूव करने लगा। फर्स्ट 2 सेकंड्स मतलब स्टार्टिंग से शुरू कर रहे हैं, तो S will be equals to 0 plus half, acceleration की जगह लिखूंगा मैं force by mass into T square. Acceleration की जगह लिखेंगे force upon mass into T square. Solve it again here. So ये बन जाएगा S is equals to, S की जगह भी उसकी वैल्यू पुट कर देते हैं which is your 10 metre. So this can be simply written as 10 is equals to half into F by 2, क्योंकि मास 2 केजी का है ना, इंटू टाइम लगा है 2 सेकेंड्स का, तो 2 का स्क्वायर यानी कि 4 हो जाएगा, सो 2 का स्क्वायर। तो देखो जी, 2 का स्क्वायर पूरा 2 से 2 कैंसिल आउट हो जाएगा and the final value of force comes out be 10 newton.
सो जो फोर्स आप लगा रहे हैं वो कितना लगेगा, 10 न्यूटन का लगेगा। This is the final answer. खत्म हो गया, हलवा सवाल था बिल्कुल। चलिए जी, तो क्वेश्चन नंबर 1 हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम आगे बढ़ते हैं to the next question, question number 2। जल्दी से देखते हैं क्या है। A car moving at 40 kilometer per hour is to be stopped by applying the brakes in the next 4 meter. If the car weighs, uh, 2000 kg, what average force must be applied on it? तो भाई एक गाड़ी है जो कि 40 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रही है और इसको रोका गया by applying the brakes in next 4 meter, 4 meter पे जाके रुक जाती है। If the car weighs 2000 kg, what average force must be applied on it? अगर कार का जो वेट है वो 2000 kg actually मास दिया हुआ है कार का, तो कितना फोर्स इसके ऊपर लगाना पड़ेगा इसको रोकने के लिए? तो सोचो जरा क्या होगा इसका आंसर। सोचा कुछ? नहीं सोचा? हो गया? ओके। सो कार मूव कर रही है और इसको हमें रोकना है, तो हमारे पास क्या क्या गिवन है? हमारे पास है initial velocity which is 40 kilometre per hour. ध्यान रखना कि जब भी किलोमीटर पर आवर की कहानी आती है इसको आपको मीटर पर सेकंड में क्वेश्चंस कन्वर्ट करना है, बिकॉज यहां पे 4 मीटर है, यहां पे 2000 केजी है, एसआई यूनिट की बातें हैं, तो किलोमीटर पर आवर को कन्वर्ट करते हैं 40 इंटू फाइव बाई एटीन से। So it comes out be 100 by 9 metre per second. ठीक है, तो इनिशियल वेलोसिटी होगी 100 by 9 metre per second. Final velocity zero है क्योंकि हम गाड़ी को रोक रहे हैं, स्टॉप कर रहे हैं। डिस्प्लेसमेंट जो उसने कवर किया है वो 4 मीटर का है और मुझे बताने कि कितना फोर्स लगाना है, तो गाड़ी का मास दे रखा है 2000 केजी है। तो पॉइंट ये है कि सबसे पहले मैं फाइंड कर लेता हूं रिटार्डेशन कितना लग रहा था। So by using the equation we know better कि हमारे पास फॉर्मूला बनता है v square is equals to U square plus two A S. ठीक है, तो फाइनल स्पीड तो जीरो हो गई, इनिशियल वाली 100 बाई 9 का स्क्वायर यानी कि 100 बाई 9 का होल स्क्वायर करना पड़ेगा, और ये प्लस का 2 इंटू ए जो भी रिटार्डेशन है और ये डिस्प्लेसमेंट 4 मीटर का कवर किया। अब हमें पता है कि यहां पे रिटार्डेशन होना चाहिए था, लेकिन अगर तुम दिमाग नहीं लगाते हो, सिंपली सॉल्व करते हो, तो ए का वैल्यू मिलता है माइनस का 100 into 100 divide by 9 into 9 into 8। अगर तुमने पहले ही रिटार्डेशन का कॉन्सेप्ट लगा दिया तो तुम्हारा आंसर पॉजिटिव आ जाएगा। अगर तुम पहले ही रिटार्डेशन का कॉन्सेप्ट लगा दोगे, पहले ही माइनस का ए लिख दोगे तो तुम्हारा आंसर पॉजिटिव आएगा। अगर तुमने नहीं लिखा तो आंसर नेगेटिव आएगा, जो ये बताता है कि ये रिटार्डेशन है। ओके, तो कितना फोर्स लगाना पड़ेगा तुम्हें, तो force can be written as mass into acceleration. तो डेफिनेटली जो फोर्स आप लगाओगे वो एक रिटार्डिंग फोर्स होगा, बिकॉज ये रिटार्डेशन है मेरे पास में। मास है 2000 multiplied by 100 into 100 divided by 9 into 9 into 8।
हाँ, अब ये क्योंकि रिटार्डेशन है तो ये भी रिटार्डिंग फोर्स होगा, तो ये भी तुम चाहो तो माइनस के साथ लिख सकते हो इसको, तुम चाहो तो माइनस के साथ इसको लिख सकते हो, जो ये रिप्रेजेंट करता है कि रिटार्डिंग फोर्स है ये। So it can be written as four से काट देते हैं, फोर टू ज़ा एट, फोर से ट्वेंटी फाइव टाइम्स ये कैंसिल आउट हो जाएगा, फिर ये टू से फिफ्टी टाइम्स कैंसिल आउट हो जाएगा, एंड तो जो वैल्यू मिलेगी माइनस का ट्वेंटी फाइव और ये टू ज़ा फिफ्टी होता है, तो ट्वेंटी फाइव टू ज़ा फिफ्टी और तीन जीरो वैसे के वैसे आ जाएंगे into fifty divided by eighty one. So this can be written as minus of twenty five, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच डिवाइडेड बाय एटी वन, इतना फोर्स लगाना पड़ेगा। अच्छा, इसको सॉल्व कर लें तो ये काम कर सकते हो ना तुम लोग, सॉल्व करना है ना तो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड एक साथ ले लो और बाकी के टेन की पावर थ्री अलग से लिख दो। सो माइनस का twenty five hundred by eighty one multiplied by ten की power three newton. So twenty five hundred by eighty one divide करना पड़ेगा हम लोगों को। Let's solve this on the black board वाला part. So under root of पच्चीस सौ और ये एटी वन, सो कितना जाएगा, एटी वन को मैं थ्री से कर देता हूँ, थ्री वन ज़ा थ्री, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर होता है, सो थ्री ज़ा two forty three. Out of this ten यहाँ पे थ्री रहेगा, थ्री जाएगा तो सेवन बचेगा, बाकी ये सेवेंटी आ जाएगा। अब ये एटी वन है सेवेंटी है तो डॉट लगाना पड़ेगा, सो एक जीरो और आएगा यहाँ पे, एंड सॉल्व दिस पार्ट, तो नाइन एट ज़ा सेवेंटी टू, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर होता है, सो एट एट ज़ा एट वन ज़ा एट, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, ठीक है। थ्री पॉइंट जीरो एट के फॉर्म में करेंगे इसको यार, थ्री पॉइंट जीरो एट आएगा शायद, है ना। हाँ, तो इसको सॉल्व करेंगे, so it comes out with the value of three point zero eight. ठीक है भाई, हमें तो वैल्यूज मिल गई, हमारा काम हो गया। थ्री पॉइंट जीरो एट, ठीक है। सो यहां से जो सॉल्वेशन करेंगे and you will got the value of three point zero eight into ten power two fifty कर लेते हैं, sorry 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 my mistake, four newton, ठीक है। So two fifty divided by eighty one and solve करेंगे तो ये वाला पार्ट मिलेगा हमें, तो टेन की पावर फोर के साथ इसकी वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो this is the final answer. अरे हाँ, नहीं समझे, टू फिफ्टी बाई एटी वन कर लो यार, वही तो किया है, three point zero eight into ten की पावर फोर, टेन की पावर फोर में कन्वर्ट कर दिया मैंने, और तो क्या, टेन की पावर फोर में कन्वर्ट कर दिया आंसर को, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं है। एक जीरो यहां पे था, इसको भी इसके पास भेज दिया, two fifty upon eighty one into ten की पावर फोर हो जाएगा। Two fifty into two fifty upon eighty one into ten की पावर फोर के फॉर्म में इसको हम कन्वर्ट करेंगे एंड ये फाइनल आंसर आ जाएगा। It's all about the calculation now, है ना, कर लोगे ना यार ये काम तो। चलिए जी, बहुत बढ़िया। तो यहां तक तो क्लियर है, कोई समस्या तो नहीं है, पक्का ना? बढ़े आगे, इसको नोट कर लो पहले तो, इसको नोट कर लो पहले। हाँ, तो इसको नोट करने के बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे। माइनस का साइन हमें ये रिप्रेजेंट करता है कि वो एक रिटार्डेशन है, तो मेक श्योर कि जब कभी भी यहाँ माइनस का साइन लगेगा सो आपको बस ये रिप्रेजेंटेशन दे रहा है कि यार ये जो तुम बता रहे हो ना, ये एक रिटार्डिंग फोर्स है, रिटार्डेशन है एक तरह का, ये ये गाड़ी की स्पीड को कम करता है, ठीक है। चलिए जी, बहुत बढ़िया। This is सब all about the question number two. अब हम आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या बोलता है? In a TV picture tube electrons are ejected from the cathode with the negligible speed and reach at a velocity of 5 into 10 to the power 6 meter per second in traveling 1 centimeter. तो 1 centimeter travel किया है। Assuming the straight line motion, एक straight line motion consider करना है। Find the constant force exerted on the electron if the mass of the electron is 9.1 into 10 की power minus 31. Mass of the electron को याद कर लो, आगे चल के शायद इसकी वैल्यूज ना दे वो, ठीक है। तो अभी नए हो, अभी इतना आइडिया नहीं होगा मास ऑफ द इलेक्ट्रॉन के बारे में, तो अभी जस्ट नोट कर लो। फ्यूचर में वो तुम्हें मास ऑफ द इलेक्ट्रॉन के बारे में ज्यादा ज्ञान नहीं देगा, क्योंकि उसको पता है तुम्हें याद होगी वैल्यूज। चलिए जी, तो ट्राई करोगे इसको एक बार। क्या बोला, पिक्चर ट्यूब जो होती थी पहले के जमाने में, तुमने देखा वो बड़े बड़े डब्बे वाले टीवी आते थे, उसमें पिक्चर ट्यूब होती थी, तो उसमें क्या होता था, इलेक्ट्रॉन्स को प्रोजेक्ट किया जाता था बेसिकली, ठीक है। तो अगर तुम उसको खोल के देखोगे ना, अंदर एक पिक्चर ट्यूब दिखती थी, उसमें इलेक्ट्रॉन्स को वो प्रोजेक्ट करते थे बार बार। तो इलेक्ट्रॉन्स जो, जो थे वो इजेक्टेड होते थे कैथोड से, और वो कैथोड के बारे में कहानी अभी पढ़ेंगे, तुम थोड़ा सा सब्र कर लेना। विद अ नेग्लिजिबल स्पीड, मतलब इनिशियल स्पीड उसकी जीरो मान लेते हैं हम लोग, तो इनिशियल स्पीड हमने जीरो मान ली, और उसके बाद वो क्या स्पीड अटेन करते थे, क्योंकि उसको हम फेंकेंगे तो उसके पास क्या होगा, धीरे धीरे वेलोसिटी इंक्रीज होती जाएगी, वेलोसिटी धीरे धीरे इंक्रीज हुई and it goes out be five into ten की पावर सिक्स मीटर पर सेकंड। अब इसके लिए वेलोसिटी इंक्रीज करने के लिए इसके ऊपर फोर्स लगाने की जरूरत थी। अरे किसी का भी स्पीड इंक्रीज करना है तो फोर्स लगाना पड़ेगा, तो कितना फोर्स तुमने लगाया इलेक्ट्रॉन के ऊपर ये आपको बताना पड़ेगा। तो भाई साहब इसने जो डिस्टेंस ट्रेवल किया है वो वन मीटर का है, वन सेंटीमीटर का है, यानी कि टेन की पावर माइनस का टू मीटर का हो गया। तो मैं कितना फोर्स लगाऊं इसके ऊपर जिससे कि वो ऐसा काम करे। मास ऑफ द इलेक्ट्रॉन उसने दे दिया हम लोगों को 9.1 point one into ten की पावर माइनस का 31 KG. So mass of the electron दे दिया है, फोर्स हमसे पूछ रहा है। तो देखो ये तीन इक्वेशन का यूज करके एक्सेलरेशन निकालेंगे, और एक्सेलरेशन निकालने के बाद हम क्या करेंगे, मास इंटू एक्सेलरेशन करके फोर्स निकाल देंगे। चलो भाई ट्राई करो एक बार खुद से, ट्राई करो खुद से।
हो गया ट्राई किया क्या तुम लोगों ने? चलो अब मेरी बारी है, सॉल्व कराता हूं मैं। देखो क्या करेंगे हम लोग, सबसे पहले इक्वेशन लगाएंगे v square u square plus two a s वाली, ठीक है। <coughs> फाइनल स्पीड कितनी है, फाइव इंटू टेन की पावर सिक्स, तो फाइव इंटू टेन की पावर सिक्स का होल स्क्वायर। इनिशियल स्पीड जीरो मान लीजिए क्योंकि नेग्लिजिबल की बातें कर रहा था, एक्सेलरेशन पता नहीं है लेकिन डिस्प्लेसमेंट पता है, टेन की पावर माइनस का टू कवर किया उसने। सो 25 इंटू टेन की power 12 is equals to two into ten की पावर माइनस का two into a. So the value of a comes out be 25 into ten की पावर 12 डिवाइडेड बाय 2 इंटू टेन की पावर माइनस का 2। ये माइनस का 2 ऊपर जाएगा, प्लस का 2 बन जाएगा, तो यहां पे बन जाएगा 12.5 इंटू टेन की power 4 metre per second square. यहां पे ये वाला पार्ट क्लियर हो गया क्या तुम लोगों को? बोलो तो। 25 बाई 2, 12.5, 10 की पावर माइनस का 2 ऊपर जाएगा, प्लस का 2 बन जाएगा और यहां पे बनेगा 14। सो 12 प्लस 2 14 होता है, तो 12.5 into ten raised power 14 metre per second square is the value of acceleration. हमें क्या फोर्स चाहिए था, तो फोर्स फाइंड करने के लिए हम क्या करेंगे, सिंपल सा फॉर्मूला लगाएंगे that force equals to mass into acceleration. Mass उसने बोल रखा है 9.1, 10 की पावर माइनस का 31 इंटू एक्सेलरेशन 12.5 इंटू 10 की पावर 40। सो 12.5 इंटू 9.1 कर लेते हैं, 5 2 1, 9 5 45, 9 2 18, 19 20 21 22 22, 9 1 9 10 11। सो 5 6 7 3 11 2 के बाद सो बनेगा eleven three point seven five into ten की पावर। सॉल्व करो भाई आगे, 10 की पावर कितना बनेगा ये, हम्म 31 और ये 14 कितना जाएगा ये, 7 8 9 10 11 17 20, 17 जाएगा नहीं तो माइनस का 17 हो जाएगा। क्या ऐसी बात है क्या? देख लो 17 और 14 कितना होता है, 7 4 11 होते हैं और ये 31 बन जाता है, ठीक है। सो, एक काम करते हैं, 100 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, 100 से डिवाइड कर देते हैं। ऐसा करने से हमें मिलेगा 1.1375 10 की पावर माइनस का 15 न्यूटन। शॉर्ट में लिखना चाहो तो 1.1 इंटू टेन की पावर माइनस का 15 is the value force, ठीक है। समझ रहे हो ना? सबसे पहले क्या किया हमने, सबसे पहले निकाला एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन निकालने के बाद force equals to mass into acceleration से आपने निकाल लिया फोर्स भी। बस यही है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। समझ रहे हो बात को तुम लोग? इतनी सी बात है सिर्फ, इससे अलावा कुछ भी नहीं है एक्स्ट्रा। ओके, चलिए इसको नोट कर लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं।
कर लिया नोट, बढ़े आगे, बहुत बढ़िया, शाबाश। So after this question number 3, let us move on to the question number 4, जो कि हमसे कहता है एक ब्लॉक है जिसका मास 0.2 केजी का है, इसको आपने सस्पेंड कर रखा है from the ceiling by a light string. A second block of mass 0.3 kg is suspended from the first block through another string. Find the tension in the two strings. ये खुद से करेंगे तुम लोग, ये वाला पार्ट हम खुद से करेंगे। You know better कि यहाँ पे टेंशन फाइंड करना है, कोई एक्सेलरेशन नहीं हो रहा है, हैंगिंग वाला पार्ट है। ट्राई करो एक बार खुद से। हो गया ट्राई, मैं कर रहा हूं सॉल्व। सो भाई साहब बोला गया ये एक कोई सीलिंग है, सीलिंग से हमने क्या किया, दो डब्बे लटका दिए, ये पहला बॉक्स और इसी से अटैच्ड दूसरा बॉक्स। फर्स्ट वाला बॉक्स 0.2 केजी का है, 0.2 केजी का है। नेक्स्ट बॉक्स 0.3 केजी का है। यहां पे मान लीजिए टेंशन T1 है, यहां पे मान लीजिए टेंशन T2 है। तो T1 और T2 का वैल्यू बताइए, T1 T2 का वैल्यू बताइए। और हमने बोला कि भाई साहब पूरा सिस्टम यहां पे रेस्ट पे है, तो यहां पे लगेगा नीचे की तरफ 0.3 into G. Tension T2 away from the point of contact, tension T2 away from the point of contact, और इसका एक जो वेट होता है वो 0.2 इंटू जी। यहां पे टेंशन लगेगा T1, ठीक है। तो देखो 0.3 इंटू जी T2 पर, 0.2 इंटू जी नीचे, T2 नीचे और T1 ऊपर, तो बस सिंपल है। अब क्या पूरा सिस्टम एक्सेलरेट कर रहा है क्या? नहीं कर रहा है। तो हम सिंपली इनको रिलेट कर सकते हैं that T1 is equals to T2 नीचे लगेगा, सो T2 plus 0.2 into G. T2 को देखो तो T2 can be written as 0.3 into G. Question में बोला गया है G की वैल्यू 10 ले लीजिए, तो 0.3 इंटू 10 यानी कि बनेगा 3 न्यूटन का। सो T2 तो मिल गया हमें 3 न्यूटन, और अब बारी है T1 की। So T1 can be written as, कैसे लिखोगे इसको? देखो तो 3 न्यूटन प्लस यहाँ पे 0.2 इंटू जी का वैल्यू उसने बोला 10 ले लेना, खुद ही बोला उसने जी का वैल्यू 10 लेने के लिए, तो मैंने भी ले लिया जी का वैल्यू 10। तो सॉल्व करेंगे तो 3 प्लस 2 5 न्यूटन।
So T1 आ रहा है 5 न्यूटन, T2 आ रहा है 3 newton. This is the part of question number 4। जल्दी से नोट कीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। एफबीडी बनाना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो मैंने हमेशा कहा है जब भी ऐसा क्वेश्चन आएगा एक फ्री बॉडी डायग्राम जरूर बना लेना। हो गया नोट? चलिए जी, बहुत बढ़िया। अब हम आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 5 पे, जो हमसे कहता है कि दो ब्लॉक है जिनका इक्वल मास है, are tied to each other through a light string and placed on a smooth horizontal table. One of the blocks is pulled along the line joining them with a constant force F. Find the tension in the string joining the blocks. तो दो ब्लॉक है, सेम मास के हैं, एक को आपने पुल किया, दोनों को रस्सी से कनेक्ट किया हुआ था, तो रस्सी के अंदर कितना टेंशन आएगा ये आपको बताना है। चलो भाई खुद से ट्राई करो, डायग्राम बनाओ पहले तो, एफबीडी बना के सॉल्व करना है इसको, ठीक है, ट्राई करो। हो गया? क्या करा तुम लोगों ने इसको सॉल्व करने के लिए? अरे बहुत ही सिंपल था, एक ब्लॉक और ये रस्सी से कनेक्टेड हो गया दूसरा ब्लॉक, दोनों सेम मास के, एक को पकड़ के आपने पुल किया, यही बोला ना, एक को पकड़ के आपने फोर्स लगा दिया। यहाँ पे कौन सा वाला फोर्स है? One of the block is pulled along the line joining with some force F. तो बताओ भाई टेंशन कितना होगा? We know tension always act away from the point of contact. Tension हमेशा away from the point of contact लगेगा। तो अगर ऐसी कोई बात आ गई है तो अब हमें पता है कि क्या करना है। सबसे पहला काम एक्सेलरेशन फाइंड करते हैं। तो देखो यार, इनके एफबीडी बनाना जानते हो तुम लोग, तो यहां पे टेंशन टी लगेगा क्योंकि जो रस्सी हम कंसीडर करते हैं वो इनएक्सटेंसिबल होती है, तो इनका एक्सेलरेशन सेम रहेगा। ये ब्लॉक एम मास का है, इधर से फोर्स एफ लग रहा है और इधर फोर्स टी लग रहा है, सेम एक्सेलरेशन से चल रहे हैं यहाँ पे, तो it can be written as T is equals to M A, और इसको लिखोगे F minus T is equals to M A, है ना। सो यहां से टी की जगह एम ए है तो F minus M A is equals to M A, so F can be written as 2 times of M A. तो ए का जो वैल्यू मिलेगा यहां से एफ बाय टू एम। इस एक्सेलरेशन को उठा के यहां पे पुट कर दीजिए, तो यहां पे m into F by two M करोगे, एम से एम मर जाएगा, तो ये final answer comes out be F by two.
सो जो टेंशन मिलेगा तुम्हें वो मिलेगा एफ बाई टू। टेंशन जो मिलेगा वो मिलेगा एफ बाई टू। अब इसी क्वेश्चन को शॉर्ट ट्रिक से कैसे सॉल्व करते हैं वो मैं बता देता हूं। इतना सब करने की जरूरत नहीं है, बस एक बात का ध्यान रखो, ऐसा क्वेश्चन कभी भी फंस जाए एक बात का ध्यान रखना बस कि जो एक्सेलरेशन होता है इसके फॉर्मूले को देखो क्या दिखता है तुम्हें। एक्सेलरेशन का फॉर्मूला देखो क्या दिखता है, जो फोर्स इस सिस्टम को आगे लेके जा रहा था अपॉन टोटल मास, फोर्स जो इस पूरे सिस्टम को आगे लेके जा रहा था अपॉन टोटल मास, एक ऐसा फोर्स जो पूरे सिस्टम को आगे लेके जाता है इसको बोलते हैं ड्राइविंग फोर्स। तो एक्सेलरेशन का जो फॉर्मूला होता है वो होता है driving force divided by total mass. तो हमेशा एक्सेलरेशन निकालने के लिए ये वाला फॉर्मूला आप लगा सकते हो, एक्सेलरेशन निकालने के लिए हमेशा इस फॉर्मूले का यूज कर सकते हो, ठीक है। उसके अलावा टेंशन निकालना है, सो टेंशन निकालने के लिए जस्ट चेक करो कि वो कौन से वाले बॉक्स को खींच के लेके जा रहा है। क्या इस बॉक्स को खींच रहा है? नहीं, इस बॉक्स को खींच के आगे लेके जा रहा है। टेंशन क्या कर रहा है? लास्ट वाले डब्बे को पकड़ के आगे लेके जा रहा है। सो टेंशन क्या काम कर रहा है? लास्ट वाले डब्बे को पकड़ के आगे लेके जा रहा है। So tension can be written as simply M A. तो एक ही जगह तुम पुट कर सकते हो driving force F, driving force F upon total mass two M. तो एम से एम मर जाएगा, F by two direct answer आएगा तुम्हारा, ठीक है। तो यहां पे तुम्हारे पास एक्सेलरेशन आ गया, नेट ड्राइविंग फोर्स जो है वो एफ है डिवाइडेड बाय टोटल मास जो होगा वो M plus M two M हो जाएगा। वही हमने यहाँ पे पुट किया, तीन स्टेटमेंट पे हमारा आंसर आता है, तीन स्टेप्स में आंसर कंप्लीट हो जाएगा। ना तुम्हें एफबीडी बनाना है ना तुम्हें कुछ करना है, बस तुम्हें पता होना चाहिए कि एक्सेलरेशन को लिखते हैं driving force upon total mass, force upon total mass में ड्राइविंग, ड्राइविंग फोर्स बोलो या फिर एक्सटर्नल फोर्स बोलो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ड्राइविंग फोर्स बोलो या फिर एक्सटर्नल बोलो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Upon total mass M plus M two M हो गया। और फिर टेंशन के लिए चेक करो कि वो कितने डब्बे लेके जा रहा है साथ में, ये रस्सी आगे कितने डब्बे लेके जा रही है, ये वाली जो रस्सी है जिसमें टेंशन फाइंड कर रहा है वो आगे कितने डब्बे लेके जा रही है, एक ही डब्बा लेके जा रही है। So T equals to M A, अगर वो दो डब्बे लेके जाती तो T equals to two M A, तीन बॉक्सेस लेके जाती तो थ्री एम ए, है ना। तो एक सिंगल बॉक्स है इसलिए एम ए। सॉल्व किया, एक्सेलरेशन यहां से पुट किया, जस्ट आंसर आया, बस। नहीं समझे? सिंपल है ना बहुत ज्यादा। चलिए तो एक काम करो, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ को नोट कर लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। जल्दी से नोट कर लो इसको, हो गया पक्का? चलिए जी, बहुत बढ़िया, शाबाश। अब हम आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या बोलता है कि एक पार्टिकल है जिसका मास 50 ग्राम है, मूव करता है स्ट्रेट लाइन पे। The variation of the speed with the time is shown in the figure. यहां पे स्पीड का टाइम के साथ वेरिएशन शो कर रखा है। Find the force acting on the particle at 2 seconds, 4 second and the 6 seconds. 2 second, 4 second और 6 सेकंड्स पे आपको क्या करना है, टाइम बताना है। तो चलो भाई बताओ, फोर्स बताइए, इस टाइम पे आपको फोर्स बताना है, तो कैसे बताओगे?
सर फोर्स के लिए हमें जरूरी है एक्सेलरेशन। क्या क्वेश्चन में मास गिवन है 50 ग्राम है, तो फोर्स फाइंड आउट करने के लिए हमें चाहिए एक्सेलरेशन। वेलोसिटी वर्सेस टाइम का ग्राफ, अगर आप स्लोप फाइंड करोगे तो मिलेगा एक्सेलरेशन। तो चलो भाई स्लोप फाइंड करते हैं। पहली चर्चा करेंगे 2 सेकंड्स पे, तो मैं लिख देता हूं at t equals to 2 seconds, ठीक है। तो 2 सेकंड्स पे यहां पे है हम लोग, तो इस लाइन का स्लोप कितना होगा वो फाइंड करो। तो इसका स्लोप मैंने बोला m1, इस लाइन का स्लोप मैंने बोला m1, इधर का स्लोप मैंने बोला m2 और इधर का स्लोप मैंने बोला m3। M1, m2, m3 slope होते हैं, तो यहां पे 2 सेकंड्स पे स्लोप m1 आएगा, 4 सेकंड पे स्लोप m2 होगा, 6 सेकंड्स पे स्लोप m3 होगा। तो main task is to find the slope. तो अगर मैं m1 का फॉर्मूला लगाता हूं, it will be equals to tan theta, that will be equals to perpendicular upon base. Theta जो हॉरिजॉन्टल से बनाया जाता है, थीटा जो हॉरिजॉन्टल से बनाया जाता है, तो यहां पे perpendicular upon base, perpendicular 15, base है 33 का, सो 15 बटा 3, यहां से आएगा 5। तो इसका स्लोप आया प्लस का 5। M2 को देखो, M2 को देखो, यहां पे M2 का स्लोप कितना होगा 0, बिकॉज M2 वाली जो लाइन है वो हॉरिजॉन्टल के साथ पैरेलल है, तो यहां पे थीटा 2 जो होगा वो 0 हो जाएगा, इसलिए ये भी 0 हो गया। थीटा M3 की बात करूं तो फिर से वही बात है, tan थीटा लगाना पड़ेगा, लेकिन इस बात ध्यान रखो थीटा तुम्हारा जो है वो ग्रेटर देन 90 डिग्री है, ग्रेटर देन 90 डिग्री यानी कि tan नेगेटिव होगा, तो तुम्हारा जो स्लोप मिलेगा वो माइनस का मिलेगा। थीटा जो है, जो हॉरिजॉन्टल से एंगल बन रहा है वो ग्रेटर देन 90 डिग्री है, तो तुम्हारा स्लोप नेगेटिव होगा, रिटर्न एज माइनस का p बाई बी, परपेंडिकुलर वही 15, बेस कितना है, ये वाला पार्ट देखो ये कितना है 3, क्योंकि 8 माइनस 5, 8 माइनस 5 3 होता है, ये 3 ये 15, तो माइनस का 15 बटा 3, ये माइनस का 5। तो m1 पता है प्लस का 5, m2 पता है 0, m3 पता है माइनस का 5। वेलोसिटी वर्सेस टाइम ग्राफ का जो स्लोप होता है, स्लोप ऑफ वीटी कर्व, ये देता है आपको एक्सेलरेशन, यानी कि आपको 2 सेकंड्स पे एक्सेलरेशन पता है, 4 सेकंड्स पे एक्सेलरेशन पता है, 6 सेकंड्स पे एक्सेलरेशन भी पता है। Now you can find the value of force very easily. चलो भाई ट्राई करो एक बार फटाफट से। क्या करोगे इसके लिए तुम लोग, सीधी सी बात है, अगर मैं इसको थोड़ा मिटा देता हूं, मैं नीचे लिख देता हूं इसकी वैल्यू।
ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, t equals to 2 seconds पे देखते हैं। तो 2 सेकंड्स पे स्लोप था m1 जो कि है प्लस का 5। तो 2 सेकंड्स पे जब मैं फोर्स की बात करूं, it will be your mass into acceleration. Mass 50 gram का है, ग्राम को किलोग्राम में कन्वर्ट कर लेना, एक्सेलरेशन यहाँ पे 5 का है, सो बनेगा 250 इंटू 10 की पावर माइनस का 3, 25 इंटू 10 की पावर माइनस का 2, यानी कि बनेगा 0.25 न्यूटन। कैसा फोर्स मिला तुम्हें? पॉजिटिव फोर्स मिला। फोर्स कैसा है? पॉजिटिव है, तो यानी कि in the direction of motion, in the direction of motion, क्योंकि क्या हो रहा है, ये एक्सेलरेशन है, ये सपोर्ट कर रहा है मोशन को। एक्सेलरेशन क्या करता है? मोशन को सपोर्ट करता है, तो यहां पे जो फोर्स बनेगा वो भी मोशन को सपोर्ट करेगा। अगली बात करते हैं t equals to 4 seconds पे। अगला पार्ट आएगा t equals to 4 seconds पे। 4 सेकंड्स पे स्लोप 0 है, so at t equals to 4 seconds जो स्लोप है वो 0 है, तो फोर्स भी यहां पे 0 हो जाएगा। फिर अगली बात करेंगे हम लोग at t equals to 6 seconds पे। यहां पे जो स्लोप है वो है माइनस का 5, यानी कि रिटार्डेशन है ये। 6 सेकेंड्स पे स्लोप हमारा नेगेटिव है, यानी कि रिटार्डेशन होता है। अब यहां पे देखो वेलोसिटी टाइम ग्राफ का जो स्लोप होता है वो एक्सेलरेशन है, ये माइनस का एक्सेलरेशन यानी कि रिटार्डेशन है, तो ये रिटार्डेशन हो गया। So force can be written as mass into acceleration. तो मास तो वही 50 इंटू 10 की पावर माइनस का 3 इंटू माइनस का 5, सो माइनस का 250 इंटू 10 की पावर माइनस का 3 माइनस का 0.25 न्यूटन। तो माइनस का साइन क्या बताता है कि ये जो फोर्स है वो रिटार्डिंग फोर्स है। माइनस का साइन क्या बताता है कि वो जो फोर्स है वो रिटार्डिंग है। तो इसको लिखोगे in the opposite direction of the motion, in the opposite direction of motion, in the opposite direction of motion. ये वाला force in the direction of motion था, बीच में कोई फोर्स लग ही नहीं रहा था, और उसके बाद जो फोर्स आया वो इन द अपोजिट डायरेक्शन का हो गया। तो ये भाई तुम्हारा क्वेश्चन नंबर 6 कंप्लीट हुआ है, उम्मीद करता हूं समझ आएगा। पता है ना, ऐसा वाला स्लोप पॉजिटिव होता है, ऐसा वाला स्लोप नेगेटिव होता है, हमेशा ही ध्यान रखना इस बात का। ऐसा वाला स्लोप पॉजिटिव, ये हॉरिजॉन्टल वाला स्लोप जीरो होता है और ऐसे वाला स्लोप नेगेटिव होता है। ये तो तुम्हें जब चैप्टर पढ़ाया था ना काइनेमेटिक्स वाला, तब भी बताया था, याद हो तो। ओके, तो ये हमारा पार्ट क्लियर हो गया यहाँ पे।
समझ आई ना तुम्हें? और यहाँ पे वेलोसिटी टाइम ग्राफ था तो स्लोप निकालोगे तो एक्सेलरेशन मिलेगा। पहले एक्सेलरेशन मिला प्लस का फाइव, फिर मिला जीरो, फिर मिला माइनस का फाइव, यानी कि पहले हो रहा था एक्सेलरेशन, फिर कांस्टेंट स्पीड से चला, फिर रिटार्डेशन हुआ। पहले एक्सेलरेशन हुआ, कांस्टेंट स्पीड से चला, फिर रिटार्डेशन हुआ। एक्सेलरेशन हुआ, कांस्टेंट स्पीड से चला, रिटार्डेशन हुआ। तो पहले फोर्स जो लग रहा था in the direction of motion था, फिर फोर्स जीरो हो गया, फिर force in the opposite direction of motion हो गया। समझ आती है बातें? पक्का सभी को नोट कर लीजिए फिर इसको जल्दी से। हो गया ना नोट ये तो? बढ़े आगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स के बाद क्वेश्चन नंबर सेवन आता है हमारा, जो हमसे कहता है दो ब्लॉक है ए और बी, मास इनका एम ए और एम वी है, are kept in contact on a frictionless table. The experimenter pushes the block A from behind so that the blocks accelerate. If the block A exert a force F on the block B, what is the force exerted by the experimenter on A? दो ब्लॉक से कांटेक्ट में रखे हैं, एक ने इसको पुश करा तो जो पहला ब्लॉक था उसने दूसरे वाले ब्लॉक के ऊपर फोर्स लगाया F, ठीक है। तो बताओ जरा कि एक्सपेरिमेंटर जो तुम लोग हो उन्होंने कितना फोर्स लगाया होगा। ये कोई ब्लॉक ए है, ये कोई ब्लॉक बी है, एक्सपेरिमेंटर ने यहां पे फोर्स लगाया, पुश करा ब्लॉक को, तो P force लगा के इसने पुश किया, और we have to find the value of P। हमें इस P का वैल्यू फाइंड आउट करना है, ठीक है, हमें इस P का वैल्यू फाइंड आउट करना है। बोला गया A ने B के ऊपर जो फोर्स लगाया वो है F, A ने B के ऊपर फोर्स लगाया है F है, यानी कि नॉर्मल फोर्स जो यहां पे लग रहा है वो F है। चलो भाई ट्राई करो, FBD बनाना पड़ेगा इसका, तो FBD बना के सॉल्व हो गए, तो ट्राई करो जल्दी से, FBD बनाओ। हो गया, चलो भी बहुत बढ़िया, FBD बना लिया होगा तुम लोगों ने अभी। सो FBD बनाया, ये वाला ब्लॉक A है, ये वाला ब्लॉक B है। अब क्या हुआ, A ने B के ऊपर फोर्स लगाया F, तो बदले में B ने भी A के ऊपर फोर्स लगाया F। यहां पे एक्सपेरिमेंटर ने फोर्स लगाया था P, और जिसकी वजह से दोनों ब्लॉक्स जो है आगे की तरफ एक्सेलरेट करने लगे थे, क्योंकि दोनों ब्लॉक्स कनेक्टेड थे, दोनों ब्लॉक्स आपस में जॉइंट थे, तो दोनों ब्लॉक्स ही सेम एक्सेलरेशन से आगे बढ़ेंगे। तो नाउ इसके लिए भी हम इक्वेशन लिखेंगे, फिर से सॉल्व करेंगे या फिर शॉर्ट ट्रिक लगा लेंगे। शॉर्ट ट्रिक क्या बोलती है? नहीं, शॉर्ट ट्रिक पहले नहीं, पहले पूरा मेथड, पूरे मेथड से सॉल्व करेंगे इसको। तो यहां पे देखो P force इधर लग रहा है, F force इधर लग रहा है, तो P minus F is equals to mass of A into A। फिर यहां से F force आगे लग रहा है तो F is equals to mass of B into A। तो F की जगह ये पुट करो, F की जगह पे इसको पुट करो, तो P minus mass of B into A is equals to mass of A into A। तो उधर भेज दो इसको, तो P equals to mass of B into A plus mass of A। तो एक्सेलरेशन जो मिलेगा वो मिलेगा P upon mass of A plus mass of B।
ठीक है, तो तुमसे क्या मांगा था, what is the force exerted by the experimenter on A. तो यार एक काम करो, इस ए को उठा के यहां पे पुट कर दो, इस ए को उठा के यहां पे पुट कर दो, तो your force comes out be M B P upon M A plus M B. ठीक है, इस एक्सेलरेशन को उठा के हमने क्या किया, सीधा यहां पुट किया, यहां पुट करते ये वैल्यू मिली। अब ये सब इधर ले जाओ क्योंकि मुझे P को फाइंड करना है, F find नहीं करना, P find करना था। तो यहां से M A plus M B उधर जाएगा और MB नीचे आ जाएगा, तो P का वैल्यू बनेगा F times of M A plus M B divided by M B. तो P का जो वैल्यू मिलेगा it will be your F one plus M A by M B. P का वैल्यू जो होगा वो होगा F times of one plus M A by M B. This is the part. समझे बात को? अब फिर से वही बात आ गई, शॉर्ट ट्रिक लगाना चाहो तो लगा सकते हो तुम लोग। नॉर्मल जो फोर्स है उसके लिए थोड़ा सा अलग दिमाग लगाना पड़ेगा तुम लोगों को। एक्सेलरेशन तो वही बात आ गई, driving force upon total mass, acceleration driving force upon total mass. Driving force ये रहा, so driving force upon total mass, mass of A plus mass of B, तो ये तो एक्सेलरेशन आ गया। अब आपको बताना है P का वैल्यू, तो P का वैल्यू बताने के लिए शॉर्ट ट्रिक का दिमाग नहीं लगा सकते थे, बस ये बताया कि F equals to M B A होता है, तो यहां पे इसको लाके रखना ही पड़ेगा। ठीक है, हाँ अगर वो F का वैल्यू मांगता मुझसे तो मैं डेफिनेटली बता देता फिर, पर दिक्कत ये हुई कि इस बार P मेरे पास अननोन था, मुझे P का वैल्यू नहीं पता था, इसलिए मेरे पास शॉर्ट ट्रिक काम नहीं करी। समझ गए ना, यहां पे P unknown था इसलिए शॉर्ट ट्रिक काम नहीं करी। एक्सेलरेशन था तो निकाल लोगे तुम लोग, उसके बाद क्या करोगे, इस एक्सेलरेशन को इस इक्वेशन में पुट करना पड़ेगा और फिर सॉल्व करना पड़ेगा, तो ही जाके आपको P का वैल्यू मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलता। समझ रहे हो ना बात को तुम लोग? तो this is your question number seven, फटाफट से नोट कीजिए फिर आगे बढ़ते हैं। <coughs> हो गया, चलो अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एट पे आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर एट हमसे क्या बोलते हैं, आओ देखें। So according to the question number eight, the raindrops of radius 1 millimeter and a mass of 4 milligram are falling with the speed of 30 meter per second on the head of a bald person. अच्छा समझते हो ना bald person कौन से गंजे है ना, हाँ। The drop splash on the head and comes to the rest, assuming the equivalently that the drops cover a distance equal to the radii of the head.
Estimate the force exerted by each drop on the head. तो भाई साहब क्या हुआ, एक आदमी चल रहा था बेचारा, आ, समझ जाओ ना तुम क्या है ना, हाँ, तो ऊपर के इलाका साफ था पूरा और वो चल रहा था, तो बारिश गिरी सर पे। जैसे सर पे गिरी तो क्या एक फोर्स लगाती है बारिश की ड्रॉप, ठीक है, तुम्हें भी एक्सपीरियंस किया होगा जब तेज बारिश होती है और तुम चलते हो तो ऐसा लगता है बारिश की ना बहुत तेज लग रही बूंदे, तो उनके सर पे गिरी वो, है ना। अब हमारे तो बाल है तो हम बच गए, वो नहीं है बेचारे उनके पास बाल। तो क्या हुआ कि जैसे ही वो हेड के ऊपर गिरी तो एक फोर्स लगा है, वो हमें बताना है। अब वो उस ड्रॉपलेट वाटर की जो ड्रॉप है उसके बारे में सारी बातें हमें बता रखी है। बोला गया है कि वाटर का जो ड्रॉप है, रेन ड्रॉप, वो उसका रेडियस जो है वो है वन मिलीमीटर का, और ये चल रहा था, गिर रहा था थर्टी मीटर पर सेकंड से, और इसका मास फोर मिलीग्राम है। तो फोर मिलीग्राम को कन्वर्ट करो पहले तो, तो मिली मतलब फोर इंटू टेन की पावर माइनस का थ्री ग्राम, मिलीग्राम का मतलब है फोर इंटू टेन की पावर माइनस थ्री ग्राम, ग्राम को किलोग्राम में कन्वर्ट करोगे तो होगा फोर इंटू टेन की पावर माइनस का थ्री इंटू टेन की पावर माइनस का थ्री किलोग्राम। ग्राम को किलोग्राम में कन्वर्ट किया तो टेन की पावर माइनस थ्री से मल्टीप्लाई किया, तो फोर मिलीग्राम को लिखता हूं फोर इंटू टेन की पावर माइनस का सिक्स किलोग्राम। फोर मिलीग्राम को लिखोगे फोर इंटू टेन की पावर माइनस का सिक्स केजी, तो इसका मास है फोर इंटू टेन की power six KG is the mass of this water droplet. अब चल रहा था, चल रहा था, गिर रहा था बेचारा, गिरता गिरता यहां पे किसी के सर पे गिर गया, ठीक है। अब जैसे वो यहां पे गिरा तो एक बार मस्त छपाक छपक वाली बूंदे पड़ गई, यहां पे कुछ फोर्स लगा, ठीक है। अब जो भी है सर बना लिया, तुम्हें पता है ना सर कैसे बनता है, ठीक है। अब ध्यान से बस भावनाएं समझ जाना तुम। हमारे सर पे बाल थे लेकिन इन अंकल के सर पे बाल नहीं थे बेचारे, तो इनके सर पे जब वो बूंद गिरी आके तो ज्यादा इफेक्ट हो गया कुछ, ठीक है। अब बस समझ जाओ। तो यहां पे सर पे गिरी बूंद आके और एक फोर्स लगाया, तो भाई कितना फोर्स लगाया वो तुम्हें बताना है। अब देखो क्या होता है, इनिशियल वेलोसिटी पता है, फाइनल वेलोसिटी यहां पे जीरो हो जाएगी क्योंकि ड्रॉप रेस्ट पे आ जाएगी, ड्रॉप रेस्ट पे आ जाएगी। बोला गया है कि जो डिस्टेंस उसने ट्रेवल किया है that will be equal to the radii of the on the head. यानी कि देखो भाई सीधी सी बात है, जब ये वाटर ड्रॉपलेट हेड पे आ रही थी तो जो डिस्टेंस उसने ट्रेवल किया that will be equal to the radii on the head, है ना। Distance equal to the radii on the head. Head पे जो रेडियाई था वाटर ड्रॉपलेट का वन मिलीमीटर का रेडियाई था, तो जो डिस्टेंस उसने ट्रेवल किया वो भी इतना ही कुछ होगा, वन मिलीमीटर के लगभग का, ठीक है जी, बहुत बढ़िया। Estimate the force exerted by each drop on the head. तो हर एक ड्रॉप हेड पे कितना फोर्स लगाएगी आपको बताना है। तो पहली बात तो जो डिस्प्लेसमेंट कवर किया that will be equal to the radii and that will be equal to ten की पावर माइनस का वन मिलीमीटर है ना, तो वन मिलीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करना है आपको, टेन की पावर माइनस का थ्री मीटर हो जाएगा ये। उसके अलावा initial velocity is of thirty metre per second, फाइनल वेलोसिटी जीरो है और ये जो ड्रॉपलेट आती है क्योंकि under the effect of gravity है तो एक्सेलरेशन की जगह आप लोग जी पुट कर सकते हैं इसमें, एक्सेलरेशन की जगह जी पुट कर सकते हैं आप लोग इसमें, ठीक है। That will be your 10 metre per second square, सही है। अच्छा ये तो फ्री फॉल हुआ। अच्छा जब वो जमी उस पर गिरेगी तब बताना क्या हमें? ओके ठीक है समझ गया। ये तो हवा में थी तब जी का था, लेकिन जब वो हेड पे आई तो कितना एक्सेलरेशन उसने लगाया तो वो फाइंड करना पड़ेगा, क्योंकि फोर्स फाइंड करना है ना हम लोगों को। जब वो चल रही थी तब तो कोई दिक्कत नहीं थी, जब वो हेड पे आके गिरी तब की कंडीशन बताते हैं हम लोग, ठीक है। तो जब वो हेड पे आके गिरी तो जब वो हेड के पास में थी तो कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, that will be the radii. Obvious सी बात है जब वो बूंद आके सिर पे गिरी ही होगी, जस्ट टच की होगी सिर पे, ड्रॉपलेट जब से ही सर पे आके गिरी होगी उस टाइम पे जो उसका डिस्टेंस था that will be the half of the radius. Just यहां पे उसकी वेलोसिटी 30 थी, जैसे टकराई उसके बाद फाइनल वेलोसिटी जीरो होगी, तो यहां पे पर्टिकुलर एक्सेलरेशन कितना अप्लाई किया होगा इसने वो हमें फाइंड आउट करना है, ठीक है। जब तक हवा में थी ऊपर तब तो जी लग रहा था, तब तो बात अलग है, जस्ट यहां पे की बात अलग आ जाएगी, यहां पे एक्सेलरेशन निकालना पड़ेगा। So v square equals to u square plus two a s से अगर हम इसको सॉल्व करें, सो फ्रॉम here we जो है वो जीरो हो गया, you square जो होगा that will be your thirty का square plus two into a into ten की पावर माइनस का थ्री, सो नौ सौ equals to two into a into ten की पावर माइनस का थ्री, टू से ये फोर्टी फाइव, फोर फिफ्टी टाइम्स हो जाएगा ये, तो your value of a comes out be, ठीक है। तो force will be equals to mass into acceleration, तो मास फोर मिलीग्राम, तो फोर इंटू टेन की पावर माइनस का सिक्स इंटू फोर फिफ्टी इंटू टेन की पावर थ्री मीटर। हाँ माइनस के साथ आएगा बिकॉज द सर है वो ड्रॉपलेट को रोक रहा है and in that case it will be a retarding force. Minus का फोर जीरो फाइव फोर ट्वेंटी, फोर फोर सिक्सटीन, सेवनटीन, eighteen. It will be a retarding force, it will be a retarding force क्योंकि यहां पे आके जो वाटर ड्रॉपलेट है वो रुक गई है, इसलिए माइनस का साइन आया है, रिटार्डेशन हो रहा है, रिटार्डिंग फोर्स लग रहा है। मैग्नीट्यूड के फॉर्म में बातें करोगे it will be a 1.8 newton answer, ठीक है। जब वो वाटर ड्रॉपलेट सर पे टकरा रही है आके तो रिटार्डेशन हो रहा है, ड्रॉपलेट रुक गई आके। अब ऐसा थोड़ी होता है टकराने के बाद हाँ उसकी स्पीड इंक्रीज हो जाएगी और ज्यादा, टकराने के बाद वाटर ड्रॉपलेट रुक जाती है और रुकने के बाद वहां पे रिटार्डेशन आता है। तो ये कहानी हवा में नहीं चल रही है, कहानी हवा की नहीं बता रहा हूं मैं, कहानी बता रहा हूं तुम्हें यहां की। ये जब सर पे टकराने वाली थी, जैसे ही सर पे टकराई, जैसे ही सर पे टकराई, सर ने वहां पे जो इन अंकल का जो सर है इस सर ने यहाँ पे एक रिटार्डेशन प्रोवाइड किया वाटर ड्रॉपलेट को, जिसकी वजह से वो रुक जाती है, यानी कि कितना 1.8 न्यूटन का फोर्स लगाया है। तो जितना फोर्स वाटर ड्रॉपलेट के ऊपर सर लगा रहा था, ऑब्वियसली बात है उतना ही फोर्स वाटर ड्रॉपलेट सर के ऊपर लगेगी according to the Newton third law. ये वो फोर्स बताया जो ये अंकल का सिर इस वाटर ड्रॉपलेट के ऊपर लगा रहा था। तो यहाँ पे लिख लेना force exerted by the water droplet, force exerted by water droplet is equals to minus of force applied by head on water droplet. Water, ये इंपॉर्टेंट है ना। तो न्यूटन के थर्ड लॉ से हम लोग ये बात जानते हैं कि जो force exerted by water droplet होगा on the head, that will be equal to minus of force applied by the head on the water droplet. Head कितना फोर्स लगा रहा था, माइनस का 1.8, तो यह लिखेंगे माइनस ऑफ माइनस का 1.8, it will be a plus का 1.8 न्यूटन। ठीक है, तो ये वो फोर्स है जो ये हेड लगा रहा था वाटर ड्रॉपलेट के ऊपर, ये हेड ही तो है जो वाटर ड्रॉपलेट को रिटार्डेशन प्रोवाइड करा रहा था। तो जो फोर्स हमने फाइंड किया, it is actually the force applied by the head on the water droplet, and according to the Newton third law जितना फोर्स हेड वाटर ड्रॉपलेट के ऊपर लगाएगा उतना ही फोर्स वाटर ड्रॉपलेट हेड के ऊपर भी लगाएगा। For every action there is always equal and opposite reaction. So यहां से force exerted by the water droplet it will be equal to the minus of the force applied by the head on the water droplet. तो minus of minus 1.8, it will be a plus का 1.8। तो यहाँ पे नोट कर लीजिए इसको। क्वेश्चन नंबर 8 कंप्लीटेड। समझ आ रही है तुम्हें बातें? समझ गए तुम लोग? पक्का ना? बढ़े आगे, ठीक है जी। After this question number 8, question number 9 पे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 हमसे क्या बोलता है, आओ देखें। A particle of mass 0.3 kg is subjected to a force F equals to minus का kx with k equals to 15 Newton per meter. What will be its initial acceleration if it is raised from a point x equals to 20 centimeter? तो क्या बोला गया, एक पार्टिकल है जिसका मास 0.3 kg का है, इसको सब्जेक्ट किया गया एक force F equals to minus kx पे, यानी कि इसके ऊपर एक फोर्स लगाया that will be a minus kx with k equals to 15 Newton per meter. What will be its initial acceleration if it is released from a point x equals to 20 centimeter? तो इसका इनिशियल एक्सेलरेशन क्या होगा अगर हम इसको x equals to 20 centimetre से रिलीज करते हैं। देखिए भाई साहब, सीधी सी बात है, उसका रिलीज करना मतलब उसकी इनिशियल वेलोसिटी जीरो है और आपने इसके ऊपर माइनस का kx का फोर्स लगा दिया है। तो पहली बात तो है कि 20 सेंटीमीटर पे फोर्स कितना लगेगा वो चेक करते हैं। ये फोर्स वेरिएबल है, ये जो फोर्स तुम्हें दिख रहा है ये x पे डिपेंडेंट है, x की वैल्यू चेंज होती जाएगी तो फोर्स चेंज होता जाएगा। तो 20 सेंटीमीटर पे कितना फोर्स है उसके बारे में चर्चा करते हैं।
तो at x equals to 20 centimetre और I must say is 20 into 10 power minus 2 metre, force will be minus का k कितना है, 15 है, इंटू 20 इंटू 10 की पावर माइनस का 2, माइनस का 15 टू 30। अब जो है फोर्स जो है नेगेटिव आ रहा है। नेगेटिव फोर्स मुझे बस इतनी बात बताता है कि जो भी आपका मोशन हो रहा था, जिस भी डायरेक्शन में आप जा रहे थे उसके अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगाएंगे। जिस भी डायरेक्शन में आप जा रहे थे उसके अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगाएंगे। बस माइनस का साइन यही बता रहा है, माइनस का साइन यही बताता है कि जिस भी डायरेक्शन में आप जा रहे हो फोर्स उसके अपोजिट में लगेगा। अगर आप पॉजिटिव एक्स एक्सिस पे जा रहे हो तो फोर्स इधर नेगेटिव पे लगेगा, अगर आप नेगेटिव एक्स एक्सिस पे जा रहे हो तो फोर्स पॉजिटिव एक्स एक्सिस पे लगेगा, अगर आप ऊपर जा रहे हो तो फोर्स नीचे लगेगा, अगर नीचे जा रहे हो तो फोर्स ऊपर लगेगा। बस रिटार्डिंग फोर्स है ये, ठीक है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है इसमें। तो भाई कितना लग रहा है force, what will be the initial acceleration? तो इनिशियली कितना एक्सेलरेशन होगा उसके पास में वो देखते हैं। So from the formula force equals to mass into acceleration, we know better force हमारे पास 3 न्यूटन का है, मास उसने दे रखा है 0.3 केजी का, इनटू एक्सेलरेशन। पॉइंट हटाओगे अपॉन में 10 आएगा, 3 3 से मर जाएगा, 1 इक्वल्स टू ए बाई 10 बनेगा, and yes the value of acceleration comes to be 10 metre per second square. Clear है तुम्हें, समझ आ रही है तुम्हें बातें? तो बस यही बात थी जो समझानी थी। जो फोर्स माइनस का 3 न्यूटन है वो एक्चुअली रिप्रेजेंट कर रहा है कि जो फोर्स आपके ऊपर लगा रहे हैं वो एक रिटार्डिंग फोर्स होगा, आपके मोशन के अपोजिट डायरेक्शन में वो फोर्स होगा, आपके मोशन के अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स होगा, एंड डेफिनेटली जिस डायरेक्शन में फोर्स होता है उसी डायरेक्शन में एक्सेलरेशन भी होता है, ठीक है। तो आपका एक्सेलरेशन भी हमेशा मोशन के अपोजिट डायरेक्शन में रहेगा, यानी कि रिटार्डेशन होगा ये। बट ठीक है, मैग्नीट्यूड वाली बातें करोगे तो 10 metre per second square is absolutely the perfect one, ठीक है। तो मैग्नीट्यूड के हिसाब से भी चलोगे तो 10 metre per second square answer बिल्कुल सही है आपका। समझ रहे हो ना बात को? बढ़े आगे पक्का? चलिए जी, बहुत बढ़िया। So after this question number 9, let us move on to the next question. Question number 10 पे आ जाइए फटाफट से। बोला गया है both the spring shown in the figure are unstretched. If the block is displaced by a distance x and released, what will be the initial acceleration? अगर इस बॉक्स को आप थोड़ा सा डिस्प्लेस करो, जहां तुम्हें मर्जी पड़े वहां डिस्प्लेस करो, जहां मर्जी पड़े, इधर या फिर इधर, जैसा तुम्हें अच्छा लगे, और इसको रिलीज कर दो, डिस्प्लेस करा और रिलीज कर दिया, तो इनिशियल एक्सेलरेशन कितना होगा ये बताइए। क्या करोगे? ये रहा बॉक्स, इधर लेके गए और छोड़ दिया, अब ये क्या होगा, इधर की तरफ आएगा, तो इसका इनिशियल एक्सेलरेशन बताओ कितना होगा।
सोचा कुछ? सोचा? चलो भाई डायग्राम बनाते हैं इसके लिए। हमने बोला कि सर जी हम उसको एक तरफ डिस्प्लेस कर देते थोड़ा सा, मैंने इधर की तरफ डिस्प्लेस कर रहा हूं इसको, ठीक है। तो यहां की जो स्प्रिंग है वो एलोंगेट हो जाएगी और यहां की स्प्रिंग कंप्रेस हो जाएगी। जैसे मैं इसको इधर लेके गया, मैं इसको इधर की तरफ टुवर्ड्स द राइट लेके जाता हूं, तो जैसे मैं इसको राइट साइड लेके गया तो ये जो K1 वाली स्प्रिंग है, K1 वाली स्प्रिंग एलोंगेट हो जाएगी, K2 वाली स्प्रिंग कंप्रेस हो जाएगी। तो K1 वाली स्प्रिंग तो एलोंगेट हो गई है और K2 वाली स्प्रिंग कंप्रेस हो गई है। ये ब्लॉक का मास है m। जरा मुझे बताओ स्प्रिंग की टेंडेंसी क्या है? स्प्रिंग हमेशा अपने नेचुरल लेंथ में रहना चाहता है। तो इस K1 ने बोला कि तुम मेरे पास आओ, मुझे एलोंगेट नहीं होना है। मान लीजिए आपने x डिस्टेंस उधर लेके गए, आप इसको, आप इसको इधर x डिस्टेंस तक लेके गए, राइट साइड में x डिस्टेंस तक आप बॉक्स को लेके गए, तो ये x डिस्टेंस एलोंगेट हो जाएगा, ये x डिस्टेंस कंप्रेस हो जाएगा। सही बात है। ये बॉक्स अगर उठ के, ये बॉक्स अगर उठ के इधर आएगा तो ये x डिस्टेंस कंप्रेस हो जाएगा और ये x डिस्टेंस एलोंगेट हो जाएगा। तो इसने बोला तुम भैया वापस अपनी जगह पे आओ, है ना, हमें एलोंगेट होना पसंद नहीं है। इसने इसके ऊपर बोला कि भाई तुम अपनी जगह पे जाओ, हमें कंप्रेस होने का कोई शौक नहीं है। तो बॉक्स को जैसे आपने x डिस्टेंस डिस्प्लेस कराया टुवर्ड्स द राइट, तो K1 वाली स्प्रिंग एलोंगेट हुई, K2 वाली स्प्रिंग कंप्रेस हुई। K1 ने बोला कि भैया तुम अपनी जगह पे आ जाओ, मुझे एलोंगेट होने का कोई शौक नहीं है। K2 ने बोला तुम अपनी जगह पे जाओ, मुझे कंप्रेस होने का कोई शौक नहीं है। तो ओवरऑल बेचारे इस डब्बे के ऊपर नेट फोर्स लगता है, इस बॉक्स के ऊपर जो नेट फोर्स लगता है it will be your K1x plus K2x। देखो भाई स्प्रिंग की टेंडेंसी ये है कि जितना आप उसको कंप्रेस करोगे उतना ही वो फोर्स आप पे लगाएगी, या जितना आप उसको एलोंगेट करोगे उतना ही फोर्स उस पर लगाएगी वो। तो आपने अगर इस बॉक्स को x डिस्प्लेसमेंट कराया टुवर्ड्स द राइट, अगर आपने इसको x डिस्प्लेसमेंट टुवर्ड्स द राइट करवाया तो ये x एलोंगेट हुई और ये x डिस्टेंस कंप्रेस हुई। तो दोनों ने देखो फोर्स कैसे लगाया, K1x K2x, दोनों का x अलग अलग नहीं है, ठीक है। तो net force will be K1 plus K2 into x। तो इस बेचारे डब्बे के ऊपर नेट फोर्स कितना लग रहा है, K1 plus K2 into x। तो हमें तो बताना है इसका एक्सेलरेशन क्या होता है। So we know better that acceleration equals to net external force upon total mass. तो इस डब्बे का मास कितना है, m है, नेट फोर्स इसके ऊपर लग रहा है K1 plus K2 into x divided by m। तो इसका जो एक्सेलरेशन आएगा इनिशियल वाला, it will be your K1 plus K2 x, K1 plus K2x upon m, K1 plus K2x upon m. This is the acceleration on this block. तो ये आपका क्वेश्चन नंबर 10 कंप्लीट हो गया। समझ आ रही है तुम्हें बातें? पक्का ना? नोट करो फिर आगे बढ़ते हैं। हो गया नोट? बढ़े अगले सवाल पे आप। चलिए जी बहुत बढ़िया, अगले सवाल पे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 पे आते हैं। क्या बोलते हैं हमसे? A small block B is placed on another block A. दिख रहा है तुम लोगों को डायग्राम में एक छोटा वाला डब्बा है जो कि एक बड़े वाले डब्बे के ऊपर रखा हुआ है। एंड uh, जो बड़ा वाला बॉक्स है ए वाला, उसका मास 5 केजी है, तो ये बड़े वाले बॉक्स का मास 5 केजी हो गया। और छोटे वाले बॉक्स का कुछ नहीं पता, बस बड़ा वाला बॉक्स जो है वो 20 सेंटीमीटर लॉन्ग है। बड़ा वाला बॉक्स 20 सेंटीमीटर लॉन्ग है, 5 केजी का है और उसके ऊपर एक छोटा बॉक्स बी रखा है। इनिशियली ब्लॉक बी जो है वो एक एंड पे है, ए के ऊपर आपने फोर्स लगाया, अब ये बी वाला इधर एंड पे आएगा, तो क्या आप बोलेंगे? B is near the right end of the block A, a constant horizontal force of 10 newton is applied on the block A. Block A के ऊपर 10 न्यूटन का फोर्स लगाते हैं। सारे की सारी सरफेसेस जो है वो फ्रिक्शनलेस है, फ्रिक्शन की कोई बातें नहीं करेंगे अभी हम यहाँ पे। Find the time elapsed before the block B separates from A. B वाला ब्लॉक ए से सेपरेट कब होगा, जरा सोचो। बी वाला ब्लॉक ए से सेपरेट कब होगा, सोचो जरा। बी वाला ब्लॉक ए से सेपरेट कब होगा? देखो यार, आप ए वाले को इधर लेके जा रहे हो फोर्स लगा के, यहां पे कोई फ्रिक्शन नहीं है तो बेचारा बी फिसल दे आएगा। अगर आप बॉक्स ए को इधर लेके जा रहे हो तो ये बी इधर आता जाएगा, इधर आता जाएगा, इधर आएगा और ये फाइनली सेपरेट हो जाएगा। ऐसे ही होगा, ऐसे ही होगा ना। अरे यार देखो ना, कोई फ्रिक्शन नहीं है तो ये तो ए आगे जाता जाएगा, बी बेचारा पीछे आते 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 यहां पे गिर जाएगा। तो अगर तुम लोग <clears throat> अगर तुम लोग ए को आगे की तरफ एक्सेलरेट करते हो तो ए के रेस्पेक्ट में बी का एक्सेलरेशन पीछे आएगा, सेम। अगर तुमने ए को आगे की तरफ एक्सेलरेट किया है तो ए के रेस्पेक्ट में बी का एक्सेलरेशन पीछे की तरफ आएगा। तुम तो बात जानते ही हो, समझते हो ना। अरे ए के ऊपर खड़े हो जाओ, ए के ऊपर खड़े हो जाओ और देखो बी को, तो तुम कौन से फ्रेम में हो? एक एक्सेलरेटिंग फ्रेम में, तो तुम्हें इसको पीछे आते हुए दिखेगा, तो तुम्हें दिखेगा यार इसके ऊपर एक सूडो फोर्स लग रहा है, यानी कि सेम एक्सेलरेशन से पीछे आ रहा है। अगर तुम लोग आगे जा रहे हो ए एक्सेलरेशन से तो बी तुम्हें पीछे आता हुआ दिखेगा ए एक्सेलरेशन से। तो for the block B, for block B, अगर मैं बी ब्लॉक की बात करता हूं, सो व्हाट will happen? अगर मैं बी ब्लॉक की बात करूं तो बी ब्लॉक कितना डिस्प्लेसमेंट कवर कर रहा है? 20 सेंटीमीटर का, तो यहां पे displacement covered by the block is 20 centimetre. इसको आप मीटर में कन्वर्ट कर लेना, सो 20 इंटू टेन की पावर माइनस का 2 मीटर हो जाएगा।
अपार्ट फ्रॉम दिस यहां पे इसको कितना टाइम लगता है ये डिस्टेंस कवर करने में ये बताना है। एक्सेलरेशन कितना होगा? Acceleration will be force upon mass. 10 newton का फोर्स लग रहा है अपॉन 5 केजी का डब्बा है, यानी कि 2 metre per second square will be the acceleration. ये आपको बी के लिए किसने बोला ये एक्सेलरेशन होगा? बी वाले ब्लॉक के लिए ये एक्सेलरेशन होगा। आपको किसने बोला? अरे सर आप ही ने तो बताया था कि अगर हम किसी एक एक्सेलरेटिंग फ्रेम से किसी को देखते तो उसको सूडो फोर्स दिखता है, समझ हो ना? आप ही ने बोला था अगर आप किसी एक्सेलरेटिंग फ्रेम के ऊपर खड़े होकर दूसरे को देखोगे, आप ए के ऊपर खड़े हो, आप ए के ऊपर खड़े हो, ए वाला एक्सेलरेट कर रहा है आगे क्योंकि ए के ऊपर फोर्स लगा है, ए के ऊपर फोर्स लगा है तो ए के ऊपर एक्सेलरेशन आएगा टेन बाई टू यानी कि टेन बाई फाइव यानी कि 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो ए के पास एक्सेलरेशन है और आप लोगों को पता है जब कभी भी आप किसी एक एक्सेलरेटिंग फ्रेम पे होते हो सो उस टाइम पे आपको दूसरा वाला भी एक्सेलरेट होता हुआ दिखता है, लेकिन उसके ऊपर असल में कोई फोर्स नहीं लगा। इसको कहते हैं सूडो फोर्स। तो अगर आप ए के ऊपर खड़े होकर बी को देखोगे तो आपका एक्सेलरेशन आगे है, लेकिन आपको बी पीछे जाता हुआ दिखेगा विद द सेम एक्सेलरेशन. याद है तुम्हें वो बस का और पेड़ का एग्जांपल बताया था, वही लगेगा यहां पे। तो बी वाले ब्लॉक का एक्सेलरेशन भी हमने 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर ले लिया है। Now we can say simply कि भाई पहले वो बॉडी यहां पे रेस्ट पे थी, तो इनिशियल वेलोसिटी बेचारे की जीरो हो गई, तो इनिशियल वेलोसिटी भी जीरो कर दीजिए। Now using the equation x equals to ut plus half at square, हम क्वेश्चन को बड़े प्यार से सॉल्व कर सकते हैं। तो x की जगह पे मैं पुट करूंगा 20 इंटू टेन की पावर माइनस का 2, इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, plus half into acceleration 2 metre per second square का है, सो 2 इंटू टी का स्क्वायर, यही तो फाइंड करना है मुझे। सो 2 इंटू टेन की पावर माइनस का 1 is equals to T का स्क्वायर, सो टी का वैल्यू मिलेगा under root of 0.2। Solve करोगे 0.45 सेकंड्स मिलेगा, करके देख लो, नहीं है भरोसा तो। तो बॉक्स बी को ए से सेपरेट होने में कितना टाइम लगेगा? जब ये बॉक्स बी यहां से उठ के यहां पे आ जाए, जब ये बॉक्स बी यहां से उठ के यहां पे आ जाएगा तो वो नीचे गिर जाएगा और ए से सेपरेट हो जाएगा। जब ये बॉक्स बी यहां से उठ के यहां आएगा तो वो सेपरेट हो जाएगा ए से, बिकॉज ए आगे चला जाएगा और वो बॉक्स नीचे गिरा जाए, गिर जाएगा। ए आगे चला जाएगा, बॉक्स बी नीचे गिर जाएगा। तो जब ए, ये बी वाला बॉक्स जो है यहां से लेके यहां तक आ जाए, यानी मैं बोल देता हूं पी पॉइंट से लेके क्यू पॉइंट तक, जैसे बॉक्स बी तुम्हारा क्यू पॉइंट पे आएगा वो नीचे गिर जाएगा और ए से सेपरेट हो जाएगा। तो पी से लेके क्यू तक जाने में कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, 20 सेंटीमीटर का। पी से लेके क्यू तक जाने में 20 सेंटीमीटर कवर किया है। एक्सेलरेशन वही होगा जो नीचे वाले बॉक्स का है, but in the opposite direction.
Same acceleration but opposite direction इसलिए क्योंकि ए वाला बॉक्स आगे एक्सेलरेट कर रहा है। अगर ए से बी को देखेंगे तो मुझे बी एक्सेलरेट करता हुआ दिखेगा पीछे की तरफ, because ए हमारा नॉन इनर्शियल फ्रेम है। नॉन इनर्शियल फ्रेम से किसी दूसरे को देखोगे तो आपको भी वो एक्सेलरेट होता हुआ दिखता है इन द अपोजिट डायरेक्शन। तो वो वाली बात हो गई, सबने सब कुछ लिख दिया ब्लॉक बी के लिए। उसके बाद x equals to ut plus half at square की इक्वेशन में, क्योंकि इनिशियली ब्लॉक बी वहां पे रेस्ट पे रखा हुआ था, तो सॉल्व किया तो टी का वैल्यू 0.45 सेकंड्स मिलता है। This is the final answer. Clear है? समझ आई बातें? बहुत ज्यादा टफ है क्या? नहीं है ना, सिंपल है यार। तो इसको नोट कर लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। आफ्टर दिस क्वेश्चन नंबर 11, फिर हम बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 12 पे। तो फटाफट से इसको नोट कर लो, फिर आगे बढ़ते हैं। हो गया, नोट कर लिया पक्का? बढ़े आगे, आ जाओ जी। क्वेश्चन नंबर 11 के बाद अब हम आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 12 पे आ जाते हैं, जो कि कहता है a man has fallen into a ditch. एक खड्डे में एक आदमी गिर गया बेचारा, जिसका विड्थ डी है, खड्डे का विड्थ डी है, एंड उसके जो दो दोस्त है वो स्लोली स्लोली इसको बाहर निकाल रहे हैं by using a string, light rope का यूज करते हुए वो इसको बाहर निकाल रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे दो पुली भी लगा रखी है जैसा तुम्हें दिख रहा है। Show that the force assume equal on the both side, है ना, जो फोर्स है यहाँ पे है रस्सी के अंदर वो दोनों तरफ बराबर मान लीजिए। तो यहाँ पे टेंशन टी अगर लग रहा है तो यहाँ पे भी टेंशन टी ऐसे लगेगा। मान लीजिए कि जो सेम फोर्स लग रहा है exerted by each friend on the rope increases as the man moves up. तो जैसा जैसा ये फोर्स लगा रहे थे, ये फोर्स लगा रहे थे इसके दोस्त, और बोला गया कि दोनों दोस्त बराबर का फोर्स लगा रहे हैं, दोनों दोस्त बराबर का फोर्स लगा रहे हैं, और ये फोर्स इंक्रीज हो रहा है जैसे जैसे आदमी ऊपर उठता जा रहा है, जैसे जैसे आदमी ऊपर उठेगा ये फोर्स इंक्रीज होता जा रहा है। तो उन्होंने बोला जब ये आदमी एच हाइट पे था तो कितना फोर्स लगाएंगे, तो जब ये आदमी एच हाइट पे है तो कितना फोर्स लगाएंगे। मैंने बोला था किसी भी रस्सी में ध्यान रखो, पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन पे जो फोर्स है that will be equal to the tension at that point. Point of application पे जो फोर्स होता है that will be the tension at that point. तो यहां पे टेंशन आपका एफ के बराबर हो जाएगा, यहां पे टेंशन आपका एफ के बराबर हो जाएगा। ये रस्सी पूरी सेम है तो ये टेंशन भी एफ के बराबर, ये रस्सी पूरी सेम है तो ये टेंशन भी एफ के बराबर। यहां तक तो कहानी क्लियर हो गई है। अब आगे सॉल्व करना है तो आगे सॉल्व कैसे करते हैं सोचो जरा। <clears throat> यहां से देखो ये डिस्टेंस आधी है, ये डिस्टेंस आधी है, तो यहां से ये वाला डिस्टेंस अगर आप कंसीडर करोगे it will be your d by two. ये वाला डिस्टेंस आप यहां से कंसीडर करो it will be your d by two. यहां से हाइट अगर कंसीडर करोगे it will be your h, ठीक है, ये एच हाइट है, ये डी बाई टू है। जरा टेंशन का कंपोनेंट लेके सॉल्व कर लेते हैं। ये लो भाई वर्टिकल बना दिया। मान लीजिए टेंशन ने वर्टिकल से थीटा एंगल बनाया है, तो इधर की तरफ मान लीजिए कि टेंशन है वर्टिकल से कंपोनेंट बनाया थीटा वाला। <clears throat> theta. So T का कंपोनेंट इधर की तरफ आएगा टी कॉस थीटा। आदमी का mass mg acting in the downward direction, weight. Similarly यहां पे भी कंपोनेंट जो हमने बोला वो मान लीजिए थीटा वाला है, सो टी का एक कंपोनेंट यहां पे भी आएगा टी कॉस थीटा। तो वर्टिकल के फोर्सेस डिफाइन कर दिए मैंने, टी कॉस थीटा ऊपर की तरफ, mg नीचे की तरफ। जरा इसको पॉइंट मास कंसीडर कर लेते हैं। ये हमारा वो आदमी है, यहां पे टेंशन टी लग रहा है, यहां पे टेंशन टी लग रहा है। मैंने बोला कि वर्टिकल से मान लीजिए दोनों जो है थीटा एंगल बना रहे हैं, वर्टिकल से मान लीजिए दोनों थीटा एंगल बना रहे हैं। आदमी का मास नीचे की तरफ होगा mg, आदमी का मास नीचे की तरफ mg, आदमी का मास नीचे की तरफ mg, ये टेंशन इधर, ये टेंशन इधर, दोनों के कंपोनेंट ऊपर की तरफ आ जाएंगे, written as T cos theta plus T cos theta. समझे बात को? उसका थोड़ा सिंप्लीफाइड डायग्राम मैंने यहां पे बना दिया है। साथ ही साथ तुम देखोगे तो यहां पे ये d by two है, ये h है, ये एंगल थीटा तो ये एंगल भी थीटा हो जाएगा। जैसे कि मैं फिर से बना देता हूं, ये तुम्हारा h height की रस्सी थी, यहां पे तुम्हारा वो आदमी था और यहां पे ऐसे टेंशन टी लग रहा था, ठीक है। ये वो तुम्हारा वो आदमी था जो खड्डे में गिर गया था, ये तुम्हारा वो आदमी था जो खड्डे में गिर गया। टेंशन टी इधर लग रहा है, ये d by two, ये एच है, ये थीटा हो गया तो ये भी थीटा हो जाएगा। एंड फ्रॉम here आप थीटा की वैल्यू निकालिए, इस ट्रायंगल का इस्तेमाल करते हुए थीटा की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। सेम काम इधर भी होगा, ये थीटा है तो ये एंगल भी थीटा हो जाएगा और आपके पास में ये वाला एक ट्रायंगल बनेगा, ये h, ये d by two, ये थीटा, वही बात है। देखो ये h, ये d by two और ये थीटा। समझे बात को? समझे बात को? तो इसका सिंप्लीफाइड डायग्राम मैंने यहां पे बना दिया है। पहली चीज तो यहां से लिखो that 2t cos theta will be equals to mg। तो एक पार्ट तो यहां से मिल गया that 2t cos theta will be equals to mg। अब बात यह है कि यार मुझे निकालना है टेंशन, क्योंकि जो फोर्स ये लोग लगा रहे हैं वो टेंशन के बराबर है, जो फोर्स ये लोग लगा रहे हैं वो टेंशन के बराबर है। तो टेंशन की जगह चाहो तो फोर्स भी लिख सकते हो। तो 2F cos theta equals to mg। तो F की वैल्यू आती है mg by two cos theta. F का वैल्यू आ गया mg by two cos theta. जरा cos theta को एलिमिनेट करते हैं यहां से, तो देखो ये बेस है, ये परपेंडिकुलर है, तो ये हाइपोटेन्यूज बनेगा, which will be equals to under root of h का स्क्वायर प्लस d का स्क्वायर बाय फोर।
ये बेस है, ये बेस है, ये परपेंडिकुलर है, तो ये हाइपोटेन्यूज बन गया। ये बेस परपेंडिकुलर हाइपोटेन्यूज, हाइपोटेन्यूज होता है अंडर रूट ऑफ बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर कर दिया। ये डी बाई टू था ना, सो डी बाई टू का स्क्वायर हो जाएगा। फिर डी बाई टू था तो डी बाई टू का स्क्वायर यानी कि डी स्क्वायर बाई फोर हो गया। तो कॉस थीटा होता है बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, यहां से कॉस थीटा की वैल्यू जो मिलेगी वो होगा h upon under root of h का स्क्वायर प्लस डी का square by four. Cos theta की जगह लिखेंगे h अपॉन हाइपोटेन्यूज, हाइपोटेन्यूज कितना है under root of h square plus d square by four. ठीक है, डायग्राम तो दिख रहा है ना तुम लोगों को साफ एकदम। यहाँ पे थीटा है, ये वर्टिकल से बना है, ये दोनों थीटा वर्टिकल से बना है, तो ये थीटा तो ये भी थीटा, ये थीटा तो ये भी theta, d by two h, d by two h. ठीक है, तो इस कॉस थीटा को उठा के जरा यहां पे पुट कर दीजिए तो आपको आपका एफ का वैल्यू मिल जाएगा। Let us solve this on the black board. So यहां से अगर मैं देखूं तो एफ का जो वैल्यू आया वो आया m g by two cos theta, और कॉस थीटा का जो वैल्यू आया वो आया h upon under root of h का स्क्वायर प्लस डी का square by four. So solve this part, F का वैल्यू जो बन जाएगा it will be your m g by two, cos theta की जगह h upon under root of h का स्क्वायर प्लस डी का स्क्वायर बाय फोर। सही है, पक्का? तो एक काम करते हैं, इसको कैसे लिखे, बेस फोर इधर में ले जाते टू उधर ले जाते, तो F will be your m g divided by two h under root में, अंडर रूट में four h square plus d square by four. ये अपॉन का ऊपर चला जाएगा, m g upon two h under root में four h square plus d square by four. सही है, डिनोमिनेटर के भी डिनोमिनेटर में जो होता है वो ऊपर न्यूमरेटर में चला जाता है। अब ये फोर बाहर निकाल दीजिए and your answer comes out be m g divided by four h under root of four h square plus d square. ये वो फोर्स है जो लगा रहे हैं अपने दोस्त के ऊपर, जिससे वो ऊपर उठता जा रहा है। अब देखो, फोर्स की वैल्यू डिपेंड करती है इस हाइट एच पे, फोर्स की वैल्यू डिपेंड करती है इस हाइट एच पे, तो जैसे जैसे एच की वैल्यू आप इंक्रीज करोगे फोर्स की वैल्यू एडजस्ट होती जाएगी अकॉर्डिंगली। ठीक है, ध्यान रहेगी बात है, पक्का ना, नोट कर लीजिए।
ये वाला नोट कर लिया पक्का, इसको नोट कर लो, ये भी हो गया पक्का। चलिए भाई बहुत बढ़िया, शाबाश। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 13 क्या बोलते हैं हमसे, आओ देखें। So question number 13 says the elevator shown in the figure is descending with an acceleration of 2 meter per second square. The mass of the block A is 0.5 kg. What force is exerted by the block A on the block B? चलो भाई इसको ट्राई करो, सिंपल सा बात है, लिफ्ट है, एक्सेलरेट करी नीचे की तरफ और उसमें बोला है कि ब्लॉक ए जो है 0.5 केजी का है, तो जो ब्लॉक ए है ना वो बी के ऊपर कितना फोर्स लगा रही है, तो ये क्या है, लिफ्ट भी एक्सेलरेट करी है, तो आई थिंक नॉन इनर्शियल का कुछ कॉन्सेप्ट लग सकता है। देखो ट्राई करो खुद से, फिर देखते हैं क्या आंसर आता है। किया क्या तुम लोगों ने ट्राई? यार सिंपल सा कॉन्सेप्ट था, क्या बोला गया है कि एक लिफ्ट है जो कि नीचे जा रहा है 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से और दो ब्लॉक थे यहाँ पे ए और बी, तो पूछा गया तुम लोगों से कि ए ने बी पे कितना फोर्स लगाया। तो मैंने पहले भी कहा है कभी भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो घबराओ मत, एफबीडी बनाओ। तो यहां पे भी एफबीडी बनाते हैं। मैं बनाता हूं ब्लॉक ए का एफबीडी, ये हमारा ब्लॉक ए है। ब्लॉक ए के ऊपर लगती है ग्रेविटी, जिसकी वजह से वो करते हैं क्या, वो लगाते हैं एक फोर्स ब्लॉक बी के ऊपर। ए के ऊपर लगा ग्रेविटी, ग्रेविटी की वजह से ए ने बी को धक्का मारा नीचे की तरफ। अब जब ए ने बी के ऊपर पुश किया नीचे की तरफ, तो क्या बी इसके ऊपर एक नॉर्मल नहीं लगाएंगे? तो बी ने लगाया ए के ऊपर नॉर्मल। जब ए ने बी को पुश किया नीचे because of this gravity, A के ऊपर ग्रेविटी लग रही थी तो ए नीचे की तरफ पुश हुआ और उसने बी को पुश किया नीचे की तरफ, तो बदले में बी ने क्या किया, नॉर्मल फोर्स लगा दिया। अब हालांकि ये तो इनकी आपसी बातें चल रही थी, ये वाले तो इनका म्यूचुअल फोर्स चल रहा था, लेकिन साथ ही साथ तुम देखोगे तो ये नीचे की तरफ ए एक्सेलरेशन से भी जा रहा है which is 2 metre per second square, क्योंकि ये ए वाला ब्लॉक जो है वो एक एलिवेटर के अंदर है जो नीचे की तरफ जा रहा है 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से, तो ये वाला ब्लॉक भी 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से नीचे जाएगा। अब तुम्हारी इच्छा श्रद्धा है कैसे भी सॉल्व करो, ग्राउंड के फ्रेम ऑफ रेफरेंस से देखोगे तो ये दिखेगा, अगर लिफ्ट के अंदर आके देखोगे तो आपको इसके ऊपर एक सूडो फोर्स दिखेगा ऊपर की तरफ, ठीक है। तो ये वाला कॉन्सेप्ट लगता है तुम्हारे ग्राउंड फ्रेम से, मैं दोनों बताऊंगा तुम्हें, ठीक है। ये वाला कॉन्सेप्ट लगता है ग्राउंड फ्रेम से अगर देखोगे तो, और अगर आप इसको ऑब्जर्व करो from the frame of the lift, lift के या फिर एलिवेटर के फ्रेम से देखोगे तो डायग्राम जो है कुछ इस टाइप से बनेगा, जिसमें कि ये ब्लॉक ए होगा, नीचे एम ए जी लगेगा इधर से नॉर्मल लगेगा और एक फोर्स सूडो वाला एम ए इंटू ए ऊपर की तरफ लगेगा, जो कि 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर का है। Acceleration 2 metre per second square का है, ठीक है। सो यहां पे अगर ग्राउंड फ्रेम से देखते हो तो ये नीचे आते हुए दिखते हैं एक्सेलरेशन से, लिफ्ट के फ्रेम से देखोगे तो सूडो फोर्स की कहानी लग जाएगी। बात तो वही है यार, कुछ भी डिफरेंस नहीं है यहाँ पे। इक्वेशन लिखो, एम ए जी माइनस का normal is equals to M A into 2 metre per second square. So the value of normal comes out be M A G minus M A into 2। इधर सॉल्व करके देखो, दोनों फ्रेम्स आंसर सेम आएंगे। देखना, नीचे लगने वाला फोर्स एम ए जी बराबर होगा ऊपर लगने वाले फोर्स के, यानी कि normal plus M A A. Acceleration जो है आपका 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर का है, तो यहां पे भी 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर लिख देना इसको। सो नॉर्मल जो मिलेगा वो मिलेगा M A G minus M A into 2। तो भले तुम इसको ग्राउंड फ्रेम से सॉल्व करो या लिफ्ट के फ्रेम से सॉल्व करो, एक ही बात है, लिफ्ट के फ्रेम में सूडो फोर्स आ जाएगा क्योंकि आप लिफ्ट में हो और लिफ्ट एक्सेलरेट कर रही है, यानी कि आप एक एक्सेलरेटिंग फ्रेम के अंदर हो। तो अगर आप लोग लिफ्ट के फ्रेम में आते हो तो सूडो फोर्स लग जाएगा, और अगर आप नॉर्मल ग्राउंड फ्रेम से करते हो सॉल्व तो कोई सूडो फोर्स नहीं है, उसमें एक्सेलरेशन लगा के देखो सेम इक्वेशन आ रही है यहाँ पे। अब किसी भी एक चीज को सॉल्व कर लीजिए, आपको आपका फाइनल आंसर मिल जाएगा, ठीक है। तो यही बात बोल रहा हूं मैं, या तो तुम इसको इनर्शियल फ्रेम से सॉल्व करो या फिर तुम चाहो तो नॉन इनर्शियल फ्रेम से भी सॉल्व कर सकते हो। अब देखो तुम बोलोगे कि सर ये क्या बात होती है, कभी आप ग्राउंड को इनर्शियल बोल देते हो, कभी ग्राउंड को नॉन इनर्शियल बोल देते हो। तो मैंने पहले भी कहा था, अगर आप ग्राउंड पे खड़े होके ग्राउंड पे ही ऑब्जर्व कर रहे हो, अर्थ पे खड़े हो और अर्थ पे ही किसी चीज को ऑब्जर्व कर रहे हो, तो फिर तुम उसको इनर्शियल ले सकते हो। लेकिन अगर तुम यूनिवर्स से बाहर चले गए, सोलर सिस्टम में चले गए, सन पे चले गए, मून पे चले गए, तो वहां पे फिर अर्थ को नॉन इनर्शियल लेना, क्योंकि वहां से देखने पे अर्थ मोशन करती है फिर, ठीक है। तो अगर तुम ग्राउंड पे खड़े हो और अर्थ पे ही किसी चीज को ऑब्जर्व कर रहे हो तो इसको तुम इनर्शियल फ्रेम मान सकते हो। बाकी तुम्हारी इच्छा श्रद्धा है, इससे सॉल्व करो उससे सॉल्व करो, आंसर सेम मिलेगा। मैं ब्लैक बोर्ड पे सॉल्व कर देता हूं। नॉर्मल की जो वैल्यू मुझे मिलेगी it will be n is equals to M A G minus का एम ए इंटू एक्सेलरेशन जो था वो 2 था। Taking out M A common, it will be your G minus two. M A को कॉमन ले लिया, जी माइनस टू बन गया। जी का वैल्यू मैं 10 ले लेता हूं। Mass of A, A block का मास कितना दे रखा है, mass of the block A is 0.5 kg, so it will be a 0.5 kg। G का वैल्यू मैंने 10 ले लिया, माइनस का 2 तो लिखेंगे, और it will be a 0.5 into 8 and 8 5 40, it will be a 4 newton.
सर ये तो वो वाला फोर्स है जो ब्लॉक बी ने ए पे लगाया है ना। नॉर्मल फोर्स क्या है? ये वो फोर्स है जो ब्लॉक बी ने ए पे लगाया था। हमें तो ये नहीं चाहिए था ना। ये वो फोर्स है applied by B on A. हमें ये नहीं चाहिए था, हमें तो चाहिए कि force exerted by block A on block B. तो भाई ब्लॉक बी ने ए पे फोर्स क्यों लगाया? ब्लॉक बी ने ए पे फोर्स क्यों लगाया? बिकॉज ए ने बी के ऊपर फोर्स लगाया था। तो समझे बात को, ब्लॉक बी ने ए के ऊपर फोर्स क्यों लगाया? बिकॉज ए ने बी को फोर्स लगाया, ए ने बी को फोर्स लगाया 4 न्यूटन का, इसलिए ब्लॉक बी ने भी ए के ऊपर फोर्स लगाया। According to the Newton third law, according to the Newton's third law, A applies block on, uh, A applies force on B, जिसके लिए B ने भी बदला ले लिया फिर, जिसके लिए B ने भी बदला ले लिया फिर उससे, ठीक है। तो वो सेम ही मैग्नीट्यूड का फोर्स बट अपोजिट डायरेक्शन में हो जाएगा, सेम मैग्नीट्यूड का फोर्स बट अपोजिट डायरेक्शन में लग जाएगा। So 4 newton is the final answer for this question. एक काम करो, पहले इसको नोट कर लो, फिर अगले पार्ट पे आते हैं और वो भी नोट करवा दूंगा फिर भी, ठीक है। तो यहां पे तुम्हें ऑप्शन मिलता है, तुम्हारी इच्छा श्रद्धा है, या तो ग्राउंड फ्रेम से सॉल्व करो या फिर लिफ्ट वाले फ्रेम से सॉल्व करो, तुम्हें जो अच्छा लगे वैसे सॉल्व करो। हो गया नोट, बहुत बढ़िया, शाबाश, इसको भी नोट कर लो। <clears throat> हो गया पक्का, बहुत बढ़िया, शाबाश। सो ये क्वेश्चन नंबर 13 हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 14 पे आ जाते हैं। And the question 14 says a pendulum bob of mass 50 gram is suspended from the ceiling of an elevator. Find the tension in the string if the elevator goes up with an acceleration of 1.2 meter per second square, goes up with an deacceleration of 1.2 meter per second square, goes up with uniform velocity, goes down with an acceleration of 1.2 meter per second square, goes down with an acceleration of 1.2 meter per second square, deacceleration आ गया इस बार, and goes down with uniform velocity. तो भैया हमारे पास कुल मिला के आ रहे हैं 6 केसेस। इन 6 केसेस में पहले तो बोल रहा है ऊपर जा रहा है एक्सेलरेशन से, ऊपर जा रहा है डीएक्सेलरेशन से, यूनिफॉर्म वेलोसिटी से ऊपर जा रहा है, फिर वो नीचे आ रहा है एक्सेलरेट करते हुए, नीचे आ रहा है डीएक्सेलरेट करते हुए, और नीचे आ रहा है कांस्टेंट वेलोसिटी से। तो 3 केस ऊपर जाने के, 3 केस नीचे आने के, और यहां पे एक बॉब को जिसका मास 50 ग्राम का है उसको अटैच कर दिया है आपने पेंडुलम के साथ में।
ओके, तो ये हमारी लिफ्ट हो गई। ये बॉब 50 ग्राम का है, इसको मैंने अटैच कर दिया है यहाँ रस्सी से, और ये लिफ्ट के बारे में बोला गया। तो पहला केस हो गया लिफ्ट ऊपर जाती है ए एक्सेलरेशन से, तो हमारा पहला केस आ जाएगा जिसमें लिफ्ट ऊपर की तरफ जाएगी with an acceleration of 1.2 metre per second square. अब देखो मैंने फिर से वही बात बोलूंगा कि तुम्हारी इच्छा श्रद्धा है कि तुम्हें इसको कौन से फ्रेम से सॉल्व करना है। ट्राई करो एक बार फटाफट से। एफबीडी बनाओ सबसे पहले तो, और उसके बाद या तो इसको ग्राउंड फ्रेम से सॉल्व करो या फिर लिफ्ट के फ्रेम से सॉल्व करो। लिफ्ट का फ्रेम लोगे तो सूडो फोर्स आएगा, ग्राउंड फ्रेम से ऐसी कोई बातें नहीं होगी। हो गया, किया ट्राई तुम लोगों ने? मैं कर रहा हूं सॉल्व। देखो भाई यहां पे 50 ग्राम का है तो यहां पे डेफिनेटली जो एक फोर्स लगेगा, पहले बात तो 50 ग्राम को किलोग्राम में कन्वर्ट कर लेते हैं, तो इसका मास मैं बनाऊंगा कितना, m मान लेते हैं, let's say m is the mass, it will be your mg acting in the downward direction, tension T लगेगा ऊपर, और अगर आप इसको ग्राउंड फ्रेम से देखते हो तो ये पेंडुलम ऊपर जाता हुआ दिखेगा, अगर आप लिफ्ट के फ्रेम से देखोगे तो एक सूडो फोर्स दिखाई देगा। तो मैं इसको ग्राउंड फ्रेम से सॉल्व कर देता हूं, तुम्हें अच्छा लगे तो इसको लिफ्ट के फ्रेम से भी सॉल्व कर लेना। सो ग्राउंड फ्रेम से अगर मैं सॉल्व करूं so it will be like ये रहा bob, mg acting downward, tension T ऊपर लग रहा है और ये ऊपर जा रहा है with an acceleration of a। ये ग्राउंड फ्रेम की कहानी हो गई। बॉब टेंशन टी ऊपर लग रहा है, mg नीचे लग रहा है और ये बॉब ऊपर जा रहा है ए एक्सेलरेशन से। This is the value of A. Lift का फ्रेम क्या बोलेगा? लिफ्ट का फ्रेम बोलेगा कि भाई साहब तुम लिफ्ट के अंदर हो, लिफ्ट अगर तुम लिफ्ट के अंदर आ गए तो तुम एक एक्सेलरेटिंग फ्रेम में हो तो सूडो फोर्स लगा देना नीचे, बात वही रहेगी। इक्वेशन को सॉल्व कर लेते हैं यहां से। So the equation comes out be T minus का mg is equals to ma। हमें क्या फाइंड करना है? टेंशन इन द स्ट्रिंग, अलग अलग केसेस में। तो यहां पे टेंशन फाइंड करते हैं mg plus ma। So tension will be mg plus ma। So taking out the mass common, 50 gram है तो किलोग्राम में कन्वर्ट कर लेता हूं। जी का वैल्यू क्वेश्चन में कुछ बोला क्या? नहीं बोला, 10 ले लेना। और एक्सेलरेशन जो आ रहा है 1.2 आ रहा है, तो एक काम करो ना यार, 10 लेके सॉल्व करोगे क्या? 9.8 ले लो इस बार, जी को 9.8 लेके सॉल्व कर लो, मजा आएगा देखना। जी की जगह मैंने 9.8 ले लिया और एक्सेलरेशन आ रहा है 1.2। अब देखो कितने प्यार से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा तुम्हारा। एक्सेलरेशन 1.2 था, जी का वैल्यू मैंने 9.8 ले लिया, सॉल्व करते हैं अब इसको। So the value of tension here comes out be 50 by 100, uh, 1000 multiplied by 9.8 plus 1.2, it comes out be 11, तो ये बन जाता है 11, तो 0 से 0 मर जाएगा and it comes out be 55 by 100. Solve this part, the value of tension comes out be 0.55 Newton.
टेंशन का जो वैल्यू मिलता है 0.55 न्यूटन मिल जाएगा। This is the final answer. पहला वाला पार्ट मैंने सॉल्व किया है। चाहो तो ग्राउंड फ्रेम से सॉल्व करो, चाहो तो लिफ्ट के फ्रेम से सॉल्व करो। तो पहला पार्ट मैंने किया है। अब अगला वाला पार्ट बोलता है कि यही लिफ्ट ऊपर जा रही है लेकिन डी एक्सेलरेशन हो रहा है 1.2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर का। तो ये तो पहला पार्ट हो गया। अगला पार्ट यहां पे सॉल्व कर देते हैं। नेक्स्ट पार्ट हमसे क्या बोलता है कि जो लिफ्ट है वो ऊपर जा रही है, तो ये हमारा टेंशन टी लगेगा ऐसे। ये बॉब है, बॉब का मास m है तो mg नीचे लगेगा। लिफ्ट ऊपर जा रही है लेकिन इस बार रिटार्डेशन हो रहा है, तो it will be on minus का 1.2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। सो जो रिटार्डेशन हो रहा है माइनस का 1.2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, डी एक्सेलरेशन बोला है तो माइनस का साइन ध्यान रखना। Now the equation can be written as, ground frame से सॉल्व कर रहा हूं मैं सारे पार्ट को, तुम चाहो तो लिफ्ट के फ्रेम से भी सॉल्व कर सकते हो। So this can be written as T minus का mg is equals to ma, लेकिन a का वैल्यू जो होगा माइनस का 1.2 ले लेंगे, and the value of T can be written as mg minus का m into 1.2। So taking out mass common, g का वैल्यू मैंने 9.8 लेना था, 9.8 माइनस का 1.2, so I think it comes out be 8.6। तो मास जो है वो 50 अपॉन 1000 into 8.6, 6 5 30, 8 5 40, 430 divided by 1000, 0.43 newton. चलो भाई तुम्हारा सेकंड वाला केस भी आ गया जिसमें जो लिफ्ट थी ऊपर की तरफ एक्सेलरेट डी एक्सेलरेट कर रही थी विद 1.2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। सो जब भी डी एक्सेलरेट बोले तो समझो माइनस का लगाना है, तो माइनस का साइन लगा दिया मैंने, सॉल्व किया, 0.43 न्यूटन आ रहा है। अब मैं थर्ड केस को सॉल्व करता हूं। थर्ड केस सेज कि अब लिफ्ट ऊपर जा रही है लेकिन एक कांस्टेंट वेलोसिटी से। तो अगर मैं बात करूं कांस्टेंट वेलोसिटी की, तो ये पेंडुलम जिसका मास m है तो इसका वेट mg हो जाएगा, tension T will act upward, और यहां पे ऊपर जा रही है कांस्टेंट वेलोसिटी के साथ में। अगर वेलोसिटी कांस्टेंट हो गई है so we know better acceleration zero हो जाएगा, और अगर एक्सेलरेशन जीरो हो गया है तो now this can be solve very easily कि टी जो है वो आपका mg के बराबर ही होगा। So T can be written as mass है 50 grams, converted to the kilograms into g का वैल्यू 9.8 ले लेना, तो solve this part 0.49 newton is the final answer. ठीक है, तो इसका आंसर आएगा 0.49। तो ये मैंने तीन केस तो सॉल्व कर दिए जिसमें लिफ्ट ऊपर जा रही थी। अब अगले केस पे आते हैं जिसमें लिफ्ट नीचे आ रही थी। क्लियर है नहीं वाला पार्ट? तो अगला केस है जिसमें लिफ्ट अब नीचे की तरफ आएगी, तो अब नीचे आने वाले मोशन को कंसीडर करते हैं। सी हो गया था डी वाला पार्ट, तो ये हमारा वो बॉब, ऊपर टेंशन टी लग रहा था, नीचे की तरफ mg लग रहा था। अब बोला गया है कि ये लिफ्ट नीचे की तरफ आ रही है, तो लेफ्ट अगर नीचे आएगी तो ये भी नीचे आएगा 1.2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से।
लिफ्ट अगर नीचे आ रही है तो पेंडुलम भी नीचे आएगा, है ना, ध्यान से देख लेना। लिफ्ट अगर नीचे आ रही है तो पेंडुलम भी नीचे आएगा 1.2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से। बी हो गया है, सी वाला भी हमने कंप्लीट कर लिया है। Solving for the D goes down with an acceleration of 1.2 metre per second square, तो यहां पे वही काम कर रहे हैं। तो solving this part, mg minus T is equals to ma, mg minus ma is the value of T. So the T can be written as mass common ले लीजिए, 50 upon 1000 is the mass जो कॉमन ले लिया। G का वैल्यू 9.8 लेंगे, माइनस का acceleration 1.2। Solve this part, ये 0 पॉइंट कितना बनता है, 50 upon 1000 into 8.6, 50 upon 1000 into 8.6, 0.43 newton. Solve करा, 0.43 न्यूटन मिल रहा है, यही तो हमारा फाइनल आंसर है यार। ठीक है, ये 8.6 बनेगा। सेम केस अभी सॉल्व किया था हम लोगों ने। फिफ्थ केस बोलता है कि ये नीचे की तरफ तो आ रहा है लेकिन रिटार्ड हो रहा है, नीचे की तरफ आते वक्त, नीचे आते वक्त डीएक्सेलरेशन हो रहा है, तो यहां पे टी और नीचे की तरफ डीएक्सेलरेशन माइनस का 1.2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। सो इसके लिए इक्वेशन कैसी लिखी जाएगी, equation can be written as mg minus का t. So the value of t comes out be mg plus m into 1.2। ये माइनस का 1.2 है, यहां पे आगे प्लस का 1.2 बन जाएगा, माइनस का 1.2 है ये, है ना, तो don't get confuse with this. So it's minus का 1.2, इधर आएगा प्लस का बन जाएगा, माइनस का टी उधर जाके प्लस का बन जाएगा। So t can be written as 50 upon 100, 1000, 50 upon 1000। G का वैल्यू 9.8 ले लीजिए और ये 1.2, तो ये 9.8 प्लस 1.2 सॉल्व कर लेंगे एंड ये 11 बन जाएगा। So the value of t comes out be 0.55 newton. तो तुम बात समझ रहे होंगे, समझदार तो हो ही सही, तुम्हें पता चल रहा होगा कि जो केस, जो केस ऊपर एक्सेलरेट करने के लिए आ रहा था वही केस हमारा नीचे की तरफ डीएक्सेलरेट करने पे आ रहा है। तो जो फीलिंग ऊपर एक्सेलरेट करते वक्त आती है वही फीलिंग नीचे डीएक्सेलरेट करते वक्त आती है। जो फील ऊपर डीएक्सेलरेट करने में आता है वो फील नीचे एक्सेलरेट करने में आता है। टेंशन सेम है। और हमारा फाइनल केस जो है एफ वाला, जो हमसे कहता है कि भाई साहब अब ये नीचे की तरफ आ रहा है लेकिन कांस्टेंट वेलोसिटी से।
नीचे की तरफ तो आ रहा है, लेकिन ये इस बार कांस्टेंट वेलोसिटी से, एंड we know better कि अगर वेलोसिटी कांस्टेंट तो एक्सेलरेशन विल बी जीरो। जानते हो ना ये बात तो, कि अगर वेलोसिटी कांस्टेंट हो जाएगा तो एक्सेलरेशन जो है वो जीरो हो जाएगा। And in that case I must say कि जो टी है वो mg के बराबर होगा। T will be equals to the mg। अब यहां से अगर मैं सॉल्व करूं सो मास तो वही 50 ग्राम्स का है, किलोग्राम में कन्वर्ट करेंगे, g का वैल्यू 9.8 ले लेना, सॉल्व कर देना, t का वैल्यू 0.49 न्यूटन आएगा। बात यह है कि भले वो ऊपर जाए या नीचे जाए, अगर वो कांस्टेंट वेलोसिटी से आ रहा है तो टेंशन सेम ही रहेगी, ठीक है। तो कंपैरिजन करना बहुत आसान हो जाएगा तुम्हारे लिए। ये तीन केस डाउनवर्ड मोशन के बना दिए हैं, ये दो केस तुम्हारे अपवर्ड मोशन के हैं, और इससे पहले मैंने वो ऊपर एक्सेलरेट करने वाला केस बता दिया था। तो एक काम करो, कैसे नोट करना है मैं बताता हूं। सबसे पहले तुम इस डायग्राम को बना लो, डायग्राम बना के पहला केस तो सॉल्व कर लो। यहाँ पे ये तुम्हारा पहला केस सॉल्व हो गया। फर्स्ट वाला केस सॉल्व करने के बाद में फिर तुम सेकंड पे जाओ, थर्ड पे जाओ और डिफाइन करो कि वो अपवर्ड मोशन के लिए सारे केसेस। पहला वाला हो गया अपवर्ड मोशन के लिए, दूसरा अपवर्ड के लिए, तीसरा भी अपवर्ड मोशन हो रहा है। तो ये तीन केसेस तो अपवर्ड मोशन के डिफाइन कर दिए मैंने। अगर ये सारे तीनों केसेस क्लियर हो गए हैं तो हम आगे बढ़ सकते हैं, हमारे नेक्स्ट केस पे आ जाते हैं जिसमें हम डाउनवर्ड मोशन को डिफाइन कर रहे हैं। सो ये सारे केसेस आपके डाउनवर्ड मोशन के लिए, तो इनको भी नोट कर लीजिए फटाफट से। ठीक है भाई, हो गया होगा नोट, है ना, बहुत बढ़िया। तो क्लियर है ना question number 14? So yes, this is all about the question 14 part. I think अभी सबको क्लियर है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत सिंपल से केसेस थे जो हमने क्विक रिवीजन में भी किए, राइट। अब आगे बढ़ते हैं to the next question. Question number 15 हमारा क्या बोलते हैं हमसे, आओ देखें। So question number 15 says the person is standing on a weighing machine placed on the floor of an elevator. The elevator starts going up with some acceleration, moves with uniform velocity for a while and finally deaccelerates to stop. The maximum and the minimum weights recorded are 72 kg and 60 kg. Assuming that the magnitude of the acceleration and the deacceleration are the same. Find the true weight of the person, the magnitude of acceleration, taking the g as 9.9 meter per second square. Okay. So क्या बोला गया है कि एक आदमी लिफ्ट के अंदर खड़ा है और एक वेइंग मशीन पे खड़ा है। लिफ्ट पहले ऊपर एक्सेलरेट करती है, फिर कांस्टेंट वेलोसिटी से चलती है, फिर डीएक्सेलरेट करती है। इस केस में पूरे पाथ के दौरान जो मैक्सिमम और मिनिमम वेट रिकॉर्ड किए गए, क्योंकि वेइंग मशीन आपके वेट रिकॉर्ड करती है, that are the 72 kg and the 60 kg respectively. And आपसे पूछा गया कि एक्चुअल वेट कितना होगा। तो यार एक बात तो है कि जो वेट हम रिकॉर्ड कर रहे हैं वो वेइंग मशीन से कर रहे हैं, और ये हमें एपेरेंट वेट को बताती है। याद है तुम्हें कि अगर किसी भी एलिवेटर के अंदर अगर हम बात करें, एक लिफ्ट है और लिफ्ट के अंदर एक वेइंग मशीन है, और कोई मुझसे बोले कि यार मैं इस वेइंग मशीन पे खड़ा हूं और ये लिफ्ट अब ऊपर की तरफ जा रही है, सो इन that case अभी लिफ्ट ऊपर की तरफ एक्सेलरेट कर रही है, तो यहां पे जो हम इसका एफबीडी बनाते थे it will be like a normal reaction ऊपर की तरफ लगाता था वेइंग मशीन, और ये इसका वेट होता था mg acting in the downward direction.
So equation जो हम बोलते थे अगर ग्राउंड के रेस्पेक्ट में बात करें तो equation can be written as n minus m g is equals to m a. So n will be equals to m g plus m a. तो देखो भाई, mg में आपने कुछ ऐड किया है, यानी कि ये जो है वो मैक्सिमम वेट आपका जो रिकॉर्डेड हुआ मैक्सिमम वाला 72 केजी के बराबर होगा। फिर बीच में लिफ्ट कांस्टेंट स्पीड से चली, जब लिफ्ट कांस्टेंट स्पीड से चलती है तो n बराबर mg हो जाता है। लेकिन जब लिफ्ट ऊपर जाते जाते रिटार्ड करने लग जाए, थर्ड वाला केस क्या बोला था कि फाइनली वो जो है डीएक्सेलरेट करती है एंड रिटार्ड करती है, डीएक्सेलरेट करती है टू द स्टॉप, यानी कि वहां पे अब लिफ्ट रिटार्डेशन के फॉर्म में आ रही है। सो यहां पे फिर से वही केस मैं बना देता हूं कि लिफ्ट है हमारे पास और ये एक वेइंग मशीन है और this is the person, same person. इस बार ये लिफ्ट ऊपर जा रही है लेकिन डीएक्सेलरेट हो रही है, it will be a minus A. Lift ऊपर तो जा रही है बट वो डीएक्सेलरेट हो रही है। तो यहां पे भी अगर मैं इसका एफबीडी बना दूं, so it will be like normal force ऊपर की तरफ लगेगा, mg will act in the downward direction. So the equation can be written as n minus mg is equals to m into minus का a, because यहाँ पे डीएक्सेलरेशन हो रहा है, because यहाँ पे डीएक्सेलरेशन हो रहा है, so it will be a minus का a. So equation can be further written as n equals to mg minus ma. तो देखा, एक तरफ नॉर्मल जो आपको मिल रहा है वो mg प्लस ma मिल रहा है, एक तरफ नॉर्मल आपको mg माइनस ma मिल रहा है। सो ओवरऑल मैं जानता हूं ये मैक्सिमम रिकॉर्डेड वेट है, वो मिनिमम रिकॉर्डेड वेट है, यानी कि आपके पास जो मैक्सिमम वेट रिकॉर्ड किया गया था 72 केजी का ये रहा, जो मिनिमम वेट रिकॉर्ड किया गया था 60 केजी का ये रहा। और जब लिफ्ट हमारी कांस्टेंट वेलोसिटी से चलती है तो उस टाइम पे क्या होगा कि ये रही वो लिफ्ट, ये रहा वेइंग मशीन जिसके ऊपर एक पर्सन खड़ा है, और अब हमने बोला ये लिफ्ट ऊपर जाती है कांस्टेंट वेलोसिटी से। कांस्टेंट वेलोसिटी से जाने का मतलब है एक्सेलरेशन जीरो है, यानी कि जो नॉर्मल फोर्स ऊपर लग रहा है that will be is equals to the mg, the actual weight, और यहां पे आपका जो एपेरेंट वेट है वो एक्चुअल वेट के बराबर होगा। ठीक है, पर उसने इसके बारे में कोई जिक्र नहीं किया। उसने बोला मैक्सिमम वेट और मिनिमम वेट जो हमने रिकॉर्ड किया है वो 72 केजी और 60 केजी का है। सो मैं कहूंगा यहां पे कि जो आपको मिला है ना ये 72 केजी के बराबर है। The normal will be equals to 72 G because kg weight में है तो यहां पे G से मल्टीप्लाई करोगे तो फोर्स बनेगा फिर वो। और यहां पे वेट की बात करें it will be 60 G, तो ये mg plus ma 72g है और ये mg minus ma आपका 60g के बराबर है। अब यहाँ तक सारी बातें हमें क्लियर हो चुकी है। नॉर्मल वो वेट था वो केजी में है, यानी कि मास है, तो आपको g से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। So now we have two equations, इनको सॉल्व कीजिए और mg का वैल्यू फाइंड आउट कीजिए। दो इक्वेशंस है, दोनों को सॉल्व कीजिए, mg का वैल्यू फाइंड कीजिए। Let us solve this on the black board. mg plus ma equals to 72g. So it can be written as mg plus ma is equals to 72g, और एक इक्वेशन थी mg minus ma is equals to 60g। तो एक काम करते हैं, दोनों इक्वेशंस को ऐड कर देते हैं। दोनों इक्वेशंस को ऐड करने से फायदा यह होगा कि ma से तो ma कैंसिल आउट हो जाएगा। It comes out be 2 times of mg is equals to 72 plus 60, it comes out be कितना, 132g। G से g कैंसिल आउट हो जाएगा तो value of m comes out be 132 divided by 2, so m comes out be 66 kg। यानी एक्चुअल में जो आदमी का मास है या फिर तुम वेट जिसे बोलते हो वो 66 केजी का है। सो, उसका अगर वो बोलता है कि find the true weight of the person, तो उसका जो ट्रू वेट है, जो एक्चुअल में उसका मास है, वो 66 केजी का है। अब देखो हम लोग उसको जनरली वेट बोल देते हैं, और वेट बोलने का रीजन ये है कि जी का वैल्यू ऑल्दो हर जगह सेम है तो हम उसको ठीक है, क्योंकि जी का वैल्यू हर जगह सेम है तो कभी कभार हम उसको वेट भी बोल देते हैं। अगर इसका वेट फाइंड आउट करना है आपको, सो weight will be 66 G। जो वेट आपको चाहिए it will be 66 G newton. जो वेट मिलेगा वो 66 जी न्यूटन मिलेगा। जो मास है वो 66 केजी है। एक्चुअल में मांग वो मास ही रहा था, लेकिन जनरली हम उसको वेट बोल देते हैं बिकॉज जी का वैल्यू हर जगह सेम है, तो वो कोई वेरिएशन नहीं आता है ज्यादा खास इसमें, और वो ज्यादा कोई खास वेरिएशन आता भी नहीं है, ठीक है। सो, पहला पार्ट हमने क्लियर कर दिया जिसमें हमें उसने ट्रू वेट के बारे में पूछा था, तो मैंने बोला भाई ट्रू वेट होगा 66 केजी का। सेकंड पार्ट वो माँगता है the magnitude of the acceleration. तो भाई ये बताओ जरा कि ये एक्सेलरेशन का मैग्नीट्यूड क्या होगा। तो आप किसी भी एक इक्वेशन में m की जगह पे वैल्यू पुट कर दीजिए, भले आप ये वाली इक्वेशन ले लीजिए या फिर आप ये वाली इक्वेशन ले लीजिए, किसी भी एक इक्वेशन में m की जगह पे आप 66 पुट कर दीजिए एंड सॉल्व कर दीजिए। सो, मैंने बोला कि यार मैं एक काम करता हूं, किसी एक इक्वेशन में जो m है 66 पुट करके उसको सॉल्व कर देता हूं। सो let us consider कौन सी वाली इक्वेशन ले, ऊपर वाली ले लेते हैं। So it will be your mg plus ma equals to 72g. So your m uh, 66a comes out be 72g minus का 66g, क्योंकि मास की जगह मैंने 66 पुट कर दिया, ठीक है। मास की जगह मैंने 66 पुट कर दिया तो 66g इधर जाएगा तो माइनस का हो गया, ये 66a हो गया। Your value of a comes out be how much is this, six, uh, 72 minus 66 कितना होता है, 72 माइनस 66 कितना बनेगा, 6, 6 ही बनेगा। तो it comes out be 6g divided by 66 and again once you solve this part आपको जो वैल्यू मिलेगी यहाँ पे a का, it comes out be g by 11।
तो ये ऊपर कितने, जो एक्सेलरेशन था लिफ्ट का, it will be g by 11। Further solving this part, तो यहाँ पे g की जगह आप क्या कर सकते हो, 9.8 ले लेना, ठीक है। So it will be 9.8 divided by 11, so approximately approximately इसको आप 0.9 मीटर पर सेकंड स्क्वायर भी लिख सकते हैं। अप्रोक्सीमेशन आंसर्स बता रहा हूं मैं आपको, ठीक है। चाहो तो 98 को 99 लिख दो, 11 9 से 99 अपॉन में 10, 0.9 आंसर आ जाएगा, ठीक है। चाहे तो g बाई 11 बोल दीजिए या फिर 0.9 मीटर पर सेकंड स्क्वायर बोल दीजिए, आपके दोनों पार्ट क्लियर हो गए। ये ए वाला पार्ट था आपका और ये बी वाला पार्ट था, दोनों मैंने यहाँ पे लिख दी है, ठीक है। तो एक काम करो, सबसे पहले तो इसको सॉल्व कर लो, इसके डायग्राम्स बना लीजिए और उसके बाद ये इक्वेशन बना के फर्दर सॉल्विंग के लिए जो ब्लैक बोर्ड वाला पार्ट है मैं अभी नोट करवा देता हूं। इसको नोट कर लो पहले तो, अरे इंपॉर्टेंट है यार, जल्दी नोट करो। हो गया नोट पक्का? अब इसको नोट कर लो फिर फटाफट से। ये वो बीच वाला केस है जब वो कांस्टेंट वेलोसिटी से चला था, इससे कोई फर्क ही नहीं पड़ता हमें। हमें तो चाहिए था मैक्सिमम वेट, मिनिमम वेट, उसके बाद हमने ट्रू वेट निकाल लिया एंड फाइनली किसी भी एक इक्वेशन में ट्रू वेट को पुट करके एक्सेलरेशन भी निकाल लिया। सिंपल है बहुत ज्यादा, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, मुझे पता है तुम लोग ऐसे ही घबराते हो, ठीक है। तो ज्यादा परेशान मत हुआ करो, बहुत सिंपल है सारी बातें। यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर 15 कंप्लीट हो गया है। आई थिंक क्लियर है सभी को, आगे बढ़ सकते हैं हम लोग। Okay, so after this question number 15, so let us move on to the next question. Question number 15 के बाद 16 पे आ जाते हैं, जो हमसे कहता है find the reading of the spring balance shown in the figure. The elevator is going up with an acceleration of g by 10. The pulley and the string are light here and the pulley is smooth. ठीक है, तो पहली बात तो पुली और रस्सी मासलेस है, पुली स्मूथ है, आइडियल पुली की बात हो रही है। और ये एलिवेटर ऊपर जा रहा है एंड यहाँ पे एक्सेलरेशन है ऊपर जाने का g by 10। तो रीडिंग क्या होगा स्प्रिंग बैलेंस का वो बताइए। मैं एक हिंट दे देता हूं क्या करना है, आपको टेंशन फाइंड करना है। अगर टेंशन निकाल लिया तो यहाँ पे टेंशन 2t होगा and that will be the reading, ठीक है। एक बार टेंशन निकाल लो, फिर यहाँ पे जो रीडिंग आएगी वो 2t के बराबर होगी। ये जो पुली पे जो पुली के हुक पे जो फोर्स लगेगा that will be 2t, और वही 2t जो है इसकी रीडिंग होगी। तो एक बार ट्राई करो, टेंशन फाइंड करना है, द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट कि सबसे पहले आप टेंशन निकालो इसका। ट्राई करो फटाफट से। हो गया सॉल्व किया तुम लोगों ने ट्राई? क्या करोगे? <clears throat> तुम्हारी इच्छा श्रद्धा है कि तुम्हें कहां से कंसीडर करना है, लिफ्ट का फ्रेम कंसीडर करोगे या फिर तुम नॉर्मली ग्राउंड के फ्रेम से कंसीडर करोगे। जो अच्छा लगे वैसा सॉल्व करो, कोई जबरदस्ती नहीं है तुम्हें, ठीक है। तुम्हारी इच्छा श्रद्धा है कि तुम लिफ्ट का फ्रेम कंसीडर करते हो या ग्राउंड फ्रेम कंसीडर करते हो। और अभी तक मैं ग्राउंड से सॉल्व करा रहा था, अगर तुम बोलते हो तो मैं लिफ्ट से भी करा देता हूं। तो यहां पे लिफ्ट का फ्रेम कंसीडर करते हैं, ठीक है। तो from the frame of the lift, lift का फ्रेम कंसीडर करते हुए सो, uh, 1.5 केजी वाले डब्बे की बात करें, इसको मैं बी बोल देता हूं, ठीक है, इसको मैं बी बोल देता हूं। It will be of 1.5 KG box. इस पे कौन कौन से फोर्सेस लगेंगे, आओ उसकी चर्चा कर लेते हैं। पहली बात तो यहां पे लगेगा 1.5 जी नीचे की तरफ, apart from this tension T लगेगा ऊपर की तरफ, एंड अगर मैं लिफ्ट फ्रेम में हूं तो लिफ्ट हमारी ऊपर जा रही है जी बाई टेन से, तो इसके ऊपर सूडो फोर्स लगेगा नीचे की तरफ। लिफ्ट का फ्रेम कंसीडर करते हो तो सूडो फोर्स आता है, ग्राउंड फ्रेम से कंसीडर करोगे तो कोई सूडो फोर्स नहीं आएगा, ठीक है। तो इस चीज का ध्यान रखो आप थोड़ा सा, तो कंसीडर कर सकते हो आप लोग। आप बोलो कि भाई साहब यहां पे सूडो फोर्स लगेगा 1.5 G by 10, G by 10 acceleration से ऊपर जा रहा था तो सूडो फोर्स लग गया एम इंटू ए। मैं इसके यहां पे लिख देता हूं पी एफ, यानी कि सूडो फोर्स। पी एफ मतलब सूडो फोर्स होता है ना, सूडो फोर्स की स्पेलिंग ऐसी होती है ना यार, तो सूडो फोर्स को मैं शॉर्ट में पी एफ लिख रहा हूं सो that तुम्हें कंफ्यूजन ना हो, ओके। <clears throat> हाँ, तो ये तो सूडो फोर्स हो गया, ये बी वाला ब्लॉक हो गया। अब मैं ए वाले ब्लॉक को बना लेता हूं। ए वाला यानी कि वो उधर जो थ्री केजी का है, ये ए वाला ब्लॉक हो गया, इसका मास थ्री केजी का है, तो इस पे नीचे की तरफ लगेगा एक तो थ्री जी, अपार्ट फ्रॉम this एक नीचे लगेगा three G by ten which is the pseudo force, ठीक है, एंड uh, ऊपर की तरफ टेंशन टी। बट क्या यहां पे रुक जाओगे आके? नहीं सर, ये तो आपने नॉर्मल डायग्राम बनाया। अब वो एक मास थ्री केजी का है, एक मास वन पॉइंट फाइव केजी का है, इनका आपस में भी तो एक्सेलरेशन चलेगा कुछ। अरे वो एटवुड मशीन है, एटवुड मशीन में एक तरफ थ्री केजी का है, एक तरफ वन पॉइंट फाइव केजी का है, तो डेफिनेटली जो हैवी है एक्सेलरेशन कुछ तो होगा यहाँ पे। तो एक काम करते हैं, हमने अपना नॉर्मल दिमाग लगाया, मैंने बोला थ्री केजी का है, ये नीचे की तरफ एक्सेलरेट करेगा ए से, ये वन पॉइंट फाइव केजी का है, ये ऊपर की तरफ एक्सेलरेट करेगा ए से। ये हमने अपना एक्स्ट्रा दिमाग लगाया, क्योंकि किसी भी सिस्टम में अगर आप देख लो, कोई भी पुलिस सिस्टम आता है तो अगर एक हैवी ब्लॉक है और एक लाइट ब्लॉक है तो हैवी वाला नीचे जाता है ए एक्सेलरेशन से, तो सेम एक्सेलरेशन से ये भी ऊपर जाता है। तो ये वाला एक्सेलरेशन ए से नीचे आया तो ये भी ऊपर चला गया ए एक्सेलरेशन से। तो ए और बी के लिए दोनों की कहानी मैंने डिफाइन कर दी है। बी का मास 1.5 केजी होगा, ए का मास 3 केजी का होगा। चलिए भाई इसको सॉल्व कर लेंगे अब हम लोग। इनके लिए इक्वेशंस को लिख देते हैं। तो सबसे पहले मैं ए, बी वाले के लिए इक्वेशन लिख देता हूं। सो बी वाले के लिए इक्वेशन लिखी जाएगी टी माइनस का 1.5 जी माइनस का 1.5 जी बाई 10 हो गया। That will be equals to 1.5 A, equation number first.
ठीक है, नेट फोर्स, नेट फोर्स ऊपर लग रहा है टी, नीचे लग रहा है 1.5 जी और 1.5 जी बाई 10, तो ये net force equals to mass into acceleration, तो मास इंटू एक्सेलरेशन कर दिया। सेम काम यहां करेंगे, so this will be your 3g plus of 3g by 10 minus का t equals to 3a, this is your second equation. ठीक है, नेट फोर्स नीचे की तरफ लग रहा था तो 3g plus 3g by 10 minus का t equals to mass into acceleration 3 into a। दो इक्वेशंस आ गई है, इनमें से क्या क्या एलिमिनेट कर सकते हो, जितना एलिमिनेशन हो सकता है वो कर दीजिए, एंड जो चीजें हमारे पास बचती है उसको आपस में सॉल्व कर लेंगे फिर। ठीक है, so let's solve this part. क्या कर सकते हैं, uh, एक काम करते हैं, पहले तो एक काम करते हैं, मुझे टेंशन फाइंड करना है, नो डाउट टेंशन फाइंड करना है हम लोगों को, लेकिन पहले इस ए को हटा दें क्या यार, ए को हटा दें क्या यार यहां से, क्योंकि ए अगर हट जाए है ना, या फिर एक टी को एलिमिनेट कर दो, टी को एलिमिनेट करके पहले ए का वैल्यू निकाल लो, फिर ए का वैल्यू किसी भी इक्वेशन में पुट करके टेंशन निकाल लेना, ऐसे भी कर सकते हो। या तो ए नहीं निकालना है तो एक काम करो, ऊपर वाली इक्वेशन को 2 से मल्टीप्लाई कर दो और पहली वाली से माइनस कर दो, दूसरी वाली से माइनस कर दो, ठीक है, ये सही रहेगा। तो इक्वेशन वन को, इक्वेशन वन को मल्टीप्लाई करते हैं 2 से और फिर माइनस कर देते हैं इक्वेशन नंबर 2 से। इक्वेशन नंबर 1 को पहले तो मल्टीप्लाई कर देते हैं 2 से और उसके बाद इक्वेशन 1 2 में से उसको माइनस कर देते हैं। तो इक्वेशन नंबर 1 को पहले तो मल्टीप्लाई करो, इक्वेशन नंबर 1 को पहले मल्टीप्लाई करो 2 से, तो ये हो जाएगा 2t माइनस का 3g माइनस का 3g बाई 10 माइनस का 3g माइनस का 3g बाई 10 प्लस का t is equals to, ठीक है, ये पाली, ये वाला पार्ट मैंने ऐसे लिख दिया, 2 से मल्टीप्लाई करके 2t 1.5 point five into two three, one point five into two three, तो ये देखो 3g और 3g बाई 10 ये तो आ गया। फिर सेकंड इक्वेशन से माइनस करोगे तो माइनस का 3g माइनस का 3g by ten minus minus plus होते हैं तो प्लस का t इज इक्वल्स टू ऊपर 3a minus three a, three a minus three a. मैंने क्या किया, इक्वेशन 1 को 2 से मल्टीप्लाई कर दिया और इक्वेशन 2 में से माइनस कर देंगे उसको। तो यहाँ पे जो जो चीजें कटती है उसको काटो पहले तो, ये देखो 3a से 3a मर जाएगा पूरा, तो इसको ब्लैक बोर्ड पे सॉल्व करते हैं आगे। सो इक्वेशन हमारी जो बनेगी वो बनेगी 2t minus three g minus three g by ten minus three g minus three g by ten plus का t equals to zero. So two t minus three g minus three g by ten minus का थ्री जी माइनस का थ्री जी बाई टेन प्लस का टी, प्लस का कि माइनस का है, प्लस का है ना, हाँ, प्लस का t is equals to three a minus का थ्री ए। मैंने बोला ये वाला पार्ट जीरो हो गया, तो यहां पे देखो तो थ्री टी माइनस का थ्री सिक्स जी माइनस का सिक्स जी बाई टेन है ना, और is equals to zero. So three t is equals to six g plus six g by ten.
सो 3 से कैंसिल आउट कर दीजिए, टी का वैल्यू आएगा two G plus two G by ten. So tension जो आपको मिलेगा it will be your, uh, 12, 13, 14, 14 G by 10। सही है? सॉरी कल तक गलत कर दिया, अरे 22 बाई 10, हाँ it will be your 22 by 10। ये टेंशन आ रहा है मेरे पास में, टेंशन कहां पे है? ये, ये टेंशन यहां पे है, ये टेंशन कहां पे है? ये टेंशन यहां पे है। अब इस हुक में अगर फोर्स की बात करें तो वो 2T के बराबर होता है। तुम जानते हो पुली के ऊपर, क्योंकि अगर मासलेस पुली है तो इसके ऊपर नेट फोर्स जीरो होता है। If the pulley is massless, मैं यहां पे लिख देता हूं, इफ पुली इज मासलेस, अगर ये पुली मासलेस होती है तो उस केस में क्या होगा? If the pulley is massless तो उसके ऊपर लगने वाला नेट फोर्स जीरो हो जाएगा, और अगर इसके ऊपर लगने वाला नेट फोर्स जीरो हो गया है तो पुली को बना लो फटाफट से, ऊपर एक फोर्स बना दो, यहां पे टेंशन टी लगा दो, यहां पे भी टेंशन टी लगा दो। So F can be written as 2T, यानी कि it will be 2 into 22 G by 10, it will be a 44 G by 10। So force कितना लग रहा है? 44 G by 10। फोर्स कितना लग रहा है? 44 G by 10, ठीक है। तो अब पुली का अपर पार्ट जो है, ये जो फोर्स जहां लग रहा था वो स्प्रिंग बैलेंस से कनेक्टेड है, और अगर फोर्स जो है वो स्प्रिंग बैलेंस से कनेक्टेड है तो स्प्रिंग बैलेंस की जो रीडिंग आएगी, so therefore reading of spring balance gives you, spring balance की जो रीडिंग होती है that will be your F by G, क्योंकि वो मास को बताता है। स्प्रिंग बैलेंस हमेशा आपको मास बताएगा, एफ बाई जी करना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो एफ बाई जी करोगे तो एफ की जगह लिखेंगे 44 जी बाई 10 और अपॉन में जी ऑलरेडी चल रहा है तो जी से तो जी मर जाएगा, तो यहां पे जो रीडिंग हमें मिलेगी it will be your 4.4 KG. So जो रीडिंग आपको मिलेगी it will be 4.4 KG. I think ये वाला पार्ट हमारा बिल्कुल क्लियर हो चुका है। एक काम करो, पहले तो इसको नोट करो, फिर हम आगे बढ़ते हैं। तो मैंने सारी कहानी लिफ्ट फ्रेम से लिखी है और यहां पे पीएफ का मतलब है सूडो फोर्स। सूडो फोर्स को भी कंसीडर करना बिकॉज ये लिफ्ट के अंदर है, एक एक्सेलरेटिंग फ्रेम के अंदर है। या तो तुम ग्राउंड फ्रेम से सॉल्व करो या फिर लिफ्ट के फ्रेम से सॉल्व करो, आंसर सेम मिलेगा, ठीक है।
सो, इनकी इक्वेशंस बनाई, इक्वेशन वन और इक्वेशन टू। मैंने देखा यार इसमें ए को हटा देते हैं, क्योंकि मेरा काम अगर टेंशन मिल जाए, मुझे टेंशन मिल जाए तो मैं फोर्स निकाल सकता हूं टू टी करके। तो टेंशन निकालने के लिए मैंने बोला ए को हटा दो यार। ए को हटाने के लिए मैंने इस इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर दिया। टू से मल्टीप्लाई किया तो बना टू टी माइनस का थ्री जी माइनस का three G by ten equals to three A. पहली इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर दिया, दूसरी इक्वेशन हमारे पास ऐसे ही है तो पहले में से दूसरे को माइनस कर देना फिर। तो देखो two T minus three G minus three G by ten, फिर सेकंड इक्वेशन शुरू की, माइनस का थ्री जी माइनस का three G by ten minus minus plus होता है टी, और यहाँ पे one point five into two three A था, थ्री ए लिख दिया, यहाँ पे थ्री ए था, ये भी थ्री ए लिख दिया, तो थ्री ए से थ्री ए मर जाएगा। फिर मैंने इसको आप आगे सॉल्व करा यहाँ पे, तो मैंने बोला कि ठीक है भाई पूरी इक्वेशन सॉल्व करने के बाद टी का वैल्यू आ रहा है twenty two G by ten, T का वैल्यू आ रहा है twenty two G by ten. बाकी देख लेते हैं एक बार करेक्शन करके, आ, कुछ गलती तो नहीं की हमने, है ना? ठीक है, बिल्कुल सही है, ट्वेंटी टू जी बाई टेन। उसके बाद हमने बोला पुली अगर मासलेस है तो पुली पे जितना फोर्स ऊपर लगेगा उतना फोर्स नीचे होगा, ऊपर फोर्स एफ लगा, नीचे फोर्स टी और टी लग रहा है, तो F equals to two T. तो जो पुली के ऊपर फोर्स लग रहा था that will be forty four G by ten. Pulley के ऊपर जो फोर्स लग रहा था फोर्टी फोर जी बाई टेन था। तो पुली के हुक पे, पुली के हुक पे जो फोर्स लग रहा था फोर्टी फोर जी बाई टेन था। तो स्प्रिंग बैलेंस भी तो वही रीड करेगा जो फोर्स हुक पे लग रहा है, स्प्रिंग बैलेंस वही रीड करेगा जो हुक पे फोर्स लग रहा है। लेकिन हाँ, स्प्रिंग बैलेंस मास बताता है तो वो जी से डिवाइड करवाएगा उसको। तो reading of the spring balance is F by G, जो फोर्स हुक पे लगा था divided by G, 44 G by ten G, G से जी मर जाएगा, 44 बाई टेन, 4.4 केजी का यहाँ पे रीडिंग हमें मिलेगा। तो 4.4 केजी की रीडिंग आपको मिलती है स्प्रिंग बैलेंस में। तो ये है हमारा question number 15। I think clear हो गया तुम लोगों को। अच्छा 16 पे आ गए क्या हम लोग? बहुत बढ़िया, पता ही नहीं चलता ना क्वेश्चन कब निकल जाता है। नोट कर लिया? नोट कर लिया? पक्का समझ आ गई कहानी? आगे बढ़ते हैं, 16 के बाद 17 पे आ जाते हैं। क्वेश्चन 17 क्या बोलता है, आओ देख लेते हैं। सो, हमारा क्वेश्चन नंबर 17 हमसे बोल रहा है, एक ब्लॉक है 2 केजी का, is suspended from the ceiling through a massless spring of spring constant K, which is given as 100 newton per meter. What is the elongation of the spring? पहली बात तो आपको स्प्रिंग का एलोंगेशन बताना है। दूसरी चीज बतानी है, अगर एक 1 केजी का बॉक्स मैं ऐड कर दूं तो क्या फर्दर एलोंगेशन कितना होगा, फर्दर कितना एलोंगेशन होगा, ये आपको बताना है। ध्यान से सुनना, इस बार जो है आपको रस्सी नहीं दी है, उस बार उसने स्प्रिंग बोला है, तो कंफ्यूज मत होना, दोनों के केसेस अलग अलग होते हैं, ठीक है। तो भाई कैसे करोगे सॉल्व इसको, ट्राई करो एक बार। स्प्रिंग की जगह स्ट्रिंग की जगह स्प्रिंग लगा दो इस बार।
हुआ कुछ? बताएं तुम्हें कैसे करना है सॉल्व। आ जाओ जी। तो देखा क्या हो रहा है यहाँ पे, एक ब्लॉक 2 केजी का है, सस्पेंड कर रखा है from the ceiling through a massless spring of spring constant K। K हमें गिवन है 100 न्यूटन पर metre. What is the elongation of the spring? तो ये रही सीलिंग, ये रहा स्प्रिंग। काम करते थोड़ा आगे से बना लेते इसको। ये रही स्प्रिंग, ये अटैच किया बॉक्स, 2 केजी का बॉक्स है, स्प्रिंग कांस्टेंट जो है 100 न्यूटन पर मीटर की है। अब बताओ जरा कि इस स्प्रिंग के अंदर कितना एलोंगेशन होगा। तो हमने बोला कि यार ये 2 केजी के ऊपर धरती मैया एक ग्रेविटेशनल फोर्स लगाती है 2g। अब क्या होगा, ये 2g नीचे जाएगा, नीचे जाएगा तो ये स्प्रिंग एलोंगेट करेगा, स्प्रिंग एलोंगेट करेगा तो स्प्रिंग इसके ऊपर एक फोर्स लगाएगा, बोलेगा भैया वापस आ जाओ, हमें आदत नहीं है एलोंगेट होने की। तो इसके ऊपर लगता है spring force K X which is opposite in the direction of motion. Direction of motion के अपोजिट हमने स्प्रिंग फोर्स के एक्स लगाया, ठीक है। तो डायरेक्शन ऑफ मोशन के अपोजिट स्प्रिंग फोर्स के एक्स लगा दिया। तो भाई क्या होता है कि कोई एक्सेलरेट तो कर नहीं रहा है ना, एक्सेलरेट तो हो नहीं रहा है यहाँ पे। अब कोई एक्सेलरेशन ही नहीं है तो जितना फोर्स ऊपर लग रहा था उतना फोर्स नीचे मान लूं मैं, फिर यही कर सकते ना। अगर कोई एक्सेलरेशन नहीं है तो net force will be zero, और अगर नेट फोर्स जीरो हो गया तो जितना फोर्स नीचे लग रहा है उतना फोर्स ऊपर लगा देना। So this can be simply written as 2g is equals to kx। G को अगर आप 10 मान लेते हो तो 10 इक्वल्स टू 100x और x का वैल्यू आपको मिल जाएगा 0.2 मीटर। यानी कि अगर आप एक 2 केजी का ब्लॉक कनेक्ट करते हो स्प्रिंग के साथ में तो स्प्रिंग में एलोंगेशन जो होता है वो होता है 0.2 मीटर। ये तो पहला पार्ट क्लियर हुआ। अगले पार्ट में वो बोलता है कि अगर एक 1 केजी का बॉक्स और अटैच कर दिया जाए तो फर्दर कितना एलोंगेशन होगा। अगर 1 केजी का बॉक्स एक्स्ट्रा ऐड कर दो इसके साथ में, ये 2 केजी का था, इसके साथ 1 केजी का ऐड कर दो तो 0.2 मीटर ऑलरेडी हो चुका है, 0.2 मीटर एलोंगेशन फॉर हो चुका है, और कितना एलोंगेशन होगा? 0.2 मीटर ऑलरेडी एलोंगेशन हो चुका है, अगर 1 केजी का बॉक्स ऐड करूंगा तो और कितना एलोंगेशन होगा वो बताना है। तो यार तुम समझदार हो, थोड़ा सा एक्स्ट्रा दिमाग लगा के देखो, 2 केजी के बॉक्स की वजह से 0.2 मीटर आया था एलोंगेशन, 2 केजी के बॉक्स की वजह से 0.2 मीटर का एलोंगेशन आया था, 1 केजी ऐड कर दूंगा तो 0.1 मीटर एक्स्ट्रा एलोंगेशन नहीं आएगा। 2 केजी की वजह से 0.2 मीटर एलोंगेशन आया, तो अगर 1 केजी का ऐड कर दूंगा तो 0.1 मीटर का एलोंगेशन एक्स्ट्रा नहीं हो जाएगा? वही तो पूछा है, if another 1 kg is added to the block what would be the further elongation, और कितना एलोंगेशन हो जाएगा? तो मैंने दिमाग लगाया, मैंने बोला सर 2 केजी का डब्बा था, 0.2 मीटर का एलोंगेशन हुआ, अगर मैं 1 केजी ऐड कर दूंगा तो और कितना एलोंगेशन होगा, 0.1 मीटर का होगा। नहीं समझ आता है परेशान मत होना, आप सिंपल मेथड से भी सॉल्व कर सकते हो। ये तो हमने एक्स्ट्रा दिमाग लगाया कि भाई अगर 2 केजी का बॉक्स है तो 0.2 मीटर का एलोंगेशन हुआ, 1 केजी ऐड करने पे 0.1 मीटर एक्स्ट्रा एलोंगेशन आएगा। ये तो हमारा शॉर्ट ट्रिक वाला दिमाग हुआ। अब अगर समझ नहीं आता है तो हम क्या कर सकते हैं, मैं बताता हूं, ध्यान से सुनना, परेशान मत होना इस चीज को लेके। अगर आप इसमें 1 केजी ऐड करोगे तो यहां पे स्प्रिंग है, अगर आप इसमें 1 केजी ऐड कर दोगे तो क्या होगा, ये बन जाएगा 3 केजी का, ये हो जाएगा आपका 3 केजी का। अगर आपने इसमें 1 केजी एड ऑन कर दिया तो ये हो जाएगा 3 केजी का। ये स्प्रिंग कांस्टेंट अभी भी आपका वो 100 न्यूटन पर मीटर वाला है, और जब देखो तो यहाँ पे क्या 3G लग जाएगा नीचे। हाँ, अगर मैंने इसमें 1 केजी ऐड कर दिया तो 3 केजी की कहानी बन जाएगी, और अब स्प्रिंग फोर्स में जो लगेगा के एक्स डैश। सो फिर से कैसे लिखेंगे, K X dash is equal to three G. तो फिर से एक्स डैश का वैल्यू मिलेगा 0.3 मीटर, सॉल्व करके देख लेना। तो बताओ पहले 0.2 मीटर था, 3 किलो होने के बाद 0.3 मीटर हो, एक्स्ट्रा एलोंगेशन कितना हो, 0.3 माइनस 0.2 करो 0.1 मिलेगा। ठीक है, तो डेल्टा एक्स कर लेना, वो मिलेगा 0.1 मीटर। तो ये हमारा एक्स्ट्रा एलोंगेशन आ गया। समझे बात को, नोट कर लो, फिर आगे बढ़ते हैं। ठीक है, समझ आ गई बात है तुम लोगों को, सिंपल है ना। अरे यार यहां पे कैलकुलेशन में परेशान तो नहीं होगे ना तुम लोग, कैलकुलेशन में परेशान तो नहीं होगे ना? मैं कर दूं क्या कैलकुलेशन भी? अरे यार लो, 100 x dash is equal to 30, 0 से 0 मर जाएगा, x dash का वैल्यू आएगा 0.3 मीटर। तो जब 2 केजी का था तो एलोंगेशन वो 0.2 मीटर का, जब 3 केजी का आया तो पॉइंट एलोंगेशन वो 0.3 मीटर का, तो कितना एक्स्ट्रा हुआ है? तो फर्दर एलोंगेशन को लिखेंगे, फर्दर एलोंगेशन को हम लिखेंगे x minus x dash minus x, 0.3 minus 0.2, 0.1 metre. ये हमारा कंप्लीट मेथड हुआ। बाकी तुम एक्स्ट्रा दिमाग लगा के सॉल्व करो, ज्यादा बेटर रहेगा। एक्स्ट्रा दिमाग क्या बोलता है कि 2 केजी के लिए 0.2 मीटर हुआ एलोंगेशन, 3 केजी के लिए 0.3 मीटर हुआ, यानी कि 1 केजी के लिए 0.1 मीटर होगा। कितना ऐड किया आपने? 1 केजी। कितना ऐड किया है? 1 केजी ऐड किया है, तो 1 केजी के लिए आपके पास एलोंगेशन होगा 0.1 मीटर का। This is the final answer. So question number 17 complete हो गया, नोट कर लो इसको जल्दी से, फिर हम आगे बढ़ते हैं।
कर लिया नोट? पक्का? बढ़े आगे, आ जाओ अभी। सो क्वेश्चन नंबर 17 कंप्लीटेड। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 18 पे आ जाते हैं। क्वेश्चन 18 हमसे क्या बोलते हैं, आओ देखें। According to the question number 18, suppose the ceiling in the previous problem is that of an elevator which is going up with an acceleration of 2 meter per second square. Find the elongations now. पहले जो पिछले क्वेश्चन में सीलिंग थी वो इस बार एक एलिवेटर की है सीलिंग। पिछले क्वेश्चन में जो सीलिंग थी वो इस बार एलिवेटर की है और एलिवेटर ऊपर जा रहा है 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से। तो अब बताओ एलोंगेशन कितना होगा। अब कहानी में ट्विस्ट आ गया। पहले तो तुम रेस्ट पे थे, अभी तुम एक्सेलरेट कर रहे हो ऊपर की तरफ। तो डायग्राम बना लेता हूं एक बार, उसके बाद तुम खुद से ट्राई करना एक बार। सो ये वही एलिवेटर है, इसके अंदर ये रही स्प्रिंग, ये रहा वो डब्बा 2 केजी का, और ये रहा स्प्रिंग कांस्टेंट 100 न्यूटन पर मीटर का। इस बार ये लिफ्ट जो है, ये एलिवेटर ऊपर जा रहा है 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से। मैंने पहले भी कहा है तुम्हारी इच्छा श्रद्धा है कि तुम्हें कौन सा फ्रेम कंसीडर करना है। अगर तुम चाहो तो ग्राउंड फ्रेम से सॉल्व करो, चाहो तो लिफ्ट के फ्रेम से सॉल्व करो। 2g force नीचे लगा देना, स्प्रिंग फोर्स ऊपर लगेगा kx वाला। एंड यस, इस केस में एलोंगेशन x की वैल्यू बताइए क्या होगी। सोचो जरा, सोचो जरा क्या हो सकता है यहां पे आंसर। सोच लिया? क्या करोगे यहां पे? या तो लिफ्ट के फ्रेम से बात करो या फिर ग्राउंड फ्रेम से बात करो। अगर लिफ्ट का फ्रेम मानोगे तो सूडो फोर्स लगा देना, ग्राउंड का फ्रेम मानोगे तो सूडो फोर्स लगाने की जरूरत नहीं है। तो मैं इसको ग्राउंड फ्रेम से सॉल्व कर देता हूं और ग्राउंड फ्रेम मुझसे कहता है कि ऊपर लग रहा है के एक्स, नीचे की तरफ लग रहा है माइनस का two G is equals to two into ऊपर का acceleration two metre per second square. ये ग्राउंड फ्रेम हो गया। लिफ्ट का फ्रेम मुझसे क्या बोलेगा? लिफ्ट का फ्रेम बोलेगा कि भैया सूडो फोर्स लगा दो, तो ऊपर लग रहा है के एक्स और नीचे लगेगा two G plus pseudo force two into two. Lift का फ्रेम क्या बोलता है? नीचे सूडो फोर्स लगा दो एक और, तो नीचे सूडो फोर्स लगाने का मतलब है नीचे की तरफ लगेगा टू इंटू टू, ये सूडो फोर्स हो गया। तो देखो ना टू जी और टू इंटू टू के एक्स के बराबर। तो लिफ्ट का फ्रेम ये बोलता है, ग्राउंड का फ्रेम ये बोलता है। ग्राउंड को सॉल्व करोगे तो भी वही आंसर मिलेगा, K X is equals to two G plus two into two. तो लिफ्ट का फ्रेम लगाओ, ग्राउंड का फ्रेम लगाओ, कोई सा भी फ्रेम लगाओ, आंसर सेम आएगा आपका, ठीक है। तो हटा देता हूं लिफ्ट के फ्रेम को, तुम्हें जगह चाहिए हम लोगों को कैलकुलेशन करने के लिए। सो सॉल्व दिस पार्ट. यहां पे 100x जो होगा वो g का वैल्यू 20 ले लेता हूं मैं, g का वैल्यू 20 लेने के बाद और ये बन जाएगा 4, सो x का वैल्यू हो जाएगा 0.24 मीटर।
ठीक है, अब यहाँ पे लिफ्ट जो है वो एक्सेलरेट कर रहा थी ऊपर की तरफ, ये लिफ्ट ऊपर एक्सेलरेट कर रही है 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से, तो एलोंगेशन आया 0.24 मीटर फॉर 2 केजी। 2 केजी के लिए इतना एलोंगेशन है, 2 केजी के लिए इतना एलोंगेशन है, तो फर्दर कितना एलोंगेशन होगा अगर 1 केजी ऐड कर दोगे तो? अगर मैंने 1 केजी ऐड कर दिया तो फर्दर एलोंगेशन क्या होगा, आओ देख लेते हैं। अगर 1 केजी ऐड करूंगा तो बनेगा 3 केजी का बॉक्स। 1 केजी अगर मैं ऐड कर दूंगा तो ये बन जाएगा 3 केजी का बॉक्स। और 3 केजी के बॉक्स के लिए अगर हम बात करें so it will be like this, ये ऊपर जा रहा है 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से, और यहां पे के एक्स डैश हो जाएगा, it will be three G acting in the downward direction. कहानी तुम कोई सी भी लगा लो, सॉल्व करके आंसर वही मिलेगा, के एक्स डैश माइनस का three G equals to three into two. ठीक है, so thirty K X dash is equals to thirty plus six, so X dash comes out be zero point three six metre. ठीक है, तो जब 2 केजी था तो एलोंगेशन 0.24 मीटर हुआ, जब 3 केजी मतलब 1 केजी आपने ऐड कर दिया और 1 केजी ऐड करने के बाद 3 केजी हुआ तो एलोंगेशन इतना हुआ, तो further elongation can be written as, यहां पे फर्दर कितना एलोंगेशन होगा, so further elongation can be written as x dash minus x which is further equals to 0.36 minus 0.24। Solve करो, 0.12 आ रहा है इसका आंसर, देखो तो। तो फर्दर एलोंगेशन कितना हुआ, 0.12 मीटर। फिर से दिमाग लगा सकते थे यहाँ पे, बोला कि भाई साहब 2 केजी के लिए 0.24 मीटर का एलोंगेशन हुआ, 2 केजी के लिए 0.24 मीटर का एलोंगेशन हुआ, तो 1 केजी के लिए 0.12 मीटर का एलोंगेशन नहीं होगा। आप कितना ऐड कर रहे हो, 1 केजी ऐड किया, देखो यहाँ पे 3 केजी है, यहाँ पे 2 केजी है, आपने एक्स्ट्रा ऐड किया है 1 केजी, एक्स्ट्रा 1 केजी ऐड करने की वजह से एक्स्ट्रा एलोंगेशन आएगा 0.12 मीटर का। अगर 2 केजी के लिए एलोंगेशन 0.24 मीटर है तो 1 केजी के लिए एलोंगेशन 0.12 मीटर हो जाएगी। क्लियर है ना बातें? बहुत ज्यादा टफ होगी ना सब, बहुत ज्यादा परेशान हो गए हम लोग, इतना टफ पार्ट। अरे नहीं है टफ यार, इतना सिंपल हलवा है ये तो बिल्कुल। जल्दी से नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगले सवाल की ओर आएंगे फिर। जल्दी से नोट कर लो इसको, कर लिया नोट? किया क्या नोट तुम लोगों ने? पक्का? बढ़े आगे, आ जाओ जी। सो आगे बढ़ते हैं, 18th के बाद आते हैं क्वेश्चन नंबर 19 पे, जो हमसे बोलता है the force of buoyancy exerted by the atmosphere on a balloon is B in the upward direction and remains constant. The force of air resistance on the balloon acts opposite to the direction of, and of the velocity and is proportional to it. तो भाई क्या हो गया, force of buoyancy, buoyant force के बारे में थोड़ा बहुत ज्ञान पता है तुम लोगों को, कोई भी फ्लूइड, फ्लूइड में यहाँ पे लिक्विड और गैस दोनों की बातें कर देंगे हम लोग। कोई भी फ्लूइड जो होता है किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर एक फोर्स लगाता है, that's called the force of buoyancy, है ना, या फिर बायंट फोर्स भी बोलते हैं उसको आप लोग।
तो यहाँ पे एटमॉस्फेयर भी एक फ्लूइड है और ये एटमॉस्फेयर एक बलून के ऊपर बायंट फोर्स लगा रहा है in the upward direction, B force in the upward direction, okay. And ये बायंट फोर्स कांस्टेंट है। अब एक क्या होता है, क्योंकि सराउंडिंग में एयर भी है तो ये एयर क्या करता है, एयर रेजिस्टेंस लगाता है बलून पे। और हम जानते हैं कि एयर रेजिस्टेंस यानी कि जो ड्रैग फोर्स होता है वो मोशन के अपोजिट लगता है। तो देखो, air resistance on the balloon act opposite to the direction of motion, यानी कि डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी है या डायरेक्शन ऑफ मोशन है उसके अपोजिट एयर रेजिस्टेंस लगता है और प्रोपोर्शनल है वेलोसिटी के। ये वो एयर रेजिस्टेंस क्या था, वेलोसिटी डिपेंडेंट फोर्स था, मोशन के अपोजिट डायरेक्शन में लगेगा और वेलोसिटी पे डिपेंड करेगा। ज्यादा स्पीड से चलोगे तो ज्यादा तेज हवा लगेगी मुंह पे, धीरे धीरे चलोगे तो इतनी तेज हवा नहीं लगती, धीरे हवा लगेगी। The balloon carries a mass capital M, ये बलून एक कैपिटल एम मास को कैरी कर रहा था एंड हमने देखा कि यार ये बलून तो फॉल डाउन कर रहा है near the earth surface with a constant velocity v, वो बलून नीचे जा रहा है, हमने ये ऑब्जर्व किया बलून नीचे जा रहा है। तो हमने बोला कि भाई साहब बताओ कितना मास इसमें से रिमूव कर दूं कि बलून ऊपर जाने लगे with the constant velocity v। So हमारे जो बलून है यहां पे कुछ मास कैरी कर रहा है और मैंने देखा ये बलून नीचे जा रहा है कांस्टेंट वेलोसिटी से, ठीक है, ये बलून नीचे जा रहा है कांस्टेंट वेलोसिटी से, बायंट फोर्स इसके ऊपर ऊपर की तरफ लग रहा है और बायंट फोर्स ऊपर लग रहा है, मोशन नीचे हो रहा है, तो इसके ऊपर जो एयर रेजिस्टेंस है वो भी ऊपर लग रहा है। एयर रेजिस्टेंस को मैंने एफ से डिनोट कर दिया, बायंट फोर्स को कैपिटल बी से लिखेंगे, एयर रेजिस्टेंस को हम लोग कैपिटल एफ से लिखेंगे, ठीक है। तो एयर रेजिस्टेंस भी ऊपर लग रहा है एफ, एक फोर्स एमजी जो है वो नीचे की तरफ लग रहा है, बट ये कांस्टेंट वेलोसिटी से है तो कोई नेट एक्सेलरेशन नहीं है, नेट एक्सेलरेशन नहीं है तो net force will be zero. यहां पे देखो constant velocity, net acceleration zero, net acceleration zero की वजह से नेट फोर्स भी जीरो होगा, यानी जितना फोर्स ऊपर उतना फोर्स नीचे। तो ऊपर लगने वाला force B buoyant force plus air resistance, it will be equals to capital MG. So your value of air resistance can be written as mg minus B. ये पहली क्वेश्चन हो जाएगी। अब बोलता है कि इसमें से आप कितना मास निकाल दें कि ये अब ऊपर की तरफ जाने लगे कांस्टेंट वेलोसिटी से। तो फिर से हमारा वही बलून, इस पे लेट से मास इस बार मैंने डाल दिया एम डैश, कुछ मास मैंने निकाल दिया, कुछ मास मैंने निकाल दिया और बचा कुछ मास है एम डैश। या फिर चलो मैंने बोला एम डैश मास को निकाल देते हैं तो रिमेनिंग मास हो जाएगा एम माइनस एम डैश। ये एम डैश को मैंने निकाल दिया बाहर तो रिमेनिंग जो होगा वो होगा एम माइनस एम डैश, ठीक है। इस बलून में से एम डैश मास निकाल दिया तो रिमेनिंग हुआ एम माइनस एम डैश, तो ग्रेविटी की वजह से नीचे जो फोर्स लगेगा that will be your M minus M dash G. अब ये बलून ऊपर की तरफ जा रहा है with some constant velocity v, बलून ऊपर जा रहा है कांस्टेंट वेलोसिटी से। कहानी बोलती है कि बायंट फोर्स हमेशा ऊपर ही लगना है, कहानी बोलती है बायंट फोर्स हमेशा ऊपर लगेगा, लेकिन जो एयर रेजिस्टेंस है वो हमेशा मोशन के अपोजिट में होगा। सो मोशन के अपोजिट ये लो भाई एयर रेजिस्टेंस लगा दिया। अब क्योंकि फिर से वेलोसिटी कांस्टेंट है, वेलोसिटी कांस्टेंट होने की वजह से नेट एक्सेलरेशन जीरो, तो नेट फोर्स भी जीरो। तो यहां पे भी फोर्सेस को बैलेंस करना है हम लोगों को, तो फोर्सेस को बैलेंस करते हैं। ऊपर लगने वाला force B is equals to F plus M minus M dash G. M dash का वैल्यू फाइंड करना है हम लोगों को, ठीक है। हमें एम डैश का कितना मास निकाल दें बलून में से, कितना मास रिमूव कर दें। तो मैंने बोला एम डैश मास को रिमूव कर दीजिए, एम डैश मास को रिमूव कर दिया तो एम डैश का वैल्यू फाइंड आउट करना है। एक काम करते हैं यार, देखो हमें क्वेश्चन में बायंट फोर्स बी गिवन है, उसके अलावा हमें क्वेश्चन में मास कैपिटल एम पता है, उसके अलावा हमें वेलोसिटी we भी पता है क्वेश्चन में। ये जो एफ फोर्स आपने माना है खुद से, इसको एलिमिनेट कर दो, क्योंकि हमें हमारे आंसर ऐसे चाहिए कि जो क्वेश्चन में डाटा गिवन है उसी के फॉर्मेट में आंसर मिलना चाहिए, ठीक है। हमेशा ध्यान रखना, जो भी तुम आंसर निकालोगे उसमें एक चीज का ध्यान रखो कि क्वेश्चन में जो डाटा दे रखा है वो सारा इंक्लूड होना चाहिए। क्वेश्चन में जो भी डाटा गिवन है वो आपके आंसर में होने चाहिए। तो यहां पे एफ फोर्स हमने खुद से माना था तो एफ को एलिमिनेट कर देते हैं। तो यहां पे एफ का वैल्यू होगा B minus M minus M dash G, ठीक है। तो ये आपकी सेकंड इक्वेशन बन जाएगी फिर। तो देखो ये पहली इक्वेशन में भी ये एयर रेजिस्टेंस है, दूसरी इक्वेशन में भी एयर रेजिस्टेंस है। तो एक काम करते हैं, दोनों इक्वेशन को कंपेयर कर देते हैं। So comparing equation one and two, comparing equations one and two, mg minus b is equals to mg minus b is equals to b minus mg plus m dash g। Bracket open कर लिया मैंने, g को अंदर मल्टीप्लाई किया, माइनस का mg माइनस माइनस प्लस होता है इसलिए प्लस का m डैश g। जरा देखो m डैश की वैल्यू निकालनी है, बाकी सबको इधर भेज दीजिए। तो m dash g can be written as m dash g बनेगा, ये माइनस का mg इधर आएगा प्लस का mg, और ये जो b है इधर आएगा, तो ये हो जाएगा two m g, two times of m g minus का b, ठीक है। ये माइनस का mg इधर आ गया प्लस का mg हो गया, ये प्लस का b इधर आएगा माइनस का b, तो प्लस का mg प्लस का mg टू mg, माइनस का b माइनस का b माइनस का टू बी, टू कॉमन ले लिया mg माइनस b। M dash का जो वैल्यू है इसको मैं यहां पे लिख देता हूं, एम डैश का जो वैल्यू है it comes out be two times of m minus b by g.
देखो जी क्या होता है, जी को मैंने इधर मल्टीप्लाई किया तो जी से जी मर गया और जी बी के नीचे आ जाएगा। फिर देखो जी से जी मर गया था तो यहाँ पे वन बच गया और यहाँ पे बी बाई जी हो गया। तो this is the removed mass, ये क्या है हमारा, वो रिमूव्ड मास है। तो उसने यही पूछा था कितना मास रिमूव करना है, तो भाई इतना मास आपको रिमूव करना पड़ेगा। क्या एम क्वेश्चन में गिवन है? हाँ क्वेश्चन में एम गिवन है। क्या बी क्वेश्चन में गिवन है? हाँ पता है। जी का वैल्यू सबको पता होता है। तो हमारा आंसर क्वेश्चन में गिवन डाटा के फॉर्मेट में ही आया और यही हमें चाहिए। हमने एफ को एलिमिनेट कर दिया because F हमने खुद से माना था, ठीक है। सो ये आपका फाइनल आंसर है क्वेश्चन नंबर 19 के लिए। उम्मीद करता हूं समझ आ रही होगी कहानी। पहला केस, दूसरा केस, कंपेयर करो दोनों इक्वेशंस को, सॉल्व करो, आपके पास एम डैश आ जाएगा। हमने एम डैश मास को रिमूव कर दिया था यहां से, ठीक है, एम डैश वाले मास को रिमूव कर दिया। तो आफ्टर रिमूवल जो बलून है वो ऊपर की तरफ जाएगा कांस्टेंट वेलोसिटी से। बायंट फोर्स हमेशा ऊपर लगता है, एयर रेजिस्टेंस मोशन के अपोजिट डायरेक्शन में, मोशन ऊपर हो रहा है, एयर रेजिस्टेंस नीचे लगेगा। और एमजी को तो तुम्हें पता ही है, एमजी तो हमेशा नीचे लगता है, एमजी हमेशा ही नीचे की तरफ लगता है, पता है ना ये बात तो। Okay, so after this whole this part आप सॉल्व करिए, एम डैश का वैल्यू हमें फाइंड आउट करना था, it comes out be two times of m minus b by g. कर लो नोट जल्दी से, हो गया पक्का, समझ आ गया क्वेश्चन नंबर 19। आगे बढ़ सकते हैं, क्वेश्चन नंबर 20 पे आ जाएं फटाफट से। चलिए भाई बहुत बढ़िया। So let us move on to the question number 20। Question 20 क्या बोलता है, an empty plastic box of mass small m is found to accelerate up at a rate of g by 6 when placed deep inside water. How much sand, uh, sand should be put inside the box so that it may accelerate down at the rate of g by 6? So पानी के अंदर की बातें हैं सारी। सपोज करो ये डीप इनसाइड द वाटर हमने बात करी, पानी के अंदर, पानी के अंदर ये बॉक्स था जिसका मास m था और बोला गया ये बॉक्स एक्सेलरेट कर रहा है ऊपर की तरफ with an acceleration of g by six, यानी इसके ऊपर एक बायंट फोर्स लग रहा होगा ऊपर और एक mg लग रहा है नीचे। इसके ऊपर एक बायंट फोर्स ऊपर लग रहा है, एक mg फोर्स नीचे लग रहा है। बहुत बढ़िया। और ये ऊपर की तरफ ही आ रहा है, ऊपर की तरफ ही आ रहा है, so this is the direction of motion. अब क्या होगा, अब क्या होगा, ध्यान से सुनना। उसने बोला कि इसमें कितना हम सैंड और इंसर्ट कर दें, इसमें कितना सैंड इंसर्ट कर दें कि अब वो नीचे जाने लगे with the rate of g by six. तो मैंने बोला इसके अंदर कुछ सैंड एड ऑन कर दीजिए। तो मैंने बोला एम डैश मास का सैंड, उसने बोला ना कितना सैंड, मतलब M dash mass add on कर दीजिए इसमें। M dash mass add on करने के बाद equation can be written as m plus m dash. Buoyant force अभी भी ऊपर लगता है, बट हाँ मेक श्योर इस बार ग्रेविटी जो लगेगी वो चेंज हो जाएगी, m plus m dash g, ठीक है। इस बार जो ये जाएगा नीचे की तरफ जाएगा with an acceleration of g by c, यानी कि जो डायरेक्शन ऑफ मोशन है वो नीचे की तरफ है।
ठीक है, सो डायरेक्शन ऑफ मोशन भी डिफाइन हो गई। नाउ अब पहले क्या था, अकेला डब्बा था, ऊपर जा रहा था जी बाई सिक्स से, इसमें मैंने कुछ सैंड ऐड कर दी तो अब ये नीचे जा रहा है जी बाई सिक्स से, तो बायंट फोर्स की कहानी वहां पे डिफाइन कर दी है। और अब बताओ कि कितना मास ऐड ऑन करें हम, कितना एम डैश का वैल्यू होना चाहिए यहाँ पे, सोचो जरा एम डैश का वैल्यू कितना डिफाइन करें, क्या लिखोगे इक्वेशन को। देखो यहाँ पे बी ऊपर लग रहा है, mg नीचे लग रहा है, बट ओवरऑल मोशन ऊपर की तरफ हो रहा है। तो केस नंबर फर्स्ट को सॉल्व करते हैं, ये हमारा इनिशियल केस है केस नंबर फर्स्ट, ये हमारा फाइनल केस है केस नंबर सेकंड। तो हम सॉल्व करेंगे केस नंबर फर्स्ट को पहले। तो केस नंबर फर्स्ट सॉल्व करते टाइम पे हमने एक बात ध्यान दी कि यार अगर मैं बात करूं तो B minus M G is the equation, it will be equal to M G by six. Case number two को इक्वेशन लिखते हैं। केस नंबर टू की जब मैं इक्वेशन लिखूंगा, so this can be written as m plus m dash g minus का b is equals to m plus m dash g by six. इसको मैं इक्वेशन नंबर वन बोल देता हूं, ऊपर वाले को इक्वेशन नंबर वन बोल दिया, नीचे वाली इक्वेशन को फर्दर सॉल्व कर लेते हैं। सो देखो जरा, माइनस का बी उधर जाएगा प्लस का बी, और ये इक्वेशन इधर आएगी तो ये बनेगा m plus m dash, common ले लिया तो ये हो जाएगा one minus one by six is the value of b. ठीक है, ये वाली इक्वेशन उठ के इधर आएगी माइनस का साथ में, और ये माइनस का बी उधर जाएगा प्लस का बी बन जाएगा, तो वन माइनस वन बाई सिक्स तो फाइव बाई फाइव बाई सिक्स हो जाएगा, तो five m plus m dash g divided by six is the value of b. ये आपकी सेकंड इक्वेशन बन जाएगी। Now put the value of b, buoyant force का जो वैल्यू है इसको उठा के आप फर्स्ट इक्वेशन में पुट कर दीजिए। So from equation two put in equation one, लिख लेना यहां पे, from equation two put value of b in one. ठीक है, इक्वेशन नंबर टू से जो आपने b का वैल्यू निकाला है उसको उठा के वन में पुट कर दीजिए, तो b माइनस एम जी की जगह पे इक्वेशन वन क्या बोलती है, b minus m g is equal to m g by six है ना, mg बाई सिक्स, हाँ, तो mg को उधर भेज देंगे तो b equals to m g one plus one by six, यानी कि जो b का वैल्यू बनेगा वो बनेगा सेवन एम जी बाई सिक्स, और b निकाला था five m plus m dash, b का वैल्यू यही निकाला था g by six is equals to seven m g by six.
It's all about the calculation now. Mg इधर रहेगा, माइनस का mg प्लस का mg बन जाएगा, तो 1 प्लस 1 बाई 6 7 बाई 6 होता है। और b का वैल्यू तुमने निकाला 5 times of m plus m dash g by 6, g by 6 से g by 6 मर जाएगा, so 5m plus 5m dash is equal to 7m, ये इक्वेशन बनती है। 5m plus 5m dash equals to 7m। I have to find the value of m dash. M dash find करने के लिए मैं क्या करूंगा कि इधर 5m को इधर लेके आ जाऊंगा, तो 5m डैश जो बनेगा वो बनेगा 7m माइनस का 5m। So 5 times of m dash is equals to 2 times of m. So m dash का वैल्यू बनता है 2m by 5. This is the final answer. M dash का जो वैल्यू मुझे मिलेगा it comes out be 2m by 5। यही हमारा फाइनल आंसर है, जल्दी से नोट कर लीजिए। पहला केस जिसमें लिफ्ट ये बॉक्स से ऊपर जाता था, सेकंड केस इसमें कुछ मास ऐड कर दिया जिसकी वजह से वो नीचे जाता है। तो कितना मास ऐड किया है ये बताना है। तो केस नंबर फर्स्ट के लिए मैंने इक्वेशन लिखी, केस नंबर टू के लिए मैंने इक्वेशन लिखी, सॉल्व करा पहले तो b का वैल्यू निकाला, इस b का वैल्यू उठा के मैंने फर्स्ट वाले केस में पुट कर दिया एंड सॉल्व किया, तो फाइनली मुझे m डैश का वैल्यू मिल गया। तो इसको पहले नोट कर लीजिए, फिर आगे बढ़ते हम लोग। कर लिया नोट पक्का सभी ने? इसको भी नोट कर लो फिर जल्दी से, ये भी कर लिया नोट, सच में बहुत बढ़िया, शाबाश। So this is all about the question number 20। I think clear है सभी को, है ना। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 20 के बाद क्वेश्चन नंबर 21 पे आ जाते हैं। क्वेश्चन 21 हमसे क्या बोलता है, a force of F vector is equals to V vector cross A vector is exerted on a particle in addition to the force of gravity. Force of gravity के अलावा एक एक्स्ट्रा फोर्स किसी पार्टिकल के ऊपर लग रहा है। V वेक्टर रिप्रेजेंट करता है वेलोसिटी ऑफ द पार्टिकल को, A वेक्टर कोई कांस्टेंट है जो कि हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में है। With what minimum speed a particle of mass m be projected so that it continues to move undeflected with a constant velocity. तो भाई बताओ कितनी मिनिमम स्पीड होनी चाहिए जिससे कि वो पार्टिकल अनडिफ्लेक्टेड मूव करे विद कांस्टेंट वेलोसिटी। तो फटाफट से ट्राई करो एक बार, फिर आगे बढ़ते हैं। अच्छा, कुछ सोचा तुम लोगों ने क्या हो सकता है? जैसे मैंने यहां पे क्वेश्चन में ही वो तुम्हें हिंट दे रहा है, उसने बोला कि so that it continues to move undeflected, मतलब कि फोर्स ऑफ ग्रेविटी और ये फोर्स कुछ इस टाइप से लग रहे होंगे कि वो एक दूसरे को कैंसिल कर दे। क्वेश्चन में ऐसी बातें नहीं बोली उसने, बातें छुपा के रखी है। देखो यहां पे बोला है कि कितनी minimum speed of what will be the minimum speed of a particle of mass m be projected so that it continues to move undeflected. और तुम खुद ही बताओ मुझे कि मैं अगर सीधा सीधा चल रहा हूं तो मुझे अपनी डायरेक्शन चेंज करने के लिए फोर्स लगवाना पड़ेगा नहीं लगवाना पड़ेगा? अनडिफ्लेक्टेड मतलब डायरेक्शन चेंज किए बिना चल रहा है वो, और डायरेक्शन चेंज करने के लिए फोर्स की बहुत ज्यादा जरूरत होती है। तो यहां पे अगर ये बिना डायरेक्शन चेंज किए जा रहा है, दैट मींस इस पार्टिकल के ऊपर, है ना, इस पार्टिकल के ऊपर net force on the particle should be zero. Net force on the particle should be zero. तो किसी भी पार्टिकल के ऊपर जो नेट फोर्स है वो जीरो होना चाहिए, इन ओनली दैट केस वो अनडिफ्लेक्टेड मूव करेगा, only then it will move undeflected. सिर्फ तभी वो अनडिफ्लेक्टेड जा सकता है, अदरवाइज वो नहीं जा सकता अनडिफ्लेक्टेड। ठीक है, तो हमने बोला कि net force on the particle should be zero, किसी भी पार्टिकल के ऊपर नेट फोर्स जीरो होना चाहिए तभी वो अनडिफ्लेक्टेड जाएगा। और यहां पे तो दो फोर्स लग रहे हैं, एक तो ये वाला फोर्स और एक फोर्स ऑफ ग्रेविटी। सो मान लीजिए पार्टिकल का मास कितना है, m है, क्वेश्चन में हमें गिवन है। सो हम बोलते हैं नेट फोर्स जीरो होने का मतलब है कि ये जो फोर्स का मैग्नीट्यूड है वो बराबर होना चाहिए mg का, तभी नेट फोर्स जीरो हो सकता है। क्योंकि क्वेश्चन में उसने बोला है दो ही फोर्स लग रहे हैं, एक तो ये फोर्स लग रहा है पार्टिकल के ऊपर और एक ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है पार्टिकल के ऊपर। तो दो ही फोर्स लग रहे हैं और ये दोनों फोर्स जब एक दूसरे को कैंसिल करेंगे तभी वो मूव करेगा अनडिफ्लेक्टेड। तो मैंने बोला इसका मैग्नीट्यूड बराबर होना चाहिए mg के, इसका मैग्नीट्यूड देखो वेक्टर प्रोडक्ट है, a vector cross b vector, इसका अगर मैं मैग्नीट्यूड लेता हूं तो this can be written as A B sine theta, where theta is the angle between A and B. याद है ना तुम लोगों को, A B sine theta magnitude बनता है यहां पे। तो यहां पे भी इसको लिखेंगे तो बनेगा वी ए, ये बनेगा हमारा V A sine theta, V A sine theta is equals to M G. ये हमारा बनता है V A sine theta is equals to M G. तो यहां से v का वैल्यू बनेगा M G by A sine theta, M G by A sine theta, v का वैल्यू बन गया M G by A sine theta. यहां तक तो ठीक था, लेकिन उसने हमसे बोला कि भैया मिनिमम स्पीड बताइए, मिनिमम स्पीड बताइए, with what, with what minimum speed, है ना, कितनी मिनिमम स्पीड होनी चाहिए। तो एक बात देखो, क्या तुम mg को बदल सकते हो? क्या पार्टिकल का मास चेंज हो सकता है? नहीं सर। क्या g का वैल्यू चेंज हो सकता है? बिल्कुल नहीं। A, उसने खुद ही बोला एक कांस्टेंट वेक्टर है, a is a constant vector, a को चेंज नहीं कर सकते। So v is inversely proportional to the sin theta, और जब sin theta maximum होगा तो v minimum होगा। तो v को मिनिमम लेने के लिए I must say sin theta को मैक्सिमम होना पड़ेगा। sin theta maximum कितना होता है? वन होता है प्लस का, we know better कि sin theta का मैक्सिमम वैल्यू प्लस का वन होता है, तो यहां पे sin theta put कर दीजिए तो v minimum आपको मिलेगा कितना, mg by a। So this is the minimum velocity जिससे कि किसी पार्टिकल को हम यहां पे मूव कराएंगे, जिससे कि वो अनडिफ्लेक्टेड मूव करेगा। ठीक है, इतनी मिनिमम स्पीड होनी चाहिए जिससे कि वो पार्टिकल अनडिफ्लेक्टेड मूव करे, कहीं इधर उधर नहीं जाना चाहिए, बिल्कुल सीधा जाएगा वो, क्योंकि उसके ऊपर नेट फोर्स जीरो लग रहा है। नेट फोर्स जीरो का मतलब दो ही तो फोर्स लग रहे थे, दोनों एक दूसरे को बैलेंस कर देंगे बस। नोट कर लीजिए इसको यार, नोट कर लो इसको जल्दी से। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, बड़ा ही प्यारा सवाल था, है ना।
हो गया, कर लिया नोट, पक्का, बढ़े आगे। ओके, सो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 21 के बाद 22 पे आ जाते हैं। क्वेश्चन 22 हमसे क्या बोलेगा, आओ देखें। In a simple Atwood machine, एक सिंपल एटवुड मशीन तुम्हें दिख रही है, two unequal masses M1 and M2 are connected by a string going over a clamped light small pulley. तुम्हें भी पता है कि एक एटवुड मशीन में क्या होता है, दो मास ऑब्जेक्ट जो है एक रस्सी से कनेक्टेड होते हैं और ये रस्सी पुली के ऊपर से जाती है। यही एटवुड मशीन है, एटवुड मशीन बोलते हैं इसको, ठीक है। तो ये एटवुड मशीन है जिसमें एक पुली होता है, स्मूथ पुली होता है, और इस अरेंजमेंट में एक मास 300 ग्राम का है, एक मास 600 ग्राम का है, और सिस्टम को रिलीज करते हैं रेस्ट से। तो बोलते हैं find the distance travelled by the first block, ये रहा first block in 2 seconds. Find the tension in the string, find the force exerted by the clamp on the pulley. वो क्लैंप कितना फोर्स लगाता है। तो दो चीजें फाइंड करनी है, इसने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, टेंशन कितना है, और तो और ये पुली के ऊपर फोर्स कितना लग रहा है, पुली के ऊपर फोर्स कितना लग रहा है। तीन चीजें फाइंड करनी है। चलो भाई ट्राई करो फटाफट से एक बार। सिस्टम को रेस्ट से रिलीज करा है, that means initial velocity zero होगी, है ना। तो कैसे करोगे सॉल्व, किया ट्राई कुछ, कैसे करेंगे? देखो जी क्या होता है, we know better कि यहां पे इसका एक एफबीडी बना ले तो ज्यादा अच्छा रहेगा। ये हमारा M1 वाला है, टेंशन टी ऊपर लगता है और M1G नीचे लगता है। ये हमारा M2 वाला है, M2G नीचे लगेगा, टेंशन टी ऊपर लगेगा। ये भारी है तो इसका एक्सेलरेशन नीचे, ये हल्का है तो ये जाएगा ऊपर। अब देखो पुली वाला केस तब भी आता था, मैंने बोला था एक्सेलरेशन निकालने के लिए तुम इसकी इक्वेशन बना सकते हो या फिर शॉर्ट ट्रिक लगा सकते हो। शॉर्ट ट्रिक क्या बोलता है, acceleration equals to net driving force, net driving force upon total mass, net driving force upon total mass. So the acceleration comes out be net driving force upon total mass हो जाएगा। नेट ड्राइविंग फोर्स में कौन कौन है, एक तो M2G जो इसको नीचे लेके आ रहा है, M2G जो नीचे लेके आ रहा है, एक M1G इसको नीचे लाने की कोशिश कर रहा है लेकिन ला नहीं पा रहा है, है ना भाई। देखो एक तो M1G लगेगा नीचे की तरफ और एक M2G लगेगा नीचे की तरफ। टेंशन तो क्या है, इंटरनल फोर्स है। नेट ड्राइविंग फोर्स बोलो या नेट एक्सटर्नल फोर्स बोलो, एक ही बात है। नेट एक्सटर्नल फोर्स लिखोगे तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एक्सटर्नल फोर्सेस में कौन कौन है, एक्सटर्नल में M1G है और M2G है। बड़ा कौन है, M2G बड़ा है, तो इसको लिखोगे M2G, छोटा कौन है, M1G, तो माइनस के साथ में M1G आएगा divided by total mass M1 plus M2 होता है।
So this can be written as M2 कितना है, M2 है 600 ग्राम्स का, तो 600 ग्राम माइनस का 300 ग्राम, तो किलोग्राम में कन्वर्ट करने के लिए 10 की पावर माइनस का 3 मैंने कॉमन निकाल दिया और साथ में g का वैल्यू 10 ले लीजिए, divided by m1 plus m2। अब m1 plus m2 करोगे तो 600 प्लस 300 यानी कि 900 होता है, लेकिन ग्राम में है तो किलोग्राम में कन्वर्ट कर लेना। सॉल्व करोगे तो ये बनेगा आपका 3 बाई 9 यानी कि 10 by 3 metre per second square is the value of acceleration. ये तो g का वैल्यू मैंने 10 ले रखा है, यहाँ पे मैंने g का वैल्यू 10 ले रखा है, इसलिए मेरा पार्ट ये वाला बनता है। तो मैं क्या करता हूं, g की g बाई थ्री के फॉर्मेट में भी लिख सकते हो इसको, तुम्हें तो तुम्हें अच्छा लगे वैसे लिखो यार, है ना। तो चाहो तो g बाई थ्री भी लिख दो इसको, या फिर 10 by three metre per second square. तो मुझे पहले मिला एक्सेलरेशन। अब मैं जानता हूं कि m1 वाला ऊपर जाएगा, m1 वाला ऊपर जाएगा, तो m1 वाला ऊपर कितना चलेगा, तो भाई बताओ, find the distance travelled by the first block in first two seconds. तो आ जाओ भाई ब्लैक बोर्ड पे सॉल्व करते हैं इसको। एंड we simply से कि यहां पे ये रहा हमारा m1 वाला ब्लॉक, ये ऊपर जा रहा था with an acceleration of g by three, initial velocity zero है, तो using the equation x equals to ut plus half at square, initially body rest पे थी तो यहां पे तो ये हो गया जीरो। सो जो ऊपर जाने का डिस्प्लेसमेंट हुआ हाफ इंटू एक्सेलरेशन की जगह मैं लिखूंगा g by three into time कितना बोला है टू सेकंड्स का, तो टू का स्क्वायर कर देंगे। सो x का वैल्यू कम्स आउट भी कितना फोर बनेगा यहाँ पे और टू, तो two g by three metre. अब g की जगह अगर आप टेन लिखोगे तो ट्वेंटी बाई थ्री मीटर आ जाएगा, तो ये डिस्टेंस आ जाएगा, है ना। तो कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया ट्वेंटी बाई थ्री मीटर का, यहां पे मीटर मत लिखना। तो x या तो टू जी बाई थ्री मिलेगा या फिर ट्वेंटी बाई थ्री मीटर मिलेगा। g का वैल्यू मैं ten metre per second square consider करते हुए चल रहा हूं, तो ठीक है। तो x हो गया हमारे पास, यानी कि m1 वाला ब्लॉक ऊपर कितना चलता है दो सेकंड्स में। The distance travelled by the first block in first two seconds, first two seconds में, फर्स्ट टू सेकंड्स में उसने जो डिस्प्लेसमेंट कवर किया that will be your twenty by three metre. ये तो क्लियर होगी बात। अब अगले केस पे आते हैं। अगला केस हमसे बोलता है find the tension in the string. रस्सी के अंदर टेंशन कितना होगा ये कैलकुलेट करना पड़ेगा। रस्सी के अंदर टेंशन कितना होता है वो कैसे निकालें, तो यार कोई सी भी एक इक्वेशन पकड़ लो, उसको सॉल्व कर लो। इसी को पकड़ लो m1 वाले को, ऊपर टी लग रहा है नीचे m1g लग रहा है, इक्वल्स टू m1a। तो इसी को हम पकड़ लेते हैं m1 वाले को ही और बोलते हैं अगर ये m1 वाला ब्लॉक है so it will be your m1g acting in the downward direction, tension T लगेगा ऊपर की तरफ और इसमें जो है एक्सेलरेशन जाएगा ऊपर की तरफ। So T minus m1g is equals to m1a. A का वैल्यू g by three होता है, सो T का value m1g plus m1, A की जगह g by three put कर देता हूं। सो टेंशन आपको मिलेगा four m1g by three.
चाहो तो वैल्यूज पुट कर सकते हो इस बार। सो द टेंशन की जो वैल्यू मिलेगी four by three, M one जो है 300 ग्राम है तो 300 बटा हजार किलोग्राम हो जाएगा और जी का वैल्यू 10 ले लेना। तो एक दो तीन साढ़े तीन, फोर से फोर, फोर न्यूटन का टेंशन है। तो टेंशन आएगा 4 न्यूटन का, टेंशन कितना आएगा 4 न्यूटन का। तो सेकंड पार्ट भी क्लियर हो गया, find the tension in the string, हाँ सर फाइंड कर लिया है। थर्ड पार्ट बोलता है find the force exerted by the clamp, pulley के ऊपर कितना फोर्स लग रहा है क्लैंप की वजह से। तो हमने बोला था कि पुली अगर मासलेस होती है तो उसके ऊपर नेट फोर्स जीरो होता है। तो ये हमारा सेकंड पार्ट सॉल्व हो गया, ये हमारा फर्स्ट पार्ट सॉल्व हो गया। अब मैं थर्ड पार्ट को सॉल्व कर रहा हूं, यहां पे नीचे सॉल्व कर रहा हूं। हमसे बोला जाता है कि जो पुली होती है वो मासलेस है, और अगर वो मासलेस पुली है सो इन दैट केस, अगर वो मासलेस पुली है तो इन दैट केस उसके ऊपर लगने वाला नेट फोर्स जीरो है, क्योंकि कोई मास ही नहीं है तो फिर काहे का फोर्स। तो हम बोलते हैं पुली जो है वो मासलेस है, यानी कि पुली का मास जीरो है तो नेट फोर्स इस पे जीरो हो जाएगा। सो इन दैट केस ऊपर लगने वाला फोर्स F, नीचे लगने वाला माइनस का two T is equals to zero. ऊपर लगने वाला फोर्स F, नीचे लगने वाला माइनस का two T equals to zero. Your force can be written as two times of T. तो जो फोर्स लगेगा it will be your two into four, यानी कि जो फोर्स लगना है it will be your eight newton. तो कितना फोर्स लगेगा यहां पे 8 न्यूटन का। तो पुली के ऊपर कितना फोर्स लगाएगा क्लैंप, क्लैंप यानी पुली को ऊपर लटकाने के लिए एक हुक होता है ऐसा, ठीक है, पुली को दीवार से लटकाने के लिए एक ऐसा कुंडा लगाया होता है, वो उसको क्लैंप बोलते हैं। And that will be your 8 newton. वो जो क्लैंप इस पुली के ऊपर फोर्स लगाएगा वो 8 न्यूटन का होगा। तो ये तुम्हारा क्वेश्चन नंबर कौन सा था, 22 कंप्लीट हो गया है। ये पहला पार्ट है, वो सेकंड पार्ट है, वो थर्ड पार्ट है। तो एक काम करो, पहले इसको नोट कर लो। एक्सेलरेशन निकालना सिखाया पहले तो नेट एक्सटर्नल फोर्स से या फिर नेट ड्राइविंग फोर्स से एक्सेलरेशन निकालो, उसके बाद आगे इसको सॉल्व कर सकते हो। क्लियर रहेगी बातें सारी, पक्का? बहुत बढ़िया, इसको भी नोट कर लो जल्दी से, इसमें तो कोई समस्या नहीं है ना, सच में? बहुत बढ़िया, शाबाश। So this is all about the question number 22। अब हम आगे बढ़ते हैं, हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन 23 हमसे क्या बोलता है, आओ देखें। So according to the question number 23, consider the Atwood machine of the previous problem. फिर से उसी एटवुड मशीन को कंसीडर करो। The larger mass is stopped by a moment 2 seconds after the system is set into the motion. 2 second के बाद में लार्जर मास को 2 मिनट के लिए रोक लो, मतलब 2 मिनट तो ज्यादा बोल दिया मैंने, जस्ट ऐसे टच करके छोड़ देना उसको, just for a few moment, बस फॉर अ फ्यू मोमेंट आपने लार्जर मास वाले को रोका है एंड फिर से उसको मोशन में जाने दिया। तो find the time elapsed before the string is tight again. जरा इसकी फीलिंग समझना, यहां पे मैं खुद करा देता हूं इस क्वेश्चन को क्योंकि इसकी फीलिंग समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। ये हमारा वो एटवुड मशीन था, यहां पे M2 वाला मास था जो कि हल्का था, यहां पे m1 वाला मास था जो कि भारी था, और अभी हम जानते थे कि इस पे एक्सेलरेशन जो है वो g बाई थ्री आ रहा था, यानी कि ten by three metre per second square की कहानी चल रही थी यहां पे, ठीक है। तो ये एक्सेलरेशन की कहानी चल रही थी। हमने बोला कि जब ये नीचे आ रहा था ना तो ये दो मिनट ऐसे हाथ लगाओ, बस ऐसे हाथ लगाया छोड़ दिया। जब वो नीचे आ रहा था, अरे वो छोटे बच्चे करते ना, वो ऊपर नीचे चलते रहते तो उसमें उंगली कर देते बीच बीच में कभी कभार। तो तुमने भी क्या किया, ये तुमने देखा यार ये ऊपर जा रहा है, ये नीचे जा रहा है, तो तुम्हारे भी पता नहीं क्या चला, तुमने ऐसे छू के इसको छोड़ दिया। तो जैसे तुमने छुआ तो रुका ही है, थोड़ी देर के लिए रुका है। जैसे तुमने इसको टच किया just for the few time fraction of seconds के लिए अगर बात करें तो ये रुका यहां पे, और जैसे ये रुका ना तो रस्सी में आया स्लैग। अभी तक क्या हो रहा था, ये हैवी था, वो नीचे खींच रहा था, रस्सी टाइट थी, टेंशन आ रहा था, लेकिन जब ये नीचे जा रहा था तुमने ऐसे हाथ लगा दिया और हाथ लगा के हटा दिया, तो जब तुमने हाथ लगाया तो रस्सी ढीली पड़ गई, क्योंकि ये वाला ब्लॉक ऊपर आ रहा था खुद ब खुद ही, ये पहले इसको खींच रहा था नीचे, ये ऊपर आ रहा था, और जैसे तुमने हाथ लगाया तो ये तो रुक गया, ये तो रुक गया, लेकिन ये अभी भी ऊपर आ रहा है because of the inertia of motion. नहीं समझे कहानी क्या थी? ये नीचे आ रहा था, वो ऊपर आ रहा था, ये नीचे जा रहा था, वो ऊपर आ रहा था, हमें पता है। हमने इसको रोक दिया, हमने इसको रोक दिया। अब जैसे मैंने इसको रोका तो ये भी रुकना चाहिए था। हाँ ये रुकेगा, लेकिन एकदम से नहीं रुकेगा ये। इसको तो तुमने हाथ लगा दिया ऐसे यहां पे, तो वो बेचारा एकदम से रुक गया, लेकिन ये इसका इनर्शिया ऑफ मोशन क्या बोलता है कि तुम ऊपर जाते जाओ, जाते जाओ, जाते जाओ, लेकिन हाँ इसके ऊपर जी भी लग रहा है नीचे की तरफ, इसके ऊपर जी लग रहा है नीचे की तरफ, तो कुछ समय के बाद जाके उसकी वेलोसिटी जीरो हो जाएगी। जैसे तुमने m1 के ऊपर हाथ लगा दिया, m1 रुक गया यहीं पे। अब क्या होगा, m2 ऊपर आ रहा है, m2 ऊपर आ रहा है तो रस्सी में क्या आया, स्लैग आया, रस्सी ढीली हो गई, और रस्सी ढीली होते टेंशन हो गया जीरो, रस्सी ढीली होते टेंशन हो गया जीरो। अब क्या होगा कि जैसे ही यहां पे ये पार्टिकल ऊपर आएगा तो जी नीचे लग रहा है, इसकी वेलोसिटी को धीरे धीरे कम करते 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 यहां पे वेलोसिटी जीरो करवा देगा। अगर मैं इसको कंटिन्यूअसली होल्ड करके रखता, इसको मैं कंटिन्यूअसली होल्ड करके रखता तो ये पार्टिकल यहां पे जीरो, जीरो हो जाता m2 वाला, और वो फिर से नीचे आ जाता। M2 वाला ऊपर जाते जाते यहां जीरो होता, वो फिर से नीचे आ जाता, इसलिए मैंने उंगली हटा दी और अब ये फिर से नीचे जाने लगा, जिसकी वजह से और ऊपर आता है फिर। तो यहां पे उसकी वेलोसिटी जीरो होती है, लेकिन वो और ऊपर आता है क्योंकि हम इसको छोड़ देते हैं फिर से नीचे से। तो अब क्या हुआ, अब हुआ ये कि यार जैसे मैंने m1 को छुआ, जैसे मैंने m1 के यहां पे अपना हाथ रखा तो m1 थोड़ी देर के लिए रुका। जैसे थोड़ी देर के लिए m1 रुका तो ये जो है because of the inertia ऊपर जाता रहा है, जो जाता रहा जाता रहा, लेकिन ग्रेविटी की वजह से उसकी वेलोसिटी ऊपर जाते जाते जीरो होने लगी। तो एक पॉइंट आया जब उसकी वेलोसिटी जीरो होगी। अगर मैं m1 को अभी भी पकड़ के रखता तो ये बॉक्स नीचे आ जाता, फिर यहां से m2 से वापस नीचे आ जाता because gravity लग रही है। लेकिन मैंने जैसे ही इसका हाथ हटाया m1 नीचे आने लग गया फिर से।
M1 नीचे आने लग गया फिर से, M1 नीचे आने लगा और M1 जैसे नीचे आने लगा तो ये फिर से M2 वाला जो बॉक्स है वो और ऊपर जाने लगा फिर। तो मुझे बताओ कि भाई साहब कितना टाइम लगता है रस्सी को टाइट होने में, दोबारा रस्सी को टाइट होने में कितना टाइम लगेगा? तो मैंने बोला पहली बात तो वेलोसिटी चेक करो कि दो सेकंड के बाद में वेलोसिटी कितनी होगी। उसने बोला ना कि दो सेकंड के बाद में आपने सिस्टम को क्या किया, स्टॉप किया। The larger mass is stopped for a moment two second after the system is set into motion. आपने सिस्टम को छोड़ा, सिस्टम को छोड़ने के दो सेकंड के बाद में आपने इसको ऐसे हाथ लगा के रोक दिया। तो दो सेकंड के बाद पहले तो चेक करो इनकी वेलोसिटी कितनी हो जाएगी। तो पहला पार्ट है कि हमें वेलोसिटी फाइंड करनी है, तो फाइंड करते हैं velocity of the boxes after two seconds. तो दो सेकंड के बाद में मासेस का वेलोसिटी जो होगा वो कितना होगा? So v equals to u plus a t वाली इक्वेशन लगा लेते हैं। तो इनिशियली तो हमने बोला था सिस्टम रेस्ट पे था, तो v is equals to zero plus acceleration की वैल्यू टेन बाई थ्री है, so ten by three into two. So यहां पे जो वेलोसिटी आपको मिलेगी वो मिलेगी twenty by three metre per second. यानी कि टू सेकेंड्स के बाद में आफ्टर टू सेकेंड्स ये m1 वाला नीचे जा रहा था twenty by three metre per second से, और ये m2 वाला ऊपर जा रहा था with the velocity of twenty by three metre per second से। अब ये बेचारा नीचे जा रहा था twenty by three metre per second से, ये ऊपर जा रहा था twenty by three metre per second से। तुमने हाथ लगा दिया यहां पे, जैसे तुमने हाथ लगाया m1 रुक गया यहां पे, जैसे तुमने हाथ लगाया m1 रुक गया। अब m1 तो रुक गया लेकिन m2 को रोकने वाला कोई नहीं था, m2 ऊपर जाने लगा इनर्शिया की वजह से। इनर्शिया ऑफ मोशन क्या बोलता है कि तुम तुम चल रहे हो तो तुम चलते रहो, रुको मत। तो ये ऊपर जाने लगा और ऊपर जाते जाते इसके ऊपर जी लगने लगा नीचे की तरफ, तो यहां पे इसकी वेलोसिटी जीरो हो जाएगी। तो यहां से लेके यहां से लेके यहां तक जाने में कितना टाइम उसने कवर किया है वो देखो, क्योंकि यहां पे पहुंचते ही, यहां पे पहुंचने से पहले पहले मुझे इस m1 को हटाना है, क्योंकि अगर ये m2 यहां पहुंच गया तो इसकी वेलोसिटी जीरो हो जाएगी, वो फिर से नीचे आ जाएगा। तो इस m2 के यहां पे पहुंचने से पहले मुझे हाथ हटाना है और रस्सी के अंदर टेंशन भी लाना है वापस। समझ गए ना बात को? M2 ऊपर तो जा रहा है लेकिन ग्रेविटी नीचे लग रही है, जिसकी वजह से ऊपर जाते जाते इसकी वेलोसिटी जीरो हो जाएगी। तो मेरा टास्क यह है कि मुझे इसको ऊपर पहुंचने से पहले पहले, इस पॉइंट पे पहुंचने से पहले पहले ही हाथ हटाना है और टेंशन को वापस लाना है, क्योंकि टेंशन ही तो है जो इसको ऊपर लेके जा रहा था पहले, टेंशन ही तो है जो इसको ऊपर लेके जा रहा था पहले। अगर टेंशन ही नहीं होता तो ये ऊपर कैसे जाता, पर तुमने तो हाथ लगा दिया, तुम्हारे हाथ लगाने की वजह से टेंशन जीरो हो गया, रस्सी ढीली पड़ गई, लेकिन इसका इनर्शिया था जो इसको ऊपर लेके जा रहा था। बट वो इनर्शिया भी कब तक काम करेगा? इसके ऊपर एक mg फोर्स भी तो लग रहा है बार बार। ये mg फोर्स इसके इनर्शिया को ब्रेक करता है। ये M2g फोर्स बोलता है कि भाई तुम ना रुकते जाओ, अपनी स्पीड कम करते जाओ। तो ये ऊपर जाते जाते अपनी स्पीड कम करता है और यहां पे आके वेलोसिटी जीरो हो जाती, और जैसे यहां वेलोसिटी जीरो होती फिर ये नीचे आ जाता। हम नहीं चाहते कि दोबारा वापस नीचे आए, तो हम क्या करेंगे, इसके यहां पे पहुंचने से पहले पहले हाथ हटा देंगे और टेंशन ला देंगे वापस। मैं जैसे ही हाथ हटाऊंगा M1g नीचे आएगा और रस्सी में फिर से टेंशन आ जाएगा। तो मैंने हाथ लगा रखा है, मैंने हाथ लगा रखा है और ये M2g ऊपर जा रहा है, तो मैंने हाथ हटा दिया और अब ये M1g नीचे आता है और रस्सी में फिर से टेंशन आ जाएगा। तो बताओ भाई कितना टाइम लगेगा टेंशन आने में? तो मैंने बोला है मुझे टेंशन दोबारा चाहिए रस्सी में, कब तक? जब तक ये M2 ब्लॉक यहां पे ना पहुंच जाए। मैं मार्किंग कर देता हूं, इधर पॉइंट ए बोलता हूं, इधर पॉइंट बी बोलता हूं। तो मैं बोल रहा हूं कि भाई रस्सी के अंदर टेंशन दोबारा लाना है। जब मैंने हाथ लगाया तो M1 वाला ब्लॉक यहीं रुक गया, तो जो रस्सी है वो धीरे वो ढीली पड़ गई। रस्सी अगर ढीली पड़ गई तो टेंशन जीरो हो गया। टेंशन जीरो हो गया तो अब इसको ऊपर कौन खींचेगा? हाँ, थोड़ा सा खुद वो चलेगा बिकॉज उसका इनर्शिया है, थोड़ा सा खुद चलेगा बिकॉज उसका इनर्शिया है, लेकिन बाद में कौन संभालेगा इसको? तो हमने बोला ठीक है भाई मैं हाथ हटा देता हूं और ये M1g नीचे जाएगा, जिसकी वजह से टेंशन आएगी रस्सी में फिर से, और जैसे टेंशन आएगी तो फिर से ऊपर जाने लगेगा। तो मुझे कितनी देर में वो टेंशन वापस चाहिए? Find the time elapsed before the string is tight again. जैसे रस्सी टाइट होगी टेंशन वापस आ जाएगा। तो कितने टाइम में टेंशन वापस चाहिए? जितने टाइम में पार्टिकल ए से बी तक पहुंच जाए उतने टाइम में मुझे टेंशन वापस चाहिए, ठीक है। तो पार्टिकल जितने टाइम में ए से बी पहुंचेगा उतने टाइम में मुझे टेंशन वापस चाहिए। So time taken for B by M2 to reach point B. M2 को B पॉइंट तक पहुंचने में कितना समय लगेगा? M2 की इनिशियल वेलोसिटी जो है 20 बाई 3 मीटर पर सेकंड है, फाइनल वेलोसिटी जीरो है, रिटार्डेशन लग रहा है नीचे की तरफ g के बराबर। सो इक्वेशन लगाएंगे v equals to u plus at वाली। तो यहां पे हमने बोला फाइनल वेलोसिटी इसकी जीरो है, इनिशियल है 20 बाई 3, रिटार्डेशन में लग रहा है माइनस का g, और यहां पे टाइम हमें फाइंड आउट करना है। So G T is equals to 20 by 3, यानी कि जो टाइम होगा वो कितना होगा, 2 बाई 3 सेकेंड्स। जी का वैल्यू 10 ले लेना, ठीक है। तो यानी कि इतने टाइम में 2 बाई 3 सेकेंड्स में ये M2 वाला ब्लॉक A से लेके B तक पहुंच जाएगा।
टू बाई थ्री सेकेंड्स में M2 वाला ब्लॉक ए से बी पहुंच जाएगा और जैसे वो बी पे पहुंचा उसकी वेलोसिटी जीरो होगी, अब वो नीचे गिरना शुरू हो जाएगा। हम नहीं चाहते वो दोबारा नीचे गिरे, हम तो मजाक कर रहे थे यार, हम तो हाथ लगा के ऐसे देख रहे थे बस, हम नहीं चाहते कि वो दोबारा नीचे गिरे। तो हम क्या करेंगे, अपना हाथ हटा देंगे और ये ब्लॉक को नीचे गिरने देंगे। M1 जी, M1 वाला ब्लॉक जैसे नीचे गिरेगा रस्सी में टेंशन आएगा और ये M2 फिर से ऊपर जाना शुरू कर देगा कंटिन्यूसली में, ठीक है। तो कितने टाइम में हमें टेंशन वापस चाहिए, तो जितने टाइम में M2 A से B तक पहुंच जाता है उतने टाइम के अंदर अंदर अगर टेंशन वापस आ गया तो काम बन जाएगा, नहीं तो वो बेचारा M2 जो है वापस नीचे गिर जाएगा, ठीक है। तो इतने टाइम के अंदर अंदर टेंशन वापस लाना है हम लोगों को, तो इतने टाइम में टेंशन वापस आएगी रस्सी में तो ही जाके तो ही जाके M2 ऊपर उठ पाएगा, नहीं तो वो M2 B point से नीचे गिर जाएगा फिर से आके, फिर काहेगा तुम्हारा एटवुड मशीन, ठीक है। तो ध्यान रखना, तुमने हाथ लगाया, जबरदस्ती इसको रोका है, इसको रोकने की वजह से रस्सी ढीली पड़ गई, रस्सी ढीली होने से टेंशन जीरो हो गया, रस्सी ढीली होने से टेंशन जीरो होने के कारण ये M2 वाला ब्लॉक अब थोड़ा सा ही ऊपर जाएगा और इसकी वेलोसिटी जीरो हो जाएगी। और हम चाहते हैं कि ये वापस नीचे ना आए, हम चाहते हैं हमेशा ऊपर जाता रहे। तो हमने बोला कि ठीक है, इस M2 को B point तक पहुंचने से पहले पहले टेंशन को वापस लेके आओ, यानी कि इस M2 को B point से पहले पहुंचने से पहले पहले अपना हाथ हटा दो और टेंशन को वापस लेके आओ। तो भाई कितना टाइम लगेगा टेंशन को वापस लाने में, A से B तक टाइम निकाल लिया मैंने, इतना टाइम लगेगा, यानी कि इतने टाइम के बाद अंदर अंदर आपको टेंशन लाना है। अगर इससे ज्यादा टाइम लगा दिया तुमने तो फिर टेंशन, ये जो ब्लॉक है उसकी वेलोसिटी जीरो हो जाएगी और ये ब्लॉक फिर से नीचे आना शुरू हो जाएगा, ठीक है। अगर तुम ऐसे हाथ लगा के रखोगे ना तो थोड़ी देर बाद ये ब्लॉक नीचे आ जाएगा खुद ब खुद ही, बैलेंस हो जाएंगे दोनों एक तरफ, ठीक है। थोड़ा सा अजीब सा है बट इजी है, इतना ज्यादा भी नहीं है टफ, है ना। So this is all about the question number 23। उम्मीद करता हूं समझ आया होगा। ये आपका फाइनल आंसर है, नोट कर लीजिए इसको जल्दी से, फिर आगे बढ़ते हैं। चलिए भाई, कर लिया नोट, समझ आ गई कहानी क्या है, बहुत सिंपल था ना question. Yes, so this is all about the question number 23। Forces figure shows a uniform rod of length 30 centimetre. ये एक रॉड है जिसका लेंथ ओवरऑल 30 सेंटीमीटर है और इसका जो मास है वो 3 केजी का है। The string shown in the figure are pulled by the constant force of 20 Newton and the 30 Newton. Find the force exerted by the 20 centimeter part of the rod on the 10 centimeter part. अब देखो क्या हुआ, ये जो 30 सेंटीमीटर लेंथ वाली जो रॉड थी उसको हमने डिवाइड कर दिया दो पार्ट्स में, एक का लेंथ 20 सेंटीमीटर रखा, एक का 10 सेंटीमीटर रखा। अब बोला गया कि यहाँ पे 20 न्यूटन के फोर्स से इसको पुल किया जा रहा है, ये 30 न्यूटन के फोर्स से पुल किया जा रहा है, तो 20 सेंटीमीटर वाली रॉड 10 सेंटीमीटर वाले पे कितना फोर्स लगाएगी ये आपको बताना है। अज्यूम करना सारे सरफेसेस जो है यहाँ पे स्मूथ है और कोई भी फ्रिक्शन नहीं है यहाँ पे, ठीक है। एंड इवन ये भी अज्यूम कर लीजिए कि जो पुली है और ये जो स्ट्रिंग है ये मासलेस है यहाँ पे, ओके। तो उसके बेसिस पे इसको सॉल्व कीजिए, एक बार ट्राई करो खुद से, फिर हम बताते हैं कि कैसे सॉल्व करना है।
कर लिया ट्राई? किया क्या तुम लोगों ने ट्राई? कैसे करोगे? देखो मैंने हमेशा से कहा है कि जब भी आप ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करते हो, make sure you have to make the free body diagram. तो यहाँ पे भी हम इसका एक एफबीडी बना लेते हैं। फ्री बॉडी डायग्राम हमारा क्या बोलता है कि ये जो 10 सेंटीमीटर का ब्लॉक है इसको मैं अलग से बना लेता हूं, ये जो 20 सेंटीमीटर का ब्लॉक है इसको मैं अलग से बना लेता हूं। 20 सेंटीमीटर वाले पे इधर से फोर्स लग रहा है 32 न्यूटन का, 10 सेंटीमीटर वाले पे इधर से फोर्स लग रहा है 20 न्यूटन का, और इन दोनों में आपस में भी एक फोर्स लग रहा है। यही तो बोला है, find the force exerted by the 20 centimetre part on the rod of the rod on the 10 centimetre part. देखो किसी भी रॉड के अंदर टेंशन प्रोड्यूस करवा सकते हैं हम लोग, ठीक है। रॉड क्या है एक्चुअल में? एक ऐसी स्ट्रिंग है जिसका कुछ मास होगा, सॉलिड वाली स्ट्रिंग होगी एक तरह से। तो यहाँ पे भी हमने बोला कि ठीक है यार, जब हम उसको पुल करेंगे तो 20 सेंटीमीटर वाला जो रॉड है वो 10 सेंटीमीटर को अपने पास बुलाएगा, because we know better 32 is greater than 20, और जो 32 न्यूटन वाला फोर्स है वो पूरे सिस्टम को एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में एक्सेलरेशन प्रोवाइड कराएगा। And just because of that हम बोलते हैं कि जो 10 सेंटीमीटर है वो 20 सेंटीमीटर की तरफ जाएगा। तो इसको थोड़ा सा फील लेते हैं इसका, और इसको ऐसे ड्रॉ करते हैं कि 20 सेंटीमीटर वाला जो है, 20 सेंटीमीटर वाला 10 सेंटीमीटर को अपने पास बुला रहा है by applying some force. Let us consider this force as T. 10 centimetre वाले का एक्सेलरेशन उधर की तरफ है, टुवर्ड्स द राइट है, तो 10 सेंटीमीटर का acceleration towards the right means 20 centimetre वाला इसको इधर लेके जा रहा है। तो देखो 20 सेंटीमीटर वाले ने इसके ऊपर एक फोर्स लगाया जिसको मैंने नाम दिया T, जिसकी वजह से ये 10 सेंटीमीटर वाला ब्लॉक इस तरफ एक्सेलरेट करेगा। But according to the Newton third law, अगर 20 सेंटीमीटर वाला बॉक्स जो है 10 सेंटीमीटर वाले बॉक्स पे फोर्स लगाता है तो बदले में 10 सेंटीमीटर भी 20 सेंटीमीटर के ऊपर फोर्स लगाएगा विद द सेम मैग्नीट्यूड। तो अब हमारा क्वेश्चन बहुत आसान हो चुका है, हमें सिर्फ फाइंड करना है the value of tension. Acceleration कैसे फाइंड करते हैं? So you know better, acceleration can be written as the net driving force divided by the total mass. Driving force की जगह एक्सटर्नल फोर्स भी लिखोगे तो चलेगा। सो, यहाँ पे अगर मैं एक्सेलरेशन की बात करूं, it will be your net driving force और the net external force. External force मतलब जो आपको दिख सकते हैं, कौन कौन से फोर्सेस दिख रहे हैं? 32 दिख रहा है, 20 दिख रहा है। मोशन कहां होगा? 32 की तरफ, क्योंकि वो बड़ा फोर्स है। तो इसको लिखेंगे 32 माइनस 20 अपॉन टोटल मास। ये 30 सेंटीमीटर का बॉक्स है, उसका टोटल मास 3 केजी का है, तो अपॉन में पुट करेंगे 3 केजी। टोटल मास बॉक्स का कितना है? बॉक्स का टोटल मास कितना है? 3 केजी का। तो 32 minus 20 divided by 3। Let us solve this part again. It comes out be कितना बनेगा ये? 12 बाय 3, और it comes out be 4 metre per second square. तो ये जो पूरे सिस्टम का एक्सेलरेशन है, it is towards the right with an acceleration of 4 metre per second square. So यहां पे भी हम एक्सेलरेशन को डिफाइन करते हैं accordingly. Here it is 4 metre per second square and this one is also 4 metre per second square.
ठीक है, तो यहाँ पे हमारा काम तो हो गया कंप्लीट। अब जस्ट मुझे टेंशन फाइंड करना है, ये जो दो बॉक्सेस के बीच में फोर्स लग रहा था सिर्फ इसको फाइंड आउट करना है। तो इसके लिए तो हम कोई सा भी बॉक्स को सॉल्व कर सकते हैं एज पर योर कन्वीनियंस। अच्छा, एक और बात ध्यान रखना कि इन बॉक्सेस के मास कितने होंगे। इंपॉर्टेंट ये है कि आपको बॉक्सेस का मास भी पता होना चाहिए। Now as you can see here 30 centimetre का जो बॉक्स था, कंप्लीट बॉक्स था, उसका मास 3 केजी का है। तो 20 सेंटीमीटर वाले का मास कितना होगा? I think is it 2 KG. अगर 30 सेंटीमीटर का जो कंप्लीट बॉक्स था उसका मास अगर 3 केजी है, सो 20 सेंटीमीटर वाले का होना चाहिए 2 केजी एंड 10 सेंटीमीटर वाले का होना चाहिए 1 केजी। तो यहाँ पे इनके मैंने मासेस भी डिफाइन कर दिए हैं। Now solve for any of the block and you can find the value of t. तो मैं 2 केजी वाले के लिए सॉल्व कर लेता हूं। Equation can be written as 32 minus t is equals to 2 into a. Now a is 4 meter, so यहाँ पे 32 minus t is equals to 8, because acceleration is nothing but 4 meter per second square, so the value of t comes out be, uh, 32 minus 8, right? कितना बनेगा ये? 24. This is the final answer. Okay, so ये आपका फाइनल आंसर आ गया। यही तो वो फोर्स है जो 2 केजी वाला बल लगा रहा है 1 केजी के ऊपर। ये वो टी है जो ये टी वो फोर्स है जो 2 केजी वाला 1 केजी के ऊपर लगाता है और बदले में 1 केजी वाला 2 केजी पे लगा, because of the Newton third law, for every action there is always equal and opposite reaction, है ना। तो उसी के बेसिस पे मैंने इसको डिफाइन किया है। अब बॉक्सेस का मास कैसे डिफाइन करते हैं, तो बोला भाई 30 सेंटीमीटर का कंप्लीट बॉक्स है, उसका मास 3 केजी है, सो 20 सेंटीमीटर वाले का 2 केजी, 10 सेंटीमीटर वाले का 1 केजी। अब ओवरऑल जो हम देख रहे हैं कि 32 newton is greater than 20 newton, so definitely पूरा सिस्टम राइट की तरफ एक्सेलरेट करेगा। एंड अगर पूरा सिस्टम राइट की तरफ एक्सेलरेट कर रहा है, so the net acceleration can be written as the total driving force और the total external force upon total mass. 32 minus 20 divided by total mass is of 3 kg, तो सॉल्व करें यहाँ पे and we got the answer as 12 by 3 which is 4 metre per second square. अब आप इनमें से किसी भी एक ब्लॉक के लिए सॉल्व कर लीजिए and you will get the final value of t as 24। भले आप पहले वाले ब्लॉक के लिए भी सॉल्व करेंगे, अगेन आपको सेम आंसर ही मिलेगा यहाँ पे, ठीक है। So this is all about this question. I think अभी क्लियर हुआ सभी को, नोट कर लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। क्लियर है सभी को? ये समझ आ रही है कहानी? बहुत सिंपल है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है and I know you can solve such kind of questions very easily, है ना, बहुत इजीली तुम सॉल्व कर सकते हो। चलो ये वाला तो हो गया, एक अगला वाला क्वेश्चन ट्राई करना, मजा आएगा देखना। So the next question, question number 25 says, consider the situation shown in figure. All the surfaces are frictionless and the string and the pulley are light. Find the magnitude of the acceleration of the blocks. ये दो ब्लॉक्स है 1 केजी के हैं। नाउ यहाँ पे ध्यान देना, यहाँ पे एंगल ऑफ इंक्लिनेशंस नहीं दे रखे हैं हमें।
लेकिन उसकी जगह उसने साइड्स दे दी थ्री फोर फाइव मीटर वाली। सो, इससे मुझे पता चल जाता है कि कौन सा एंगल 53 डिग्री है कौन सा 37 डिग्री है। सो you know better कि एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ये एक पाइथागोरस के ट्रिपलेट्स जिन्हें कहते हैं वो बनता है। Okay, and the angle between five and three is 53 degree. Five और थ्री के बीच का एंगल होता है 53 डिग्री। फाइव और फोर के बीच का एंगल होता था 37 डिग्री। तुम्हें पता होना चाहिए it is your special triangle. Okay, अब तुम्हें पता है बॉक्सेस का एफबीडी बनाना है। Now you know better MG के कौन कौन से कंपोनेंट्स आएंगे, एक बार खुद से जरूर ट्राई करना इसको। ओके, तो वीडियो को पॉज करो, खुद से ट्राई करो, फिर चेक करो क्या आंसर आता है। कर लिया ट्राई पक्का? ओके, अब देखो यार, ये वन केजी का, ये भी वन केजी का। We know better कि यहां पे अलोंग द इंक्लाइन प्लेन एक फोर्स लगता है। अब इसके लिए मुझे बार बार बताने की जरूरत तो नहीं है, बट ठीक है एक बार नोट कर लेना अगर नहीं पता हो तो। अगर कोई भी बॉडी इंक्लाइन प्लेन के ऊपर रखी होती है तो उसके ऊपर पहली बात तो फोर्स लगता है mg, which is acting in the downward direction. इस mg के कुछ कंपोनेंट्स करते हैं हम लोग, एंड कंपोनेंट्स कैसे करते हैं मैं बता देता हूं। Suppose this is your angle of inclination theta, तो ये 90, 90 डिग्री का बनेगा and this comes out be your 90 minus theta. इसका एक perpendicular to the surface component लेता हूं मैं। Now this part is your 90 minus theta, this whole part is 90 degree, so this comes out be your theta. ठीक है, ये थीटा, ये 90, ये 90 माइनस थीटा, ये 90 माइनस थीटा, तो ये थीटा हो जाएगा because this whole part is your 90 degree. So mg का इधर का कंपोनेंट बनता है mg cos theta. So हमेशा ध्यान रखो, इंक्लाइन सरफेस के परपेंडिकुलर वाला कंपोनेंट होता है mg cos theta, और इंक्लाइन प्लेन के अलोंग जो कंपोनेंट होता है it is your mg sin theta. तो यहां पे भी बस यही कॉन्सेप्ट लगाना है। इंक्लाइन प्लेन के अलोंग जो होगा वो होगा 1g sin theta, 1g sin 53 degree, 1g sin 53 degree, उधर आएगा 1g sin 37 degree, तो यहां पे भी लिख लेते हैं ऐसे 1g sin 37 degree. Okay, tension we all know it is always away from the point of contact, तो टेंशन हमेशा हम बनाएंगे away from the point of contact, tension T, tension T. अब मुझे बताना है कि भाई एक्सेलरेशन कितना होगा इन ब्लॉक्स का, because we know better एक कॉमन स्ट्रिंग से दोनों बॉक्सेस कनेक्टेड है और कॉमन स्ट्रिंग है, so we can simply say it की क्या होगा, इनएक्सटेंसिबल स्ट्रिंग है तो दोनों का एक्सेलरेशन सेम होगा, बट बॉक्स जो पूरा सिस्टम है वो कौन सी साइड जाएगा, क्या वो वन जी साइन फिफ्टी थ्री की तरफ जाएगा या फिर वो वन जी साइन थर्टी सेवन की तरफ जाएगा। ये एक्सेलरेशन कौन सी डायरेक्शन में बनाऊं, इधर की तरफ बनाऊं या उधर की तरफ बनाऊं, तो इसके लिए हमें इनको सॉल्व करना पड़ेगा। Now you know better sine 53 is perpendicular upon hypotenuse, so this can be written as one g into four by five.
सो ये बनेगा फोर जी बाई फाइव वाला फोर्स। सो इधर की तरफ फोर्स लग रहा है फोर जी फाइव। सिमिलरली उधर की तरफ अगर फोर्स निकालेंगे it comes to be three G by five. Now तुम समझदार हो, तुम्हें पता है four G five, four G upon five वाला फोर्स इधर लग रहा है, थ्री जी अपॉन फाइव वाला फोर्स इधर लग रहा है। कौन सा फोर्स बड़ा होता है? Definitely four G by five is greater than three G by five. So हमारे बॉक्सेस जो है वो इधर की तरफ एक्सेलरेट करेंगे, ये वाला इधर एक्सेलरेट करेगा, ये वाला इधर एक्सेलरेट करेगा, है ना। ये फोर जी बाई फाइव है, वो थ्री जी बाई फाइव है। सो we know better कि four G by five is greater than three G by five. तो ये जो वन के जी का बॉक्स है वो इधर की तरफ एक्सेलरेट करेगा and just because of that ये वन के जी वाला ब्लॉक ऊपर की तरफ एक्सेलरेट करेगा। अब अगर ये एक्सेलरेट कर रहे हैं तो हमें तो बस हमें वैल्यू निकालनी है। So the acceleration can be written as net driving force. Acceleration can be written as net driving force divided by total mass. Driving force divided by total mass. Net driving force divided by total mass. Now driving force में कौन कौन है? एक तो फोर जी बाई फाइव है ड्राइविंग फोर्स एंड एक जो है थ्री जी बाई फाइव है ड्राइविंग फोर्स। टेंशन जो है एक इंटरनल फोर्स होता है, it is actually the intermolecular force. तो टेंशन को हम ड्राइविंग में नहीं कंसीडर करते, ओके। सो ड्राइविंग फोर्स बोलो या फिर नेट एक्सटर्नल फोर्स बोलो, एक ही बात है। Four G by five minus three G by five, four G by five minus three G by five divided by total mass is of one K G, one K G कितना हो गया टू के जी, तो one plus one two K G. Four G by five minus three G by five, it comes out be G by five, और ये हो जाएगा जी बाई फाइव और अपॉन में क्या चल रहा था two, one plus one is two, ये फाइव नीचे आएगा, it comes out be G by ten, it comes out be G by ten. तो यहां पे जो आपको एक्सेलरेशन मिलेगा it will be your G by ten. जो एक्सेलरेशन मिल रहा है it is your G by ten. I think ये बात क्लियर हो गई तुम लोगों को, फटाफट से नोट कर लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। इसमें तो कोई दिक्कत नहीं ना नेट ड्राइविंग फोर्स वाले में, तो ये तो सिंपल ही था। चलिए जी, हो गया नोट, बढ़ सकते हैं आगे। बहुत बढ़िया, समझ तो आ रही है ना तुम्हें कहानी, है ना? इतना कोई रॉकेट साइंस नहीं है, वो सारी बातें जो तुमने पहले पढ़ी हुई है। So let us move on to the next question. Question number 26 क्या बोलता है? A constant force of F which is equals to m2g by 2 uh, is applied on the block of mass m1. M1 के ऊपर एक कांस्टेंट फोर्स लगाया है जिसका मैग्नीट्यूड उसने बोला है m2g by 2 है। और uh, यहाँ पे क्या हो रहा है, the string and the pulley are light and the surface of the table is smooth, find the acceleration of m1. So आपको ओवरऑल क्या करना है, m1 का एक्सेलरेशन फाइंड करना है। So let us try this part, इसको ट्राई करो एक बार फटाफट से। कभी भी क्वेश्चन आता है मेक श्योर आपको एक फ्री बॉडी डायग्राम जरूर बनाना है यहाँ पे। सो, यहाँ पे भी एक फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं हम लोग, पर इससे पहले एक बार खुद से ट्राई कर लो, फिर मैं बताता हूँ कैसे करना सॉल्व।
हो गया पक्का? चलिए जी, अ, अगर मैं F, M1 की बात करूं, so this is your block M1। M1 के ऊपर एक तरफ से लगता है टेंशन T, एक तरफ से टेंशन फोर्स लगता है F which is equals to M2G, M2G divided by 2, यही फोर्स है। अब मैं M2 का भी एक फ्री बॉडी डायग्राम बना लेता हूं। So this is your block M2, यहां पे टेंशन T लगेगा away from the point of contact and यहां पे लगेगा M2G। अच्छा मुझे एक बात बताओ, अगर इधर M2G लग रहा है और इधर की तरफ M2G by 2 लग रहा है, यहां पे M2G by 2 लग रहा है और यहां पे M2G लग रहा है, तो पूरा सिस्टम कहां जाएगा? ये M2G नीचे की तरफ लगेगा M2G वाला फोर्स, ये फोर्स F जो था वो M2G अपॉन 2 था, तो हम जानते हैं कि पूरा सिस्टम इधर की तरफ एक्सेलरेट करेगा, it will go like here down. तो यहां पे सिस्टम का हमें पता चल चुका है कि वो कहां एक्सेलरेट कर रहा है, ये नीचे की तरफ एक्सेलरेट करेगा और ये वाला जो है वो इधर की तरफ एक्सेलरेट करेगा। तो मुझे क्या फाइंड आउट करना है, मुझे फाइंड आउट करना the value of the acceleration, मुझे फाइंड करना the value of acceleration for M1। देखो दोनों ही ब्लॉक्स जो है हमारे सेम स्ट्रिंग से कनेक्टेड है, दोनों ब्लॉक्स हमारे सेम स्ट्रिंग से कनेक्टेड हैं, और अगर ये सेम स्ट्रिंग से कनेक्टेड होते हैं सो we know better कि दोनों का एक्सेलरेशन सेम होता है। So now we can solve this by using the concept of the acceleration. We know better that acceleration equals to net driving force, driving force divided by total mass. It will be your net driving force divided by the total mass. अच्छा इसमें कौन ड्राइव करवा रहा है? एक M2G है और एक M2G by 2 है, ये ड्राइविंग फोर्स है हमारे। ऐसे फोर्सेस जो हम देख सकते हैं, एक क्या F force आपको दिख रहा है? हाँ सर दिख रहा है। M2G हमें पता चलता है ग्रेविटी लगती है, ये एक्सटर्नल फोर्सेस में आते हैं। टेंशन एक इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स है, वो अंदर का फोर्स है, उसको कंसीडर नहीं करेंगे। सो नेट ड्राइविंग फोर्स में आएगा M2G minus M2G by 2, क्योंकि देखो M2G वाला फोर्स जो है वो in the direction of motion है, M2G वाला force in the direction of motion है, इसलिए पॉजिटिव लिया। M2G by 2 opposite to the direction of motion है, इसलिए माइनस का लिया। अपॉन में टोटल मास आएगा M1 plus M2 is the value of acceleration. अगर इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो M2G by 2 आएगा, so this can be written as M2G divided by 2 times of M1 plus M2. So it comes out be M2G by 2 times of M1 plus M2. This is the value of acceleration in this question. जल्दी से नोट कर लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग।
ठीक है। अरे एक्सेलरेशन निकालने के लिए तुम्हें वो इक्वेशंस वगैरह बनाने की जरूरत नहीं है, just write it out net driving force. और नेट ड्राइविंग फोर्स नहीं समझ आता तो एक्सेलरेशन को नेट एक्सटर्नल फोर्स लिख लेना, net external force upon total mass, net external force upon total mass, यहां से भी आपका आंसर आएगा। सो I think अभी क्वेश्चन 26 सभी को क्लियर हो गया है, तो आगे बढ़ सकते हैं। क्वेश्चन 27 पे आते हैं। क्वेश्चन 27 हमसे क्या बोलता है, आओ देखें। So according to the question 27, in the figure M1 is of 5 kg, M2 is of 2 kg and F is of 1 Newton. Find the acceleration of either blocks. Describe the motion of M1 if the string breaks but F continues to act. बोला गया है कि इस फिगर में आपको M1 दिख रहा है वो 5 kg का है, M2 जो है आपका वो 2 kg का है, और जो दोनों के ऊपर फोर्सेस लगा रखे हैं वो 1 न्यूटन के हैं दोनों ही, ठीक है। एंड कहा गया है कि अब अगर यहाँ पे एक रस्सी को मैं तोड़ दूं, स्ट्रिंग को मैं तोड़ दूं वहां से, तो M1 का मोशन कैसा होगा? हाँ, F force continuously act हो रहा है अभी भी। तो आपको दो चीजें फाइंड करनी है, एक्सेलरेशन बताना है किसी भी एक ब्लॉक का पहले तो, फिर उसके बाद एक रस्सी को तोड़ दो तो बताओ M1 का मोशन किस टाइप का होगा। ट्राई कर लिया तुम लोगों ने पक्का? देखो यार, सबसे पहली बात जो हमारे पास आती है वो ये है कि M1 की बात कर रहे हैं और M2 की बात कर रहे हैं, तो इनका फ्री बॉडी डायग्राम बनाओ। सो M1 का फ्री बॉडी डायग्राम अगर मैं बनाता हूं, so this will be your M1। So एक फोर्स F नीचे लग रहा है, अपार्ट फ्रॉम this एक फोर्स M1G नीचे की तरफ लगेगा, एंड यस टेंशन T ऊपर की तरफ लगेगा। सिंस M1 जो है वो 5 kg का है, सो डेफिनेटली मेरे हिसाब से तो एक्सेलरेशन नीचे की तरफ ही आएगा इसका, because 5 kg वाला बॉक्स है वो नीचे जाना चाहता है ना। और अगर मैं M2 की भी बात कर लूं साथ में, so this is your M2 and definitely force F लग रहा है नीचे की तरफ और M2G भी नहीं लगेगा नीचे की तरफ। So again the tension T will act uh, uh, in the upward direction because of the same string, okay? अब ये जो रस्सी है वो सेम है तो टेंशन सेम हो जाएगा ना। अगर टेंशन सेम हो गया, सब कुछ सेम हो गया, इसका एक्सेलरेशन होएगा ऊपर की तरफ। So acceleration of any of the block find out करना है, तो कैसे करोगे? नेट ड्राइविंग फोर्स कर लें इसको, net driving force. So A will be net external force. External force में कौन है? F M1G, F M2G। बड़ा कौन है? M1G बड़ा है, तो इधर वाला मोशन हो रहा है, तो मोशन की डायरेक्शन में जो फोर्स है उनको पॉजिटिव ले लीजिए, तो F plus M1G minus F minus M2G divided by M1 plus M2। ये मैंने फॉर्मूला फिर से वही लगाया, नेट एक्सटर्नल फोर्स या फिर नेट ड्राइविंग फोर्स। एक्सेलरेशन का हमेशा एक ही फॉर्मूला लगेगा, net external force और द नेट ड्राइविंग फोर्स, कुछ भी बोलो दोनों में से, ठीक है, नेट एक्सटर्नल फोर्स बोल लीजिए या फिर नेट ड्राइविंग फोर्स बोल लीजिए, एक ही बात है, divided by total mass, divided by total mass. So हमने भी यहां पे यही किया है, जो एक्सटर्नल फोर्स है, टेंशन को हम कंसीडर नहीं करते एक्सटर्नल में बिकॉज वो रस्सी के अंदर लगा है, it is an internal force. F plus M one G minus of F plus M two G, तो माइनस अंदर जाएगा तो ये हो जाएगा, F से F कैंसिल आउट हो जाना है, and M one G minus M two G, it comes out be five G minus two G divided by total mass is of 5 plus 2. So it comes out to be 5 minus 2, 3g. So your value of acceleration comes out to be 3g by 7. ठीक है, m1g यानी कि m1 जो है वो 5 kg का है, तो 5g minus 2 kg का 2g, तो 5g minus 2g is 3g divided by total mass is of 5 plus 2 which is 7. तो एक्सेलरेशन है 3g by 7. अब सिनेरियो थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। अब उन्होंने कहा है कि एक रस, इस रस्सी को अब आप तोड़ दीजिए, ये रस्सी को तोड़ देंगे तो m1 के साथ क्या होगा, आओ देखते हैं। जैसे रस्सी टूटी टेंशन हो गया जीरो, जैसे रस्सी टूटी टेंशन हो गया जीरो। अब यहां पे फोर्स F लग रहा है, एक फोर्स m1g लग रहा है, जिसकी वजह से वो क्या करेगा, नीचे की तरफ मोशन करेगा। एक फोर्स F लग रहा है, एक फोर्स m1g लग रहा है, जिसकी वजह से m1 नीचे एक्सेलरेट करेगा। तो m1 कितना एक्सेलरेट करता है नीचे की तरफ, आओ चेक कर लेते हैं। So acceleration can be written as F plus m1g divided by m1। Acceleration will be F by m1 plus m1g। तो यहां से एक्सेलरेशन का वैल्यू मिलेगा 1 upon m1 plus g। अच्छा एक बात बताओ, m1 कितना है, 5 kg है, तो पुट कर दीजिए 1 upon 5 plus g। Solve this part, 1 upon 5 is 0.2, तो 0.2 plus g is the final answer. तो इस केस में जो ये m1 वाला ब्लॉक है नीचे की तरफ जाएगा 0.2 प्लस g के एक्सेलरेशन से इन द डाउनवर्ड डायरेक्शन। ठीक है, तो क्या करेगा, अब मोशन करेगा डाउनवर्ड डायरेक्शन में, vertically downward motion. It will be a vertically downward motion along a straight line. Okay, so the motion, अगर इसका कोई पूछे कि किस टाइप का मोशन है तो मोशन को डिफाइन कर देना, it will be your straight line motion, straight line motion.
और I can simply say it is a motion along the straight line, ठीक है। तो एक स्ट्रेट लाइन पे मोशन करेगा, ये वन डायमेंशनल मोशन होता है और इसका जो एक्सेलरेशन होगा acting in the downward which is equal to 0.2 plus g, ये हमारा केस आएगा जब रस्सी को आप तोड़ दोगे तो। जैसे आपने स्ट्रिंग को तोड़ा, टेंशन जीरो हो गया, टेंशन जीरो होने की वजह से जो फोर्सेस बचते हैं एफ प्लस एम जी, तो that will be your F one, F plus M one G divided by M one is the acceleration of the block M one. ये नीचे जाता है इतने एक्सेलरेशन से और एक स्ट्रेट लाइन को फॉलो करता हुआ चलेगा ये, ठीक है। So it will go downward following a straight line, okay. So this is all about the question 27। Clear है हो रहा है ना तुम लोगों को? क्लियर है तो फटाफट से नोट कर लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल पे आएंगे फिर हम लोग। नोट करो जल्दी से, कर लिया नोट? पक्का? बढ़े आगे? Okay, so let us move on to the next question. Question number 27 के बाद आता है 28। So question 28 says, uh, let's say M1 is of 1 kg, M2 is of 2 kg and M3 is of 3 kg. Find the acceleration of M1, M2 and M3. The string from the upper pulley to M1 is 20 centimeter. When the system is released from the rest, how long will it take before M1 strikes the pulley? तो यहाँ पे क्या बोला गया है कि M1, M2, M3 आपके पास में है और इनके मासेस डिफाइन करके रखे हैं। कहा गया है कि acceleration of M1, M2, M3 आपको फाइंड आउट करना है। Now you know better कि यहाँ पे M2 और M3 एक स्ट्रिंग से कनेक्टेड है और M1 जो है वो अलग स्ट्रिंग से कनेक्टेड है, तो इनके एक्सेलरेशंस में वेरिएशन आएगा। तो आपको इनके एक्सेलरेशंस बताने हैं। The string from the upper pulley to M1, upper pulley से लेके M1 तक की जो स्ट्रिंग है वो 20 सेंटीमीटर की है, ये 20 सेंटीमीटर है। तो आपको बताना है कि जब सिस्टम को रिलीज करेंगे रेस्ट से तो कितना टाइम लगेगा M1 को उस पुली तक पहुंचने में। आपको पता है ना, क्योंकि M3 जो है वो 3 kg का है, ये 2 kg का है, ये 1 kg का है, तो ओवरऑल ये पूरा सिस्टम नीचे आएगा, ये पूरा सिस्टम नीचे आएगा तो ये बॉक्स ऊपर जाएगा। सो कितना टाइम लगता है इसको ऊपर जाने में ये आपको बताना पड़ेगा। ओके, सो एक काम कीजिए, इसको एक बार खुद से जरूर ट्राई कीजिए बिकॉज बहुत ही प्यारा सवाल है भी, सितारा चमका सकते हो, एक बार खुद से ट्राई करो, फिर देखते हैं क्या आंसर आता है इसका। सोचा कुछ तुमने? देखो बहुत सिंपल अप्रोच है कि क्या हम करते हैं कि जो M1 वाला ब्लॉक है इसका एक्सेलरेशन A1 कंसीडर कर लेते हैं, ठीक है, या कुछ भी मान लो जो तुम्हें अच्छा लगे। लेट अस कंसीडर कि M1 वाला जो है वो जा रहा है A एक्सेलरेशन से, जस्ट कुछ भी मान लो, डायरेक्शन वगैरह तुम समझदार हो कि M3 वाला अगर 3 kg का है, M2 वाला 2 kg का है, तो पूरा सिस्टम नीचे आएगा तो M1 ऊपर ही जाएगा, ठीक है। और जितने एक्सेलरेशन से ये वाला बॉक्स नीचे की तरफ आएगा, let us consider it at A prime, तो ये भी हमारा A prime से ऊपर चला जाएगा। अब जब ये M1 वाला ब्लॉक ऊपर जा रहा है A एक्सेलरेशन से, तो ये पुली नीचे आएगी A एक्सेलरेशन से, जब ये पुली नीचे ए एक्सेलरेशन से आ रही है तो M2 और M3 पे हम एक सूडो फोर्स लगा सकते हैं because they are in the accelerating frame. अरे इनका आपस में अलग चल रहा है, लेकिन पुली जो ऊपर बैठी है उसने बोला मैं पूरे सिस्टम को नीचे ले जाऊंगी ए एक्सेलरेशन से। M2 और M3 का आपस में अलग चल रहा है एक्सेलरेशन की कहानी, लेकिन जो पुली यहां पे बैठी थी मूवेबल पुली, उसने बोला कि तुम आपस में कितना भी एक्सेलरेशन कर लो, मैं तो तुम्हें पूरे पूरे सिस्टम को नीचे लेके जाऊंगी ए एक्सेलरेशन से। तो ये पुली की कहानी हो गई। तो एक काम करते हैं, सबसे पहले इनके एक फ्री बॉडी डायग्राम बना लेते हैं। सो let us consider ये हमारा M1 वाला ब्लॉक हो गया, और यहां पे टेंशन लेट से यहां पे जो टेंशन है वो है आ, कितना जाएगा टेंशन, वैसा तो टू टी जाएगा, तुम्हें पता होना चाहिए, तो क्या कोई बात नहीं, मैं इसको टी प्राइम मान लेता हूं, और इसका जो एक्सेलरेशन है वो जा रहा है हमारा ए, ठीक है। चलिए इसको भी एक काम करते हैं, ए डैश मान लेते हैं। सो यहां पे इसको थोड़ा सा करेक्ट कर लेना, इसको मैंने ए डैश माना है, ये ऊपर जा रहा है ए से, ये नीचे जा रहा है ए डैश से, और ये पूरे सिस्टम नीचे जा रहा है ए डैश से। तो यहां पे ये M1 वाला ब्लॉक हो गया, इसके ऊपर एक ग्रेविटी भी लगाएंगे M1G, तो ये हमारी इक्वेशन बन जाती है इसकी यहां से, ये तो हो जाएगा हमारे लिए। अब जरा M2 और M3 पे फोकस करना, M2 वाले को देखना ध्यान से वो क्या बोलता है। M2 ने बोला कि हम पे टेंशन लगाओ T, हमें ऊपर जाना है A acceleration से, लेकिन हां क्योंकि पूरा सिस्टम नीचे जा रहा है A dash से, तो M2 भी नीचे जाएगा A dash से। अरे हाँ, ग्राउंड फ्रेम से करो या फिर तुम पुली के फ्रेम से करो, एक ही बात है। अगर तुम पुली के फ्रेम की बात करोगे तो यहां पे क्या होगा कि M2 के ऊपर एक सूडो फोर्स लग जाएगा, तो ये M2G तो लग ही रहा है नीचे की तरफ, लेकिन साथ ही साथ एक सूडो फोर्स भी लगाएंगे इसमें। अब देखो क्या हो रहा है कि पूरा सिस्टम नीचे जा रहा है, नीचे जा रहा है, सूडो फोर्स लगाएंगे तो क्या बोलेंगे कि भाई ऊपर की तरफ M2A लगा दीजिए इसमें, तो this is your pseudo force, ठीक है। ए इनका आपस में चल रहा है, एक्सेलरेशन ए इनका आपस में अलग चल रहा है, लेकिन उसमें भी उसने डिफाइन कर दिया है। सेम केस M3 के साथ करेंगे, M3 वाला बॉक्स भी बनाएंगे, यहाँ पे नीचे की तरफ M3G लग रहा है, नीचे की तरफ एक्सेलरेट कर रहा है A से, लेकिन टेंशन T ऊपर लग रहा है और साथ ही साथ एक M3A pseudo force ऊपर भी लग रहा है, ठीक है। तो पहली बात तो मूवेबल पुली की बात देख लो, हम बोलते हैं कि जो पुली है वो मासलेस है और मासलेस पुली के लिए ऊपर कोई भी फोर्स नहीं लगता है। So on this pulley the net force will be zero. On this pulley the net force will be zero because uh, since the mass of this pulley is considered to be zero. हम क्या बोल रहे हैं, जो पुली है हमारे पास में, हम क्या कैसा कंसीडर करते हैं उस पुली को, मासलेस कंसीडर करते हैं। तो अगर किसी पुली का मास ही जीरो होगा तो उसके ऊपर लगने वाला नेट फोर्स जीरो, तो पुली के ऊपर जो यहाँ पे टेंशन लग रहा है that will be your T prime, and यहाँ पे जो टेंशन लग रहा है वो है टी, यहाँ पे भी टेंशन लग रहा है टी, और यहां लग रहा है T prime. So here this can be written as कि T prime equals to T plus T, that will be equals to 2T.
ठीक है, सो ये हमारे पास टू टी हो गया, ये टी है, ये टी है। अब आपस में इनको सॉल्व करना है बस हमें। तो सबसे पहले तो एक काम करते हैं, ए डैश निकाल लेते हैं, फिर ए डैश को यहां पे पुट करते जाएंगे, एम टू ए डैश। ठीक है, तो अब मुझे क्या करना है, इनके एक्सेलरेशन निकालने हैं पहले तो। तो एम टू का और एम थ्री के एक्सेलरेशन निकालोगे, फिर एम वन के लिए अलग से एक्सेलरेशन निकालोगे, है ना। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो कैसे करोगे सॉल्व, कैसे करें, इसकी इक्वेशन लिख लेते हैं पहले तो। पहले इसके लिए इक्वेशन लिख लेते हैं। So it comes out be T prime minus का M one G is equals to M one A prime. T prime की जगह मैं टू टी लिख दूं क्या, देखो टी प्राइम की जगह या टी डैश की जगह मैं टू टी लिख देता हूं। सो टू टी माइनस का एम वन की जगह वन के जी पुट कर देता हूं, तो माइनस का G is equals to A prime. This is your first equation. Second equation में बात करता हूं यहां पे, so it will be your T plus M two A prime minus का एम टू जी, ठीक है। So T plus two A prime minus का two G equals to two A. Third वाले के लिए भी इक्वेशन लिख लेते हैं हम लोग। थर्ड वाले की इक्वेशन जो बनेगी वो कुछ इस, इस तरीके से बनाएंगे कि एम थ्री जी माइनस का टी माइनस का M three A prime equals to M three A. So three G minus T minus का three A prime equals to three A. ये हमारी थर्ड इक्वेशन हो जाएगी, ये हमारी दूसरी इक्वेशन हो जाएगी और ये पहली इक्वेशन होगी। सो, तीनों के लिए मैंने इक्वेशंस को भी डिफाइन कर दिया है। अब इनको आपस में सॉल्व करना है, ए और ए डैश में रिलेशन देखना है क्या आता है। तो यार सीधी सी बात है, अगर मैं देखूं ए की एक्सेलरेशन, तो इसके लिए acceleration A minus A prime तो नहीं हो जाएगा कहीं, है ना। So it will be T minus two G और इधर थ्री जी माइनस टी, तो टी को एलिमिनेट कर दे दोनों में से। थर्ड और सेकंड और थर्ड इक्वेशन से हम एक काम कर सकते हैं, या फिर एक काम कर लो, एक काम करो, सुनो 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 सुनो, acceleration of two, acceleration of three, हाँ ठीक है, एक काम करते हैं, इसको एक्सेलरेशन ऑफ टू नाम दे देते हैं, इसको एक्सेलरेशन ऑफ थ्री नाम दे देते हैं। तो यहां से ए प्राइम का एलिमिनेट करके टेंशन के फॉर्म में ले आते हैं इक्वेशन को। ए प्राइम को एलिमिनेट कर दो और टेंशन के फॉर्मेट में ला सकते हैं इसको।
एक मिनट रुक जाओ, थ्री ए सेम एक्सेलरेशन जा रहा है, ए टू जो बनेगा वो बनेगा A minus A dash, A dash minus A, और ए थ्री बनेगा ए प्लस ए डैश। अच्छा ठीक है, चलो ठीक है, मत करो ऐसा काम, सेम ही होंगे, सेम ही होंगे, इनको मत करो। अब आपस में सॉल्व करते हैं, पहले ए को सॉल्व करते हैं, ए डैश को सॉल्व करते हैं, पहले ए सॉल्व करते हैं फिर ए डैश सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे हमें ए प्राइम दिख रहा है और यहाँ पे हमें ए दिख रहा है, तो एक काम करो, इसको टू से मल्टीप्लाई करो, इसको थ्री से मल्टीप्लाई करो, कुछ चीजें कट जाएगी आपस में, ठीक है। तो इसमें से ए एलिमिनेट हो जाएगा और टेंशन निकाल सकते हैं फिर हम लोग। चलो कुछ करते हैं, कुछ करते हैं, आ जाओ ब्लैक बोर्ड पे आ जाओ, वही सॉल्व करते हैं। So T plus two A prime, T plus two A prime minus two G equals to A, और दूसरी क्वेश्चन बनती है three G minus T minus three prime, three G minus T minus three A prime equals to three A. एक काम करो, यहां से टी को एलिमिनेट कर दें या तो उससे क्या होगा कि हमें ए प्राइम और ए में रिलेशन मिल जाएगा। सो टी को एलिमिनेट कर देते हैं, दोनों इक्वेशंस को ऐड कर देते हैं आपस में, तो उससे क्या होगा, हमें ए और ए प्राइम में रिलेशन मिल जाएगा और इसी के बेसिस पे आगे हम फर्दर चीजों को सॉल्व कर सकते हैं। तो एक काम करो, पहले तो टी को एलिमिनेट करते हैं। So T plus two A prime minus two G plus का थ्री जी माइनस का टी माइनस का three A prime equals to two A plus five A. So T से तो टी एलिमिनेट हो जाएगा and it comes out be two A prime minus three A prime is minus का ए प्राइम और प्लस का G is equals to five A. So G comes out be five A plus A prime. चलो जी, यहां तक एक ही क्वेश्चन हमारी काम की है। अब एक काम करो, पहली क्वेश्चन को भी लिखे आओ, two T minus G equals to A prime, two T minus G is equals to A prime, और यहां से कोई एक इक्वेशन उठा लो, कोई सी भी, तो हमने पहले उठा ली, T plus two A prime minus two G equals to two A. तो यहां से भी हम कोशिश करते हैं कि क्या करें, ए को एलिमिनेट करते हैं ना, ए प्राइम की जगह उस वैल्यू को पुट कर देते हैं, तो टेंशन मिल जाएगा, ए का वैल्यू मिल जाएगा। ए प्राइम को उठा के यहां पे पुट कर दीजिए, so T plus two times of two T minus का जी माइनस का two G is equals to two A. So T plus four T minus two G minus two G equals to two A. So five T minus का four G equals to A.
ठीक है। सो फाइव टी माइनस का four g equals to two a. T को एलिमिनेट करना पड़ेगा यार, टी के बिना तो काम नहीं चलेगा, है ना। टी को एलिमिनेट करते, टी को एलिमिनेट करते, टी को एलिमिनेट करते हैं, रुको एक मिनट, टी को एलिमिनेट करें। सो दो वेरिएबल है, एक काम करो ना, यहाँ से ये काम हमने थोड़ा गलत कर दिया, ए प्राइम को रहने दो, टी को एलिमिनेट करते हैं यहाँ से भी। फिर हमारे पास दो इक्वेशंस हो जाएगी, दो वेरिएबल है, दोनों को फाइंड कर लेंगे, है ना। यहाँ पे देखो दो वेरिएबल है ना, ए और ए प्राइम, तो यहाँ से भी टी को एलिमिनेट कर देते हैं, जिससे कि हमारे पास यहाँ पे भी दो वेरिएबल बन जाएंगे, दो इक्वेशन बनेगी, तो दोनों से चीजों को सॉल्व किया जा सकता है। सो एक काम करो, यहाँ पे टी की जगह हम एलिमिनेशन करते हैं। सो इस पूरी इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर दो, या फिर एक काम करो, यहाँ पे लिखो two t is equals to a prime plus g, and this further can be written as t is equals to a prime plus g by two. हाँ अब सही है। इस t को एलिमिनेट करते हैं यहां से, so a prime plus g divided by two plus two a prime minus two g equals to a. सब उधर ले जाओ तो a prime plus g plus four a prime minus का four g equals to four a, five a prime minus का three g equals to four a. इन दोनों इक्वेशंस को आपस में सॉल्व करते हैं, जिससे कि हमें ए का वैल्यू भी मिलेगा और ए प्राइम भी मिलेगा। एक काम करो, और एक काम करते हैं, यहां से ए प्राइम का वैल्यू निकाल लेते हैं। ए प्राइम will be और जी माइनस का फाइव ए, इसको उठा के यहां पुट कर देते हैं, फाइव टाइम्स ऑफ जी माइनस का फाइव ए माइनस का three g equals to four a. So five g minus का ट्वेंटी फाइव ए माइनस का three g is equals to four a. मैं बता दूंगा अभी क्या कर रहे हैं। So five g minus three g is two g, ये उधर जाएगा ट्वेंटी नाइन बन जाएगा, तो it comes out be two g equals to twenty nine a. So solve this part, a का वैल्यू मिलेगा two g by twenty nine. A का वैल्यू मिलता है two g by twenty nine. A का वैल्यू कितना मिलेगा, two g by twenty nine. तो यहां से हमने ए का वैल्यू निकाला, यहां पे पुट कर दीजिए। सो यहां से ए प्राइम मिलेगा जी माइनस का five into two g by twenty nine. So five to the ten, twenty nine minus ten nineteen g by twenty nine, nineteen g by twenty nine.
ठीक है, तो फाइनली हमारे पास ये चीज आई। हमने एक गलती कर दी थी कि वहां से हम टी को सॉल्व करने लगे थे। टी को सॉल्व मत करो, टी को एलिमिनेट करो। यहां से भी टी को एलिमिनेट करने के बाद हमारा क्वेश्चन बहुत आसान हो जाएगा। दो वेरिएबल थे हमारे पास, ए और ए प्राइम, और दो ही इक्वेशन बना के आप आपस में, आपस में सॉल्व करोगे। सो ए का वैल्यू मिलेगा कितना, टू जी बाई ट्वेंटी नाइन, और ए प्राइम का मिलेगा nineteen by twenty nine G. ठीक है, नाइनटीन जी बाई ट्वेंटी नाइन। तो यहां पे समझ जाओ कि ये जो ऊपर जा रहा है वो कितने एक्सेलरेशन से जा रहा है, nineteen G divided by twenty nine से। लेकिन इनकी कहानी अलग है। अभी इनका M2 वाले का अकेला एक्सेलरेशन ए मत गिना देना, M2 वाले का अकेला एक्सेलरेशन ए मत गिनाना है। M2 वाले को देखो, M2 वाले को देखो, अगर हम जरा ग्राउंड फ्रेम से बात करें इसकी, तो इसको कैसे लिखोगे तुम लोग? ग्राउंड फ्रेम के रेस्पेक्ट में बात करें तो इसका एक्सेलरेशन ऊपर ए जा रहा है और ये पूरा सिस्टम ए प्राइम से नीचे जा रहा है, ये पूरा सिस्टम ए प्राइम से नीचे जा रहा है। तो हमने बोला कि भाई ये एक्सेलरेटिंग फ्रेम में थे इसलिए हमने सूडो फोर्स लगाया था, ये एक्सेलरेटिंग फ्रेम में थे इसलिए हमने एक सूडो फोर्स लगाया था इसके ऊपर। सो ए टू को लिखोगे ए प्राइम माइनस ए लिखोगे। ए टू का एक्सेलरेशन ओवरऑल सेकंड वाले बॉक्स का acceleration A prime minus A होगा, तो ए टू का जो एक्सेलरेशन होगा it will be your A prime minus A. A three का जो एक्सेलरेशन होगा it will be your A plus A prime, because A three जो थ्री वाला बॉक्स है वो ओवरऑल नीचे आ रहा है, तो ए प्राइम भी नीचे आ रहा है, ए भी नीचे आ रहा है। तो अगर मैं टू की बात करूं तो ए प्राइम माइनस ए करोगे, थ्री की बात करूं तो ए प्लस ए प्राइम करोगे। चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। ए माइनस ए प्राइम यानी कि ए माइनस ए प्राइम करने से हमें मिलता है two G by twenty nine minus का नाइनटीन, तो सेवनटीन बनेगा, सेवनटीन जी बाई ट्वेंटी नाइन बनेगा। तो आ जाओ नेक्स्ट पेज पर सॉल्व कर लेते हैं। ए टू को अगर देखा जाए so it will be your A minus A prime, sorry A prime minus A. So A prime कितना है मेरे पास, ए प्राइम है नाइनटीन जी बाई ट्वेंटी नाइन और ए है two G by twenty nine. So it will be your nineteen G by twenty nine minus का two G by twenty nine, so it comes out be seventeen G by twenty nine. Similarly अगर मैं ए थ्री की बात करूं तो A three will be your A plus A prime, so nineteen G by twenty nine plus का टू जी बाई ट्वेंटी नाइन। ये लो भाई तीनों के एक्सेलरेशन आगे, ए वन भी मिल गया, ए टू भी मिल गया और ए थ्री भी मिल गया। ठीक है, सो ए वन तुम्हारा कितना था, ए वन था ए प्राइम के बराबर, this is your nineteen G by twenty nine.
ठीक है, तो इसको ऐसे सॉल्व करना है। तो पहले तो हमने तीन इक्वेशंस बनाई है। पहला काम तीन इक्वेशन बनाई है। तीन इक्वेशन में हमें तीन वेरिएबल्स दिख रहे हैं, एक तो ए प्राइम दिख रहा है, एक ए दिख रहा है और टी दिख रहा है। तीन इक्वेशंस है, तीन वेरिएबल है, आराम से सॉल्व करोगे वेरिएबल्स मिल जाएंगे। तो पहले तो एफबीडी बना ली। मैंने बोला कि भाई साहब अगर ये M1 वाला बॉक्स ऊपर जा रहा है, अगर ये M1 वाला बॉक्स ऊपर जा रहा है A prime से या फिर A dash से, तो ये जो पुली है, ये वाली पुली जो है वो नीचे की तरफ आएगी with the same acceleration of A dash. ये ऊपर जा रहा है ए डैश से, ये नीचे आ रहा है ए डैश से, तो ये पूरा सिस्टम नीचे की तरफ जाएगा। M2 वाला और M3 वाला इनका आपस में चल रहा है, इनका आपस में चल रहा है एक्सेलरेशन का लेन देन। M3 वाला भारी था तो ये नीचे जाएगा, तो ये ए एक्सेलरेशन से नीचे आया, M2 वाला हल्का था ऊपर आएगा। लेकिन इनको क्या पता था कि पूरा सिस्टम भी नीचे आ रहा है। तो भाई जब पूरा सिस्टम नीचे आया था तो सूडो फोर्स लगाया, देखो M2 A prime वाला या M2 A dash वाला, पूरा सिस्टम नीचे आया तो सूडो फोर्स लगाया M3 A dash वाला। M2 वाला अकेला ऊपर जा रहा था लेकिन साथ ही साथ पूरे सिस्टम के साथ नीचे भी आ रहा था। M3 वाला नीचे आ रहा है लेकिन पूरे सिस्टम भी नीचे आ रहा है, तो M2 का ओवरऑल एक्सेलरेशन होगा A dash minus A, M3 का ओवरऑल एक्सेलरेशन होगा A dash plus A। तो हमने क्या किया, सबसे पहले A dash निकाला और A निकाला। अब ये कैसे सॉल्व किया जाए, तो मैंने पहले तो 2 और 3 को आपस में सॉल्व करा, 2 और 3 को सॉल्व करके T को हटा दिया। T हटाने से मुझे A dash और A में रिलेशन मिलता है, T को एलिमिनेट करके मुझे A dash और A में रिलेशन मिलता है, ये रहा वो रिलेशन। फिर मैंने बोला कि भाई ठीक है, ये इक्वेशन 2 और 3 को सॉल्व कर लिया हम लोगों ने, 2 और 3 को सॉल्व करके हमने ये रिलेशन निकाला, इक्वेशन 2 प्लस इक्वेशन 3 किया था हम लोगों ने, तो दोनों को ऐड किया, दोनों इक्वेशंस को ऐड करके ये रिलेशन मिला था। फिर मैंने बोला कि यार इक्वेशन नंबर 1 उठा लो, ये तुम्हारी इक्वेशन नंबर 1 थी, इसमें से तुमने t को निकाला पहले, तो ये t का वैल्यू निकला इक्वेशन नंबर 1 से, इस t को उठा के तुमने इस इक्वेशन नंबर 2 में पुट कर दिया था, ये तुम्हारी इक्वेशन नंबर 2 थी। मैंने बोला था 2 और 3 में से कोई से भी इक्वेशन ले लो, तो तुमने इक्वेशन 1 से t का वैल्यू निकाला, उसको 2 में पुट कर दिया, सॉल्व किया तो हमें रिलेशन मिला 5a dash minus three g equals to four a. एक रिलेशन ये मिला, एक रिलेशन ये मिला, दोनों को आपस में सॉल्व करोगे तो a dash और a में रिलेशन मिल जाता। तो क्या किया मैंने, यहां से देखो a dash का वैल्यू निकाला, a dash का value five G, G minus five A था, ये फाइव ए को इधर लेके गए तो a dash का value g minus five A, इसको यहां पे पुट कर दिया a dash की जगह, ठीक है। तो ये जो a dash का वैल्यू मैंने निकाला उसको उठा के मैंने पुट कर दिया यहां पे a dash पे, तो g minus five A solve करा, सो a का वैल्यू मिलता है two g by twenty nine, a का वैल्यू मिलता है टू जी बाई ट्वेंटी nine. तो भाई a का वैल्यू मिल चुका है, अब यहां पे a का वैल्यू पुट कर दीजिए, सो आपको आपका आंसर मिल जाता फिर।
इस ए का वैल्यू उठा के अगर आप यहां पुट करोगे तो यहां पे सॉल्व करा तो ए डैश का वैल्यू मिल गया and that value comes out be 19 g by 29। यानी कि ए डैश क्या था, A dash is the acceleration of m1, तो वो मिल गया 19 जी बाई 29। अब रही बात m2 और m3 की, तो m2 ऊपर जा रहा है m3 की वजह से, m2 ऊपर जा रहा है, m3 नीचे जा रहा है, लेकिन ये तो इनकी आपसी बातें चल रही थी, इनको क्या पता था कि पूरा सिस्टम ही नीचे आ रहा है। तो पूरा सिस्टम नीचे आ रहा है तो हमने बोला भैया m2 ऊपर जा रहा है, सिस्टम नीचे आ रहा है, तो a2 का एक्सेलरेशन सिस्टम का एक्सेलरेशन माइनस a इसका m2 का एक्सेलरेशन, a3 यानी कि इसका ओवरऑल एक्सेलरेशन जो होगा वो होगा a प्लस a डैश, क्योंकि पूरा सिस्टम a डैश एक्सेलरेशन से नीचे आ रहा था just because of the pulley, pulley की वजह से पूरा सिस्टम नीचे आ रहा था। तो m3 को लिखा a प्लस a डैश, m2 को लिखा a डैश माइनस a, तो ये रही वैल्यूज। अब इसके बाद तुम क्या करोगे, तुम्हें पता है a क्या है, तुम्हें पता है a डैश क्या है, तो बस अब सॉल्व कीजिए। a2 को लिखोगे a डैश माइनस a, a3 को लिखोगे a प्लस a डैश, तो यहां से a2 का वैल्यू मिल गया 17g बाई 29 और यहां पे a3 का वैल्यू मिला 21g बाई 29 और a1 तो हमें पहले ही पता था 19g बाई 29। सो तीनों के एक्सेलरेशन हमने यहाँ पे फाइंड किए हैं and this is the final answer which we have. तो उम्मीद करता हूं समझ आई होगी कहानी। तो एक काम करो, पहले इसको नोट कर लो, ठीक है, फिर अगले पार्ट पे आते हैं। How long will it take before m1 strikes the pulley. पहले इतना पार्ट नोट करो, फिर उसके बाद अगले पार्ट पे आते हैं। A1 निकाल लिया, a2 निकाल लिया, a3 भी निकाल लिया, तीनों चीजें हमारे पास है। हो गया ये वाला पार्ट नोट पक्का? इसको भी नोट कर लो फिर, ये वाला पार्ट हो गया, ये भी नोट, इसको भी नोट करो फिर, कर लिया। चलो जी, बहुत बढ़िया, शाबाश। अब अगले पार्ट पे आते हैं। अगला पार्ट हमसे बोलता है कि कितना टाइम लगेगा m1 को पुली तक पहुंचने में। क्वेश्चन में बोला गया हम लोगों से कि ये जो m1 है ये इस पुली से 20 मीटर की डिस्टेंस पे, 20 सेंटीमीटर की, जो m1 है ऊपर वाली पुली से 20 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे है, और जब सिस्टम को रेस्ट से रिलीज करोगे तो इसको इस पुली तक पहुंचने में कितना टाइम लगेगा। m1 को पुली तक पहुंचने में कितना टाइम लगता है, आओ देख लेते हैं। सो यहां पे मैं इसको रीड्रॉ कर लूंगा। ये हमारी वो पुली है, ये हमारा वो m1 वाला ब्लॉक है, और m1 और पुली के बीच में डिस्टेंस है 20 सेंटीमीटर का।
सो, जब हम इस सिस्टम को रिलीज करते हैं फ्रॉम द रेस्ट, रेस्ट यानी कि इनिशियल वेलोसिटी जीरो, तो ये ऊपर की तरफ एक्सेलरेट करता है ए डैश से, which is your 19 g by 29। तो कितना टाइम लगेगा using the equation s equals to U T plus half A T square. हमने बोला कि भाई साहब इनिशियली वेलोसिटी जीरो है तो ये पार्ट पूरा जीरो हो जाएगा। So the value of S can be written as half A T square. S को क्या लिखेंगे आप लोग, हाफ ए टी स्क्वायर। चलिए भाई, एस 20 सेंटीमीटर है, कन्वर्ट कर लीजिए इसको मीटर्स में। So this can be written as 20 into ten power minus two equals to half, acceleration की जगह मैं पुट करूंगा 19 g by 29 into T square. So इन सब कहानी को उधर लेके जाते हैं और ये इसको नीचे लेके आते हैं। सो 20 into ten power minus का 2 into 2 into 29 divided by 19 g is the value of T square. ठीक है, चलिए थोड़ा सा अप्रोक्सीमेशन कर लेते हैं। ये 19 से 20 को मार दो, थोड़ी सी मक्कारी कर रहे हैं, ज्यादा नहीं। And now we got the value of uh, 98 to 9 to the 18, 2 to the 4 1 5, 58, सही है ना? 9 to the 18, 2 to the 4 1 5, 58 into 10 is power minus 2 divided by 10. Got it? So t का वैल्यू मिलेगा under root of 5.8 into 10 is power minus का 2, माइनस का 2 बाहर निकल जाएगा, प्लस माइनस का 1 बन जाएगा, under root of 5.8 into 10 is power minus का 1. It will, this amount of time it will take. Root 5.8, uh, 6, 6 consider कर सकते हो इसको आप लोग, एंड रूट 6 की अगर आप वैल्यू बात करें तो 2 पॉइंट समथिंग वैल्यू जो भी बनेगी आपकी, ठीक है, बिकॉज 2.5 इंटू 2.5 6.25 होता है, सो ये 2.3 के लगभग कुछ वैल्यू बनेगी। So 0.23 seconds you can consider it as the final answer. तो ये हमारे पास इतना टाइम लगेगा M1 पुली को ऊपर तक पहुंचने में। क्यों? M1 वाला मास जो है ऊपर जा रहा था इतने एक्सेलरेशन से, इनिशियल वेलोसिटी जीरो थी, तो s equals to half A T square solve किया, यही आंसर है। नोट कर लीजिए इसको, फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। करिए नोट तुम लोगों ने, समझ आ गई कहानी, सिंपल है ना बहुत ज्यादा। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल की ओर आते हैं अब हम लोग। सो, हमारा अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 29, जो हमसे कहता है, क्या कहता है देखें। So according to the question 29, in the previous problem, suppose uh, M2 is of 2 kg, M3 is of 3 kg, what should be the mass M so that it remains at rest? M1 का मास पूछ रहा है कितना होना चाहिए जिससे कि वो रेस्ट पे रहे। तो एक काम करते हैं, पुराने वाले क्वेश्चन का डायग्राम बना लेते हैं फिर से। So this is a pulley system था हमारे पास ऐसा एक, जिसमें एक हमारे पास थी फिक्स्ड पुली, यहां पे अटैच था मास M1, फिर यहां पे एक मास m2 अटैच था, इधर एक मास m1 अटैच था, sorry this will be your m2, this will be your m3। उसने बोला m1 का मास कितना रखें, m1 का मास कितना रखें कि वो रेस्ट पे रहे। हम चाहते हैं m1 जो है इस बार रेस्ट पे रहे, हम चाहते हैं m1 जो है इस बार रेस्ट पे रहे, तो इसका मास कितना होना चाहिए। इनके लिए एक्सेलरेशन आप फाइंड आउट कर चुके हो ऑलरेडी, राइट। इनके लिए एक्सेलरेशन आपने फाइंड आउट किया था ना, कितना है, ए का वैल्यू, ए का value two G by twenty nine था, तो इनके लिए एक्सेलरेशन आप फाइंड कर चुके हो, लेकिन हम चाहते हैं m1 रेस्ट पे रहे इस बार। तो फिर से वही काम आप कर सकते हो दोबारा से, ठीक है। इस बार अगर m1 रेस्ट पे रहेगा तो ये पुली रेस्ट पे रहेगी, ये पुली अगर रेस्ट पे रहेगी तो इन्हीं का आपस में चलता रहेगा जो भी होगा, तो इनका म्यूचुअल आपस में चलता रहेगा। ये ऊपर जाएगा ए एक्सेलरेशन से, ये नीचे जाएगा ए एक्सेलरेशन से। तो क्या यहां पे ए डैश नहीं होगा? ए डैश m1 का एक्सेलरेशन हुआ करता था, क्वेश्चन में बोला है m1 को रेस्ट पे रहने दो, तो ए डैश कहीं नहीं है इस बार, तो इनका आपस में ही एक्सेलरेशन चलता रहेगा, बाकी सब पूरा सिस्टम रेस्ट पे है। तो m1 का वैल्यू बताइए कितना होगा पहली बात तो। तो देखो यार, अगर मैं इनका फ्री बॉडी डायग्राम बना दूं, सो फ्री बॉडी डायग्राम से इसकी इधर लगेगा m1g acting in the downward direction, यहां पे लगेगा tension T dash which is equals to two T, यहां पे टेंशन लगेगा T, यहां पे टेंशन लगेगा T, यहां लगेगा m2g और इधर की तरफ m3g। ये m2g हो गई, ये m3g हो गया, ये टेंशन T ऊपर की तरफ लग रहा है, टेंशन T ऊपर लग रहा है, m1g T डैश. अगर इस m1 को रेस्ट पे रखना है सो T डैश को m1g के बराबर होना पड़ेगा, पर T डैश है कितना, सोचो T डैश कितना हो सकता है, क्या ये 2t के बराबर होगा? So yes, T dash will be equals to 2t equals to m1g। और अब मुझे फाइंड आउट करना है टेंशन T का value. Acceleration 2g by twenty nine था, तुम्हें पता है, पहले ही सॉल्व कर चुके हो तुम लोग, किया था ना सॉल्व, नहीं किया था कोई बात नहीं, अभी सॉल्व कर लो, अभी सॉल्व करो। एक्सेलरेशन A निकालो, यहां पे कितना है इनका। सो एक्सेलरेशन A निकालने के लिए I can use the formula net driving force which is your m3g minus का m2g divided by total mass, ठीक है। तो इनका एक्सेलरेशन आपस में जो चल रहा है उसको फाइंड आउट करते हैं, m3g minus m2g divided by total mass. अब तुम सोच रहे होंगे आपने पहले क्यों नहीं ये सब किया, तो पहले ये m1 का एक्सेलरेशन ऊपर आ रहा था और ये पुली जो है, मूवेबल पुली जो है, ये नीचे आ रही थी, तो जब पुली नीचे आ रही है तो M2 और M3 भी नीचे जाएंगे फिर उस केस में, है ना। तो पहले वाले क्वेश्चन में सिनेरियो अलग है, पहले वाले क्वेश्चन में M1 वाला ऊपर जा रहा था और ये पुली नीचे आ रही थी, पुली नीचे आने की वजह से M2 और M3 दोनों नीचे जा रहे थे। इस बार ऐसा कुछ नहीं है, इस बार हमें M1 को रेस्ट पे रखना है, उसके लिए पुली को भी रेस्ट पे रहना होगा, और अगर ये पुली रेस्ट पे है तो इनका आपस में जो एक्सेलरेशन है हम वो नॉर्मल तरीके से फाइंड आउट करते हैं। सो M3 जो है उसने बोला है 30 होना चाहिए माइनस का 20 divided by 5, so it will be 2 metre per second square. M3 उसने बोला 3 kg का होना चाहिए, M2 उसने बोला 2 kg का होना चाहिए। G का वैल्यू मैं 10 मान के सॉल्व कर रहा हूं अभी क्वेश्चन को, ठीक है। तो G का वैल्यू 10 मान के सॉल्व कर लीजिए। G को अगर 10 मान लिया है तो 30 minus twenty upon five, ten by five is 2 metre per second square. तो इनका आपस का जो एक्सेलरेशन चल रहा है वो 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर का चल रहा है। अब मुझे टेंशन फाइंड करना है तो किसी भी एक ब्लॉक को पकड़ के उसको सॉल्व कर लीजिए एंड आपको टेंशन का वैल्यू मिल जाएगा। सो जैसे कि मैंने M3G वाले को लिया, सो इक्वेशन बनती है M3G minus T is equals to M3A। Equation बनती है M3G minus T is equals to M3A। So यहां से 30 माइनस का T equals to 3 into acceleration 2 metre per second. 30 minus T is equals to 6, so the value of T comes out be 30 minus 6 is 24 Newton. ठीक है, तो 30 माइनस 6 24 होता है। तो यहाँ पे इसमें जो टेंशन है वो 24 न्यूटन का है, और यहाँ पे जब तुम जाओगे सो टू टी, टी डैश जो था, क्योंकि देखो टी डैश इधर लग रहा था, टी इधर लग रहा था और टी इधर लग रहा था। हमने बोला किसी भी पुली के अलोंग जो नेट फोर्स होता है वो जीरो होता है, क्योंकि पुली जो है वो मासलेस कंसीडर करते हो, और नेट फोर्स के फॉर्मूले में क्या आता है, फोर्स के फॉर्मूले में आता है मास इंटू एक्सेलरेशन, और अगर मास ही जीरो है तो फिर क्या करेगा फोर्स और क्या करेगा एक्सेलरेशन। तो बोला गया पुली जो आप मानते हो वो मासलेस होती है, यानी उसका कोई मास नहीं होता है, और जिसका कोई मास नहीं उसके ऊपर कोई नेट फोर्स नहीं। तो पुली के ऊपर नेट फोर्स जीरो होता है, यानी जितना फोर्स ऊपर उतना ही फोर्स नीचे लगेगा। पुली के ऊपर नेट फोर्स जीरो होता है, ये जितना फोर्स ऊपर लगेगा उतना फोर्स नीचे लगेगा। ऊपर लग रहा है टी डैश, नीचे लग रहा है टी और T, so T dash will be equals to two T. ठीक है, तो यहां से टी डैश जो हो जाएगा वो टू टी के बराबर हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, टी डैश की जगह टू टी पुट कर दिया, that will be equals to M one G. T का वैल्यू 24 है, जरा यहाँ पे पुट कीजिए, सॉल्व कीजिए इसको, देखिए क्या आता है। So two into twenty four equals to M one G, so it comes out be four forty eight. इसको इधर सॉल्व कर लेता हूं मैं, twenty four forty eight is equals to M one G, और यहाँ पे जी को मैंने 10 मान के रखा है, तो एम वन का जो वैल्यू मिलेगा it will be your forty eight by G, यानी कि forty eight by ten, it can be written as four point eight.
केजी। कितना बन जाएगा ये? 4.8 केजी बन जाएगा। यानी कि अगर आप m1 को रेस्ट पे रखना चाहते हो तो m1 के ऊपर कितना, आ, कितना मास होना चाहिए? m1 का 4.8 केजी होना चाहिए। अगर आप m1 को रेस्ट पे रखना चाहते हो तो m1 का मास 4.8 केजी होना चाहिए। क्या किया हमने, m1 rest पे रहेगा तो ये पुली रेस्ट पे रहेगी, बिकॉज m1 और ये पुली, m1 और ये पुली दोनों आपस में एक ही रस्सी से अटैच्ड हैं। तो अगर m1 रेस्ट पे है तो पुली रेस्ट पे रहेगी। पुली अगर ये रेस्ट पे है तो हमने बोला इन दोनों m2 और m3 का आपस में जो एक्सेलरेशन चलता है वो निकालते रहिए आप पुराने तरीके से। तो हमने दोनों का म्यूचुअल एक्सेलरेशन निकाला, 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर आ रहा है, यानी m3 हैवी है तो वो नीचे जाएगा 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से, m2 लाइट है तो वो ऊपर जाएगा 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से। अब मैंने बोला कि एक्सेलरेशन निकल चुका है तो टेंशन निकाल लो सबसे पहले, बिकॉज यहां पे आपने जो इक्वेशन लगाई उसमें बोला कि यार अगर ये सिस्टम रेस्ट पे है तो जो फोर्स ऊपर लग रहा है वही फोर्स नीचे लगना चाहिए। T dash will be equals to M one G, तो मैंने बोला T dash will be equals to M one G. अब मैंने बोला कि पुली जो है आप उसको मासलेस मानते थे, पुली को आप मासलेस मानते थे, और अगर पुली आपकी मासलेस है तो उसके ऊपर लगने वाला नेट फोर्स जीरो होता है। तो पुली के ऊपर लगने वाला नेट फोर्स मैंने जीरो किया, बोला जितना फोर्स ऊपर लग रहा है उतना फोर्स नीचे लगेगा। T dash will be equals to T plus T, so T dash की जगह मैंने टू टी लिख दिया, सो टी डैश की जगह मैंने लिखा two T equals to M one G. अब मेरे पास एक्सेलरेशन है, मैं टी को फाइंड आउट कर सकता हूं by using any of the block, किसी भी एक ब्लॉक को सॉल्व कर लीजिए और आपको मिलेगा टेंशन एज 24 न्यूटन। तो मैंने एम टू वाले ब्लॉक को सॉल्व करो या एम थ्री को सॉल्व करो, मैंने एम थ्री को सॉल्व किया था, 24 न्यूटन आ रहा है। इस टेंशन टी को उठा के जब मैं यहां पे पुट करूंगा तो देखो मैंने क्या two into twenty four equals to M one G, so twenty four into two is forty eight equals to M one G, तो एम वन का value forty eight upon G, G को हमने 10 मान के रखा था इसलिए forty eight upon ten, solve करा, एम वन का वैल्यू आता है फोर पॉइंट एट के जी। यही है बस सवाल, इससे ज्यादा कुछ नहीं है। सो, उम्मीद करता हूं समझ आया होगा, नोट कर लीजिए इसको फटाफट से, फिर हम आगे बढ़ते हैं। एक गैप बना लेना है यहाँ पे, सो एक डिफरेंस होना चाहिए। ओके यस, हम्म, चलिए भाई नोट कर लीजिए जल्दी से, कर लिया नोट, समझ गए? क्वेश्चन 29 बहुत ज्यादा टफ था ना, अरे एटलीस्ट 28 से तो इजी था, है ना, 28 से तो इजी था। Anyways so let us move on to the next question. अगला सवाल हमसे क्या बोलता है आओ देख लेते हैं। After this question 29 let us move to the question 30, जो कि हमसे कहता है calculate the tension in the string shown in the figure, the pulley and the string are light and all the surfaces are frictionless. यहां पे आपको बोला है कि एक रस्सी है, इस स्ट्रिंग के अंदर आपको टेंशन बताना है। पुली और स्ट्रिंग जो है वो लाइट है, लाइट मतलब हम उसको मासलेस मानते हैं, ठीक है। और जितनी भी सरफेसेस है यहाँ पे फ्रिक्शनलेस है, जी की वैल्यू आप 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर ले सकते हैं। सो चलो भाई ट्राई करते हैं। यहाँ पे एक ब्लॉक है 1 केजी का, एक स्ट्रिंग से कनेक्टेड है जो कि पुली के ऊपर होते हुए गई और इधर से पुली से अगेन 1 केजी के साथ अटैच्ड है। तो बताइए जरा कि कितना टेंशन होगा इस स्ट्रिंग के अंदर। खुद से ट्राई करो एक बार, एफबीडी बनाओ, उसके बाद देखो क्या होता है।
हो गया सॉल्व, हुआ क्या सॉल्व? चलिए जी मेरी बारी, मैं सॉल्व कराऊं। तो सबसे पहले ये वन केजी जो हॉरिजॉन्टल ब्लॉक रखा है इसकी बात कर लेते हैं। This will be of one KG and tension T जो लगेगा वो इधर की तरफ लगेगा टी। अब हमने बोला कि यार ये सेम स्ट्रिंग पुली से ऊपर होते हुए इधर गई और जब तक स्ट्रिंग सेम है तब तक टेंशन की वैल्यू भी सेम है। मेक श्योर जब तक रस्सी सेम होती है वो स्ट्रिंग अगर सेम है तो टेंशन का वैल्यू सेम रहेगा, ठीक है। सो, जो टेंशन टी यहां लग रहा था वही टेंशन टी आगे जाके वो वन केजी के ब्लॉक के ऊपर भी लगेगा। बट यहां पे ध्यान रखना कि ये जो वन केजी का ब्लॉक है इसके ऊपर फोर्स लग रहा है वन जी वाला acting in the downward direction. यहां कोई फ्रिक्शन नहीं है तो ये वन जी वाला जो है इसको नीचे की तरफ पुल करेगा विद सम एक्सेलरेशन ए, जिसकी वजह से ये इधर एक्सेलरेट करेगा, है ना। यहां पे कोई फ्रिक्शन वगैरह नहीं है, बहुत स्मूथ सरफेस है। तो जैसे आप हल्का सा भी फोर्स इधर लगाओगे ये आगे खिसक जाएगा, हल्का सा फोर्स नीचे लगाओगे ये आगे खिसक जाएगा। तो वन जी का फोर्स जब नीचे लग रहा है तो ये वन केजी का बॉक्स जो है नीचे की तरफ एक्सेलरेट करेगा and just because of that ये वन केजी वाला हॉरिजॉन्टली इधर एक्सेलरेट करता है। So what will be the net driving force here? यहां पे हमें टेंशन फाइंड आउट करना है, तो उसके लिए सबसे पहला काम आपको एक्सेलरेशन निकालना पड़ेगा। तो एक्सेलरेशन के लिए we have the same old formula. क्या बोलता है हमारा वो पुराना formula, the net driving force और the net external force divided by total mass, divided by total mass. So भाई बताना जरा यहां पे ड्राइविंग फोर्स कौन है? ये टेंशन है, टेंशन है, ये इंटरनल फोर्सेस होते हैं। One G is the net driving force here. So acceleration can be written as one G divided by total mass is of one plus one. It comes out be g by two. So acceleration की जो वैल्यू मिलती है वो मिलती है जी बाई टू, क्योंकि हमने बोला नेट ड्राइविंग फोर्स, कोई और फोर्स दिख रहा है आपको इक्वेशन में कहीं पे भी नहीं दिख रहा है, सिर्फ एक वन जी दिख रहा है। So it will be your one G divided by total mass, या that will be your one K G plus one K G two K G का हो गया। सो एक्सेलरेशन मिलता है जी बाई टू। बहुत बढ़िया। अगर एक्सेलरेशन मिल गया तो किसी भी एक इक्वेशन में एक्सेलरेशन की वैल्यू को पुट कीजिए, सॉल्व कीजिए। मैं सिंपल वाली इक्वेशन को लेकर सॉल्व कर देता हूं। So T can be written as one into A, यहां पे तो ऐसे बनेगी ना इक्वेशन, वन जी Minus T is equals to one A. अरे इतना क्यों सॉल्व करें जब ये इजीली सॉल्व हो जाएगा। So T will be equals to G by two और I must say it is your 5 newton. अगर जी का वैल्यू 10 लेते तो so T comes out be 5 newton. So tension in the string comes out be 5 newton. तो स्ट्रिंग के अंदर जो टेंशन आएगा वो कितना आएगा, 5 न्यूटन आएगा। क्लियर है सभी को ये पार्ट? पक्का क्लियर है ना? तो एक काम करो, इसको नोट कर लो फटाफट से, एफबीडी जरूर बनाया करो और अपना पुराना फॉर्मूला है, नहीं समझ आता है तो तुम ऐसे इक्वेशंस बना के इनको आपस में सॉल्व कर सकते हो, तो भी आपको सेम वैल्यू ऑफ एक्सेलरेशन मिलेगा। ओके, तो इसको नोट कर लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 31 पे। इसको नोट करो जल्दी से। हो गया नोट कर लिया, समझ गए बातें, सिंपल है ना, रॉकेट साइंस तो नहीं है ना कोई। Yes, so now let us move on to the next question. अगला सवाल हमसे क्या बोलता है, consider the situation shown in the figure, both the pulleys and the string are light and all the surfaces are frictionless. Find the acceleration of the mass capital M, find the tension in the string, calculate the force exerted by the clamp on the pulley. तीन चीज हमें फाइंड करनी है। सबसे पहली चीज बताना है कि आपको M वाले ब्लॉक का एक्सेलरेशन कितना होगा, फिर आपको रस्सी के अंदर कितना टेंशन है वो बताना पड़ेगा, और बताओ कि इस पुली के ऊपर कितना फोर्स लग रहा है क्लैंप की वजह से। क्लैंप मतलब ये डंडा लगा है ना, देखो पुली से अटैच्ड है जो, उसकी वजह से पुली के ऊपर कितना फोर्स लगता है। तो चलो भाई इसका एफबीडी बनाओ और थोड़ा बहुत दिमाग कंस्ट्रेंट मोशन का यूज करना शुरू कर दो। यहाँ पे कंस्ट्रेंट मोशन का जब मैंने तुम्हें रिवीजन कराया था तो ये पुली कंस्ट्रेंट के कॉन्सेप्ट्स में मैंने बताया था वर्चुअल वर्क मेथड से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, है ना। तो वही वर्चुअल वर्क मेथड यूज करो एक बार और देखो कैसे सॉल्व करते हैं। ट्राई करो एक बार फटाफट से। हो गया सॉल्व पक्का? तो पहली चीज जो है हमने बोला था वर्चुअल वर्क मेथड का यूज करते हैं, जिसमें बोलते हैं summation of T vector dot A vector equals to zero, summation of T vector dot V vector equals to zero, summation of T vector dot X vector. तो भले बात डिस्प्लेसमेंट की हो, वेलोसिटी को हो या फिर एक्सेलरेशन की हो, हम हमेशा एक फॉर्मूला लगा सकते हैं summation of T vector dot A vector is equals to zero. ये वर्चुअल वर्क मेथड से हमें ये चीज पता चलती है कि भाई इस मेथड को फॉलो करते हुए हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है जी। अब क्योंकि यहां पे बात ये है कि ये वाली रस्सी अलग है और ये जो रस्सी आ रही है बड़ी वाली ये अलग है, तो दोनों में टेंशन अलग अलग होगा। यहां पे टेंशन जो जनरेट होगा it will be your T dash और I must say it is your T prime. यहां पे जो टेंशन तुम्हारा जनरेट होने वाला है it will be your T. Since the string is same तो टेंशन हर जगह पे सेम रहेगा।
ठीक है। और ये जो पुली नंबर बी है, बी वाली पुली के लिए हम बोल सकते हैं कि इस पे लगने वाला नेट फोर्स जीरो है। क्यों है भाई नेट फोर्स इस पुली के ऊपर जीरो? बिकॉज ये पुली का जो मास है वो जीरो है। आपको कैसे पता चला पुली का मास जीरो है? क्वेश्चन में बोला है both the pulleys and the string are light. Light मतलब मास नहीं है उनका, मासलेस है वो। तो ये जो पुली है मासलेस है, ये भी पुली मासलेस है, ये रस्सी भी मासलेस है। तो अगर ये पुली मासलेस है तो इसके ऊपर नेट फोर्स जीरो होना चाहिए। तो इसके ऊपर नेट फोर्स जीरो की कहानी बोलती है, इधर लगता है टी डैश, उधर की लगता है T plus T. So T dash equals to T plus T, यानी कि टी डैश का जो वैल्यू मिलेगा it will be your two T. T dash का वैल्यू मिल गया मुझे टू टी के बराबर। अब मेरा काम खत्म हो गया, अब मुझे एक्सेलरेशन बताना है। So by using the relation, constraint relation है ये, है ना, बाय यूजिंग कंस्ट्रेंट रिलेशन, ठीक है। तो कंस्ट्रेंट मोशन के रिलेशन का यूज करते हुए हम लोग इसको सॉल्व करेंगे। मैंने बोला मान लीजिए इसका जो एक्सेलरेशन है वो है ए, मान लीजिए इसका एक्सेलरेशन है ए, इसका जो एक्सेलरेशन है वो है ए डैश, एक का एक्सेलरेशन है ए, एक का एक्सेलरेशन है ए डैश। अब मुझे ए डैश और ए में रिलेशन बताना है। So using the constraint relation, सबसे पहले देखो उधर एम वाले ब्लॉक पे, एम वाले ब्लॉक पे टेंशन ऊपर लग रहा है, एक्सेलरेशन नीचे लग रहा है, दोनों के बीच का एंगल 180 डिग्री का बनेगा। दिख रहा है ना तुम लोगों को? टेंशन ऊपर, एक्सेलरेशन नीचे, टेंशन ऊपर, एक्सेलरेशन नीचे, एंगल बनेगा 180 डिग्री का। सो, लिखेंगे T A cos 180 degree because A dot V, दो डॉट वेक्टर्स का अगर डॉट करते हो तो मिलता है ए बी कॉस थीटा। तो यहां पे भी लिखेंगे टी ए कॉस, दोनों के बीच का एंगल है 180 डिग्री। समीशन का मतलब होता है प्लस कर दीजिए। ये virtual work method quick revision में मैंने बताया था, तुम्हें याद हो तो। इधर देखो ए डैश इधर की तरफ, टेंशन टी डैश भी इधर, टेंशन टी डैश राइट की तरफ है, towards the right, A dash is also towards the right. तो मैंने बोला कि भाई साहब यहां पे लिखेंगे T dash A dash cos zero is equals to zero. So यहां बनेगा माइनस का टी ए प्लस का T dash A dash is equals to zero. So minus का टी ए प्लस का टी डैश, अच्छा एक काम करो इसको उधर लेके जाओ, so T dash A dash is equals to T A. T dash कितना है तुम्हारे पास, टू टी है, T dash is two T, so two T A is equals to T A.
ठीक है। सो टी से टी कैंसिल आउट हो जाएगा and the value of two A dash comes out be A, यानी कि जो एम वाले ब्लॉक का एक्सेलरेशन है, एम वाले ब्लॉक का जो एक्सेलरेशन है वो कितना हो जाएगा, टू टाइम्स हो जाएगा टू एम के एक्सेलरेशन के। एम ब्लॉक का एक्सेलरेशन टू टाइम्स है टू एम वाले ब्लॉक के एक्सेलरेशन के। तो देख लो टू एम वाले का एक्सेलरेशन ए डैश है तो एम का एक्सेलरेशन ए है, which is equal to two times of A dash. मुझे यहां तक नहीं रुकना है, मुझे तो यहां पे बताना है एक्सेलरेशन एम मास का कितना होगा। तो एम मास का एक्सेलरेशन ए है, अभी ए और ए डैश में सिर्फ रिलेशन मिला है, अभी तो इक्वेशन भी तो लिखनी है। तो अब लिखेंगे इक्वेशन को, अब लिखेंगे इक्वेशन को। सो इक्वेशन कैसे लिखते हैं, इसके लिए लिखेंगे तो यहां पे टू एम वाला बॉक्स बना दिया, टी डैश लगा दिया एंड जिसकी वजह से एक्सेलरेशन ए डैश भी आ गया था। So T dash can be written as two M A dash. तो टी डैश की जगह लिखेंगे two T two M A dash. So two से टू मर जाएगा, so the value of T comes out be M A dash. T का वैल्यू मिल रहा है हमें एम ए डैश। जरा उस इक्वेशन को तो देखो, यहां पे M G acting in the downward direction, so equation can be written as M G minus T equals to M A. तो इसकी इक्वेशन यहां लिख दूं मैं, M G minus T is equals to M A. तो टी का वैल्यू एम ए डैश है, वो उठा के यहां पे पुट कर देना। टी का वैल्यू एम ए डैश है, यहां पे उठा के पुट कर देना। ए का वैल्यू फाइंड आउट करना है। चलिए भाई ए का वैल्यू फाइंड आउट कर लेते हैं हम लोग। सो ए का वैल्यू फाइंड आउट करने जा रहे हैं, T equals to M A dash है, T is equals to M A dash है, और एक इक्वेशन मिली है जिसमें लिखा है M G minus T equals to M A. तो M G minus T is equals to M A, जरा उठा के यहां रख दो तो M G minus M A dash is equals to M A. So G minus A dash, A dash की जगह ए बाई टू लिख देता हूं मैं, because we know the relation that two times of A dash is A. Two A dash A के बराबर है तो A dash will be A by two, तो ए डैश की जगह ए बाई टू लिखा, सारे एम से सारे एम मर जाते हैं and it comes out be your A again. So G का वैल्यू मिलता है A by two plus A, so G का वैल्यू मिलेगा three A by two. So यहां से एक्सेलरेशन ए मिलता है टू जी बाई थ्री। ये क्या है, this is the acceleration of block M. M वाले ब्लॉक का जो एक्सेलरेशन है वो है ए, एम वाले ब्लॉक का एक्सेलरेशन है ए, कितना आ रहा है टू जी बाई थ्री। क्या मांग रहा था, find the acceleration of mass M, M mass का एक्सेलरेशन मांगा था, वो हमने दे दिया उसको। Find the tension in the string, आपको टेंशन टी बताना है कितना होगा। So no, now we know better that T equals to M A dash, T equals to M A dash, तो हम जानते हैं टेंशन निकालना, T will be equals to M A dash, so T will be equals to M A by two.
So T will be equals to m by two dot two g by three. T equals to M A dash होता है, ए डैश की जगह ए बाई टू लिख दिया मैंने, ए की जगह टू जी बाई थ्री लिख देंगे अभी हम लोग। ए की जगह टू जी बाई थ्री लिखा तो टू से तो टू कैंसिल आउट हो गया, तो value of tension comes out be M G by three. Tension T comes out be M G by three. Tension T कितना बनेगा, एम जी बाई थ्री। तो ये सेकंड पार्ट भी क्लियर हो गया, ये हमारा फर्स्ट पार्ट था, ये हमारा सेकंड पार्ट क्लियर हो गया। Now the third part says calculate the force exerted by the clamp on the pulley A. Pulley A को ध्यान से देख लो और बताओ क्लैंप क्या है। ये है क्लैंप, ये लाल वाला जो क्लैंप बनाया है जिसपे पुली टिकी हुई होती है, क्लैंप वो होता है जिसपे पुली टिकी हुई है। ये क्लैंप पुली के ऊपर कितना फोर्स लगाएगा, तो इसके लिए एक अलग से डायग्राम मैं बना देता हूं साइड में। सो डायग्राम के हिसाब से अगर आप देखो तो this is your pulley number A, ये क्लैंप है, यहां से एक टेंशन टी नीचे की तरफ लग रहा है, यहां से एक टेंशन टी नीचे इधर की तरफ लग रहा है, ठीक है। तो अब क्या होगा, पुली के ऊपर जो फोर्स लगेगा it will be like this, ये टेंशन टी, ये टेंशन टी, तो इसका जो रिवर्ट है वो पुली इस क्लैंप पे लगाएगा रूट टू टाइम्स ऑफ टी। तो बदले में ये क्लैंप भी पुली के ऊपर एक फोर्स लगाएगा। जब पुली ने क्लैंप के ऊपर फोर्स लगाया तो बदले में भी क्लैंप पुली के ऊपर फोर्स लगाएगा root two T according to the Newton third law. Pulley के ऊपर फोर्स लग रहा है टी और टी, जिसकी वजह से पुली इधर की तरफ आ रही है, पुली इधर की तरफ आ रही है, पुली क्लैंप के ऊपर फोर्स लगाती है एक रूट टू टी, क्योंकि टी और टी का दोनों परपेंडिकुलर है यार, टी और टी दोनों कैसे हैं, परपेंडिकुलर है। सो अगर दोनों परपेंडिकुलर है तो दोनों का resultant will be like under root of two T. तो ये फोर्स पुली ने क्लैंप के ऊपर लगाया तो बदले में क्लैंप ने भी पुली के ऊपर फोर्स लगाया, तो force exerted by the clamp, force exerted by the clamp will be root two times of T, root two times of M G upon three. ये फोर्स लग रहा है भाई, ठीक है। तो this is the force exerted by the clamp on the pulley. ये हमारा थर्ड वाला पार्ट भी क्लियर हो गया, तो नोट कर लीजिए, तीनों पार्ट यहां पे लिखे हुए हैं। फिर हम आगे बढ़ते हैं। क्लियर हुई नहीं बात? एक काम करो, पहले तो एक कंस्ट्रेंट मोशन का रिलेशन लगाओ यार, सबसे पहले इंपॉर्टेंट है। कंस्ट्रेंट मोशन का जो रिलेशन है उसको लगाओ, उससे दोनों ब्लॉक्स के एक्सेलरेशन का रिलेशन पता चलेगा, because यहां पे दोनों बॉक्सेस को ज्वाइन करने वाली जो स्ट्रिंग यानी कि रस्सी है वो अलग-अलग टेंशन वाली है, और अलग-अलग टेंशन होने की वजह से इनके एक्सेलरेशन अलग-अलग होंगे। तो कंस्ट्रेंट का रिलेशन लगाया, सबसे पहले दोनों के एक्सेलरेशन में रिलेशन पाया, फिर मैंने बोला कि भाई साहब बी वाले पुली को देखो क्योंकि इसका मास जीरो है, क्वेश्चन में बोला है, तो बी वाले पुली के ऊपर नेट फोर्स जीरो हो जाएगा, and in that case T dash comes out be two T, T dash जो होगा वो टू टी के बराबर हो जाएगा।
फिर 2m वाले के लिए मैंने इक्वेशन लगाई, 2m वाले को देखा टी डैश पुल कर रहा है ए डैश एक्सेलरेशन से, तो T dash equals to 2m A dash, T dash की जगह लिखा 2t equals to m 2m A dash, 2 से 2 मर जाएगा, T equals to m A dash. इसके लिए इक्वेशन लिखा m g minus T equals to m a. अब मैंने बोला कि भाई साहब ये भी टी है, इस टी को उठा के यहां पुट कर दीजिए और सॉल्व कर लीजिए। टी को उठा के यहां पुट करा, सॉल्व करा, ए का वैल्यू आता है टू जी बाई थ्री। ये वो एक्सेलरेशन है जो ब्लॉक एम का था, है ना, acceleration of block M, M mass का जो ब्लॉक है उसका एक्सेलरेशन है two g by three, M mass का जो ब्लॉक है उसका एक्सेलरेशन है टू जी बाई थ्री। अब सेकंड पार्ट जो मुझे फाइंड करना है टेंशन, तो फिर से इसी इक्वेशन में ए डैश की जगह देखो, ए डैश की जगह ए बाई टू पुट कर दीजिए, ए डैश की जगह ए बाई टू पुट करोगे तो इक्वेशन बनेगी m a by two, A का वैल्यू टू जी बाई थ्री है, पुट कर दीजिए, टेंशन मिल जाएगा आप लोगों को। अब यहां तक तो सारी कहानी बहुत सिंपली क्लियर थी हम लोगों को। पॉइंट ये आया कि ये जो क्लैंप ने पुली के ऊपर कितना फोर्स लगाया, तो पहली बात तो देखो पुली के ऊपर फोर्स कौन कौन से लग रहे हैं, हमने बोला टेंशन टी नीचे लग रहा है, टेंशन टी इधर लग रहा है। सो, पुली जो है क्लैंप के ऊपर इधर फोर्स लगाएगी root two times of T, दो फोर्स अगर म्यूचुअली परपेंडिकुलर है सो उनका resultant is written as under root of T square plus T square, under root of two into T, ठीक है। So root two times of T हमारे इसका रिजल्टेंट आया, मतलब कि ये पुली क्लैंप के ऊपर root two T times force लगाती है, तो क्लैंप पुली के ऊपर root two T times force लगा देगा according to the Newton third law, for every action there is always equal and opposite reaction. तो force exerted by the clamp is equals to root two times of T, T का वैल्यू mg बाई थ्री अभी निकाला था, पुट किया, ये हमारा force exerted by the clamp on the pulley A आ गया। कुछ भी रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत सिंपल कहानी है, जल्दी से नोट कर लीजिए फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये वाला नोट कर लिया ना पक्का, इसको भी नोट कर लिया ना, हाँ देखो नोट करना बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसे क्वेश्चंस है हल्के में नहीं ले सकते इनको, ठीक है। हो गया नोट पक्का, बढ़े आगे, ठीक है जी। सो आगे बढ़ते हैं, अगले पार्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 33, 1 के बाद 32 पे आएंगे, जो कि हमसे बोलेगा find the acceleration of the block of mass m in the situation shown in figure. All the surfaces are frictionless and the pulley and the string are light. यहां पे बोला गया है कि आपको acceleration of the block m का बताना है, एक्सेलरेशन कितना है। जितनी भी सरफेसेस है, जितनी भी पुली है, वो सारी फ्रिक्शनलेस है, और सो और ये जो रस्सी और जो पुली लगा रखी है वो मासलेस है। String and the pulleys are light and frictionless, कोई भी फ्रिक्शन नहीं है और इवन ये सब हल्के है, मतलब मासलेस है। फिर से कंस्ट्रेंट का इक्वेशन यूज करना पड़ेगा because m को कनेक्ट करने वाला और 2m को कनेक्ट करने वाली रस्सी अलग अलग है। तो मान लीजिए यहां पे टेंशन T है, so this is your tension T here, here it is also tension T, tension T, tension T and this is your tension T.
सेम रस्सी होने की वजह से टेंशन टी है, बट जैसे ही तुम यहां आओगे it will be your T dash, it will be your T dash. अब अगर टेंशन चेंज हो गया तो इनका एक्सेलरेशन भी चेंज हो जाएगा, और एक्सेलरेशन चेंज होते ही now just tell me, इसका एक्सेलरेशन मैंने बोल दिया ए है, इसका एक्सेलरेशन मैंने बोल दिया ए डैश है, but what about the direction of the acceleration? तो डायरेक्शन कैसे निकालते हैं आओ देखते हैं। देखो यार, यहां पे एक फोर्स लगेगा नीचे की तरफ, you know better, it is your mg sin 30 degree, तो ये तो mg by two बन जाएगा, है ना, ये वाला फोर्स बनेगा mg by two, और यहां से नीचे की तरफ जो फोर्स लगेगा it will be your two mg। तो तुम खुद समझदार हो, तुम मुझे बताओ कि कौन सा फोर्स हैवी है, mg by two या फिर two mg? mg by two heavy है या फिर टू mg हैवी है? अगर तुम देखोगे तो टी डैश है which is equal to two T. So यहां पे mg भी कंसीडर में करते जाओ तो भी ये हैवी बॉक्स है, यानी कि इसका एक्सेलरेशन नीचे की तरफ जाएगा, इसका एक्सेलरेशन ऊपर की तरफ जाएगा। So you have to find the value of acceleration a, ठीक है। एक्सेलरेशन a कैसे फाइंड करते हैं? तो यूजिंग द कंस्ट्रेंट रिलेशन, मैंने बताया था वर्चुअल वर्क मेथड से हमारे पास इक्वेशंस आती थी, summation of t vector dot x vector is equals to zero. X यहां पे डिस्प्लेसमेंट होता था या फिर इस रस्सी की लेंथ को डील करते थे। फिर इसका डिफरेंशिएशन करोगे तो summation of t vector dot v vector equals to zero आता था। फिर इसका भी डिफरेंशिएशन करोगे तो summation of t vector dot a vector equals to zero आता था। कंस्ट्रेंट की ये तीन इक्वेशंस बहुत काम की है, यहां से तुम कोई सा भी मोशन आ जाए कंस्ट्रेंट में, पुली कंस्ट्रेंट में, ठीक है, मैं पुली सिस्टम की ही बात कर रहा हूं अभी, वेज कंस्ट्रेंट की बात नहीं कर रहा हूं। पुली कंस्ट्रेंट में कुछ भी आ जाए, ये तीन इक्वेशंस हमारे ब्रह्मास्त्र हैं, इन्हीं के बेसिस पे सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे, परेशान होने की जरूरत नहीं है तुम लोगों को। यहां पे एक्सेलरेशन की बात कर रहे हैं इसलिए हम एक्सेलरेशन वाली इक्वेशन का यूज करेंगे। वेलोसिटी की बातें करेगा तो वेलोसिटी की इक्वेशन यूज करेंगे, लेंथ की बातें करेगा तो फर्स्ट वाली इक्वेशन का यूज करते हुए चलेंगे, ठीक है, ओके जी। तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे कंस्ट्रेंट रिलेशन लगाते हैं थर्ड वाला, बिकॉज यहाँ पे एक्सेलरेशन बोल रहे हैं तो थर्ड इक्वेशन हमारे काम की है बहुत ज्यादा। दो वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट करते हो तो तुम्हें पता है ए डॉट बी करोगे तो ए बी कॉस थीटा आता है, सो टी डॉट ए करोगे तो टी ए कॉस थीटा आएगा। यहां पे देखो टेंशन पीछे की तरफ लग रहा है, एक्सेलरेशन भी पीछे जा रहा है, यानी कि यहां पे एंगल जीरो डिग्री का है। टेंशन टी डैश ऊपर लग रहा है, एक्सेलरेशन नीचे जा रहा है, यहां पे एंगल 180 डिग्री का बनेगा। तो इक्वेशन बनेगी T A cos zero degree plus, क्योंकि समीशन का मतलब प्लस होता है, T dash A dash cos 180 degree is equals to zero. So T A minus का T dash A dash will be zero, so T A is equals to T dash A dash. अब तुम समझदार हो, तुम्हें पता है कि यहां पे दो पुली है, pulley A and pulley B. Pulley B की बात करो, बी पे जो बात हो रही है उसमें हमसे पता चलता है कि यार इसका तो मास ही जीरो है, तो पुली ए हो गई, ये पुली बी हो गई। बी की बात करें तो देखिए तो इसका तो मास ही जीरो है, और अगर इस पुली बी का मास जीरो है तो इस पे लगने वाला net force will be zero. तो देखो ऊपर लगने वाला फोर्स टेंशन टी, नीचे लगने वाला T dash. So pulley B की बात करें, नीचे लगेगा टी डैश, ऊपर लगेगा टी एंड ऊपर लगेगा टी। पुली अगर मासलेस है तो इस पुली का मास जीरो हो जाएगा, यानी कि इसके ऊपर लगने वाला नेट फोर्स जीरो हो जाएगा। So T dash can be written as two T. T dash की जगह टू टी लिख देंगे एंड यहां पे भी यही काम करेंगे हम लोग अब। So this can be further written as T A equals to two T A dash. T से टी कैंसिल आउट हो जाएगा and the relation comes out be A equals to two A dash. चलिए जी, ये तो एक्सेलरेशन में रिलेशन आया। अब इसकी इक्वेशन भी लिख लेते हैं, T minus M G sine thirty degree. Equation can be written as T minus T minus M G sine thirty degree is equals to M A, और वहां पे इक्वेशन बनेगी two M G minus T dash. So इसके लिए इक्वेशन यहां लिख देता हूं मैं, टू एम जी माइनस का T dash is equals to two M A dash. So लिखेंगे टू एम जी माइनस का two T is equals to two M A dash. ठीक है, तो ये वाली इक्वेशन इसके लिए लिख दी मैंने इस वाले ब्लॉक के लिए, और ये वाली इक्वेशन लिखी मैंने पहले वाले ब्लॉक के लिए। तो ये हमारी इक्वेशन नंबर वन बन जाएगी और ये हमारी इक्वेशन नंबर टू बन जाएगी। इक्वेशन वन वन है, इक्वेशन नंबर टू है। एक काम करते हैं, इसको भी यही लिख देते हैं, क्या इससे दुश्मनी पाले हम लोग, है ना। हाँ सर, क्यों बेचारे को हम परेशान करें। सो सेकंड वाले ब्लॉक के लिए ये ब्लॉक नंबर वन बोल देते हैं इसको, ये ब्लॉक नंबर टू हो जाएगा हमारा। सेकंड वाले ब्लॉक के लिए इक्वेशन बनेगी टू एम जी माइनस का T dash is equal to two M A dash. So two M G minus का two T equals to two M A dash. So M G minus का T equals to M A dash. So T का वैल्यू मिलेगा M G minus M A dash. इस टेंशन को उठाओ, पहली इक्वेशन में डाल दो। So from equation number two put in equation number one. From equation number two put in equation number one. Equation number one हमारी बोलती है T minus M G sine thirty, sine thirty one by two होता है। So T minus M G sine thirty degree is equal to M A, और जो टेंशन यहां से मिला है वो है M G minus M A dash. So tension हमें मिला है M G minus M A dash.
और रिलेशन भी बता दो, a equals to two a dash, a equals to two a dash, ये रिलेशन भी मिला। तो बस अब इन्हीं के बेसिस पे सॉल्व करते थे पूरी इक्वेशन को। सो, पहली बात तो a डैश की जो वैल्यू होगी वो a बाई टू है। सो, यहाँ पे जो t बनेगा it will be your m g minus m a by two. A dash की वैल्यू a बाई टू है तो पुट कर दिया। अब इस t को उठा के यहाँ पे फेंक दो। So it will be your m g minus m a by two minus का m g by two is equal to m a. सारे m से m मर जाएंगे, ये माइनस का g माइनस का a by two minus का g by two is equal to a. ये माइनस का a बाई टू उधर जाएगा तो ये बन जाएगा g by two is equal to a plus a by two. So g by two is equal to three a by two. Two से टू मर जाएगा, a का वैल्यू मिलेगा जी बाई थ्री। ए का वैल्यू कितना मिल जाएगा, जी बाई थ्री मिलेगा। तो it's all about the calculation यार। अब तुम्हें पता है ये इक्वेशन मिली है, ये इक्वेशन मिली है, ए डैश की वैल्यू हमने ए बाई टू पुट करा, ये टेंशन मिला, इस टेंशन को उठा के यहां फेंक दो, सॉल्व करो, ए का वैल्यू जी बाई थ्री मिलेगा। ए क्या है हमारे पास, ए वो एक्सेलरेशन है, ए क्या है, ए एक्सेलरेशन है ब्लॉक एम का। तो यहां पे भी तो वही लिखा है, A is the acceleration of block M. तो हमसे क्या मांग रहा था, find the acceleration of the block of mass capital M. तो ब्लॉक एम का एक्सेलरेशन ए है, ए का वैल्यू कितना है, जी बाई थ्री है। ये तुम्हारा फाइनल आंसर आ गया। तो एक काम करो, पहले इतना नोट करो। देखो कंस्ट्रेंट की बातें जब भी आएगी तो तीन इक्वेशंस को हमेशा याद रखो, ये तीनों इक्वेशंस ही तुम्हारा ब्रह्मास्त्र है। जो भी कभी ऐसे क्वेश्चन आ जाए जिसमें टेंशन चेंज हो जाए, देख रहे हैं यहाँ पे टेंशन टी है, यहाँ टी डैश है, तो कभी ऐसे क्वेश्चन आ जाए जहां पे टेंशन ही बदल जाए तो कंस्ट्रेंट का रिलेशन यूज करके क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। अगर वो एक्सेलरेशन की जगह वेलोसिटी देता तो सेकंड इक्वेशन लगाते। लेंथ पूछ लेता कितना लेंथ ये ऊपर चढ़ेगा, कितना लेंथ ये ऊपर जाएगा, तो लेंथ के लिए हम पहली इक्वेशन का यूज कर लेते हैं। इससे क्या होता है, दोनों के रिलेशंस आते हैं आपस में, और उसके बाद इक्वेशन नॉर्मल वाली जो हम लगाते हैं वही इक्वेशन है। ब्लॉक वन के लिए इक्वेशन ये लगाई थी, ब्लॉक टू के लिए इक्वेशन हमने यहां से लगाना शुरू किया, सॉल्व करा, ये हमारी इक्वेशन नंबर टू आ गई। आपस में सॉल्व करेंगे फिर। तो एक काम करो, पहले इसका इसको नोट कर लो जल्दी से। हो गया नोट ये वाला पार्ट पक्का ना सभी का? ओके, सो इसको नोट करने के बाद अब तुम आगे आ जाओ और इसको भी नोट कर लो फिर।
क्लियर है ना सब कुछ सभी को ना? पक्का? चलिए जी, बहुत बढ़िया। So this is all about the question number 32। अब हम आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन 33 पे आ जाते हैं। क्वेश्चन 33 हमारा क्या बोलते हैं, आओ देखें। Find the acceleration of the blocks A B in the three situation. A B और सी तीन सिचुएशन है, उनमें ब्लॉक ए और बी के आपको एक्सेलरेशन फाइंड करने हैं। हर क्वेश्चन में तुम देख रहे हो टेंशन चेंज हो रहा है, हर क्वेश्चन में टेंशन का वैल्यू चेंज हो रहा है, तो आपको कंस्ट्रेंट का इक्वेशंस का यूज करते हुए सॉल्व करना है। एक्सेलरेशन की बातें कर रहा है तो आप वो थर्ड इक्वेशन का यूज कर सकते हो। तो एक काम करो, खुद से ट्राई करो, देखो क्या आंसर आता है इसका। कंस्ट्रेंट के वही रिलेशन यूज करने हैं आपको, बट एक्सेलरेशन वाला यूज करना क्योंकि वो आपसे एक्सेलरेशन मांग रहा है। ए वाले पार्ट को सॉल्व कीजिए सबसे पहले। हो गया सॉल्व, किया तुमने ट्राई? क्या करोगे? Summation of T vector dot A vector. Virtual work method से हमारे पास तीन फॉर्मूले बने हैं, तीनों फॉर्मूलों का इस्तेमाल, फॉर्मूलाज का इस्तेमाल करते हुए हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो पहला जो हमारे पास था summation of T vector dot A vector is equals to zero. Summation of T vector dot A vector equals to zero. तो पहले वाले ब्लॉक के लिए सॉल्व करते हैं, ठीक है। सो यहां पे 5 केजी के ऊपर टेंशन मान लीजिए टी डैश है, ये नीचे की तरफ जा रहा है with some acceleration of A dash, ये ऊपर जा रहा है किसी एक्सेलरेशन ए से और इस पे टेंशन लग रहा है टी। सो यहां पे टेंशन टी डैश है, यहां पे टेंशन टी है, तो summation of T dot A वाला कॉन्सेप्ट कहता है टी ए, देखो यहां पे T A cos zero, so T A cos zero, summation का मतलब प्लस का लगाना है और यहां पे T dash A dash cos 180 is equals to zero. अच्छा मुझे एक बात बताओ, ये जो पुली है तुम्हें जो दिख रही है वो क्या मासलेस है क्या? हाँ, अगर कुछ नहीं बोल रखा है तो मासलेस मान लीजिए। यहां पे टेंशन टी, यहां पे टेंशन टी, तो टेंशन टी टेंशन टी और नीचे टी डैश। तो जस्ट मुझे बता दो फटाफट से, क्या मैं लिख दूं कि टी डैश जो है वो टू टी के बराबर है? अब तो इतने बार कर लिया, समझदार हो। ये पुली मासलेस है, नेट फोर्स जीरो, जितना फोर्स नीचे उतना फोर्स ऊपर, so T dash will be equals to two T. So T A minus का T dash A dash is equals to zero, so T A is equals to T dash A dash, so T A is equals to two T A dash. सही बात है। So just do one thing, T से टी मार दीजिए तो ए का वैल्यू मिलेगा टू ए डैश।
पर क्या हम यहाँ पे आके रुक जाएंगे? नहीं, तो हमें तो उनकी वैल्यूज फाइंड आउट करनी है। तो अब 4 केजी का एफबीडी बनाएं, 5 केजी का एफबीडी बनाएं, फिर सॉल्व करें। चलो भाई ट्राई करो एक बार फटाफट से, अब तो ट्राई कर सकते हो ना, चलो ट्राई करो जल्दी से। अच्छा अब तो कर ही लिया होगा तुम लोगों ने ट्राई। क्या करना है, एक्सेलरेशन में रिलेशन मिल गया है, इनका एफबीडी बना सकते हो तुम लोग तो समझदार हो। चलो आ जाओ बनाते हैं इसका FBD. And this can be written as कि भाई साहब ये 4 केजी का बॉक्स है, ये 5 केजी का बॉक्स है, तो मैं ऐसे ही बना लेता हूँ। ये 5 केजी का बॉक्स बना दिया जिसपे 5G लगता है नीचे की तरफ, टेंशन टी डैश लगता है ऊपर की तरफ, और यस यहाँ पे एक्सेलरेशन ए डैश नीचे की तरफ, ठीक है। फिर साथ में एक 4 केजी का बॉक्स भी बना लेते हैं। ये हमारे पास 4 केजी का बॉक्स हो गया जिसमें नीचे 4G force लगता है ग्रेविटी की वजह से, टेंशन टी ऊपर लगेगा और इसका एक्सेलरेशन ए ऊपर की तरफ आएगा। अब एक्सेलरेशन में रिलेशन हमें पता है that a equals to two A dash, acceleration का रिलेशन तो पता है, तो भाई अब एक्सेलरेशन का रिलेशन पता है तो ए की जगह टू ए डैश भी लिखोगे तो कोई आपत्ति वाली बात नहीं है। फाइंड क्या करना है, acceleration of the blocks A B, तो दोनों ही फाइंड करने में, ठीक है। अच्छा मैं नाम देख लेता हूँ एक बार, ए और बी, ठीक है। So equation can be written as, यहां पे देखो 5g माइनस का t dash is equals to five A dash, equation बनेगी टी माइनस का four G is equals to four A. A की जगह टू ए डैश लिख दे तो हमारा काम बन सकता है ना, चलो देख लेते हैं। सो फाइव जी माइनस का two T is equals to five A dash, this can be written as t minus का four G is equals to A dash में कन्वर्ट कर लें दोनों इक्वेशन को, हमारे लिए इजी रहेगा। ए की जगह टू ए डैश पुट करते हैं, it will be your eight A dash. So एक काम करो, यहां से टी का वैल्यू निकाल लीजिए, it comes out be four G plus eight A dash. So tension T मिल गया four G plus eight A dash. अब यहां पे हमारा काम हुआ आसान, क्या करेंगे बोलो तो, four G plus eight A dash है तो यहां पे देखो इस टी को उठा के यहां पे पुट कर देते हैं तो five G minus two times of four G plus eight A dash बन जाएगा। सो बनेगा फाइव जी माइनस का टू इंटू टी, टी की जगह four G plus eight A dash is equals to five A dash. So let's solve this part. Five G minus का एट जी माइनस का sixteen A dash is equals to five A dash. So minus का three G is equals to twenty one A dash. So A dash comes out be minus का three G by twenty one. This can be written as how much, क्या बनेगा ये, माइनस का G by seven. So A dash जो बनता है माइनस का जी बाई सेवन। अब देखो माइनस का साइन क्या बताता है, माइनस का साइन ये आपको बता रहा है कि भाई जो डायरेक्शन तुमने मानी है उसका उल्टा करो। माइनस का साइन क्या बोलेगा, जो डायरेक्शन तुमने मानी है उसका उल्टा करो। ए डैश तुम नीचे बोल रहे थे ना, ये देखो ए डैश तुमने नीचे की तरफ बोला, इसने बोला ना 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 भैया तुमने जो डायरेक्शन ली है उसका उल्टा होगा। तो तुमने अगर ए डैश नीचे माना है तो इसने बोला ए डैश माइनस का जी बाई सेवन है। सो इसको कैसे लिखोगे, A dash equals to G by seven और डायरेक्शन रहेगी अपवर्ड। डायरेक्शन क्या रहेगी, अपवर्ड। ठीक है, तो माइनस का साइन आपको क्या बताता है कि जो डायरेक्शन आपने मानी है उसका उल्टा कर दो। माइनस का साइन सिर्फ यह बताएगा कि जो डायरेक्शन आपने मानी है उसका उल्टा कर दो। तो अगर आपने ए डैश को नीचे डाउनवर्ड माना था तो माइनस का जी बाई सेवन आ रहा है, यानी कि एक्सेलरेशन ऑफ ब्लॉक बी जो होगा, एक्सेलरेशन ऑफ ब्लॉक बी जो होगा वो ऊपर की तरफ होगा जी बाई सेवन, ये बात बोलता है वो। तो एक्सेलरेशन ऑफ ब्लॉक बी कहां होगा, जी बाई सेवन अपवर्ड होगा। हमने नीचे माना था इसलिए नेगेटिव आंसर आया। चलिए भाई, अब इसके अलावा फिर हम वही बात करेंगे, अगर ए डैश पता चल चुका है तो we know that A equals to two A dash, so A का वैल्यू मिलेगा माइनस का टू जी बाई सेवन। अब माइनस का टू जी बाई सेवन भी हमसे क्या बोलता है, देखो ए को आपने कहां माना था, ऊपर माना था। ए का कहां माना था, ए को ऊपर की तरफ, ये माइनस आ रहा है, दैट मींस यहाँ पे जो वैल्यू मिलेगी ए की, it will be your two G by seven downward, it will be your two G by seven downward. ठीक है, तो यहां पे एक्सेलरेशन था जी बाई सेवन अपवर्ड, यहां पे एक्सेलरेशन है two G by seven downward. तो जो हमने डायरेक्शन मानी थी ऐसा नहीं है, वो हमने गलत मानी, इसलिए वो नेगेटिव साइन आ गया। समझे बात को, समझे ना बात को? नेगेटिव साइन आने का मतलब क्या है कि जो डायरेक्शन आप मान के सॉल्व कर रहे थे वो डायरेक्शन गलत थी, उसका अपोजिट डायरेक्शन आपको कंसीडर करना था। ठीक है, पर हमें तो देख के नहीं पता चलेगा ना कौन कहां जा रहा है, इसको देख के थोड़ी पता लगा। हमने तो नॉर्मल वाला कॉमन सेंस लगाया, बोला ये फाइव केजी का है शायद भारी होगा नीचे आ जाएगा, फोर केजी का है हल्का है तो ऊपर चला जाएगा। हमने तो नॉर्मल सोच लिया यार, हमारी क्या गलती है, हमने तो नॉर्मली सोचा कि फाइव केजी का है भारी है नीचे आएगा, फोर केजी का हल्का है ऊपर चला जाएगा। लेकिन कैलकुलेशन करने के बाद पता चला कि भाई जो तुमने सोचा था गलत सोचा था, वो तुमने ए डैश को नीचे की तरफ माना था, पर जो यहां पे आंसर आया वो माइनस का जी बाई सेवन आया। माइनस का साइन यही बताता है कि इसकी डायरेक्शन ऊपर होगी, जो तुमने डायरेक्शन ली है उसका अपोजिट। सिमिलरली फोर केजी वाले का एक्सेलरेशन ए था which comes out be your minus का टू जी बाई सेवन, जो हमने ऊपर की तरफ एक्सेलरेशन माना था उसने बोला गलत है, डाउनवर्ड में होगा एक्सेलरेशन, सो डाउनवर्ड कर दिया उसका एक्सेलरेशन। क्लियर है पार्ट? ये तुम्हारा ए वाला केस सॉल्व हो गया है। अब बी वाले केस पे आते हैं हम लोग। नोट कर लो इसको जल्दी से।
नोट कर लो इसको जल्दी से। ए वाला केस कंप्लीट हो गया, फिर इसके बाद बी पे आएंगे। हो गया, बहुत बढ़िया। बी वाले को देखो, सो, फिर से वही कहानी लगा देते हैं हम लोग, जितना हमें पता है उसके हिसाब से बोला ये टी डैश, यहां पे टेंशन टी, ये भी टी, ये भी टी, ये भी टी, इधर भी तरफ टी लगेगा, इधर की तरफ टी लगेगा, यहां पे भी और यहां पे भी, क्योंकि पूरी रस्सी सेम है तो सारी रस्सी के अंदर टेंशन टी है, और यहां पे रस्सी चेंज होगी तो टेंशन टी डैश है। इस पुली की बात करो तो पुली की बात करने से मुझे यही पता चलता है कि T dash will be equals to two T again. So pulley क्योंकि मासलेस है तो T dash will be equals to two T. So T dash अगर टू टी है तो इसका एक्सेलरेशन मैंने फिर से नीचे की तरफ मान लिया, ऐसे ही एक्स्ट्रा दिमाग लगाते हुए जा रहे हैं हम लोग, ए डैश, इसका एक्सेलरेशन मैंने इधर मान लिया ए। सो देखो भाई, टी डैश ऊपर ए डैश नीचे, टी इधर ए बी इधर, तो सेम फॉर्मूला लगेगा, T A cos zero, T dash A dash cos one eighty degree. T dash ऊपर ए डैश नीचे, एंगल बन रहा है वन एटी डिग्री का, so T dash A dash cos one eighty degree, और यहां पे देखो टी इधर की तरफ ए भी इधर की तरफ, तो T A cos zero degree is equals to zero. तो फिर से सेम रिलेशन आएगा एक्सेलरेशन में, यानी कि फाइव के जी का और फोर, टू के जी का जो बॉक्स है उनका एक्सेलरेशन सेम आएगा। उसको मास से अभी मतलब नहीं है, कोई मास से मतलब नहीं है, उसको टेंशन और एक्सेलरेशन से मतलब है सिर्फ। तो टेंशन और एक्सेलरेशन देख लिया, सेम आ रहा है। अब हम इधर आएंगे, मास को भी सॉल्व करेंगे। ए का वैल्यू फाइंड करते हैं, ए डैश का वैल्यू फाइंड करते हैं, तो फिर से वही कहानी बनेगी। आ जाओ सॉल्व करते हैं। ऊपर है हमारे पास टू के जी का बॉक्स, टेंशन टी लग रहा है, एक्सेलरेशन ए आ रहा है। This is of your two K G box. यहां पे एक फाइव के जी का बॉक्स है हमारे पास में, टेंशन टी डैश ऊपर लग रही है और मैंने अज्यूम किया है कि इसका एक्सेलरेशन ए डैश नीचे की तरफ है, and this will be on the gravity five G. ठीक है, यही बात है, देख लो एक बार फटाफट से। फाइव जी नीचे लगेगा, टी डैश ऊपर, ए डैश नीचे, टेंशन टी इधर, ए इधर, और ये टू के जी का है। सॉल्व करते हैं, इसकी इक्वेशन बनेगी T is equals to two A, इसके लिए इक्वेशन बनेगी फाइव जी माइनस का T dash is equals to five A dash, और ए का वैल्यू जो है वो two times of A dash है। सो यहां पे पुट कर देते हैं two times of two A dash, four A dash. तो टेंशन आपका फोर ए डैश आ रहा है। So this can be written as five G minus का two T is equals to five A dash, five G minus का टू इंटू टी की जगह मैं फोर ए डैश पुट कर रहा हूं, four A dash is equals to five A dash.
कोई रॉकेट साइंस नहीं है, सिंपल कैलकुलेशन है। टी डैश की जगह टू टी पुट किया, टी की जगह फोर ए डैश पुट किया। Now let us solve this part. तो यहाँ पे फोर टू जा एट बनेगा, एट उधर चला जाएगा, तो five G is equals to eight A dash plus five A dash. So five G is equals to eighteen, thirteen A dash. So the value of A dash comes out be five G by thirteen. A dash का वैल्यू मिल गया five G by thirteen, A का वैल्यू मिलेगा two times of A dash, so A का वैल्यू मिलेगा ten G by thirteen. Positive values मिल रही है कि इस बार? हाँ सर, इस बार पॉजिटिव मिली है, इस बार नेगेटिव नहीं मिली, इस बार पॉजिटिव वैल्यूज मिली है। और ये हमें बताता है कि जो डायरेक्शन हमने मानी है वो बिल्कुल करेक्ट है। पॉजिटिव साइन क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि जो डायरेक्शंस आपने कंसीडर की है बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है उसमें। नेगेटिव साइन आएगा तो वो रिप्रेजेंट करता है कि जो डायरेक्शन आपने ली है उसका उल्टा डायरेक्शन कंसीडर कीजिए। आंसर आपका पॉजिटिव है, पॉजिटिव साइन यही रिप्रेजेंट करता है कि जो डायरेक्शंस आपने कंसीडर की है वो बिल्कुल करेक्ट है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सो ए डैश को लिखोगे डाउनवर्ड और ए को लिखोगे फॉरवर्ड। ए के लिए डायरेक्शन क्या लिखोगे? फॉरवर्ड, और इसके लिए लिखोगे डाउनवर्ड। ठीक है, क्लियर है पार्ट? नोट कर लीजिए इसको, इसको नोट कर लो। देखो ये वाला पार्ट नोट करने की जरूरत है क्या तुम लोगों को? इसको भी नोट करना है तो कर लो, बाकी ये तो पुरानी वाली कहानी चल रही फिर से, कोई भी नई बात नहीं है इसमें। हाँ, इसमें भी वही रिलेशन है T dash equals to two T वाला, और उसके बाद तो आगे की कहानी है सारी जो भी है। लो भाई नोट कर लो जल्दी से, हो गया ना नोट? वीडियो पॉज करके नोट किया करो, ओके। अब हम बढ़ते हैं हमारे थर्ड केस की ओर। जो थर्ड केस हमारा बोलता है कि ये वन केजी का है, टू केजी का है, और अगर एक में टेंशन टी मान लूं मैं, तो इस पूरी रस्सी में टेंशन हर जगह सेम होगा, क्योंकि जो रस्सी हमने मानी है वो मासलेस मानी है, और किसी भी मासलेस रस्सी के अंदर टेंशन जो होता है वो हमेशा सेम रहता है। तो फिर से इस पुली के पास देखोगे तो जितना फोर्स नीचे लग रहा है उतना फोर्स ऊपर लग रहा है, तो यहां पे भी बोलूंगा T dash is equals to two T, ये वैलिड है। पुली के पास में T dash equals to two T valid है। अब देखो फिर से वही बात आ गई कि यार अगर मैं बोलूं कि ये टू केजी का बॉक्स है, तो मैं ना एक्स्ट्रा दिमाग लगा रहा हूं अपना, ठीक है, मैं एक्स्ट्रा दिमाग लगा रहा हूं अभी। मैंने बोल दिया कि मान लो यार ये नीचे की तरफ जा रहा है, ऐसे ही मेरी मर्जी, मैंने मान लिया खुद से।
मानने में क्या जा रहा है यार, अगर गलत होगा तो साइन नेगेटिव आ जाएगा बस। समझे बात को? आपकी जो मर्जी पड़े आप वो डायरेक्शन मान लीजिए, क्योंकि एंड में वो माइनस का साइन आपको बता देगा कि जो डायरेक्शन आपने मानी थी वो करेक्ट है या नहीं। तो कोई सी भी डायरेक्शन कंसीडर कीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एट द एंड जब आप सॉल्व करोगे तो नेगेटिव साइन आ जाएगा अगर गलत डायरेक्शन ली होगी तो। सो 2 केजी वाले का मैंने नीचे मान लिया और 1 केजी का ऊपर मान लिया, फिर से रिलेशन यही आएगा, चेक कर लो भले से, ठीक है। रिलेशन फिर से यही आना है, भले से चेक कर लो, समीशन टी डॉट ए लगा लेना, माइनस का टी ए प्लस का T dash A dash. So T A equals to T dash A dash, T dash की जगह टू टी पुट करोगे तो फिर से वही बात आ गई, A equals to two A dash. Same relation लगेगा अभी भी एक्सेलरेशन का, वो अलग बात है। अब इनका एक एफबीडी बना लेते हैं, ये वन केजी टू केजी, इनका एफबीडी बनाता हूं मैं यहाँ पे। सो, एक है हमारे पास वन केजी का बॉक्स, एक है मेरे पास टू केजी का बॉक्स, और दोनों के लिए हम इसको सॉल्व करते हैं। सो वन केजी वाले पे जो टेंशन लग रहा है it will be your T dash, और नीचे की तरफ लगेगा वन जी। टू केजी वाले पे नीचे की तरफ लगेगा टू जी और ऊपर की तरफ टेंशन लग रहा है टी। मैंने माना है कि इस बार इसका एक्सेलरेशन नीचे है और इसका एक्सेलरेशन ऊपर है। टी डैश एक्सेलरेशन ऊपर, टी का एक्सेलरेशन नीचे की तरफ, ठीक है। नाउ अब यहां से इसको सॉल्व करेंगे। सो टी डैश माइनस का one G is equal to one A dash, इसको सॉल्व करेंगे तो बनेगा टू जी माइनस का T is equal to two A, और रिलेशन कहता है A equals to two times of A dash. So एक काम करो, ए की जगह टू ए डैश कर दीजिए, तो टी डैश की जगह टू टी माइनस का G is equals to A dash, ये इक्वेशन बनती है, और यहां बनता है टू जी माइनस का T equals to two into A की जगह टू ए डैश पुट कर देता हूं। सो टू जी माइनस का T equals to four A dash, so T का वैल्यू मिलेगा two G minus four A dash. यहां से टू टी का वैल्यू मिलता है जी प्लस ए डैश, इस टी को उठा के यहां रख देते हैं, तो two times of two G minus का four A dash is equals to G plus A dash. या फिर एक काम करो, इसको इक्वेशन नंबर वन बोल देते हैं, इसको इक्वेशन नंबर टू बोल देते हैं। तो इक्वेशन नंबर टू से इक्वेशन नंबर वन में टी का वैल्यू पुट कर देते हैं। Put values, put value of T from equation two in equation one. So यहां पे टी का वैल्यू पुट करेंगे, so two times of two G minus four A dash That will be equals to g plus a dash. So 4g minus का 8a dash is equals to g plus a dash. G इधर जाएगा तो 4g minus का g is equals to 8a dash plus का a dash and it comes out be your 3g is equals to 9a dash. So value of a comes out be g by 3. सही समझे? सिंपल है ना, नॉर्मल कैलकुलेशन की है बस हमने, नॉर्मल कैलकुलेशन की है। जहां पे a था वहां पे 2a dash लिख दिया, जहां पे t dash था वहां पे 2t लिख दिया। ये भी इक्वेशन t और a dash में कन्वर्ट करी, ये इक्वेशन भी t और a dash में कन्वर्ट करी। T का वैल्यू यहां से उठा के यहां पे पुट कर दिया, सॉल्व करा, a dash मिलता है g by three, क्योंकि थ्री जी बाई नाइन यानी कि g by three होता है। सो a का value two times of a dash होता है, a का value two times of a dash होता है, तो two times of g by three, two g by three is the answer. So यहां पे दोनों ब्लॉक्स के लिए मैंने एक्सेलरेशन निकाल दिया है और दोनों ही पॉजिटिव आ रहे हैं। That means मैंने जो डायरेक्शन कंसीडर करी थी वो बिल्कुल करेक्ट थी। अगर यहां पे नेगेटिव आता तो ये रिप्रेजेंट करता है कि जो डायरेक्शन मैंने मिली थी वो गलत थी, उसका अपोजिट डायरेक्शन कंसीडर करना है। अगर ये पॉजिटिव आते हैं that shows कि मेरी डायरेक्शन जो मैंने कंसीडर की थी बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट है, वो कोई दिक्कत वाली बात नहीं उसमें। तो एक काम करो, इसको जल्दी से नोट कर लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। कर लिया नोट तुम लोगों ने? समझ आ गई कहानी? सिंपल है ना, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, सिंपल सी बात है। पहले एक्सेलरेशंस के बीच में रिलेशन निकालो, उसके बाद में जस्ट इन इक्वेशंस को सॉल्व करके नॉर्मल इंडिविजुअली उनके एक्सेलरेशंस फाइंड आउट कर लीजिए। चलिए जी, बहुत बढ़िया। तो this is all about the question number 34 and उम्मीद करता हूं जो चीजें मैं करा रहा हूं, जो मैं बता रहा हूं क्वेश्चंस यहाँ पे सब क्लियर हो रहे होंगे, ओके। एंड uh, अगर फिर भी लगता है तो please find the acceleration of 500 gram block in the figure. अब यहाँ पे फिगर में आपको 500 ग्राम का जो ब्लॉक दिख रहा है उसका आपको एक्सेलरेशन फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो कैसे करोगे इसको सॉल्व? तो क्या कर सकते हो, यहाँ पे अलग अलग दो रस्सियां दिख रही है तो दो अलग अलग टाइप के टेंशन आएंगे। मान लीजिए मान लीजिए कि यहां पे जो टेंशन आएगा it will be your T1, यहां पे जो टेंशन आएगा it will be your T2। अब जरा एक्सेलरेशन फाइंड करके देखो क्या होगा। फटाफट से वीडियो को पॉज करो, खुद से ट्राई करो, देखो एफबीडी बना के ट्राई करना इसको, ठीक है। कर लिया ट्राई, हो गया सॉल्व, मैं कराऊं क्या सॉल्व, अब आ जाओ भाई। सो, जैसा कि मैंने कहा सबसे पहले हम बनाएंगे एक free body diagram and according to the free body diagram ये 500 ग्राम्स का बनाता हूं। सो, ये है मेरा 500 ग्राम का एफबीडी। अच्छा, एक 500 ग्राम है, इनको किलोग्राम्स में कन्वर्ट कर लेते हैं, तो ये तो बनेगा 0.5 केजी, ये बन जाएगा 0.00 0.05 केजी, सही है ना। 50 अपॉन 1000 करोगे तो 0.05 आएगा, और ये 100 ग्राम्स है तो ये हो जाएगा 0.1 केजी। सो 100 डिवाइडेड बाय 1000 करोगे तो ये केजीज में मैंने इनकी वैल्यूज लिख दी है। हम केजी वाली को कंसीडर करेंगे, नहीं तो क्या होगा आगे चल के जब हम एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी लगाएँगे तो कभी कभार ये ग्राम जो है वो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी के साथ कंफ्यूजन कर देता है, ठीक है। तो ऐसी चीजों का थोड़ा सा ध्यान रखो, ये बहुत <clears throat> वो बोलते हैं ना एक माइनर वाली बातें जो कोई कंसीडर नहीं करता है, लोग बोलते हैं अरे इससे क्या फर्क पड़ता है, लेकिन कभी कभार इससे कैलकुलेशन मिस्टेक हो जाती है। सो 0.5 केजी का हमने लगाया 0.5 जी, नीचे की तरफ लगेगा, it is the acceleration due to gravity. यहां पे टेंशन T2 है, यहां पे टेंशन T2 है, तो यहां पे भी ऊपर की तरफ टेंशन T2 लगेगी, <clears throat> ठीक है। चलो जी, ये हो गया हमारा 0.5 केजी का। अब ये 0.05 केजी के लिए भी बना लेते हैं। सो यहां पे बना रहा हूं 0.05 केजी को, नीचे की तरफ लगेगा 0.05 जी, जी बोले तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, ऊपर लगेगा टेंशन T1। बहुत बढ़िया। बात करते हैं ये 0.1 केजी वाले बॉक्स की। सो 0.1 केजी वाले बॉक्स को भी बना लेते हैं यहाँ पे। सो this will be 0.1 KG वाला डब्बा, पीछे की तरफ लगेगा टेंशन T2, आगे की तरफ लगेगा tension T1, and yes 0.1 KG वाले का भी आगे की तरफ एक एक्सेल आएगा, it will be your mg sin theta. जानते हो ना ये वाली बात तो, कि अगर आपके पास में कोई सिनेरियो ऐसा आ जाए जिसमें एक इंक्लाइन प्लेन पे एक बॉक्स तुम्हारे पास रखा हुआ है, सो अगर ये एंगल ऑफ इंक्लिनेशन थीटा है, so you know better it will be your mg acting in the downward direction. This will be your mg का कॉस थीटा वाला कंपोनेंट, ये थीटा हो गया, it will be your mg cos theta, और इधर की तरफ आता था mg sin theta. तो ये बात तो बहुत अच्छे से जानते हो तुम लोग, कोई मतलब रॉकेट साइंस नहीं है इसमें, ठीक है। तो एक mg sin theta इस बॉक्स के ऊपर भी लगेगा, तो हमने लगा दिया यहां पे कितना है 0.1 g sin 30, 0.1 g sin 30 degree, क्योंकि यहां पे एंगल ऑफ इंक्लिनेशन 30 है तो 0.1 g sin 30 यहां पे लग गया। अब इनके एक्सेलरेशन के बारे में जरा बातें कर लेते हैं। मैंने देखा कि ये 0.05 g है, ये 0.05 g ये भी बनेगा, तो अभी मिला के वहां पे 0.5 g को बैलेंस नहीं कर पाएगा। सो, अभी भी देख लो <clears throat> अभी भी देख लो यहां पे क्या हो रहा है, 500 ग्राम्स है, यहां पे 100 ग्राम्स है, ये 50 ग्राम्स है, भारी ये वाला साइड है ना, तो इसको एक्सेलरेट नीचे की तरफ करवा देता हूं। सो मैंने बोला लो भाई ये एक्सेलरेट हो रहा है ऐसे ऐसे।
<coughs> सॉरी, अगर ये नीचे की तरफ एक्सेलरेट होगा, अगर ये नीचे की तरफ एक्सेलरेट होगा तो ये पीछे की तरफ जाएगा इधर, और ये वाला ब्लॉक ऊपर की तरफ जाएगा। जाएगा कि नहीं जाएगा? अगर ये 500 ग्राम का बॉक्स नीचे जाएगा तो ये ऊपर जाएगा और ये 50 ग्राम्स भी ऊपर जाएगा। सो इनके एक्सेलरेशंस अकॉर्डिंगली हम डिफाइन कर देते हैं। So this will be the acceleration A, this will be the acceleration A. I think clear हो गई कहानी अभी तो तुम लोगों को। अब इक्वेशंस बन चुकी है, इक्वेशन बना के सॉल्व कर दो। मुझे पता है कुछ बच्चे बहुत इंटेलिजेंट है, उन्होंने शॉर्ट ट्रिक लगाई होगी, क्वेश्चन सॉल्व किया होगा और आंसर आया होगा। कोई बात नहीं, मैं भी बताऊंगा वो भी, तो सबर करो, सबर का फल मीठा होता है। सो इक्वेशन बनेगी टी वन माइनस का zero point zero five G is equals to zero point zero five A. अब तुम सोच रहे होंगे कि सर जब टेंशन चेंज हो गया है तो एक्सेलरेशन सेम क्यों आ रहा है? जब टेंशन ही चेंज हो गया तो एक्सेलरेशन सेम क्यों आ रहा है? It is because of the reason कि यहां पे जो स्ट्रिंग आप लेते हो वो इनएक्सटेंसिबल होती है, और इनएक्सटेंसिबल स्ट्रिंग के केस में we must say कि एक्सेलरेशन हर ब्लॉक का सेम है। नो डाउट टेंशन चेंज हुआ, लेकिन रस्सी तो इनएक्सटेंसिबल है ना, जितना लेंथ इसका है ये तो कभी खत्म नहीं होगा, ये नीचे जाएगा ये ऊपर आएगा, तो भाई ये भी तो इसको पीछे की तरफ खींचेगा। आगे T1 वाली जो रस्सी है जिसमें टेंशन T1 है वो भी इनएक्सटेंसिबल है, तो अगर ये ऊपर जाएगा तो डेफिनेटली ये बॉक्स भी ऊपर ही जाएगा सेम एक्सेलरेशन से। सो हमने बोला कि भाई साहब जितने एक्सेलरेशन से 0.5 केजी नीचे जाएगा, because ये T2 वाली रस्सी जो है इनएक्सटेंसिबल है, तो ये बॉक्स भी पीछे जाएगा ए एक्सेलरेशन से। अब अगर ये 100 ग्राम्स का बॉक्स पीछे जाता है ए एक्सेलरेशन से, तो ये T1 वाली रस्सी इनएक्सटेंसिबल है, तो ये भी सेम एक्सेलरेशन से ऊपर जाएगा। तो यहां पे तीनों का एक्सेलरेशन तो सेम है, because string जो होती है वो इनएक्सटेंसिबल होती है। सेकंड वाले के लिए जब हम इक्वेशन लिखेंगे, so the equation comes out be like this, T2 minus T1 minus का 0.1 g sin 30 is equals to mass इसका 0.1 into A. थर्ड वाले के लिए इक्वेशन लिखेंगे 0.5 g माइनस का T2 is equals to 0.5 A। ठीक है, चलो यहां से T1 निकालो, वहां से T2 निकालो, बीच वाली इक्वेशन में पुट कर दो। तो यहां से T1 का वैल्यू मिलेगा 0.05 g plus 0.05 A, equation number 1। यहां से T2 का वैल्यू मिलेगा 0.5 g minus 0.5 a. This will be your equation number 2. So equation number 1 और इक्वेशन नंबर 2 से वैल्यूज उठाइए और इक्वेशन नंबर 3 में पुट कर दीजिए। सो, इसको मैं इक्वेशन नंबर 3 मान लेता हूं। चलो आ जाओ आगे, इसको हम ब्लैंक स्पेस में सॉल्व कर लेते हैं। So the part says from equation number 1 and 2 put in equation 3। From equation 1 and 2 put values in equation number 1, oh sorry 3. From equation number 1 and 3, uh, 1 and 2 put the values in equation number 3. तो आपको क्या कंडीशन मिलेगी देख लो भाई, T2 minus T1 equals to 0.1 G sin 30 को उसके पास भेज देते हैं। So it comes out be T2 minus T1 minus का 0.1 G sin 30 is equals to 0.1 A. उधर भेज दीजिए। So T2 minus T1 is equals to 0.1 G sin 30 1 by 2 होता है, प्लस का 0.1 A हो गया। T2 की जगह पे हम पुट करेंगे 0.5 G minus का 0.5 A, T2 की जगह 0.5 G minus का 0.5 A। So T2 की जगह 0.5 G minus का 0.5 A minus T1 की जगह पुट करेंगे 0.05 G plus 0.05 A, 0.05 G plus 0.05 A। ये क्या बन जाएगा, one by two, zero point zero five G plus zero point one A. सही बात है। चलिए भाई, जी वाले को अलग कर लीजिए, ए वाले को अलग कर लीजिए, आपको आपका आंसर मिल जाएगा। तो 0.5 जी का वैल्यू मैं 10 ले लेता हूं, माइनस का 0.5 ए। क्या एक काम करो, जी के फॉर्म में लिखते हैं पहले इसको, है ना, पहले इसको जी के फॉर्म में लिखते हैं। तो 0.5 G minus 0.5 A minus 0.05 G minus 0.05 A is equals to 0.05 G plus का 0.8। सो ये माइनस का 0.5 ए माइनस का 0.05 ए उधर भेज दीजिए और ये 0.05 जी को इधर ले आइए। सो 0.5 जी माइनस का 0.05 जी, ये प्लस का है इधर आएगा माइनस का बन जाएगा, माइनस का 0.05 जी इज इक्वल्स टू ये 0.5 ए, 0.05 ए उधर जाएगा तो 0.5 A plus 0.05 A plus 0.1 A.
<clears throat> सही है, तो ये हो जाएगा कितना, 0.5 जी माइनस का ये 0.1 बन जाएगा, 0.05 और 0.05 0.1 बनता है, और इसको सॉल्व करोगे तो 0.6 प्लस 0.65 बन जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो let us solve this on the next page. तो हो जाएगा 0.5 जी माइनस का 0.1 a g is equals to, अब तुम सोच रहे होंगे 0.1 कहां से आ गया, इन दोनों का ऐड कर लीजिए, 0.05 और 0.05, तो 0.05 प्लस 0.05, 5 5 10 होते हैं, एक इधर आएगा तो 0.1 बन गया ना। तो मैंने दोनों को ऐड किया, माइनस को बाहर निकाला, माइनस का साइन बाहर निकाल दिया, दोनों को ऐड कर दिया, और इनको भी ऐड कर लीजिए, तो 0.5, 0.05, 0.1 तीनों को ऐड कर लेते हैं। ये 5 इधर आ जाएगा, 5 और 1 6 होता है, तो 0.65 ये होता है। सो ये बनेगा 0.5 माइनस का 0.1, ये बनेगा 0.65 ए। तो इसको नेक्स्ट पेज पे ही सॉल्व कर रहे थे हम लोग, 0.65 ए, सो बनेगा 0.4 g is equal to 0.65 A. So A का वैल्यू मिलता है 0.4 g divided by 0.065। So A का वैल्यू मिलेगा 40 g divided by 65। A का वैल्यू मिल जाएगा 40 g divided by 65। A का वैल्यू मिलेगा 5 8 ज़ा 40 एंड 5 से 13 times. This is the final answer. So जो एक्सेलरेशन आपको मिलेगा 500 ग्राम बॉक्स का, it will be your 8 g by 13। कहां जा रहा है? डाउनवर्ड डायरेक्शन में। नोट कर लीजिए इसको। तो एक काम करो, यहां से नोट करना शुरू करो। पहले ये तीन इक्वेशंस बनाएंगे, तीन इक्वेशंस बनाने के बाद हम इसको फर्दर सॉल्व करेंगे। सो, पहले तो तीन इक्वेशंस बना ली तुम लोगों ने, बना ली क्या? पक्का? ओके। अब तीन इक्वेशंस बनाने के बाद तुम आओगे यहां पे, इक्वेशन नंबर 1 और 2 से वैल्यूज उठाओ और 3 में पुट कर दो, सॉल्व करो। सॉल्व करते हुए चल रहे आगे बस हम लोग। अपनी कैलकुलेशन छुपा लेना, अपनी कैलकुलेशन कभी किसी को नहीं दिखाते हैं ना। हो गया नोट? ये भी कर लो फटाफट से, ठीक है। तो ये इतनी मेहनत करने की जरूरत क्या थी सर हमें, हम शॉर्ट ट्रिक से सॉल्व कर सकते थे। तो आ जाओ शॉर्ट ट्रिक से भी देख लेते हैं इसको। तुम्हारी शॉर्ट ट्रिक क्या बोलती है? शॉर्ट ट्रिक बोलती है कि यार तुम सिर्फ एक्सटर्नल फोर्सेस को कंसीडर करो या फिर ड्राइविंग फोर्स को कंसीडर करो। एक्सेलरेशन क्या है? Acceleration is net external force बोल लीजिए या फिर बोल लीजिए नेट ड्राइविंग फोर्स।
divided by total mass, divided by total mass. So या तो बोलो नेट एक्सटर्नल फोर्स या तो बोलो net driving force divided by total mass. अब यहां पे ध्यान से देखना ड्राइविंग फोर्सेस में कौन कौन है। मैं सितारे चमका रहा हूं उसके ऊपर, जो हमारे ड्राइविंग फोर्सेस है, जो भी हमारे ड्राइविंग फोर्सेस है मैं उनके ऊपर सितारे चमका रहा हूं। 0.05 G, 0.1 G sin 30 और 0.5 जी। बड़ा कौन है? 0.5 जी बड़ा है, बाकी सब तो अपोजिट डायरेक्शन में है मोशन के। मोशन की डायरेक्शन में कौन है? 0.5 जी है, बाकी के सब तो मोशन के अपोजिट डायरेक्शन में है। सो मोशन के डायरेक्शन में है 0.5 जी, बाकी सब अपोजिट में है, तो बाकी सबको माइनस में लिखेंगे। So the value of acceleration comes out be 0.5 g, ये in the direction of motion है, माइनस का 0.1 g sin 30 degree minus का 0.05 g divided by total mass. Total mass कितना है आपके पास में? एक है 0.5, एक है 0.1 और एक है 0.05। तो 0.5 plus 0.1 plus 0.05, 0.5 plus 0.1 plus 0.05। जो फोर्सेस मोशन की डायरेक्शन में है मैंने उसको लिया है पॉजिटिव, जो force opposite to the direction of motion है उसको मैंने लिया है नेगेटिव। ड्राइविंग फोर्स की यही कंडीशन है। तो सॉल्व करते हैं, एक्सेलरेशन का वैल्यू 0.5 g माइनस का 0.05 g माइनस का 0.05 g divided by 0.65। सो ए का वैल्यू बनेगा कितना? ये 0.1 बन जाएगा फिर से, and it comes out to 0.4 g divided by 0.65. Solve this part, 40 g divided by 65 और 5 से काट देना, 5 8 40 होता है, so 8 g by and 13 5 65, so this is the value of acceleration. ठीक है, तो कहां इतनी मेहनत कर रहे थे इक्वेशन बनाने में? अगर तुम्हें पता है that acceleration is equal to the net driving force upon total mass, चुटकियों में आंसर आएगा तुम्हारा। नोट कर लीजिए इसको, this is your short trick part, और ये कंप्लीट मेथड तो मैंने बता ही दिया था। ठीक है, तो शॉर्ट ट्रिक से कैसे सॉल्व करना है ये फॉर्मूला याद रखो। या तो बोलो नेट एक्सटर्नल फोर्स या फिर बोलो नेट ड्राइविंग फोर्स। ड्राइविंग समझ नहीं आता है तो एक्सटर्नल बोलो। एक्सटर्नल बोलने की कहानी क्यों बोल रहा हूं मैं? बिकॉज ऑफ द रीजन ये जो टेंशन होता है ये रस्सी के अंदर लग रहा है, एंड वी नो बेटर, जो अंदर की बातें हैं वो एक्सटर्नल में नहीं आती, वो इंटरनल में आती है। सो, यहां पे tension T1 and T2 are the internal forces, not the external forces. Got it? इसलिए हम टेंशन को कंसीडर नहीं करते। अपार्ट फ्रॉम दिस, जो भी हमारे ग्रेविटेशनल फोर्सेस है वो एक्सटर्नल में थे, इसलिए हमने उनको कंसीडर करा। In the direction of motion जो फोर्स होगा पॉजिटिव होगा, opposite to the direction of motion, this is the direction of motion and the force is acting in the opposite direction of motion, ऐसे फोर्सेस को हम नेगेटिव लेते हैं।
मोशन ऊपर हो रहा है, फोर्स नीचे लग रहा है, नेगेटिव जाएगा। तो in the direction of motion positive, बाकी के forces negative, divided by total mass. Solve करा, ये तीन स्टेप्स में तुम्हारा आंसर कंप्लीट हो जाता है यहाँ पे। So this is all about the question number 35। उम्मीद करता हूं समझ आ गया होगा। नोट तो कर ही लिया तुम लोगों ने, है ना? बहुत बढ़िया। So this is all about the question number 35। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 36 पे आ जाते हैं फटाफट से। So question 36 says a monkey of mass 15 kg is climbing on a rope with one end fixed to the ceiling. If it wishes to go up with an acceleration of 1 meter per second square, how much force should it apply on the rope? If the rope is 5 meter long and the monkey starts from the rest, how much time it will take to reach the ceiling? So भाई बहुत ही प्यारा सवाल, HC Verma में फिर से हमें वही दिखता है, मंकी वाले प्रॉब्लम्स अच्छे आते हैं ना बहुत। यस, सो यार मैं एक डायग्राम बना देता हूं क्योंकि तुम्हारे दिमाग की बत्ती जल जाएगी और क्वेश्चन इजीली सॉल्व कर सकोगे। सो यहां पे सीलिंग से एक रस्सी लटका रखी है, रस्सी से एक बंदर है लटका हुआ। देखो भाई मुझे ना बंदर बनाने नहीं आता है, तो थोड़ा भावनाएं समझ जाना कि बंदर की ही फीलिंग आए बस तुम लोगों को, ठीक है। हाँ, अब क्या होगा कि ये बंदर जो है वो, इसका मास 15 केजी का है, तो इस बंदर का मास है 15 केजी का, और बोला गया है कि ये ऊपर जाना चाहता है और ये जाना चाहता है ऊपर 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से, तो ये ऊपर जाना चाहता है with an acceleration of 1 metre per second square. How much force should it apply on the rope? तो ये रोप के ऊपर कितना फोर्स लगाएगा जिससे कि ऊपर ये 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से जा पाएगा? सोचो जरा, सोच लिया? मैं बताऊं? चलिए जी, सोच लिया होगा तो मैं बता देता हूं कि जब भी तुम्हें किसी रस्सी के ऊपर चढ़ना है तो तुम फोर्स लगाते हो। And you know the best part of the tension is कि at the point of application, at the point of application जितना फोर्स आप लगा रहे हो उतना ही टेंशन रस्सी के अंदर भी आता है। जानते हो ना ये बात? रस्सी को पकड़ के खींचोगे तो रस्सी को पुल करते टाइम पे तुम्हारे हाथ पे जितना फोर्स तुम रस्सी पे लगाओगे, जितना फोर्स तुम रस्सी पे लगाओगे उतना ही टेंशन रस्सी के अंदर भी आएगा। तो अगर ये मंकी रस्सी को पुल करता है नीचे की तरफ एफ फोर्स से, तो यहां पे रस्सी में टेंशन टी जो होगा वो एफ फोर्स के बराबर ही होगा। So at the point of application, यहां पे अगर मैं बात करूं उस पर्टिकुलर पॉइंट की जहां पे फोर्स लगाया जा रहा है, तो जितना फोर्स आप रस्सी पे लगाओगे उतना ही टेंशन रस्सी में भी आ जाएगा। समझते हो ना बात तो? सो, भाई ठीक है, अब मुझे टेंशन की कहानी पता चल चुकी है। जरा मंकी का एफबीडी तो बना दो। मंकी का एफबीडी बनाते हैं। एफबीडी क्या बोलेगा हमसे? एफबीडी बोलता है कि भाई साहब रुको बताते हैं क्या बोलते हैं।
एफबीडी बोलते हैं कि ये रहा तुम्हारा वो मंकी, मंकी के ऊपर रस्सी ने टेंशन लगाया टी, बिकॉज मंकी ने रस्सी के ऊपर फोर्स लगाया एफ। मंकी ने रस्सी के ऊपर एफ फोर्स लगाया तो बदले में रस्सी ने भी टेंशन लगा दिया, तो मंकी के ऊपर लगा टेंशन। मंकी का खुद का मास था 15 केजी, तो लगा 15 जी नीचे। मंकी ऊपर जाना चाहता है 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से। बोलो जरा, भावनाएं समझ आ गई होगी अब तो। मंकी का एफबीडी बना दिया मैंने, इस मंकी का एफबीडी बना दिया। मंकी के ऊपर ग्रेविटी लग रहा है 15 जी नीचे की तरफ, मंकी के ऊपर टेंशन लग रहा है ऊपर, ये टेंशन रस्सी लगा रहा है मंकी के ऊपर। अब तुम बोलोगे कि सर रस्सी मंकी के ऊपर टेंशन क्यों लगा रहा है? Because of the reason monkey ने रस्सी को पकड़ के खींचा था, मंकी ने रस्सी को पकड़ के खींचा, तो according to the Newton third law for every action there is always equal and opposite reaction. Monkey ने रस्सी को नीचे की तरफ फोर्स लगाया, बदले में रस्सी ने मंकी को ऊपर की तरफ फोर्स लगाया, टेंशन। अब ये पार्ट तो सॉल्व करना तुम्हें आता ही होगा। हमने बोला at the point of application, at the point of application tension will be equal to the force. तो टेंशन लिखो या फोर्स लिखो एक ही बात है, यानी अगर आप टेंशन फाइंड कर लोगे तो आपको फोर्स पता चल जाएगा जो मंकी लगा रहा था रस्सी के ऊपर। दो कॉन्सेप्ट लग गए ना यहाँ पे, एक तो एक्शन रिएक्शन वाला लग गया और एक तुम्हारा नॉर्मल एफबीडी वाला जो। चलो भाई ट्राई करो इसको, किया ट्राई, समझ आया कुछ? सिंपल इक्वेशन बन चुकी है। तो t माइनस का 15g is equals to 15a। अब क्वेश्चन में बोला गया है एक्सेलरेशन 1 लेना है, सो t माइनस का 15, g का वैल्यू मैं 10 ले लेता हूं, is equals to 15 into 1। G का value just for the calculation purpose मैं यहां पे 10 ले रहा हूं, सो उससे मेरा कैलकुलेशन थोड़ा इजी हो जाएगा उससे। So solving this part, so t minus का 150 is equals to 15, so 150 उधर जाएगा तो प्लस का बन जाएगा, so t will be 150 plus का 15। Solve this part, the value of tension comes out be 165 newton. इतना टेंशन रस्सी जो है मंकी के ऊपर लगा रहा है। So we know better since tension will be equal to the force applied by the monkey on the string. Tension is equal to the force applied by the monkey on the string. So therefore जो मंकी ने फोर्स लगाया it will be of 165 newton. Monkey ने जो फोर्स लगाया है रस्सी के ऊपर वो कितना है 165 न्यूटन। चलिए भाई पहला पार्ट हमारा क्लियर हो गया। अब सेकंड पार्ट में बोलता है कि अगर ये मंकी रेस्ट से चलना शुरू करे, अगर ये मंकी रेस्ट से चलना शुरू करे तो इसको कितना टाइम लगेगा सीलिंग तक पहुंचने में। सीलिंग से मंकी का जो डिस्टेंस है it will be of five metre. Ceiling से मंकी का जो डिस्टेंस है वो है 5 मीटर का। तो मंकी ने रेस्ट से चलना शुरू किया था, ऊपर की तरफ एक्सेलरेशन है 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर का, तो कितना टाइम लगेगा?
इतने टफ क्वेश्चन आ जाते हैं ना कभी कभार तो दिमाग खराब हो जाता है ना इतने टफ क्वेश्चंस में। So using the equation s equals to ut plus half at square. Now you know better कि भाई इनिशियल वेलोसिटी उसकी जीरो है because उसने रेस्ट से चलना शुरू किया था। जब उसने रेस्ट से चलना शुरू किया so the initial velocity is zero, तो s can be written as half at square. S मेरा 5 मीटर का है, हाफ इंटू एक्सेलरेशन 1 है into t square. So the value of t square comes out be 10. So यहां से सॉल्व करेंगे, t का वैल्यू मिलेगा अंडर रूट ऑफ 10 सेकेंड्स। नोट कर लीजिए फटाफट से। हाँ भाई नोट कर लो जल्दी से, फिर आगे बढ़ेंगे अगले सवाल पे। बहुत ज्यादा टफ क्वेश्चन हो गया है ना। समझ आई? समझ में आ गया सबको? कोई ज्यादा रॉकेट साइंस था ही नहीं इसमें ना। कर लिया नोट, बढ़े आगे। चलिए जी बहुत बढ़िया। So let us move on to the next question. Question number 37 हमारा क्या बोलता है, आओ देखते हैं। So according to the question 37, फिर से बंदर आ गया। ओह, इस बार तो डायग्राम भी आया साथ में। A monkey is climb, uh, climbing on the rope that goes over a smooth light pulley. एक बंदर है जो कि किसी रस्सी के ऊपर चढ़ रहा है और ये रस्सी जो है पुली से होते हुए उधर एक मास वाले ब्लॉक के साथ अटैच्ड है। ठीक है, ब्लॉक के साथ अटैच्ड है। कंडीशन ये बोली गई है कि जो मास मंकी का है, जो मास मंकी का है वही मास बॉक्स का भी है, दोनों का सेम मास है। जो मास मंकी का है वही मास उस बॉक्स का भी है। Show that whatever the force monkey exerts on the rope, the monkey and the block move in the same direction with equal acceleration. बोला गया कि भाई कोई भी कंडीशन हो, कुछ भी हो, तुम्हें तो बस ये बताना है कि मंकी कितना भी फोर्स लगा ले रस्सी के ऊपर, मंकी और ये ब्लॉक दोनों सेम डायरेक्शन में जाएंगे, दोनों सेम डायरेक्शन में एक्सेलरेट करेंगे और इक्वल एक्सेलरेशन से एक्सेलरेट करेंगे। इनिशियली दोनों रेस्ट पे थे और इनके बीच का सेपरेशन कभी भी बदलेगा नहीं एज द समय पासेस। चलो भाई सोचो क्या कर सकते हैं इस क्वेश्चन में। अच्छा कुछ सोचा तुम लोगों ने इसके बारे में, क्या कर सकते हैं हम लोग? अ, तुम्हें पता है, तुम समझदार हो, थोड़ा सा एक्स्ट्रा दिमाग लगाओगे तो ये बताने की जरूरत नहीं है, बट क्योंकि उन्होंने हमें बोला कि शो करो तो उसको दिखाना पड़ेगा सामने वाले को। तुम जानते हो कि भाई जब ये मंकी ऊपर जाएगा तो रस्सी को नीचे खींचेगा, ऐसा ही होता है ना, जब तुम ऊपर चढ़ना होता है तो रस्सी को ऐसे पकड़ के नीचे खींचते हो ना, तभी तो तुम ऊपर चढ़ते हो। हाँ वो अलग बात होती है कि जब तुम रस्सी को खींचते हो तो अटैच्ड होती थी। पिछले क्वेश्चन में मंकी ने जब रस्सी को पकड़ के खींचा था तो वो अटैच्ड थी, जिसकी वजह से वो टेंशन फील कर रही थी, एक फील कर रहा था मंकी।
तो मंकी ऊपर चढ़ जाता था उस केस में फिर, क्योंकि रस्सी नीचे नहीं आ रही थी, रस्सी अटैच्ड थी सीलिंग से, इसलिए वो नीचे नहीं आती थी, तो मंकी ऊपर चढ़ जाता था इस केस में। तो यहाँ पे क्या होगा, मंकी ने फोर्स लगाया रस्सी के ऊपर, मंकी ने फोर्स लगाया रस्सी के ऊपर, मंकी ने फोर्स लगाया रस्सी के ऊपर एफ वाला, तो रस्सी में टेंशन आया टी वाला। लेकिन एक दिक्कत है सर, यहाँ पे तो पुली है, पुली की वजह से क्या होगा, ये रस्सी फिक्स नहीं है, ये जो स्ट्रिंग है वो फिक्स्ड नहीं है। अब क्या होगा, जैसे मंकी इसको फोर्स लगाएगा रस्सी नीचे की तरफ आ जाएगी, मंकी जैसे पुल करेगा इसको रस्सी नीचे आ जाएगी, तो ये ब्लॉक ऊपर चला जाएगा, क्योंकि ब्लॉक तो अटैच है ना रस्सी से। तो जैसे मंकी ने इसको पुल करा नीचे की तरफ ऊपर चढ़ने के लिए, रस्सी को जैसे नीचे खींचा तो पुली की वजह से रस्सी नीचे आ जाएगी, क्योंकि अटैच्ड नहीं है ना इस बार, रस्सी फिक्स्ड नहीं है। अब क्या हुआ, जैसे रस्सी नीचे आई ये बॉक्स ऊपर चला गया। तो मतलब ये है कि मंकी का एक बार एफबीडी बना लेते हैं। तो ये रहा हमारा वो मंकी, ठीक है, ये रहा हमारा वो मंकी। अब इसके ऊपर लगता है टेंशन टी, क्योंकि ये रस्सी को खींच रहा है, इसके ऊपर लगता है mg नीचे की तरफ। ये भाई साहब जाना चाहते हैं एक्सेलरेशन से। So let's say this is the acceleration of the monkey AM, let's say this is the acceleration of the monkey AM. यहां पे मैं बना देता हूं एक ब्लॉक, ब्लॉक के ऊपर टेंशन लगेगा टी, ब्लॉक का मास है mg, तो यहां पे ब्लॉक का एक्सेलरेशन मैंने मान लिया एबी। मान लो कुछ भी, मुझे नहीं पता, मैं तो शो करूंगा ना, तो मान लो कुछ भी। तो वहां पे मैंने माना acceleration of the monkey as AM, acceleration of the block as AB. Direction मैंने दोनों की अपोजिट मान ली, मुझे क्या पता क्या डायरेक्शन होगी, <laughs> मुझे क्या पता क्या डायरेक्शन होगी, तो मैंने दोनों की डायरेक्शन अपोजिट मान ली। मैंने बोला ठीक है भाई, मंकी का एक्सेलरेशन ऊपर दे दिया, मैंने बोला मंकी अगर ऊपर जाएगा तो ब्लॉक नीचे जाएगा, मैंने ऐसा बोला। कोई बात नहीं, अगर मैंने डायरेक्शन गलत ली होगी तो हमारे आंसर में माइनस आ जाएगा, अगर मैंने डायरेक्शन गलत ली होगी तो हमारे आंसर में माइनस आ जाएगा, और अगर डायरेक्शन सही ली होती तो आंसर में प्लस आ जाता। चलिए भाई इसको सॉल्व करते हैं। तो पहली बात मैं मंकी के लिए सॉल्व कर देता हूं। तो मंकी के लिए क्वेश्चन लगेगी T minus M G is equals to M into A M, acceleration of the monkey. फिर मैं ब्लॉक के लिए लिखूंगा तो ब्लॉक के लिए क्वेश्चन आएगी एम जी माइनस का T is equals to M A B, acceleration of the block. तो दोनों इक्वेशंस को ऐड ऑन कर देता हूं मैं। सो, यहां पे जब मैं दोनों इक्वेशन को ऐड करूंगा, so it will be like T minus का M G प्लस का mg माइनस का t is equals to m into acceleration of the monkey plus m into acceleration of the block. So t से तो t मर जाएगा, mg से mg भी मर जाएगा। So your answer comes out be 0 is equals to m, taking out m common. So this will be your acceleration of the monkey plus acceleration of the block. M zero हो जाएगा। So solving this part, तो मुझे पता चलता है that the acceleration of the monkey plus acceleration of the block will be 0. So acceleration of the monkey is equals to minus का acceleration of the block. मैंने पहले भी बोला था तुम लोगों से कि अगर मैंने डायरेक्शन गलत ली होगी तो मेरा आंसर नेगेटिव आ जाएगा। अगर मैंने डायरेक्शन गलत ली होती तो मेरा आंसर नेगेटिव आ जाएगा। लो आ गया नेगेटिव। मतलब यह है कि मंकी का एक्सेलरेशन और ब्लॉक का एक्सेलरेशन मैग्नीट्यूड में तो सेम है, बट माइनस का साइन बताता है कि भाई दोनों का जो आपने एक्सेलरेशन लिया है, यानी कि मंकी का जो एक्सेलरेशन लिया है वो जो अभी आपने जो अभी आपने ब्लॉक एक्सेलरेशन लिया है उसके अपोजिट होगा। ठीक है, अब अगर थोड़ा सा और फील लेना है तो मान लीजिए let's say acceleration of monkey is m a, let acceleration of the monkey be a, so acceleration of the block will be your minus का a. सो, बात यह है कि माइनस का a हमें यह बताता है कि भाई साहब अगर मंकी का एक्सेलरेशन a है which is in the upward direction, so ये आ रहा है माइनस का a, acceleration of b क्या आ रहा है मेरे पास, एक्सेलरेशन ऑफ b आ रहा है माइनस का a। अब ये देखो ये माइनस का a हमें क्या बताता है, acceleration of the b, b आपने नीचे की तरफ लिया था वो माइनस का a आ रहा है। माइनस का साइन ये शो करता है कि डायरेक्शन आपने गलत ली थी, डायरेक्शन इसकी अपोजिट होगी। सो डायरेक्शन अपोजिट का मतलब क्या है कि भाई इसका जो एक्सेलरेशन होगा this will be your a। आपने बी का एक्सेलरेशन नीचे लिया था ना, आपका आंसर नेगेटिव आ रहा है ना, तो नेगेटिव साइन ये बताता है कि आपने डायरेक्शन गलत ली थी, उसका रिवर्स कर दीजिए। आपने ब्लॉक एक्सेलरेशन नीचे माना था तो वो बोलता है कि डायरेक्शन आपने अपोजिट ली थी तो उसका रिवर्स कर दीजिए। तो रिवर्स करते ही मुझे इसका एक्सेलरेशन ऊपर दिखा, तो देखो मंकी का एक्सेलरेशन ऊपर ए है, ब्लॉक का एक्सेलरेशन भी ऊपर ए है, तो क्या ये मैं शो कर चुका हूं क्या? हाँ सर, ये हमने शो कर दिया that whatever the force monkey will apply on the rope, कोई सा भी फोर्स मंकी रोप के ऊपर लगा दे, monkey and the block move in the same direction with the equal acceleration. Monkey और ब्लॉक जो है वो दोनों सेम डायरेक्शन में जाएंगे, दोनों सेम डायरेक्शन में जाएंगे विद द इक्वल एक्सेलरेशन। ये वाली चीज शो कर दी।
ये वाली चीज, ठीक है। तो मंकी का एक्सेलरेशन और ब्लॉक का एक्सेलरेशन अभी आपने अपोजिट माना था पहले, मंकी का एक्सेलरेशन और ब्लॉक का एक्सेलरेशन दिख रहा है तुम लोगों को, अपोजिट माना था, तो ये माइनस का साइन आ गया। ये हमें बताता है कि भाई साहब एक का डायरेक्शन उल्टा है, एक का डायरेक्शन गलत लिया है। माइनस का साइन ये बताता है कि एक का डायरेक्शन जो है वो गलत है, यानी कि अगर मंकी का डायरेक्शन ऊपर है तो ब्लॉक का जो है वो नीचे नहीं होगा, वो ऊपर ही होगा। मंकी का डायरेक्शन अगर ऊपर है तो ब्लॉक का डायरेक्शन नीचे आपने गलत लिया है, वो भी ऊपर ही होगा। समझे बात को? अब अगर मैं क्वेश्चन में ही जब हम सॉल्व कर रहे थे यहां पे भी एक्सेलरेशन ऑफ ब्लॉक ऊपर मान लेता, तो अगर मैं ब्लॉक का एक्सेलरेशन ऊपर मानता तो मेरा एम और एबी बराबर आता। आओ इसका भी प्रूफ दे देता हूं मैं। तो मैंने क्या बोला कि भाई साहब अगर सपोज करो मंकी का एक्सेलरेशन और ब्लॉक का एक्सेलरेशन मैं ऊपर की तरफ ही मानता, फिर क्या होता? सो ये टेंशन टी लग रहा था, ये mg लग रहा था और ये एक्सेलरेशन ऑफ द मंकी था। ये ब्लॉक था हमारे पास में जिसके ऊपर टेंशन लग रहा था, ये mg लग रहा था नीचे की तरफ। एंड मान लीजिए कि इस बार डायरेक्शन आपने ऊपर मान ली, this is the acceleration of the block. पहले वाले केस में आपने डायरेक्शन अपोजिट ली थी, इस बार मान लो डायरेक्शन हमने सेम ले ली, so this will be your acceleration of the block. So equation बनेगी t माइनस का mg is equals to m into acceleration of the monkey. Equation बनेगी t minus mg is equals to m into acceleration of the block. ये भी t माइनस एम जी, ये भी t माइनस एम जी, दोनों सेम रस्सी से अटैच थे, टेंशन का वैल्यू सेम हो जाएगा। तो इक्वेशन नंबर वन बोल देना, इक्वेशन नंबर टू बोल देना। From equation one and two, from equation one and two हमें जो मिलता है वो ये है that mass into acceleration of the monkey is equals to mass into acceleration of the block. So mass to mass get cancelled out, so acceleration of the monkey will be equal to the acceleration of the block. So this is the final answer which we have. तो दोनों तरीके बता दिए। पहला वाला केस था जिसमें मैंने एक्सेलरेशन ऑफ द ब्लॉक नीचे माना था। एक्सेलरेशन ऑफ द ब्लॉक अगर मैं नीचे की तरफ मानता हूं और एक्सेलरेशन ऑफ द मंकी ऊपर की तरफ मानता हूं तो ये माइनस का साइन आता है, तो जो मुझे बताएगा कि भाई डायरेक्शन गलत ली है, डायरेक्शन को रिवर्स कर दीजिए। माइनस का साइन क्या बताएगा कि डायरेक्शन आपने गलत ली है, डायरेक्शन को रिवर्स कर दीजिए। तो ठीक है भाई, कोई बात नहीं। तो मैंने पहले ही क्या किया, दोनों का सेम डायरेक्शन ले लिया। दोनों का सेम डायरेक्शन लेने से मुझे मिलता acceleration of the monkey is equal to the acceleration of the block. क्योंकि डायरेक्शन आप पहले ही सेम ले चुके हो तो वो बता रहा है कि दोनों का मैग्नीट्यूड भी सेम होगा। डायरेक्शन आपने पहले ही सेम मान ली थी तो वो ये बता रहा है कि दोनों का मैग्नीट्यूड सेम होगा। तो यहां से कहानी क्लियर हो जाती है। डायरेक्शन अगर अपोजिट लोगे तो नेगेटिव आ जाएगा, डायरेक्शन अगर सेम लोगे तो नेगेटिव गायब हो जाएगा। तो बस यही बताना चाहते हैं आपको कि दोनों मंकी और ब्लॉक सेम डायरेक्शन में जाएंगे, सेम एक्सेलरेशन के साथ जाएंगे, सेम डायरेक्शन में जाएंगे, सेम एक्सेलरेशन के साथ जाएंगे। क्लियर रहेगी बातें, कोई समस्या तो नहीं? पक्का पक्का ना? चलो भाई, अब अगला पार्ट ये बोलता है कि अगर दोनों अगर दोनों मंकी और ब्लॉक जो है वो both were at rest, so their separation will not change as time passes. तो ये कह रहा है कि भाई अगर दोनों ही स्टार्टिंग में रेस्ट पे थे, दोनों ही स्टार्टिंग में रेस्ट पे थे, तो इनका जो सेपरेशन है वो चेंज नहीं होगा जैसे जैसे समय बीतता जाएगा। सोचो जरा इसके बारे में, अगर दोनों रेस्ट पे थे तो इनका बीच का सेपरेशन चेंज नहीं होना चाहिए समय के साथ। कैसे होगा सर? जितने एक्सेलरेशन से ये मंकी ऊपर की तरफ जा रहा है, जितने एक्सेलरेशन से ये मंकी ऊपर की तरफ जा रहा है, उतने ही एक्सेलरेशन से ब्लॉक ऊपर की तरफ जा रहा है, यानी कि इनके बीच का सेपरेशन कैसे बदल सकता है? इनके बीच का सेपरेशन कैसे बदल सकता है? जितना टाइम इसको लगेगा ऊपर पहुंचने में, सॉरी जितना डिस्टेंस वो ट्रेवल करेगा सेम टाइम में, उतना डिस्टेंस ये ट्रेवल करेगा सेम टाइम में। सो, दोनों के बीच का जो सेपरेशन है वो तो सेम ही रहेगा। यहां पे बोल सकते हो कि वर्टिकल डायरेक्शन में दोनों के बीच में कोई रिलेटिव मोशन नहीं हो रहा है। वर्टिकल डायरेक्शन में दोनों के बीच में कोई रिलेटिव मोशन नहीं है, क्योंकि वर्टिकल डायरेक्शन में दोनों का एक्सेलरेशन सेम है। तो ऐसे भी कर सकते हो, ऐसे भी कर सकते हो, a relative will be zero, क्योंकि दोनों का सेम एक्सेलरेशन है in the same direction. So यहां पे जो दोनों के बीच का रिलेटिव सेपरेशन था it will be zero, that means दोनों के बीच का सेपरेशन हमेशा सेम रहेगा। अरे समझे बात को कि ए रिलेटिव जीरो क्यों हुआ? क्योंकि एक्सेलरेशन ऑफ द मंकी बराबर है एक्सेलरेशन ऑफ द ब्लॉक के। So acceleration of the block with respect to monkey कर लो, या फिर acceleration of the monkey with respect to block कर लो, वो आपको जीरो ही मिलेगा। सेम डायरेक्शन में सेम एक्सेलरेशन, तो इनका रिलेटिव एक्सेलरेशन जीरो हो गया। Now using the relation S relative is equals to U relative into T plus half A relative into T square. तो दोनों ही स्टार्टिंग में रेस्ट पे थे, तो ये तो जीरो हो गया। तो दोनों के बीच का रिलेटिव सेपरेशन कुछ होगा क्या? Half into relative acceleration zero है, तो यहां पे एस रिलेटिव आता है जीरो, यानी कि दोनों के बीच में कोई रिलेटिव सेपरेशन नहीं है। दोनों के बीच में सेपरेशन जो है वो हमेशा फिक्स चलता जा रहा था, कोई गैप ही नहीं आया। तो दोनों के बीच में कोई रिलेटिव सेपरेशन नहीं है। दैट मींस, दैट मींस कि इनके बीच का जो सेपरेशन है वो कभी चेंज ही नहीं हुआ। इनके बीच का सेपरेशन चेंज होना चाहिए था, तभी तो जाके, तभी तो जाके कुछ रिलेटिव सेपरेशन आता। यहां पे तो कोई रिलेटिव सेपरेशन ही नहीं है इनके बीच में। वर्टिकल डायरेक्शन में वेलोसिटी जीरो थी इनकी, वर्टिकल डायरेक्शन में वेलोसिटी जीरो थी, तो वर्टिकल डायरेक्शन में रिलेटिव सेपरेशन का कुछ ना जीरो आ गया। तो ये मतलब क्लियर है, बोल सकते हो ना ये बात। जितने एक्सेलरेशन से मंकी ऊपर जा रहा है उतने एक्सेलरेशन से ब्लॉक ऊपर जा रहा है। तो भाई तुम ही बताओ ना, इनके बीच का सेपरेशन कम कैसे होगा, या फिर इनके बीच का जो सेपरेशन है वो ज्यादा होगा या कम होगा, क्या होगा? कुछ चेंज ही नहीं होगा, जितना पहले था उतना ही अभी भी रहेगा, जितना पहले था उतना अभी भी रहेगा।
रस्सी के रेस्पेक्ट में भी कर सकते हो इसको लोग, ठीक है। तो ये वाला पार्ट है, ये वाला भी नोट कर लिया होगा तुम लोगों ने। एंड अब ये सारी बातें नोट करने के बाद समय है, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 38 हमसे क्या बोलते हैं, आओ देखते हैं। So according to the question number 38, the monkey B shown in the figure, देखो हम सारे मंकी वाले क्वेश्चन आएंगे। The monkey B shown in the figure is holding on to the tail of the monkey A. Monkey B ने ए की टेल पकड़ के रखी हुई है और लटका हुआ है उससे, uh, which is climbing up a rope. Monkey A जो है रस्सी पे ऊपर चढ़ रहा है। Masses of the monkeys A and B are 5 kg and 2 kg respectively. And if A can tolerate a tension of 30 Newton in its tail, तो भाई साहब यहाँ पे जो मंकी ए है उसकी जो टेल है वो सिर्फ 30 न्यूटन तक का ही फोर्स टॉलरेट कर सकती है। जैसे ही इसके टेल में 30 न्यूटन से ज्यादा फोर्स लग गया, उसकी जो टेल है वो टूट जाएगी। Okay, so what force should it apply on the rope in order to carry the monkey with, uh, B with it? तो मंकी ए जो है, क्योंकि हमें पता है वो क्लाइंब कर रहा था, तो यहां पे बोला गया कि इस रस्सी के ऊपर वो कितना फोर्स लगाएगा नीचे की तरफ, जिसकी वजह से वो ए और बी दोनों को क्लाइंब करवा सके। बोलो, ए वाला मंकी रस्सी के ऊपर कितना फोर्स लगाएगा जिसकी वजह से वो बी वाले को साथ में लेके जाए। जी का वैल्यू 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर लेके सॉल्व कर लेना इसको। जी का वैल्यू 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर लेके सॉल्व कर लेना। तो देखो भाई, ऊपर जाने के दो कंडीशन है हमारे पास। पहली कंडीशन है कि वो मंकी ए ऊपर की तरफ एक्सेलरेट करे या फिर मंकी ए ऊपर की तरफ कांस्टेंट वेलोसिटी से चले। तो दोनों केसेस पॉसिबल है, दोनों को सॉल्व करो। अरे उसने ऐसा तो नहीं बोला ना कि इसको ऊपर कैसे जाना है। What force should it apply on the rope in order to carry the monkey B with it, बस इतनी बात बोलिए। अब मंकी बी को साथ में ले जाने के दो तरीके, या तो वो एक्सेलरेट करता हुआ ऊपर चल जाए या फिर वो कांस्टेंट वेलोसिटी से ऊपर चला जाए। क्वेश्चन में डिफाइन नहीं किया ना, तो दोनों केसेस को लेकर सॉल्व करना पड़ेगा आपको। तो पहला केस लो जिसमें ये एक्सेलरेट करेगा ऊपर की तरफ। पहला केस लेना जिसमें वो एक्सेलरेट करेगा ऊपर की तरफ। सोचा कुछ डायग्राम बनाए इसका, एक एफबीडी बनाते हैं। ये रहा हमारा वो मंकी ए, मंकी ए ये रहा, इसका एम ए जी लगेगा नीचे की तरफ, क्योंकि इसने रस्सी के ऊपर एक फोर्स एफ लगाया है, तो रस्सी इसके ऊपर एक टेंशन टी लगाएगी, that will be equal to the applied force F. क्योंकि हम बात बहुत अच्छे से जानते हैं, at the point of application जितना फोर्स आप लगाओगे रस्सी में भी उतना ही टेंशन आएगा। तो यहां पे अगर फोर्स डायरेक्टली रस्सी के ऊपर लगा दिया गया है तो जो टेंशन आएगा that will be equal to the force. पहला केस ले रहा हूं जिसमें ये ऊपर एक्सेलरेट करेगा मंकी, पहला केस ले रहा हूं जिसमें ऊपर एक्सेलरेट करेगा। तो सारी बातें ए के लिए डिफाइन कर दी, जरा बी के लिए भी देखो।
ए के लिए कुछ रह गया अभी, पर उसको मैं अभी बाद में बताऊंगा, रुक जाओ अभी। एमबीजी, इसके अलावा क्या बी के ऊपर कोई और फोर्स लग रहा है? हाँ सर, बी के ऊपर लग रहा है T dash. T dash is actually the tension in the tail of the monkey A. T dash क्या है? Tension in the tail of monkey A. यहां पे टेंशन टी होगा, यहां पे टेंशन टी डैश होगा। तो मंकी ए की टेल में जो टेंशन है it will be your T dash. तो ए की टेल में टेंशन टी डैश नीचे लगेगा, मंकी बी पे टेंशन टी डैश ऊपर लगेगा। ये भी ऊपर जाएगा with the same acceleration A. तो पहला केस हम सॉल्व करते हैं जिसमें वो ए एक्सेलरेशन से ऊपर जा रहे हैं, ठीक है। पहला केस सॉल्व करते हैं जिसमें वो ए एक्सेलरेशन से ऊपर जा रहे हैं। अब देखो यहां पे टेंशन टी डैश उसने पहले डिफाइन कर दिया है, ए का जो टॉलरेशन है वो कितना है, 30 न्यूटन का है, यानी कि ए वाला जो मंकी है वो अपनी टेल में कितना टेंशन टॉलरेट कर सकता है, 30 न्यूटन का। सो टी डैश का वैल्यू पता है हमें, हमें बताना है टी का वैल्यू। चलो भाई सॉल्व करते हैं। पहली क्वेश्चन लिखते हैं T minus T dash minus का M A G, T minus का टी डैश माइनस का M A G equals to M A into A. इसके लिए क्वेश्चन लिखेंगे टी डैश माइनस का M B G equals to M B into A. So T minus का 30 माइनस का आ, कितना ये 5 के जी का ना, तो माइनस का 5 G is equals to 5 A. So 30 minus का ये कितना है, M B, mass of B कितना है, 2 के जी का है, मास ऑफ बी 2 के जी का है, so 2 G is equals to 2 A. तो सॉल्व करो पहले तो 30 माइनस टू जी, जी का वैल्यू उसने बोला 10 ले लेना, तो जी का वैल्यू 10 पुट करते हैं, 30 माइनस 20, सो इसको सॉल्व कर लीजिए, 30 माइनस का 20 is equals to 2 A. So value of A comes out be 5 metre per second square. यानी कि अगर मैंने बोला कि मंकी ए ऊपर की तरफ एक्सेलरेट करता है तो ए वाला मंकी ऊपर जाएगा 5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से। जरा यहां पे पुट कीजिए 5 metre per second square, so value comes out be T minus 30 minus का 50, सो ये comes out be T minus का 80। देख लो माइनस का 30 माइनस का 50, 5 और 3 8 होते हैं, माइनस का 30 माइनस का 50 माइनस का 80 is equals to 5 into 5। So value of T comes out be 80 plus 25, it will be your 105 newton. So जो टेंशन टी या मैं बोलूं अप्लाइड फोर्स एफ था वो 105 न्यूटन का, यानी कि मंकी ए रस्सी के ऊपर 105 न्यूटन का फोर्स लगाएगा जिसकी वजह से वो बी को अपने साथ कैरी कर सके। मंकी ए रस्सी के ऊपर कितना फोर्स लगाएगा, 105 न्यूटन का, जिससे कि वो बी को अपने साथ कैरी कर सके। पहला पार्ट मैंने क्लियर कर दिया जिसमें कि वो ऊपर जा रहा है एक्सेलरेटेड मोशन से।
अब क्वेश्चन में तो ऐसा बोला नहीं है कि एक्सेलरेटेड मोशन ही होना चाहिए, क्या पता वो कांस्टेंट वेलोसिटी से जा रहा हो। तो पहला केस मैंने सॉल्व कर दिया जिसमें कि वो एक्सेलरेटेड मोशन से इसको ऊपर लेके जा रहा था। सेकंड केस सॉल्व करेंगे जिसमें वो कांस्टेंट वेलोसिटी से ऊपर जा रहे हैं। अब सेकंड केस जिसमें वो कांस्टेंट वेलोसिटी से ऊपर जा रहे हैं, अगर वो कांस्टेंट वेलोसिटी से ऊपर जाएँगे तो बताओ भाई कितना होगा फिर। <coughs> देखो ये हमारा वही मंकी ए, ये ऊपर जा रहा है, tension T will be equal to applied force F, M A G आएगा। ये बी वाला मंकी एम बी जी आएगा। अब एक बात ध्यान से सुनना कि अगर उसको कांस्टेंट वेलोसिटी से ही ऊपर जाना है या फिर उसको नॉर्मली बस एक यूनिफॉर्म वेलोसिटी या फिर यूनिफॉर्म मोशन करते हुए ऊपर जाना है, तो भूल जाओ ना टेंशन की बातें। सिर्फ इतनी बात रखो ना कि अगर उसको सिर्फ ऊपर लेके जाना है कांस्टेंट वेलोसिटी से, तो उस केस में, उस केस में उसको तो सिर्फ इतना फोर्स लगाना है कि वो दोनों के मासेस को बैलेंस कर सके या दोनों के वेट को बैलेंस कर सके। मैंने हमेशा एक बात बोली है कि अगर आप किसी चीज को उठाना चाहते हो तो मिनिमम उसके ऊपर कितना फोर्स लगाओगे उसके वेट के जितना। जैसे कि मेरे पास ये वाटर बॉटल है और इस वाटर बॉटल को अगर मैं ऐसे उठा रहा हूँ ऊपर, तो इसको ऊपर उठाने के लिए कम से कम कितना फोर्स लगाना पड़ेगा, मिनिमम फोर्स जिसके ऊपर लगा सकता हूँ, that will be equal to the weight of this bottle. तो यहाँ पे भी जो अभी हमने फाइंड किया है ये तो मैक्सिमम फोर्स है, यानी कि मैक्सिमम कितना फोर्स लगा सकते हो आप लोग, 105 न्यूटन का। तो ये तो हमारा मैक्सिमम फोर्स है। मिनिमम फोर्स कितना लगाओगे, तो मिनिमम फोर्स की कंडीशन तब एप्लीकेबल होती है जब आप कोई एक्सेलरेट नहीं करवा रहे हो, आप इसको नॉर्मली धीरे धीरे ऊपर उठाओ कांस्टेंट वेलोसिटी से, कांस्टेंट वेलोसिटी से ऊपर उठाओ इसको, एक्सेलरेट मत करो, कांस्टेंट वेलोसिटी से ऊपर उठाओ। तो कितना फोर्स आपको लगाना पड़ेगा, that will be equal to the weight of the block. तो इस बॉटल को या फिर किसी भी चीज को उठाने के लिए आपको मिनिमम कितना फोर्स लगाना पड़ता है उसके वेट के जितना। जैसे कि तुमने देखा होगा छोटे बच्चे होते हैं उनको गोदी में उठाते हो तो कोई बच्चे पतले होते हैं इजीली उठ जाते हैं, कोई बच्चा मोटा होता है तो उसको उठाने में जोर लगता है, ठीक है। सो, कितना फोर्स आप लगाते हो, मिनिमम फोर्स हमें उसके वेट के जितना लगाना पड़ता है। तो यहाँ पे भी जो मिनिमम फोर्स आप लगाओगे that will be equal to the weight of the monkey A, उसका खुद का वेट प्लस बी का वेट, ये मिनिमम फोर्स होता है। मैक्सिमम यानी कि आप उसको एक्सेलरेट करवा रहे हो, मिनिमम जो होता है उसमें कोई एक्सेलरेशन की कहानी नहीं आती है, उसमें कांस्टेंट वेलोसिटी से जाते हैं वो लोग ऊपर। सो मिनिमम फोर्स आपको कितना लगाना पड़ेगा, इट विल बी योर, इसका खुद का मास 5g और इसका 2g। सो मिनिमम फोर्स जो आपको लगाना पड़ेगा it will be your 7g and g का वैल्यू 10 ले लीजिएगा, तो मिनिमम फोर्स जो आपको लगाना पड़ेगा it will be your 70 newton. कितना बनेगा वो, 70 newton. This is the final answer.
तो मैक्सिमम फोर्स कितना लगाना पड़ेगा? 105 न्यूटन का, जिससे वो एक्सेलरेट करेगा ऊपर। मैक्सिमम फोर्स 105 न्यूटन का है जिससे वो ऊपर की तरफ एक्सेलरेट करेगा, and the minimum force will be of 70 newton, जिससे हो सकता है वो कांस्टेंट वेलोसिटी से ही ऊपर जाए, क्योंकि ऊपर तो जाना है उसको, ठीक है, ऊपर तो जाना है उसको, ऐसा तो नहीं एक जगह खड़ा रहेगा, <clears throat> ठीक है, तो उसको ऊपर तो जाना है, बट यहां पे वो एक्सेलरेट नहीं कर रहा है, ठीक है, यहां पे वो एक्सेलरेट नहीं कर रहा है। सो आपका मिनिमम फोर्स की कंडीशन आ गई, वो आपकी मैक्सिमम फोर्स की कंडीशन आ गई। तो उसने बोला था what force it applies on the rope, तो ये हमारे पास फोर्सेस आ गए। नोट कर लो जल्दी से, this is question number 38। पहला मैक्सिमम फोर्स निकाला जिसमें वो एक्सेलरेट कर रहा था, सेकंड केस मिनिमम फोर्स निकाला जिसमें कि वो एक्सेलरेट नहीं कर रहा है। ओके, हो गया नोट कर लिया ना, बढ़ जाए आगे, बहुत बढ़िया। सो ये थी कहानी क्वेश्चन नंबर 38 की। अब हम आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 39 हमसे क्या बोलते हैं, आओ देखें। According to the question 39, figure shows a man of mass 60 kg standing on a light weighing machine kept in a box of mass 30 kg. The box is hanging from a vertical uh, pulley fixed to the ceiling through a light rope, uh, the other end of which is held by the man himself. तो तुम्हें दिख रहा है यहाँ पे कि पूरा बॉक्स एक रस्सी से अटैच्ड है और ये रस्सी खुद ही आदमी पकड़ा हुआ है यहाँ पे। If the man manages to keep the box at rest, अगर ये आदमी मैनेज करता है कि वो इस बॉक्स को रेस्ट पे रख सके, तो जरा बताइएगा कि कितना ये वेइंग मशीन शो करेगा वेट इसका, ठीक है। If the man manages to keep the box at rest, ये पूरा बॉक्स रेस्ट पे रहेगा, तो what is the weight shown by the machine, ये मशीन कितना वेट शो करेगी। अगला पार्ट वो है what force should he exert on the rope to get his correct weight on the machine. Machine के ऊपर करेक्ट वेट के लिए वो उसको रस्सी के ऊपर कितना फोर्स लगाना पड़ेगा वो बताना है। तो पहला केस है कि पूरा सिस्टम रेस्ट पे है, बताइए कि वेट कितना शो कर रहा है मशीन आपका। दूसरा केस है कि मशीन एग्जैक्ट वेट शो करे, उसके लिए आपको कितना फोर्स लगाना पड़ेगा। सोचो जरा क्या कर सकते हैं इसके लिए। सोच लिया पक्का? ओके, देखो ऐसे क्वेश्चन जब भी आते हैं मेक श्योर आपको फ्री बॉडी डायग्राम बनाना है, उसके अलावा कोई और चारा नहीं हमारे पास, ठीक है। सो, सबसे पहले बॉक्स का एक फ्री बॉडी डायग्राम बना लेता हूं। इस बॉक्स के ऊपर एक तो टेंशन टी लग रहा है, आदमी ने एक नॉर्मल लगाया है इसके ऊपर, लेट्स से एन। क्यों लगाया आदमी ने नॉर्मल? ये देखो सरफेस के साथ कांटेक्ट में है तो ग्राउंड इसके ऊपर एक नॉर्मल लगाएगा। तो ये आदमी का भी मैं बना लेता हूं एफबीडी साथ में। आदमी यहां खड़ा है, एमजी नीचे की तरफ लग रहा है आदमी के ऊपर, नीचे से नॉर्मल ऊपर लग रहा है आदमी के ऊपर, तो देखो भाई सरफेस ने आदमी के ऊपर नॉर्मल लगाया तो आदमी का भी नॉर्मल सरफेस पे लगेगा, दोनों का एक्शन रिएक्शन पेयर है, तुम्हें पता है। आदमी का मास mg हो गया, इस पूरे वेट का मास कैपिटल mg नीचे की तरफ लगा दिया, क्योंकि आदमी का मास मैंने स्मॉल m माना है और इस पूरे डब्बे का मास मैंने कैपिटल M माना है। ठीक है जी, यहां तक तो कोई समस्या है ही नहीं है। मैं अच्छा एक बात बताओ, इस बॉक्स की जब आप बात करोगे तो इसमें एक mg साथ में एड ऑन करेंगे, और आदमी का वेट भी तो लगेगा साथ में, नहीं लगेगा? लगा दिया वो हमने, वो हमने लगा दिया फोर्स। ठीक है, चलो सो, अब आपकी इक्वेशन बनती है कि जो आ, इसके अलावा कोई और, अरे टेंशन टी भी तो भूल ही गए इसके ऊपर, आदमी के हाथों में टेंशन टी भी तो लगेगा। क्यों? क्योंकि आदमी इस रस्सी को नीचे की तरफ पुल कर रहा है एफ फोर्स से, तो बदले में रस्सी ने टेंशन टी लगा दिया आदमी के ऊपर, तो आदमी के ऊपर टेंशन टी लगेगा, बॉक्स के ऊपर टेंशन टी लगेगा। Here the tension T can be written as N plus M G. ये एन क्या है? नॉर्मल है between the box and the between the box and the इंसान। इस इंसान और डब्बे के बीच का लगने वाला नॉर्मल फोर्स है एन। अब यहां पे देखो N plus N is equals to M G, मुझे एन का वैल्यू बताना है because N is the apparent weight. तुम्हें पता ही होगा लिफ्ट वाले केसेस, लिफ्ट वाले केसेस पता है ना, एन क्या होता है तुम्हारा एपेरेंट वेट, यानी कि जो वेइंग मशीन आपको शो करता है वो एन होता था। तो I have to find the value of N. तो देखो भाई यहां पे टी का वैल्यू एन प्लस एम जी होता है और T plus N equals to small M G है। टी का वैल्यू उठा के यहां पुट कर दीजिए तो एन प्लस एम जी प्लस का N is equals to small M G. तो यहां पे टू एन प्लस का capital M G is equals to small M G. According to the question यहां पे जो आदमी है वो 60 केजी का है, यानी कि स्मॉल एम जो है वो 60 केजी का है, और ये जो बॉक्स है वो 30 केजी का है। बॉक्स जो है वो 30 केजी का, यानी कि हमारा 30 केजी का कैपिटल एम है और 60 केजी का स्मॉल एम है। सो 2n प्लस का 30 इंटू जी का वैल्यू कितना, 10 ले लूं क्या? जी का वैल्यू 10 ले लेते हैं जस्ट फॉर द सिंप्लीफिकेशन, और स्मॉल एम की जगह 60 into G. So 2n comes out be 600 minus का 300। 2n का वैल्यू क्या हो जाएगा, 600 माइनस का 300, एंड इसको सॉल्व करते हैं सो 2n का वैल्यू बनेगा 300। या एक काम करो जी के फॉर्म में रहने दो इसको ताकि हमारा काम आसान हो जाए, और जी के फॉर्म में रहने दो सो that तुम्हें बहुत आसानी से सॉल्व हो जाएगी बात। तो 30 g is equal to 60 g, तो 60 जी माइनस का 30 जी, सो ये भी बनेगा कितना, 30 जी। सो एन का वैल्यू बन जाएगा 15 जी, यानी कि जो रीडिंग आएगी आपके पास में वो होगी 15 केजी की।
रीडिंग कितनी मिलेगी? 15 केजीज की। यानी कि आदमी बेचारा 60 केजी का, आदमी बेचारा 60 केजी का, रीडिंग में 15 केजी दिखा रहे सिर्फ। आदमी है 60 केजी का, लेकिन ये जो वेइंग मशीन है वो रीडिंग दिखा रही 15 केजी की। क्यों? क्योंकि आदमी ने इस पूरे सिस्टम को रेस्ट पे रखा हुआ है अभी। तो आदमी ने इस रस्सी के ऊपर कुछ फोर्स लगाया है और ओवरऑल देखा जाए तो वो अपने बैलेंस को भी, अपने वेट को भी बैलेंस कर रहा है खुद से ही। वो क्या कर रहा है? अपने वेट को खुद से ही बैलेंस कर रहा है। देख लो एक बार, ये रस्सी जो है वो डब्बे से अटैच्ड है, डब्बे के अंदर आदमी है, तो एक तरह से देखा जाए तो वो खुद को लाइट करने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि अगर वो रस्सी छोड़ देगा तो वो तो नीचे गिर जाएगा। अगर वो ग्राउंड पे होता तो उसका एग्जैक्ट वेट आ जाता, लेकिन वो हवा में है और साथ ही साथ इस डब्बे को ऊपर की तरफ पुल कर रहा है। क्यों? क्योंकि सर देखो डब्बे के ऊपर टेंशन टी लगता है और ये tension T will be equal to the applied force. तो जितना ज्यादा वो फोर्स लगाएगा उतना ज्यादा इसके ऊपर टेंशन लगेगा और ये बैलेंस रहेगा। तो वो क्या कर रहा है, अपने आप को हल्का फील कर रहा है। Just because of the reason वो अपने अपने आप को बैलेंस कर रहा है by applying the force on the string. इसीलिए बोल रहे हैं कि इसका जो रीडिंग है, जो वेइंग मशीन की है, जो कोई छोटी सी जो दिख रही है ना, ये वेइंग मशीन है। तो ये जो वेइंग मशीन है इसकी जो रीडिंग आ रही है वो 15 केजी की आ रही है। एक्चुअली आदमी का मास 60 केजी का है। तो रीडिंग कम क्यों आई? रीडिंग कम इसलिए आ रही है क्योंकि उसने अपने आप को लाइट कर रखा है बाय अप्लाइंग द फोर्स. अब वो वाली बात आ गई, तुम एक डब्बे के अंदर हो और तुम्हारे हाथों में उसकी रस्सी है, बोला गया भाई तुमने जैसे रस्सी छोड़ी डब्बा नीचे गिर जाएगा, तो अब क्या करोगे? रस्सी पे जोर लगा के रखोगे। जितना ज्यादा फोर्स तुम लगाओगे उतना ज्यादा ये बैलेंस रहेगा, यानी उतना लाइट फील करेगा वेइंग मशीन। इसमें वेइंग मशीन की गलती नहीं है, तुम्हारी भी गलती नहीं है, सिचुएशन ही ऐसी है, क्या करें, है ना। सो वेइंग मशीन पे जो रीडिंग आएगी वो 15 केजी की होगी। अब अगला केस हमारे से बोलता है कि भाई अब बताओ कितना फोर्स लगाएं, अब बताओ कितना फोर्स लगाएं कि वेइंग मशीन हमें एग्जैक्ट हमारा वेट दिखा दे। What force should he exert on the rope to get his correct weight on the machine? तो वेइंग मशीन पे आपको करेक्ट वेट चाहिए तो उसके लिए कितना फोर्स लगाना चाहिए, चलो देखते हैं। अभी तो मैंने देखो टेंशन को एलिमिनेट कर दिया था, अब टेंशन को एलिमिनेट नहीं कर सकते हो। तो अब क्या होगा, देखो अभी तक जो फोर्स लगा रहा था उसका मतलब ये था कि वो एन की जगह 15 जी लिख दो और यहां पे सॉल्व कर लो तो 45 जी आता है। तो अभी तक जो फोर्स लगा रहा था उससे वो पूरा सिस्टम रेस्ट पे था, ठीक है। अभी तक जो फोर्स लगा रहा था उससे पूरा सिस्टम रेस्ट पे था। अब वो फोर्स को चेंज कर देगा, अब वो फोर्स की वैल्यू को चेंज कर देगा जिससे कि उसका एग्जैक्ट वेट दिखाए वेइंग मशीन, ठीक है। वेइंग मशीन उसका करेक्ट वेट दिखाए, उसके लिए वो क्या करेगा, इस फोर्स को चेंज कर देगा। और जैसे वो इस फोर्स को चेंज करेगा अब सिस्टम रेस्ट पे नहीं रहा।
पहले उसने जो फोर्स लगाया उससे पूरा सिस्टम रेस्ट पे था, लेकिन उसका वेट गलत दिखा रहा था। अब वो चाहता है कि उसका वेइंग मशीन जो है एग्जैक्ट वेट दिखाए, जो उसका करेक्ट वेट है वो दिखाए, तो कितना फोर्स लगाएंगे? तो भाई वो फोर्स को चेंज करेगा, फोर्स को चेंज करेगा, फोर्स को कम करेगा। फोर्स को चेंज करते ही हमने देखा जैसे उसने फोर्स को चेंज किया ये पूरा सिस्टम अब एक्सेलरेट होने लगा। सो ये पूरा सिस्टम अब एक्सेलरेट हो रहा है। So let us do one thing, इसको एक्सेलरेट करवा देते हैं। क्या करेंगे, वो ज्यादा फोर्स लगाएगा या कम फोर्स लगाएगा? बोलो तो, वो ज्यादा फोर्स लगाएगा कि कम फोर्स लगाएगा? सर अभी देखो फोर्स का वैल्यू कम था, कम फोर्स लगा रहा था इसलिए रीडिंग कम आ रही थी, है ना। उसको फोर्स ज्यादा लगाना चाहिए। Let us से हमने बोला कि उसने ज्यादा फोर्स लगाया जिससे पूरा सिस्टम ऊपर की तरफ एक्सेलरेट होने लगा, ठीक है। तो मान लीजिए कि जो पूरा सिस्टम है वो ऊपर की तरफ एक्सेलरेट हो रहा है, तो इसके ऊपर टेंशन टी लगा, इसका mg नीचे की तरफ लगा और इस पे नॉर्मल ऐसे लगा। आदमी की बात करें सो आदमी ने रस्सी को टेंशन दिया, यानी कि रस्सी के ऊपर फोर्स लगाया, तो बदले में रस्सी ने भी आदमी फोर्स लगा। mg नीचे की तरफ लगा, नॉर्मल ऊपर की तरफ लगा और अब ये एक्सेलरेट कर रहा है ऊपर की तरफ। मान लीजिए, मान लीजिए, मानने में क्या जा रहा है, इसने एक्सेलरेट करा दिया ऊपर की तरफ। सॉल्व करेंगे इसको तो इक्वेशन बनेगी t plus n, sorry solve करेंगे तो इक्वेशन बनेगी t minus N minus का mg is equals to M A. इसको सॉल्व करोगे तो इक्वेशन बनेगी n प्लस t माइनस का mg is equals to M A. ठीक है, इस कंडीशन के लिए क्या बोलते हैं कि भाई हमने फोर्स की वैल्यू को चेंज कर दिया बिकॉज हम चाहते हैं एग्जैक्ट वेट दिखाए वो। तो मैं क्या चाहता हूं कि जो आपका नॉर्मल था वो mg के बराबर होना चाहिए, सिर्फ तभी वो आपको एक्चुअल वेट दिखाएगा। N क्या था? N is the reading of the weighing machine. N क्या होता है एक तरह से रीडिंग ऑफ वेइंग मशीन। तुम्हें पता है जब हम लिफ्ट वाले केसेस को सॉल्व कर रहे थे तो N आता था हमारा reading of the weighing machine, जो एपेरेंट वेट होता था। मैं चाहता हूं इस बार एपेरेंट वेट एक्चुअल वेट के बराबर हो जाए। तो हमारा केस नंबर टू यही बोलता था कि जो आपका एपेरेंट वेट है वो एक्चुअल वेट के बराबर होना चाहिए। तो N की जगह mg पुट कर दीजिए, तो mg प्लस का T माइनस का mg is equals to ma। mg से mg मर जाएगा, T का वैल्यू बन जाएगा ma।
T का वैल्यू बन जाएगा ma। अब टी का वैल्यू ma बन गया है, इस ma को यहां पुट कर दीजिए, सो ये कम्स आउट बी ma। अच्छा एक काम करते हैं ना यार, ए को एलिमिनेट करते हैं इस बार, ए को एलिमिनेट कर दो, ठीक है, टी को एलिमिनेट नहीं क्योंकि हमें तो टेंशन फाइंड आउट करना ना, इस बार ए को एलिमिनेट करते हैं। चलो लिख लेते हैं, टी माइनस का mg माइनस का capital M G is equal to M into A की जगह पे मैं लिखता हूं T by M। एलिमिनेशन वाला पार्ट, एक्सेलरेशन को एलिमिनेट कर देते हैं बिकॉज मुझे टेंशन निकालना है। टेंशन क्यों निकालना है? क्योंकि जितना फोर्स मैं लगाता हूं उतना ही टेंशन आता है। तो बोल रहा है कितना फोर्स लगाएं जिससे कि वो करेक्ट वेट दिखाए। करेक्ट वेट के लिए मैंने बोला जो आपका रीडिंग था वो mg होना चाहिए, तो वही इक्वेशन थी। मैंने बोला इस बार उसने फोर्स को चेंज कर दिया, फोर्स को चेंज करते हैं, मान लो वो ऊपर एक्सेलरेट करने लगा, तो जब ये पूरा कैबिन, ये पूरा ब्लॉक ऊपर जाएगा तो आदमी भी ऊपर जाएगा उसके साथ में। तो वो सारी इक्वेशन मैंने एक्सेलरेशन वाली लिखी है क्योंकि इससे पहला जो फोर्स लगाया था उस पर ये रेस्ट पे था, उससे पहले ये जो फोर्स लगा रहे थे उस पर वो रेस्ट पे था, लेकिन रीडिंग हमारी गलत आ रही थी। इस बार मैं ऐसा फोर्स लगाऊंगा जिससे रीडिंग सही आएगी बट वो रेस्ट पे नहीं रहेगा। अगर वो रेस्ट पे नहीं है यानी कि वो एक्सेलरेट कर रहा है, तो मैंने बोला लो भाई ऊपर की तरफ एक्सेलरेट कर रहे हैं। तो ये कंडीशन लगा दी मैंने सारी, <clears throat> नॉर्मल mg के बराबर कर दिया, नॉर्मल को मैंने mg के बराबर कर दिया। सो टी का वैल्यू ma आ रहा है, मुझे टेंशन चाहिए बिकॉज जितना फोर्स मैं रस्सी के ऊपर लगाऊंगा उतना ही टेंशन होगा, तो ए को एलिमिनेट करो, ए की जगह टी बाई एम, ए की जगह टी बाई एम पुट कर दिया। सो टी माइनस का सिक्सटी जी माइनस का thirty G is equals to thirty T upon sixty, क्योंकि आदमी का मास स्मॉल एम था, डब्बे का मास कैपिटल एम था, आदमी का मास स्मॉल एम, डब्बे का मास कैपिटल एम, तो ये था ऐसे scenario. So now let us solve this part. ये तो 90g बन जाएगा, तो इसको फर्दर सॉल्व कर लेते हैं। सो t माइनस का 90g is equals to t by two, thirty upon sixty one by two होता है, तो t minus ninety, sixty minus thirty, sixty और थर्टी, नाइनटी बन गया, माइनस का सिक्सटी माइनस का नाइनटी, माइनस का नाइनटी जी उधर भेज दीजिए, टी बाई टू को इधर भेज दीजिए, सो टी माइनस का t by two is equals to ninety g. So यहाँ पे टी बाई टू बन जाएगा, it will be your t by two is equals to ninety g. So t का जो वैल्यू मिलेगा it will be your one eighty g, और I must it will be eighteen hundred newton. <clears throat> जो टेंशन जो मिलेगा आपको वो कितना मिलेगा, 1800 न्यूटन का। तो कितना फोर्स लगाऊं, तो यहां पे लिख लेना, यहां पे लिख लेना ऊपर की तरफ Since F equals to T, therefore F will be equals to 1800 Newton. तो कितना फोर्स लगाओगे इस बार आप लोग? 1800 न्यूटन का फोर्स लगाओगे, जिससे कि वेइंग मशीन एग्जैक्ट रीडिंग आपको देगी। कितना फोर्स लगाएंगे इस बार आप लोग? इस बार हम लगाएंगे 1800 न्यूटन का फोर्स, जिससे कि वो हमें एग्जैक्ट रीडिंग दिखाएगी। तो ये वो फोर्स है जिसके लिए n बराबर mg हो जाएगा। ये वो फोर्स है जिसके लिए n यानी कि reading of the weighing machine आपके एक्चुअल वेट के बराबर हो जाएगा। <clears throat> पहले कुछ फोर्स लगाया था, कितना लगाया था उससे फर्क नहीं पड़ता है। पहले कुछ फोर्स लगाया बट कितना लगाया कोई फर्क नहीं पड़ता है। हाँ, ये सिस्टम रेस्ट पे था पर पूरा, तो उस केस में रीडिंग जो थी वो 15 केजी की दिखा रहा था, मास बेचारे का 60 केजी था, तो रीडिंग गलत दिखा रहा था। तो बोला भाई कितना फोर्स लगाऊं जिससे कि रीडिंग सही दिखा दे। मैंने बोला फोर्स को चेंज कर दो। तो जैसे ही फोर्स को चेंज किया तो अब ये सिस्टम रेस्ट पे नहीं है, अब ये एक्सेलरेट कर रहा है। तो जैसे मैंने फोर्स को चेंज किया पूरा सिस्टम एक्सेलरेट कर रहा है, तो मैंने मान लिया कि ऊपर की तरफ एक्सेलरेट कर रहे हैं, तो भाई साहब उसकी कंडीशन लगा के सॉल्व किया, टेंशन का वैल्यू आया 1800 न्यूटन। अब टेंशन 1800 न्यूटन आ रहा है और मैं जानता हूं कि भाई जितना फोर्स मैं इधर लगाऊंगा उतने टेंशन रस्सी में आएगा, because at the point of application अगर रस्सी के ऊपर डायरेक्टली फोर्स लगा रहे हो, रस्सी के ऊपर डायरेक्टली फोर्स लगा रहे हो, तो उस पॉइंट पे जो टेंशन होता है वो अप्लाइड फोर्स के बराबर होता है। तो यहां पे हमने डायरेक्टली फोर्स लगाया तो इस पॉइंट पे टेंशन जो है वो अप्लाइड फोर्स के बराबर हो जाएगा। This is the scenario. समझ रहे हो ना बात को तुम लोग? सो दिस इज इट। ये फोर्स नीचे लगा, टेंशन टी ऊपर लगा और यहां से कहानी खत्म हो गई। पहले केस में रीडिंग 15 केजी का आ रहा था, उसके बाद हमने ऐसा फोर्स लगाया जिससे कि जो आपका रीडिंग था वो एक्चुअल वेट के बराबर हो। रीडिंग आपकी एक्चुअल वेट के बराबर होनी चाहिए थी, इसके लिए जो फोर्स लगा वो 1800 न्यूटन का लगा। इसको नोट कर लीजिए, सेकंड केस था और पहले वाले इसमें वो आपने नोट कर ही लिया होगा आई थिंक। हो गया, कर लिया नोट पक्का सभी ने? बहुत बढ़िया। इसको भी नोट कर लीजिए जल्दी से। ये आपका केस नंबर फर्स्ट है, सो ये आपका केस फर्स्ट हो गया जहां पे पूरा सिस्टम रेस्ट पे था, तो आपको रीडिंग बतानी थी। हो गया ना भाई साहब सभी का? बढ़े आगे आ जाओ। सो आगे बढ़ते हैं। After this question number 39 let us move to the question number 40। So question 40 हमारा क्या बोलता है, आओ देखें। According to the question number 40, a block A can slide on a frictionless incline of angle theta and length L. ठीक है, kept inside an elevator going up with uniform velocity v, ये ऊपर जा रहा है uniform velocity v से। Find the time taken by the block to slide down the length of the incline. आपको बताना है कि कितना टाइम लगेगा ब्लॉक को to slide down the incline if it is released from top of the incline. अगर मैं इसको टॉप से रिलीज करूं तो इसको नीचे आने में कितना टाइम लगेगा? Length of the incline L दे रखा है, ये लिफ्ट ऊपर जा रहा है यूनिफॉर्म वेलोसिटी v से, ये लिफ्ट ऊपर जा रही है यूनिफॉर्म वेलोसिटी v से। तो चलो सोचो जरा क्या होगा, चलो भाई जल्दी से सोचो क्या होगा।
सोचा कुछ? अरे सिंपल है भाई, अच्छे से बना लो डायग्राम। ये रहा हमारा वो incline plane, angle of inclination theta, length of the incline plane is L. ये रहा डब्बा, रिलीज करा है रेस्ट से, यानी कि इसका इनिशियल वेलोसिटी जीरो। mg लगता है नीचे, तुम सब समझदार हो, जानते हो mg will act in the downward direction. यहां की तरफ एक कंपोनेंट आता है which will be your mg sin theta, ठीक है। पर सर रुको, ये ग्राउंड पे थोड़ी है, ये तो लिफ्ट के अंदर है, ये ग्राउंड पे नहीं है, ये तो लिफ्ट के अंदर है। बट लिफ्ट ऊपर जा रही है कांस्टेंट वेलोसिटी v से, यानी कि लिफ्ट का ऊपर की तरफ एक्सेलरेशन जीरो। तो लिफ्ट का एक्सेलरेशन जीरो है तो क्या डब्बे पे कोई सूडो फोर्स लगेगा? बोलो भाई, कांस्टेंट वेलोसिटी से चलते हैं, कोई सूडो फोर्स नहीं है। काहे नहीं है? बिकॉज कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रहे हैं, नॉन एक्सेलरेटिंग फ्रेम। और जब कभी भी नॉन एक्सेलरेटिंग फ्रेम आता है तो उस केस में हम लोग बोलते हैं कि भाई कोई सूडो फोर्स नहीं है, it will be a non accelerating frame. और अगर ये नॉन एक्सेलरेटिंग फ्रेम है तो सूडो फोर्स will be zero, और सूडो फोर्स अगर जीरो हो गया तो कहानी तो सिंपल बन गई। बोला कितना टाइम लगेगा ऊपर से नीचे आने में? तो भाई डब्बे को ऊपर से नीचे आने में जो टाइम लगेगा s equals to U T plus half A T square से निकाल सकते हैं। क्या बोलेंगे कि सर इनिशियल वेलोसिटी तो जीरो थी, लेंथ कवर किया L equals to half, acceleration होगा g sin theta और यहां पे लगेगा t स्क्वायर। कोई सूडो फोर्स ही नहीं है, सिर्फ इकलौता एक्सेलरेशन लग रहा है which is the component of the gravity mg sin theta. तो एक्सेलरेशन होगा g sin theta जो इसको नीचे लेके आएगा। सो यहां पे L डिस्टेंस कवर किया, so 2L will be equals to g sin theta into t square. So यहां पे 2L divided by g sin theta is the value of t square. So यहां से the value of t can be written as under root में 2L divided by g sin theta, 2L divided by g sin theta. समझे बात को? क्लियर है ना कहानी? कोई रॉकेट साइंस नहीं है, तुम्हें पता है अगर वो कांस्टेंट वेलोसिटी से ऊपर जा रहा है, so it is a case of a non accelerating frame, या मैं बोलूं इनर्शियल फ्रेम। इनर्शियल फ्रेम में तो कोई सूडो फोर्स होता भी नहीं है, और अगर इनर्शियल फ्रेम में कोई सूडो फोर्स नहीं है तो हमारी कहानी तो बहुत सिंपल है यार फिर तो। So this is the answer of the question number 40। I think clear हो गया, जल्दी से नोट कर लो फिर आगे बढ़ते हैं।
कर लिया नोट, बढ़े आगे, चलिए बहुत बढ़िया। सो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 41 पे। सो हमारा क्वेश्चन 41 हमसे बोलता है a car is speeding up on a horizontal road with an acceleration a। एक गाड़ी है जो कि हॉरिजॉन्टल रोड पे है और वो एक्सेलरेट कर रही है आगे की तरफ। कंसीडर करो following situation in the car. जैसा कि पहला सिचुएशन है, एक बॉल को सस्पेंड कर रखा है from the ceiling through a string and it is maintaining a constant angle with the vertical. Find this angle. Second case बोलता है a block is kept on the smooth inclined plane and does not slip on the incline. Find the angle of incline with the horizontal. दो चीजें बोली हैं। पहला केस आपका ये बोलता है कि भाई साहब एक गाड़ी है, गाड़ी के अंदर जो है आपने एक बॉब लगा रखा है। तो सपोज करो कोई गाड़ी मैंने बना दी, ठीक है, चलो टकरा जाएगी ना ऐसे तो, ठीक है। ये आगे की तरफ एक्सेलरेट हो रही है ए से, ये आगे की तरफ एक्सेलरेट हुई। बोला गया इसमें एक आपने बॉब लटका रखा है from the ceiling and it is maintaining a constant angle theta with this. Find the value of this theta. आपको पहली बात तो थीटा बताना कितना होगा। सोचो भाई जल्दी से, थीटा क्या हो सकता है। हम्म, सोचा कुछ, थीटा क्या होगा? अरे इसका एफबीडी बना लो। चलो भाई मैं बताता हूं क्या होगा कि इसका एक एफबीडी बनाएंगे और यहां पे ये बॉब लेके आएंगे, बॉब से एमजी लगेगा नीचे की तरफ, क्योंकि ये पेंडुलम, ये एक पेंडुलम जो है वो एक एक्सेलरेटिंग फ्रेम के अंदर है, तो एक सूडो फोर्स लगा सकते हो M A in the backward direction. Tension T की कहानी ये है हमें बतानी कि ये लगा टेंशन टी, मान लीजिए this angle is theta, so tension का एक कंपोनेंट यहां आएगा, this is theta, so this is also theta, so this comes out be T cos theta. एक कंपोनेंट टी कॉस थीटा इधर बन गया, एक कंपोनेंट टी साइन थीटा इधर बन गया। अब इसके अलावा बताओ क्या बॉब कहीं और जा रहा है? क्या ये पेंडुलम कहीं और जाता है? नहीं sir, it is maintaining a constant angle, उसने मेंटेन करके रखा है इस थीटा को, इसके अलावा कहीं और नहीं जा रहा है। यानी जितने भी फोर्सेस दिख रहे हैं उनको बैलेंस कर दो आपस में। तो मैंने बोला T sine theta is equal to M A, T cos theta is equal to M G.
क्योंकि उसने बोला है कांस्टेंट एंगल को मेंटेन करके रख रहा है, यानी कि अब ये पेंडुलम कहीं और नहीं जा रहा है, और अगर ये पेंडुलम कहीं और नहीं जा रहा है तो फोर्सेस बैलेंस कर दिए। So T sine theta equals to M A, M A और T cos theta equals to M G. जरा दोनों को आपस में डिवाइड कर दें। सो टी से तो टी मर जाएगा, एम से एम मर जाएगा। So sine theta upon cos theta is your tan theta, it will be your A upon G. So theta का वैल्यू मिलेगा tan inverse A upon G. So theta मिल गया यहां पे tan inverse A upon G. पहला केस क्लियर हो गया सभी को, पहला केस क्लियर हो गया, नोट कर लो इसको। सेकंड केस पे आ रहे फिर हम लोग, हो गया। आओ भाई, सेकंड केस बोलता है कि वही गाड़ी फिर से चल रही है उसी सड़क पे, लेकिन इस बार आपने इसके अंदर एक इंक्लाइन प्लेन रखा हुआ है। इस बार आपने इसके अंदर एक इंक्लाइन प्लेन रखा है। तो वही गाड़ी जो चल रही है सड़क पे, सो आपने क्या किया इस बार, इसके अंदर एक इंक्लाइन प्लेन रख दिया। So let us consider this. इसके ऊपर एक बॉक्स रखा है, ये एंगल ऑफ इंक्लिनेशन थीटा है यहां पे इसका। Find the value of theta, find the value of theta जिससे कि बॉक्स स्लाइड ना करे नीचे। A block is kept on a smooth inclined plane and does not slip on the incline. ये जो बॉक्स आपने इंक्लाइन के ऊपर रखा है ये फिसलना नहीं चाहिए नीचे। गाड़ी आगे की तरफ जा रही है with an acceleration of a, तो यहां पे भी जरा ट्राई तो करो, कहानी लगाओ सूडो फोर्स की, कहानी लगाओ सूडो फोर्स की। ये आपका सेकंड केस हो जाएगा, है ना, ये आपका सेकंड केस हो जाएगा। सो, क्या बोलोगे, सोचो जरा। सूडो फोर्स का कहानी लगाते हैं, बॉक्स का एक एफबीडी बना लेते हैं। बॉक्स का एफबीडी कुछ इस टाइप से बनेगा कि ये है हमारे पास में, रुको, ये रहा वो box, mg will act in the downward direction, यहां पे थीटा लग रहा है एंगल, एक्सेलरेशन आगे की तरफ हो रहा है तो सूडो फोर्स पीछे की तरफ लग जाएगा ma। This angle is theta, so this is also theta. तो इधर का कंपोनेंट ma cos theta, इधर का कंपोनेंट mg sin theta. ये बॉक्स नीचे की तरफ स्लाइड नहीं कर रहा है, यानी कि जो फोर्स नीचे लग रहा है उसको ऊपर वाला फोर्स बैलेंस कर रहा है। ये बॉक्स स्लाइड नहीं करता है नीचे, box does not slip on the incline, ये नीचे की तरफ स्लिप नहीं कर रहा है, यानी कि जितना फोर्स नीचे लग रहा है उतना फोर्स ऊपर लग रहा है। तो ma cos theta को बैलेंस कर देना mg sin theta से, तो ma cos theta equals to mg sin theta.
सो mg से mg मर जाएगा, a का वैल्यू बनेगा g sin theta upon cos theta. So a का वैल्यू बनेगा g tan theta. सो यहां से भी वही कहानी कि थीटा का value a upon g tan inverse. So same कहानी यहां से मिलेगी, a upon g tan inverse is the value of theta. तो दोनों केसेस में थीटा जो है एंगल यहां पे था जो उसने बनाया था वर्टिकल से, यहां पे था एंगल ऑफ इंक्लिनेशन, दोनों में थीटा फाइंड किया, पता चला थीटा दोनों में tan inverse a upon g आ रहा है। एक काम करो, इसको नोट कर लो, फिर हम आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। हो गया नोट कर लिया पक्का? बहुत बढ़िया। सो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 42 पे आ जाते हैं। एंड क्वेश्चन 42 हमसे क्या बोलता है, आओ देखें। A block is kept on the floor of an elevator at rest. The elevator starts descending with an acceleration of 12 meter per second square. Find the displacement of the block during the first 0.2 seconds. And it is given as you can take the value of g as 10 meter per second square. कैसे सॉल्व करोगे इस क्वेश्चन को? दिमाग लगाओ थोड़ा सा, सोचा कुछ? पहले डायग्राम बनाते हैं। सो, डायग्राम हमारा क्या बोलता है कि भाई साहब एक ब्लॉक है जिसको आपने फ्लोर पे रखा है एलिवेटर के एट रेस्ट पे। ओके, सो ये रहा एलिवेटर, इसके फ्लोर पे आपने एक बॉक्स को रखा है, एक ब्लॉक को रखा है, और पहले ये एलिवेटर हमारी रेस्ट पे थी, लेकिन अब ये एलिवेटर नीचे जाने लगी है 12 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से। Now find the displacement of the block during the first 0.2 seconds after the start. Initially rest पे था, उसके बाद ये 12 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से नीचे जाने लगा। क्या होगा सोचो जरा, सोच लिया? चलो भाई। So this is the acceleration of the lift in the downward direction. तुम्हें पता है g का वैल्यू अगर मैं 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर लेता हूं तो यहां पे एक केस साफ दिख रहा है that a is greater than g। याद करो जब जब एक्सेलरेशन g से बड़ा होता था, जो ऑब्जेक्ट होता था वो छत से चिपक जाएगा जाके, जो ऑब्जेक्ट होता था वो छत से चिपक जाता था जाके। याद है तुम्हें? अगर एक्सेलरेशन g के बराबर होता था तो ये ऑब्जेक्ट जो है हवा में होता था, वेटलेसनेस की कंडीशन थी, वेटलेसनेस की कंडीशन थी ये, यानी कि अगर आपका एक्सेलरेशन g के बराबर होता था ये बॉक्स हवा में होता था, लेकिन जैसे ही एक्सेलरेशन g से बड़ा हो गया ये हवा में जाता है, और हवा में जाते टाइम पे जैसे हवा में जाएगा उसके बाद ये ऊपर चिपक जाएगा छत से जाके। याद है तुम्हें केस नंबर 4 के दो स्पेशल केस थे जिसमें ए का बराबर ए बराबर जी था और एक में ए ग्रेटर देन जी था।
So a greater than g, जिसमें कि अगर आपका एक्सेलरेशन g से बड़ा होता है तो ये ब्लॉक ऊपर जाता है और छत से चिपक जाता है। तो एलिवेटर की जो सीलिंग है, जो छत है, उससे वो बॉक्स चिपक जाएगा जाके। पर उसने ये सब नहीं पूछा है, उसने बोला कि भाई displacement of the block during the first point two seconds कितना होगा। What will be the displacement of the block during the first point two seconds after the start? तो मैंने बोला ये बॉक्स क्या होगा, as a is greater than g, ये बॉक्स हवा में आ जाएगा। सो, जैसे ही ये बॉक्स हवा में आएगा, इसके ऊपर जो एक्सेलरेशन लगेगा it will be your g, which is 10 metre per second square. As the lift starts moving, as the lift starts moving, box will move up, the block will, the block will, और जैसे वो हवा में आएगा तो उसके ऊपर एक्सेलरेशन जो लगेगा वो g के बराबर होगा, which is 10 metre per second square. ठीक है, तो जैसे लिफ्ट चलना शुरू करती है, ब्लॉक जो होगा ऊपर जाएगा, ऊपर जाके हवा में आ जाएगा, और जैसे वो हवा में आया उसके ऊपर g लगता है 10 metre per second square. So उस केस में displacement will be your ut plus half a t square. Initially डब्बा रेस्ट पे था हमारा, क्योंकि पूरा लिफ्ट भी रेस्ट पे था। So s can be written as half a t square. अब ध्यान से सुनना, acceleration 12 metre per second square मत लिखना, क्योंकि यहां पे बॉक्स हवा में आ चुका है। हवा में आते ही उसको वो वेटलेसनेस की कंडीशन हो जाती है। हवा में आते वेटलेसनेस की कंडीशन होती है, उसमें एक्सेलरेशन जी के बराबर होता है। सो एक्सेलरेशन की जगह जी पुट कर देना। So your equation comes out be half, g का वैल्यू मैं 10 ले लेता हूं, या फिर मैं चलो जी के फॉर्म में लिख देता हूं। So half into ten into time 0.2 seconds का, का स्क्वायर कर देना। सॉल्व करोगे तो बनेगा पॉइंट हटा देना, नीचे 10 आएगा, पॉइंट हटा देना, नीचे 10 आएगा, 2 से 2 मर जाएगा, ये बनेगा 20 अपॉन हंड्रेड मीटर, और I must say it is 20 centimetre. तो आपको बन जाएगा 20 अपॉन हंड्रेड मीटर, या फिर मैं बोलूं 20 सेंटीमीटर। तो जैसे ही अगर आपके लिफ्ट 12 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से नीचे आता है तो ये बॉक्स ऊपर उठ जाएगा हवा में, और after point two seconds, after point two seconds वो 20 सेंटीमीटर कवर कर चुका होगा ऊपर। आफ्टर पॉइंट टू सेकंड्स वो 20 सेंटीमीटर ऊपर कवर कर चुका है। कुछ और समय के बाद देखोगे वो और ऊपर आएगा, और समय के बाद और ऊपर आएगा, एंड फाइनली वो रूफ इसकी सीलिंग से, ये जो लिफ्ट है उसकी सीलिंग से अटैच्ड हो जाएगा जाके। ठीक है, सो ये तभी पॉसिबल है when a is greater than g। ये तभी पॉसिबल होता है जब एक्सेलरेशन जो है वो बड़ा हो जाए एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी से। So this is all about the question number 42। उम्मीद करता हूं समझ आ गया होगा। जल्दी से नोट कर लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं।
हो गया, कर लिया नोट, बढ़े आगे, आ जाओ भाई। सो, बढ़ते हैं आगे एंड खत्म करते हैं इस पार्ट को। तो उम्मीद करता हूं जो क्वेश्चंस मैंने तुम्हें सॉल्व करवाए हैं वो समझ आ रहे होंगे। अगर किसी क्वेश्चन में दिक्कत है, लगता है कि कोई क्वेश्चन में या डाउट है, मुझे समझ नहीं आ रहा है, वीडियो दोबारा देखनी है, तो ज्यादा बेटर रहेगा कि आप वेबसाइट पे हमें ज्वाइन कीजिए, because website पे आपको सारे वीडियोस अवेलेबल होंगे एंड वो भी एक अरेंज फॉर्मेट में, तो आपको सारी वीडियोस की प्लेलिस्ट इजीली मिल जाएगी वहां पे, ठीक है। एंड डेफिनेटली आपको वीडियो ढूंढने में ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी, फटाफट से वीडियो देखो, अपने डाउट्स को क्लियर करो और बस ठीक है अगला काम करो। सो डेफिनेटली आपका बहुत सारा टाइम यहाँ पे बचने वाला है, ठीक है। एंड अपार्ट फ्रॉम दिस, अगर यूट्यूब को कंटिन्यू कर रहे हो सो मेक श्योर आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को दबाना है, because ऐसे बहुत सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं आपके एग्जाम से रिलेटेड जो हम आपको प्रोवाइड करा रहे हैं। So don't forget to subscribe this channel and bell icon को जरूर दबा लेना। अपार्ट फ्रॉम दिस सेशन को शेयर करो to the maximum number of students so that उनको भी वो बेनिफिट मिलना चाहिए जो आप लोगों को मिल रहा है, राइट। सो ये काम before the ending of the session कर देना। और फिजिक्स का अगर फील आ रहा है, क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं, सो डेफिनेटली सेशन को लाइक तो बनता है ना, तो लाइक करते हुए जरूर जाना, okay. So that's all for today's class. बाकी की बातें हम अपने अगले सेशन में करते हैं, तब तक अपना ध्यान रखो, पढ़ाई करते रहो, ऑल द वेरी बेस्ट।